तो क्यों नहीं किसी के होश उड़ेंगे इन प्लॉट्स को देख के। यही चीज़ आप अपनी वेबसाइट्स और डिफरेंट पोर्टफोलियोज के अंदर भी बना सकते हैं कि I created this map and this is how it looks like. ये रहा जी प्लॉट, फिर वेरी गुड, यानी कि ideal, premium, very good, good and fair. Ideal में जाके मुझे अगर पता करना हो कि किस एक स्पेसिफिक पॉइंट की ज़्यादा वैल्यू है, so I can see this thing. ये चेक करें प्लॉट क्या है, मैंने एक छोटी सी कमांड दी है एनिमेशन फ्रेम, दैट्स इट, है ये ले प्लॉट आपका। तो क्यों नहीं किसी के होश उड़ेंगे इन प्लॉट्स को देख के। अगर आप गौर करें, caret depth and price, we can create a heat map like this. ये रहा जी प्लॉट। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप data visualization सीखना चाहते हैं और ग्राफ्स, प्लॉट्स, चार्ट्स आला किस्म के बनाना चाहते हैं ना, तो ये एक Masterclass आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर हमने Matplotlib Python की जो लाइब्रेरी है, प्लस Seaborn Python की जो लाइब्रेरी है, प्लस Plotly Python की जो लाइब्रेरी है, इन तीन लाइब्रेरीज को यूज़ करके कमाल की Masterclass तैयार की है जिसके अंदर आप data visualization करना सीखेंगे। यही नहीं, आपको स्टार्ट से data visualization का मतलब समझाया जाएगा, प्लस आपको बताया जाएगा प्लॉट्स के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, कस्टमाइज कैसे करना है प्लॉट्स को यूजिंग Python, और data visualization के अंदर कितनी किस्म के प्लॉट्स होते हैं, कौन सा प्लॉट कब यूज़ करना है, प्लस कौन से प्लॉट की इंटरप्रिटेशन क्या है, कौन सा प्लॉट क्या दिखा रहा है। और यही नहीं, ये data visualization की पूरी की पूरी क्लास एक बहुत ही बड़े डेटा सेट यानी कि चौवन हज़ार रोज़ के डेटा सेट के ऊपर हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। अगर आप इस पूरी Masterclass को शुरू से एंड तक प्रैक्टिस करते जाएंगे, it will help you a lot. तो तैयार हैं आप? वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। आपकी आसानी के लिए ना मैंने चैप्टर्स भी डाल दिए हैं वीडियो के अंदर, और यही मज़ा है हमारे साथ data visualization सीखने का। स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब कर दें चैनल को, लाइक कर दें इस वीडियो को और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। Let's jump into it. Screen में आपके सामने शेयर करता हूँ आज का जो हमारा टॉपिक है that is data visualization in, uh, जो भी हम Python के अंदर करते हैं। अब data visualization होती क्या है और उसको हम किस तरीके से देखते हैं। Data visualization आपको पहले भी पता है, मैंने पहले लेक्चर्स में बता दिया, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है ऑफ इंफॉर्मेशन एंड डेटा। ठीक है, अब डेटा जो है इसी को इंफॉर्मेशन बोला जाता है। अगर आप गौर करें तो डेटा इज इंफॉर्मेशन। सो अगर हम डेटा की बात करें तो यही इंफॉर्मेशन होती है, यानी कि किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन जो आपके पास आती है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे डेटा भी बोल देते हैं। अब डेटा एंड इंफॉर्मेशन दोनों साइड बाय साइड चलते हैं। ठीक है, अब आपने क्या करना है, जब भी किसी इंफॉर्मेशन के बारे में बात करना है यू शुड नो कि ये डेटा ही है, और ये डेटा कितनी किस्म का हो सकता है, मल्टीपल किस्म का हो सकता है। आपका डेटा ख़ास तौर पे प्राइमरी डेटा हो सकता है, सेकेंडरी हो सकता है यानी कि जो आपका डेटा नहीं है, and so on and so forth, बाकी किस्म का डेटा आपके पास मौजूद हो सकता है। और इसको हम visual elements like charts, graphs and maps के थ्रू करते हैं। एंड data visualization के जो टूल्स हैं that make more data accessible, easier to understand and insightful. ठीक है, कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं जो data visualization के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, और उन सॉफ्टवेयर्स में जो लिस्ट ऑफ सॉफ्टवेयर है, मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये असल में मैं प्रैक्टिस कर रहा था कि मेरा जो पेन है वो सही चल रहा है कि नहीं, इसको मैं मिटा देता हूँ। और यहाँ पे अगर आप देखें तो आपके पास जो लिस्ट ऑफ सॉफ्टवेयर्स हैं data visualization के, उनमें जो सरे फहरिस्त हैं उनको बताता हूँ। पहला है आपके पास एम एस एक्सेल, ठीक है। एम एस एक्सेल के बाद दूसरा आपके पास आ जाता है पावर बी आई, फिर आपके पास तीसरा आ जाता है से फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे करूँ तो वो है टैबल्यू, फिर आपके पास इसके बाद आ जाता है आर, प्रोग्रामिंग का सॉफ्टवेयर है, Python है, इसके बाद क्लिक व्यू भी, and there are many other softwares. अगर आप इनकी बात करें तो इसमें कोडिंग भी इन्वॉल्व है, कोडिंग के बगैर वाले सॉफ्टवेयर्स भी हैं, और ये जो हैं ये हार्ड कोर कोडिंग के साथ होते हैं, ठीक है। पावर बी आई, एक्सेल और टैबल्यू, इन तीनों की हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर प्ले लिस्ट्स पड़ी हुई हैं, आप वहाँ से सीख सकते हैं इसे, ठीक है। और ये जो आर है, आर विद अमार की एक पूरी सीरीज़ पड़ी है टोटली फ्री के अंदर, यहाँ से भी आप सीख सकते हैं जब आप कभी आपने data visualization करनी हो। एंड Python जो है इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, ठीक है। सो हमारे टॉपिक के अंदर जब भी हम data visualization की बात करेंगे तो Python जो होगा वो सरे फहरिस्त होगा, इस बात को आपने अपने ख्याल में रखना है। अब data visualization करने के लिए हमें मल्टीपल चीज़ों का ख्याल रखना है। वो ये है कि Matplotlib एंड Seaborn, ये दो लाइब्रेरी है जो आज के लेक्चर्स के अंदर हम कवर करेंगे। और इन दोनों लाइब्रेरीज़ के लिए अगर आपको data visualization इनके साथ करने आती है देन इट्स गुड, अगर नहीं करने आती तो बिलीव मी आपको Python नहीं आता। ये बहुत ही बेसिक लाइब्रेरीज हैं and this is a must thing you should learn in Python, ठीक है। और ये widely used effective data visualization के लिए हम यूज़ करते हैं। फिर कुछ आर और Python के अंदर ना कुछ लाइब्रेरीज होती हैं जिन्हें हम ऑटो data visualization की लाइब्रेरीज बोलते हैं, डेटा विज लाइब्रेरीज। ये ऑटो डेटा विज लाइब्रेरीज क्या करती हैं, ये बेसिकली आपका डेटा जो है ऑटोमेटिकली विजुअलाइजेशन करने के लिए आपको हेल्प आउट करती हैं। कैसे? आपका डेटा आया डेटा फ्रेम के नाम पे, इसको आपने दो से तीन लाइंस के कोड के अंदर लिखा, लिखने के बाद आपके पास एक टैबल्यू की तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है या पावर बीआई की तरह का, आप जस्ट क्लिक ड्रैग करते हैं और सारा काम हो जाता है। ये Python और आर दोनों में है और इसमें मशहूर ज़माना जो मैंने आपको बताई थी जी वॉक, जी वॉकर जिसके नाम है G walk R and same G walk, G walk R in Python, ठीक है। सो ये जी वॉकर जो है ये एक ऐसी लाइब्रेरी है जो आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से और भी लाइब्रेरीज हैं, जैसे आपको मैंने ई डी ए की ऑटोमेटिक लाइब्रेरीज बताई थी अगर आप पिछले लेक्चर्स को रिवाइज़ करें। सो यूजुअली इस तरीके से हमारा काम चलता है। इसका मतलब है अगर आपको थोड़ी बहुत कोडिंग आती है आप data visualization में मास्टरिंग कर सकते हैं, लेकिन ऑफकोर्स क्लास के data visualization और रिपोर्टिंग के लिए, एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस के लिए you need to learn more. और लर्न मोर का जब भी लफ्ज़ आता है इसका मतलब यह है कि आपको हार्ड कोर कोडिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। अच्छा, ये तो होगी data visualization. अब कुछ चीज़ें हैं जो data visualization के अंदर ज़रूरी हैं। अब यहाँ पे आप सिर्फ अपने नोट्स के अंदर पेज नंबर ऐड करेंगे, then it will be easier for you later on कि मैंने कहाँ पे कौन सी चीज़ पढ़ाई है। इस वजह से मैं आपको पहले बता रहा था कि आपने जिन चीज़ों का ख्याल रखना है वो उनमें से कुछ अभी मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले होता है जब भी आपने कोई चीज़ बनानी है उसको हम बोलते हैं चार्ट, और हम इसको प्लॉट भी बोलते हैं और ग्राफ भी बोलते हैं। चार्ट, प्लॉट एंड ग्राफ, ये तीन नाम हैं जो एक ही चीज़ के हैं। वो एक चीज़ क्या है, ये हमारे पास डेटा है, ये डेटा हमारे पास मौजूद है, ठीक है। इस डेटा को जब मैं किसी एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के अंदर प्रेजेंट करूंगा, जो चार्ट्स होते हैं, तो उसको हम चार्ट, प्लॉट या ग्राफ तीनों नाम दे देते हैं। अब आपने कभी परेशान नहीं होना कि इसको तो प्लॉट कह रहे हैं, कभी चार्ट कह रहे हैं, कभी ग्राफ कह रहे हैं, इट डजेंट मैटर, ये सेम नाम ही है। और इसके अंदर जब आप किसी डेटा में कोई एक प्लॉट बनाते हैं तो उस प्लॉट का मेन पर्पस क्या है, जब आप वो चार्ट के ऊपर लिखते हैं, फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक प्लॉट है, ठीक है, इसको मैंने इस तरीके से ड्रॉ किया, यहाँ पे आपके पास एक प्लॉट के ऊपर उसका पर्पस आता है, इसको बोलते हैं title, title of the plot. ये टाइटल ऑफ द प्लॉट अक्सर औकात आप लिखते हैं, कभी कभार नहीं लिखते। ख़ास तौर पे जब आप रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं तो यहाँ पे आप फिगर का नाम देते हैं कि ये फिगर नंबर फॉर एग्जांपल वन है और इसकी ये कैप्शन है कि ये फिगर किस बारे में। So most of the time title आप यूज़ नहीं करते, कभी करते हैं, so it depends on your choice. और यहाँ पे नीचे जो चीज़ होती है जिसमें आप इस फिगर की डिटेल लिखते हैं कि इस फिगर में क्या है, डेटा कहाँ से आया, क्यों आया, ये पाँच से छः लाइनें भी हो सकती हैं, दो से तीन भी हो सकती हैं, तीन से चार भी हो सकती हैं, इट डिपेंड्स, ठीक है। इन लाइनों के अंदर जो आप चीज़ लिखते हैं इसको बोला जाता है फिगर कैप्शन। क्या बोला जाता है? फिगर कैप्शन। ये होती है जी फिगर कैप्शन। और अक्सर औकात जो साइंटिस्ट हैं, डेटा साइंटिस्ट, वो इसको फिगर कैप्शन के बजाय फिगर लीजेंड कह देते हैं, लेकिन ये लेजेंड सही लफ्ज़ नहीं है, ठीक है। लेजेंड क्या होता है मैं अब आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैंने दो लाइनें लगाई, एक ब्लू है, एक है मेरे पास ब्लैक। ये ब्लू है, ब्लू लाइन है से फॉर एग्जांपल एज की, और ब्लैक लाइन है मेरे पास से फॉर एग्जांपल वेट की। सो ये जो मेरे पास दो लाइनें आई हैं, मैंने इनकी जो एक्सप्लेनेशन लिखी है, इनको बोला जाता है फिगर लीजेंड्स। ये हैं लीजेंड्स, ठीक है। ये छोटी सी मिसकंसेप्शन है जो काफ़ी लोगों को नहीं पता होती। लीजेंड, फिगर लीजेंड्स इन्हें बोला जाता है। और ये बेसिकली क्या होते हैं, जब एक ही प्लॉट के अंदर आप मल्टीपल वेरिएबल्स को ऐड करते हैं तो ये फिगर लीजेंड्स आपके सामने आते हैं, राइट। यहाँ पे क्लियर होगी बात। अब फिगर लीजेंड हर प्लॉट के हो सकते हैं और इनकी पोजीशन भी होती है। ये टॉप राइट हो सकती है, आप इसी को उठा के अगर यहाँ पे ले आएँ तो बॉटम राइट है, यहाँ पे ले जाएँ तो बॉटम टॉप लेफ्ट है, यहाँ पे बॉटम लेफ्ट है, या आप खुद ही प्लॉट को कहते हैं कि जहाँ पे तुम्हें सही लगता है वहाँ पे रख दो। These are called figure legends, ठीक है। और इनकी सीक्वेंस को आप सॉर्ट भी कर सकते हैं डिसेंडिंग और असेंडिंग ऑर्डर के अंदर, ये बात याद रखनी है, ठीक हो गया। फिगर लीजेंड, फिगर कैप्शन आपके पास आ गई। अब अगली चीज़ जो होती है हमारे पास, मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में बताया लेकिन दोबारा से बताता हूँ। ये एक प्लॉट है, इस प्लॉट के अंदर यहाँ पे मैं एज लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ से for example I would say weight को लिख लेते हैं, एज के हिसाब से वेट। बड़ी सिंपल सी एग्जांपल आपको बता रहा हूँ। अच्छा जी, ये जो लाइन होती है ना, इस लाइन को हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, ये वाली जो लाइन है, ठीक है, एक्स एक्सिस, ठीक है, ये होगी एक्स एक्सिस। और Python के अंदर ये जो मैंने एज लिखा हुआ है, इस चीज़ को बोला जाता है एक्स लेबल्स या लैब्स, ठीक है, एक्स लैब्स, लेबल्स या लैब, जो भी आप डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर देखेंगे, एक्स लैब भी आ सकता है, एक्स लेबल भी आ सकता है, ई एल मेरे ख्याल से एल ई बी ई एल या एल ई होता है, खैर ये चेक कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे वेट है, तो ये है वाई एक्सिस, ये वही चीज़ है, इसको बोला जाता है वाई एक्सिस, ठीक है। और ये जो है हमारे पास वाई लेबल है, वाई लैब इसे बोल देते हैं। और हमेशा आप छोटी लैंग्वेजेस के अंदर यूज़ करते हैं, कैपिटल नहीं लिखा जाता। तो ये इस तरीके से Python के अंदर यूज़ होगा, और अगर किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज़ करेंगे इसको तो आप उसकी लैंग्वेज के मुताबिक चलेंगे। ठीक हो गया जी, एक्स एक्सिस एक्स लेबल्स हो गया। अब यहाँ पे एक कुछ पॉइंट्स होते हैं हमारे पास एक प्लॉट के ऊपर, दीज वंस, ये स्केल बार्स होती हैं, इनको क्या बोला जाता है किसी को पता है? डू यू रिमेंबर दिस? मैंने पिछले लेक्चर में बताया था। इन्हें बोला जाता है एक्स टिक्स या टिक मार्क्स, टिक मार्क्स, सही हो गया। और अगर वाई एक्सिस पे होंगे तो इन्हें बोला जाएगा वाई टिक्स और टिक मार्क्स, सही होगी जी, ये बात पॉइंट्स क्लियर हो गए आपको, ठीक है। अब इसके अलावा टिक मार्क्स जो हैं, जब भी हम इन टिक्स मार्क टिक मार्क्स की लिमिट सेट करते हैं तो अक्सर औकात जब आप डिफरेंट सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसको बोला जाता है एक्स लिम, यानी कि लिमिट यहाँ से ज़ीरो है, बिल्कुल ओरिजिन पॉइंट होता है, ये जो दोनों एक्स और वाई का ज़ीरो पॉइंट है इसे बोला जाता है ओरिजिन पॉइंट, ओरिजिन पॉइंट बोला जाता है। और एक्स लिमिट्स जब आप सेट करते हैं तो आप मिनिमम से मैक्सिमम लिमिट बताते हैं। कभी कभार यहाँ पे कोमा होता है, कभी कभार डैश होती है, इनको बोला जाता है एक्स लिमिट्स। और ये एक्स लिमिट्स जो हैं ये आपको बताती हैं कि आपने जो एक्स एक्सिस पे स्केल रखना है वो क्या रखना है। Usually it starts from zero to hundred या कोई भी वैल्यू हो सकती है, ठीक है, समझ आ गई एक्स लिम्स। तो यही चीज़ अगर हम यहाँ पे देखें तो इसको बोला जाएगा वाई लिमिट्स या वाई लिम्स। लिमिट्स भी कहा जाता है इन्हें, लिम्स भी कहा जाता है, वाई लिमिट्स, एक्स लिम्स या एक्स लिमिट्स, ठीक है। और आर के अंदर ये लफ्ज़ है एक्स लिम, Python के अंदर भी इसी तरीके से आप यूज़ करेंगे and then you can set. इसका मतलब है जब हमने इस चीज़ को सेट करना है we have to use this. अगर टिक्स मार्क टिक मार्क्स को बोल्ड करना है या किसी तरीके से करना है वी विल यूज़ दिस, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गई। अब ये जो मैंने लिखे हैं यहाँ पे, अक्सर औकात किसी प्लॉट के अंदर यही वाले जो पॉइंट्स हैं वो कुछ इस तरीके से आते हैं। अगर मैं प्लॉट ये वाला बना रहा हूँ, इसमें देखिएगा मैंने बनाया बार प्लॉट, ये मैंने बार प्लॉट बनाया, ठीक है। और यहाँ पे इसको मैं कह रहा हूँ for example women man child, ठीक है, जो हमारा टाइटैनिक का डेटा है अगर आपको याद हो, वीमेन मैन एंड चाइल्ड, ठीक है, ये तीन चीज़ें मैंने लिखी हैं। अब गौर कीजिएगा, ये जो वुमेन है, मैन है एंड चाइल्ड है, ये तो तीन लफ, तीन चीज़ें आ गई मेरे पास। और यहाँ पे अगर मैं गौर करूँ तो ये ईच टिक लेबल है, ये एक्स टिक लेबल है, ठीक है, एक्स टिक्स का लेबल, समझ आ रही बात की? जो इसका एक्स लेबल है that is different, that is who, ठीक है, ये हु है। जो एक्स लेबल है ये है जी एक्स लेबल, बल्कि इसको मैं डिफरेंट कलर में नहीं करता, सेम में कर लेता हूँ यहाँ से। This is X label and these are child, ये और women, these are X tick के लेबल, ठीक है, लेबल्स। और इसको एक्स टिक टेक्स्ट भी कहा जाता है या एक्स टेक्स्ट भी कहा जाता है, डिपेंड करता है कि कौन सी लाइब्रेरी आप यूज कर रहे हैं। यहां तक क्लियर होगी बात? ओके। अब यहां पे जब मैंने मैन वुमेन चाइल्ड लिखा है, अक्सर औकात ये वाले बार्स जो हैं ये दो कलर्स में आती हैं, एक ऐसे आगे साथ और एक ऐसे आगे, ठीक है। अब यहाँ पे दो वेरिएबल आ गए, इसका लीजेंड जो है फिर हम इस तरीके से बनाएंगे, ये जो है जी ब्लू वाला और ये जो है जी रेड वाला, समझ आ गई। अब दोनों के डिफरेंट नेम होंगे, जैसे रेड वाला है इसको मैं बोल देता हूँ से फॉर एग्जांपल ये है क्लास, ठीक है, और ब्लू वाला हमारे पास क्या है, से for example I can, no wait just a minute, wait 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 wait, this is bit different, and sticks text, okay. So यहाँ पे एक मैं दूसरी बार बनाता हूँ, समझ आ गई बात की। अब देखिएगा, अब यही काम हमने किया है और हमारे पास यहाँ पे से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक ब्लू बार है, एक मेरे पास दूसरी बार है। अब हम क्या कर सकते हैं, इन बार्स की बेस पे एक डबल वेरिएबल हम ऐड कर सकते हैं, यानी कि ऐसा वेरिएबल जिसकी तादाद दो है या दो से ज़्यादा है तो उतनी बार्स आ जाएंगी। तो इसको ग्रुप बार प्लॉट बोला जाता है और ये वेरिएबल कैटेगोरिकल वेरिएबल होगा based on this. For example women, man और चाइल्ड के अंदर इनको फर्दर दो कैटेगरीज में अगर हम डिवाइड करें, वो कैटेगोरिकल वेरिएबल यहाँ पे आ जाएगा कैट वन एंड कैट टू करके, ठीक है। अब लेफ्ट साइड पे आपके पास एक ही वेरिएबल है, फॉर एग्जांपल मैं फेयर का वेरिएबल यहाँ पे दे देता हूँ कि इन्होंने कितना किराया दिया था टाइटैनिक के लिए। सो फेयर एक ही रहेगा। विमेन के अंदर आप इसको सेपरेट कर सकते हैं दो कैटेगरीज के अंदर, ठीक है, और फिर आप मैन के अंदर कर सकते हैं, फिर चाइल्ड के अंदर। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे एज ग्रुप है, पहला एज ग्रुप ये है एज वन और एज टू।
तो आप इनको बना सकते हैं। अब आप जब ऐसा काम कर रहे होते हैं तो you need to be very careful कि ये जो लीजेंड्स होते हैं ना, ये लीजेंड्स, मैं बात जो समझाने वाला हूँ ज़रा गौर से देखिएगा, this should always be categorical, और इतनी कैटेगरीज ना हो कि बार्स ही ना बने। मतलब categorical means around five to ten, इससे ज़्यादा ना हो या दो से तीन भी हो सकते हैं, it's totally up to you, क्योंकि डिफरेंट कलर्स आने हैं। अगर आप कॉन्टीन्यूस वेरिएबल यहाँ पे देंगे ना विच इज़ नॉट गुड, तो यहाँ पे आपकी इतनी ज़्यादा लाइन लग जानी है, यानी कलर रैंप डिफरेंट हो जाना है, खासतौर पे बार प्लॉट के अंदर। So this is not good. आपने जो काम करना है वो इस तरीके से करना है। अच्छा, अब ये कैटेगोरिकल को देना है, लेकिन आप किसी कॉन्टीन्यूअस को भी, कॉन्टीन्यूअस वेरिएबल को भी या न्यूमेरिक वेरिएबल को भी आप फैक्टर बना सकते हैं। फैक्टर से मुराद क्या है? आपके पास एज का एक कॉलम है, एज के कॉलम को ग्रुप कर दें, पांच ग्रुप्स उसके बना दें, यानी कि एज के कॉलम के पांच ग्रुप्स बना के उनको आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि converted continuous column. At the end वो भी कैटेगोरिकली होगा, लेकिन उसको फैक्टर क्यों बोला जाता है? जीरो से पाँच, पाँच से दस, दस से बीस, बीस से चालीस, चालीस से अस्सी, वो जो बिन्स बनाएंगे वो फैक्टोरियल होंगे। यहाँ तक समझ आ गई जी? ओके ओके जी। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी ये वाला कॉलम देना है, ये यूजुअली ये जो लीजेंड होता है ना, ये आपके पास एक टर्मिनोलॉजी है जो हमने यूज़ की थी Seaborn में, ह्यू, इसके थ्रू आएगा, ह्यू के थ्रू, और Plotly के अंदर कलर के थ्रू आएगा, जीजी प्लॉट के अंदर ये फिल के थ्रू आएगा। सो हर लाइब्रेरी में डिफरेंट है, ठीक है, लेकिन इसका मकसद यही है कि आप कैटेगराइज कर दें कलर की बेस पे, सेपरेट कर दें। यहाँ तक समझ आ गई? सो जब भी कोई लाइब्रेरी आएगी, जब हम लीजेंड्स बना रहे होंगे या हम डिवाइड कर रहे होंगे एक प्लॉट को टू में, दो वेरिएबल्स को, तो हम इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अब एक और चीज़ देखते हैं, यहाँ पे हमारे पास एक और प्लॉट है, इसको मैं स्कैटर प्लॉट बोलता हूँ। ये हमारे पास एक प्लॉट आ गया, ये हमारे पास स्कैटर प्लॉट है। हमारे पास एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, ये सिर्फ और सिर्फ दो कॉन्टीन्यूस वेरिएबल्स का बनता है। जब मैं कॉन्टीन्यूस की बात कर रहा हूँ, आई मेंट न्यूमेरिक वेरिएबल जिनके अंदर फ्लोटिंग पॉइंट्स हैं, ठीक है, कॉन्टीन्यूस वेरिएबल्स। अब एज जो है एक कॉन्टीन्यूस वेरिएबल है, फेयर दूसरा कॉन्टीन्यूस वेरिएबल है। टाइटैनिक के डेटा की अगर बात की जाए तो सिर्फ इनका बनेगा। अगर आप कैटेगोरिकल वेरिएबल्स का बनाना स्टार्ट कर देंगे तो ये गलत होगा, ठीक है। अब मैं आपको पूछता हूँ, अगर मैं लीजेंड्स बना दूं, यहाँ पे एक रेड वाला कर दूं लीजेंड और एक कर दूं ये वाला, यानी कि मेल एंड फीमेल, तो ये तो कैटेगोरिकल होना चाहिए ना, समझ आई बात की? तो इसका मतलब है even in scatter plot when you are plotting something, legend categorically होना है, डिवीजन उन दोनों की इस बेस पे हो जानी है। यानी कि जब आप इस प्लॉट को बनाएंगे ना, आपके पास जो मेल का है वो ब्लू कलर के पॉइंट्स आएंगे, जो फीमेल है उसका डिफरेंट कलर के पॉइंट्स आएंगे, समथिंग लाइक दिस।
ठीक है। सो ये data visualization के लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। लेबल्स की आपको समझ आ गई, लीजेंड्स की समझ आ गई। फिर होता है एक और पॉइंट जिसको हम बोलते हैं ग्रिड। ये बहुत ज़रूरी है समझना, ये भी देखिएगा। ग्रिड क्या है कि ये मेरा पूरा प्लॉट है, इसके अंदर मैं कुछ इस तरीके से लाइनें खींच के ना, ये बिल्कुल लाइट कलर होगा, मैंने जानबूझ के डार्क रखा है आपको समझाने के लिए, ये इस तरीके से इसको ग्रिड बना दूँ। इसका फ़ायदा क्या होता है, ये जो टिक मार्क्स है ना वाई एक्सिस के और एक्स एक्सिस के, ये ग्रिड के ऊपर आ जाते हैं। समझ आई? तो आप जो पैमाना रख के देखना था ना, ये वाला पॉइंट जो है यहाँ से ऐसे जा रहा है, ये ग्रिड के थ्रू आपको आसानी से पता चल जाएगा। और इन, इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हैं एक्स और वाई की बेस पे। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, these are called Cartesian coordinates, जो मैथमेटिक्स के अंदर मैंने आपको बताया, अगर आपको याद हो मैथमेटिक्स की सीरीज तो आपने उसके अंदर देखा होगा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स। एक्स और वाई जहाँ पे मिलते हैं वहाँ पे एक स्कैटर पॉइंट आता है, एक्स की वैल्यू कॉमा वाई की वैल्यू, ठीक है। सो जब भी आप दो बनाते हैं ये दोनों का न्यूमेरिक होना ज़रूरी है। ऑफकोर्स कैटेगोरिकल भी हो सकते हैं, लेकिन न्यूमेरिक होना इस वजह से ज़रूरी है because we need to see the trend. यहाँ तक समझ आ गई। अब ये जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स हैं, these are called data points, ठीक है, these are called data के पॉइंट्स। आपको जब तक प्लॉट्स की एनाटॉमी ना ना पता चल जाए, आपको नहीं समझ आएगी कि प्लॉट्स कैसे सेट करने हैं। सो एनाटॉमी ऑफ प्लॉट इस वजह से इंपॉर्टेंट है। एनाटॉमी क्या होती है, जो बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं दे नो, जब मेंढक को काटा जाता है, सेंटर से डाइसेक्ट किया जाता है, तो उसके अंदर जो चीज़ें होती है उसे एनाटॉमी बोला जाता है कि दिल कहाँ पे है, गुर्दे कहाँ पे, फेफड़े कहाँ पे हैं। इसी तरह ह्यूमन एनाटॉमी होती है। इसी तरह से हम इस वक्त data science के अंदर प्लॉट्स की एनाटॉमी देख रहे हैं, ठीक है। So these are called data points which are made up of X and Y. X and Y क्या है जी आपके पास? कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, यानी कि एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू। ये सिर्फ इसकी बात हुई है। अगर मेरे पास यहीं पे एक ऐसा प्लॉट हो जिसमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट का तसव्वुर ही ना हो, फिर क्या हम कर सकते हैं? ये आपके पास प्लॉट, ये है जी बॉक्स प्लॉट, इसके अंदर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट नहीं होंगे, it will show you quartiles, ठीक है। डेटा को चार हिस्सों में तकसीम करना है आपका, ये हो गया Q one, Q two, Q three, Q four कर लें। I am just giving you an example, बाकी इंशाल्लाह हम इसको बना के भी देखेंगे। फिर इसके सेंटर में एक मीडियन लाइन होती है, मीडियन लाइन के अलावा आपके पास एक्सट्रीम वैल्यूज भी होती हैं। तो यहाँ पे आपके कार्टेशियन कोऑर्डिनेट नहीं होंगे, आपके पास डेटा पॉइंट्स होंगे, ये वाली चीज़ें जो आपको बता रहे हैं, ये डेटा की समरी हो जाएगी, एंड प्लस इसके बाद ये जो ईच पॉइंट है इसे डेटा पॉइंट बोला जाएगा, ठीक है। So data points can be like this. इसी वजह से डिफरेंट प्लॉट्स के डेटा पॉइंट्स आपके पास डिफरेंट होंगे। सही हो गया, ओके।
अब आगे चलते हैं बेसिक टर्मिनोलॉजीज जो मैंने आपको बताई हैं। स्कैटर प्लॉट हो गया हमारे पास, स्कैटर प्लॉट के बाद लाइन प्लॉट है, बार प्लॉट है, and there are many other plots. मैं अब आपको दिखाता हूँ प्लॉट्स की टाइप्स कितनी होती हैं। Of course we will create that, मेरे पास नोटबुक तैयार है, लेकिन मैं सिर्फ आपको समझाना चाह रहा हूँ कि आपको एक ले मैन लैंग्वेज के अंदर समझ आ जाए कि कौन सा प्लॉट कब बनना है। और इसके लिए एंड्रियो बेला गाइड भी मौजूद है, but I will show you in in notes के किस तरीके से हम बनाते हैं। सबसे पहला जो हमारा प्लॉट है स्कैटर प्लॉट, इसको ऐसे बनाया जाता है सिंपल, आपके पास दो नो न्यूमेरिक वेरिएबल होने चाहिए, इसको बोलते हैं स्कैटर प्लॉट, ठीक है, स्कैटर प्लॉट। इसको अक्सर औकात पॉइंट प्लॉट भी बोला जाता है, पॉइंट प्लॉट। अच्छा, मैं प्लॉट का लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ, अगर कोई इसे ग्राफ कहता है इट्स फाइन, अगर कोई इसे चार्ट कहता है इट्स फाइन, ठीक है। सो ये हो गया हमारे पास पहली प्लॉट की type scatter plot, scatter plot. फिर हम चलते हैं जी दूसरी टाइप पे। हमारे पास जो दूसरी टाइप है स्कैटर प्लॉट के बाद वो है लाइन प्लॉट। ये है हमारा प्लॉट, ठीक है। लाइन प्लॉट के लिए आपके पास ये तब यूज होता है जब आपका डेटा टाइम सीरीज का डेटा हो, लाइक दिस, ठीक है। लाइन प्लॉट क्या होता है कि पहले महीने में कितनी सेल, दूसरे में कितनी, तीसरे में कितनी, चौथे में कितनी, पांचवें में कितनी, छठे में कितनी, सातवें में ज़्यादा हो गई, आठवां कम हो गया, नौवां वो गई ऊपर। ये इस वक्त बिटकॉइन का सीन चल रहा है, अगर किसी को पता है तो बहुत हाई पीक के अंदर है, ठीक है। So I am not investing in bitcoins, I am just giving you an idea कि क्या चल रहा है। अक्सर औकात स्टॉक मार्केट और बाकी चीज़ों के लिए भी यूज़ होता है। इसे बोला जाता है लाइन प्लॉट। और अक्सर औकात आप देखते हैं डॉलर की कीमत कितनी होगी, कम होगी, ज़्यादा होगी, स्टॉक मार्केट फाइनेंशियल स्टडीज़ के अंदर ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। इवन दो जितना भी टाइम सीरीज़ का डेटा है वहाँ पे ये यूज़ होता है, ठीक है, टाइम सीरीज़ का डेटा। अब आप कहें कि मैंने इसको बनाना है टाइटैनिक के डेटा पे, आप बना सकते हैं, लेकिन it won't make any sense. मैं आपको आज दिखाऊंगा कि लाइन प्लॉट आप बना के स्कैटर्ड चीज़ें सीधी कर सकते हैं, लेकिन it doesn't make any sense to create those plots. तीसरा हमारे पास होता है बार प्लॉट। अच्छा, लाइन प्लॉट के अंदर जो एक खासियत है ना वो ये है कि आप लाइन प्लॉट जो है यहाँ पे आपकी डेट एंड टाइम का डेटा होगा, डेट एंड टाइम का डेटा होगा, ठीक है। वो Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday भी हो सकता है, और इसी तरीके से आपके पास हो सकता है जनवरी से दिसंबर तक। और जब आप शहीर भाई की तरह आपको नींद आ रही हो और जमाई आ रही हो तो मुंह पे हाथ रख लिया करें, इसका बड़ा फ़ायदा होता है आपको। अच्छा, यहाँ पे हमारे पास कोई भी चीज़ हो सकती है, फॉर एग्जांपल डॉलर की प्राइस हो गई, बिजली का बिल हो गया। अच्छा, टाइम सीरीज़ का डेटा आपका बिजली का बिल भी है, आपने कभी एनालाइज किया ये डेटा? एक छोटी सी असाइनमेंट यहाँ पे रखें, क्या ख्याल है? इससे हमें अंदाज़ा होगा, हम अपना ही सैंपल लेंगे और इसकी रिपोर्ट पब्लिश करेंगे। मानते हैं इस बात को, करें ये? चलें, एक छोटी सी असाइनमेंट यहीं पे लेते हैं। आपने क्या करना है, अपने घर के बिल, ऑफ कोर्स मुझे पता है कि आप लोग कहेंगे कि अभी वो पता नहीं कहाँ पे हैं, वो पुराने ज़माने में हम तार पे टांगते थे बिल, याद है? बिल वाली तार होती थी। अगर आपके घर में अभी भी पड़ी, दैट्स ग्रेट, नहीं पड़ी तो आपने ये करना है कि तीन सालों के बिल लेने हैं अपने, थ्री इयर्स के, बोथ बिजली एंड गैस, ठीक है। अगर ये आप करते हैं ना, बिलीव मी, हमारा सैंपल बड़ा स्ट्रांग है पाकिस्तान का। अगर हम इस सैंपल को हम बताते हैं, अपना डेटा प्रेजेंट करते हैं ना कि कितने परसेंट इंक्रीज हुई है बिल के अंदर, it it will be a great thing. तीन सालों के बिल मैंने क्यों बोला, क्योंकि डेटा रोबस्ट होता है जब ज़्यादा हो, और बहुत ज़्यादा भी नहीं करना, दस साल का नहीं करना, तीन साल। छत्तीस डेटा पॉइंट्स होंगे हम सभी के पास, ठीक है। और ऑफ कोर्स आपने बिल का जो डेटा है वो इकट्ठा करना है, अपना जो सिटी है वो लिखना है, ठीक है, फैमिली मेम्बर्स कितने रहते हैं घर में वो लिखने हैं, और ये एनोनिमस डेटा होगा, ठीक है, एनोनिमस डेटा होगा। और फैमिली मेम्बर कितने रहते हैं, सिटी कितने हैं, और ये हो गया। फिर आपने बताना है एसी कितने लगे हैं, ठीक है। फिर आपने ये बताना है फ्रिज है नहीं है, यस और नो, एंड then इसकी अमाउंट भी बता दें, दो या तीन, जितनी भी फ्रिजें घर पे होती है ना बड़े घरों के अंदर, एसी लगे या नहीं लगे, ये हो गया, ठीक है। इसके बाद आपने बताना है कि यूपीएस है घर में या नहीं है, ठीक हो गया। अगर आप ये डेटा जो है, ये डेटा इस तरीके से कलेक्ट करके आप मुझे सेंड कर दें, या आप हमारा जो डिस्कॉर्ड सर्वर है उसके अंदर सेंड कर दें, we can publish this data, और ये इसके ऊपर हमारा एक प्रोजेक्ट बन सकता है रियल टाइम। देखिए आप लोगों ने हेल्प करनी है मेरी, और अगर आप करेंगे तो दैट वुड बी ग्रेट। अच्छा, इसके बाद हमारे पास एक और पॉइंट है कि सोलर लगा या नहीं लगा। अच्छा, मैं आपको सिर्फ कॉलम्स के नेम बता रहा हूँ, मैं गूगल फॉर्म भी बना सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, but you have to create these kind of data sets, Excel में, गूगल शीट में, या जैसे भी करना है, ठीक है। और इसकी डेडलाइन भी हमारी जो है सैटरडे इवनिंग तक रख लेते हैं, ठीक है। अगर आप ये डेटा मुझे भेजते हैं, believe me we can do a lot of things with that. So Discord के सर्वर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो लोग बाद में इस वीडियो को देख रहे हैं please send us this data, और इसकी बेस पे हम अंदाज़ा लगाएंगे कि बिजली के टैरिफ्स में कितना इजाफा हुआ है। अच्छा जी, ये तो ऑन ऑन स्पॉट हमारे पास जो बात है वो आ गई एंड वी डिड इट. अब तीसरी जो हमारे पास एक और टाइप है that is bar plot. Bar plot आपको मैंने पहले भी बना के दिखाया, इस तरीके से बनता है। अच्छा, मैं यहाँ पे ये बता रहा था, ये जो डेटा है ना वाई एक्सिस पे, ये न्यूमेरिक होना ज़रूरी है। यहाँ पे डेट एंड टाइम, यहाँ पे न्यूमेरिक। आगे चलते हैं, यहाँ पे बार प्लॉट है। बार प्लॉट के अंदर यहाँ पे आपके पास कैटेगोरिकल वेरिएबल होता है और यहाँ पे न्यूमेरिक होता है, ठीक है। न्यूमेरिक भी हो सकता है एंड काउंट भी हो सकता है, count of these categorical variable, वो भी न्यूमेरिक ही होगा ऑफकोर्स, तो न्यूमेरिक या काउंट। सो ये आपके पास डेटा होता है और यहाँ पे लीजेंड्स में आपके पास अगेन कैटेगोरिकल होगा। अगर मैं यहाँ पे लीजेंड्स बना दूँ, this should be categorical. So ये होता है बार प्लॉट। बार प्लॉट जो है ऑफकोर्स इसको बार चार्ट भी कहते हैं। इसका एक और नाम है कॉलम चार्ट।
कॉलम चार्ट या प्लॉट, कॉलम या बार प्लॉट, ठीक है। अब समझ आ गई आपको क्यों डिफरेंट नेम लोगों ने रखे होते हैं, मुझे नहीं समझ आती, लेकिन ऑफ कोर्स अमेरिका और यूके का डिफरेंट सीन चलता रहता है इंग्लिश के अंदर, सो शायद इस वजह से। फिर एक प्लॉट ऐसा आता है जिसकी बार्स आपस में जुड़ी होती हैं, लाइक दिस। क्या नाम है जी इस प्लॉट का? ये डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज होता है, इसको हिस्टोग्राम बोला जाता है, हिस्टोग्राम। और ये बेसिकली इसको हिस्ट बोला जाता है Python के अंदर, इसको बोला जाता है हिस्टोग्राम, ठीक है। और ये तब यूज होता है जब आपके पास यहाँ पे न्यूमेरिक वेरिएबल होता है और इस न्यूमेरिक वेरिएबल की फ्रीक्वेंसी यहाँ पे होती है, कितनी दफ़ा कर कर रहा है, यानी कि काउंट, ठीक है, काउंट या फ्रीक्वेंसी, इसको बोला जाता है हिस्टोग्राम, ठीक है। और ये जो प्लॉट मैं एक आपको बना के देने लगा हूँ, आप दोबारा देखिएगा, यही हिस्टोग्राम है, यहाँ पे वही लाइन मैं ऐसे लगा के ये बना देता हूँ। This is called density plot, density plot. और अगर आप हिस्टोग्राम के अंदर ही Seaborn यानी कि एस एन एस को यूज़ कर लें, जो Python की लाइब्रेरी है, then you can create histogram on this by just one argument called K D E is equal to true, सिर्फ इतने से आर्गुमेंट से। तो इसी के ऊपर आपके पास इस तरीके से डेंसिटी प्लॉट भी बन जाएगा, विच विल शो यू कि डेटा नॉर्मल है कि नहीं, ठीक है। एंड अगर आपको पता है कि ये क्यों है, फिर बनाना आसान है, समझ आई। अगर आपको नहीं पता कि ये प्लॉट क्या दिखाता है तो ऑफ कोर्स कोड तो मिल जाएगा, लेकिन समझ नहीं आएगी क्या है। और इसको हम डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट भी बोलते हैं। अगर आपको याद हो डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट, ये वाले प्लॉट को, हिस्टोग्राम को डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट क्यों बोला जाता है, कोई बता सकता है? ये डेटा के डिस्ट्रीब्यूशन हमें दिखाता है। And most of the time this plot is made on continuous numeric data, these two continuous numeric data. अब आप कहेंगे डिस्क्रीट पे क्यों नहीं बनता? डिस्क्रीट पे भी बना सकते हैं आप, लेकिन आपका जो बार्स है ना वो जुड़ी नहीं होनी, वो ऐसे होनी है। बना आप उस पर भी सकते हैं, सो बार्स ऐसे होनी, इसका मतलब आप डेंसिटी नहीं बना सकते उसके ऊपर। क्यों? कनेक्टेड नहीं है ना, हमें पता ही नहीं यहाँ पे ज़्यादा है कि कम है, ठीक है। डिस्क्रीट डेटा क्या होता है? एक दो तीन। कॉन्टिन्यूस डेटा होता है वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट एट, फिर वो जितने भी डेटा पॉइंट्स हैं वो सारे। इन दोनों में एक के बाद सिर्फ दो ही आ सकता है। यहाँ पे इंटरवल इक्वल है, यहाँ पे हमारे पास एक के बाद कोई भी पॉइंट आ सकता है, यानी कि कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। इस वजह से डिस्क्रीट का भी ये बन सकता है histogram, but on the other side it won't give you any information, ठीक है जी। फिर आता है हमारे पास एक और प्लॉट जिसका नाम है हीट मैप।
ये इस तरीके से प्लॉट होता है। आपके पास एक्स एक्सिस में कैटेगोरिकल वेरिएबल होते हैं, वाई एक्सिस में भी अक्सर औकात कैटेगोरिकल वेरिएबल्स होते हैं, ठीक है। एक्स हो गया, वाई हो गया, दोनों में कैट कैट। अब जो बीच में आपके डेटा आ रहा है ना, ये आप से, से समझ लें कि ये दीवार है, इसको बोला जाता है हीट मैप। अब आप सोच रहे होंगे या प्लॉट जो आगे निकलने लगी है, ऐसा नहीं होगा। This is just a heat map. और इसको क्यों हीट मैप बोला जाता है? कभी आपने आग पे नोटिस किया डिफरेंट किस्म के कलर्स होते हैं, खासतौर पे देसी आग के ऊपर। देसी आग से मुराद लकड़ियों को डायरेक्ट जो लगाई जाती है। अक्सर औकात आप जब सर्दी ज़्यादा हो उसको आप सेंटर में लगा के और साइड पे बैठे, अक्सर औकात आपने देखा होगा ना मॉम डैड बच्चे गिटार लेके बैठे होते हैं, उन्होंने पंजाबी च मच कहते ने और urdu के अंदर उसे आग का वो, वो क्या उसे बोलते हैं, आग का ढेर मैं तो कहता हूँ, मेरी urdu बड़ी ख़राब है, लेकिन उस आग में डिफरेंट कलर्स होते हैं। और वो डिफरेंट कलर कैसे होते हैं, यहाँ से येलो हो रहा होता है, ऊपर जाता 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 लाइट येलो हो सकता है, या यहाँ पे आके वो ब्लू भी हो जाता है अक्सर औकात अगर आप गैस पे भी चला रहे हैं, डिफरेंट कलर्स होते हैं ना। सो इसी एक सिनेरियो को अगर देखें तो आप अगर कॉन्टिन्यूस वेरिएबल रखें तो यहाँ पे minus one, zero and one, यहाँ से जाते जाते आपके पास कलर्स चेंज होंगे, ऊपर भी नीचे भी। अगर आपके पास इस तरीके से है तो आपका कलर अगर यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे हंड्रेड है, तो यहाँ पे आपके पास हंड्रेड शेड्स ऑफ कलर्स आएंगी। यहाँ से होगा light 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 dark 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 dark, something like this. This is for continuous variable. This is called color ramp. This is another part of plot called color ramp. Color ramp, ठीक है। अब यही कलर अगर आपके पास कॉन्टिन्यूस वेरिएबल के साथ आ रहा है तो ऑफ कोर्स हर एक पॉइंट कलर का होगा, ऐसे ही है। अगर ये आपके पास तीन डिफरेंट कॉन्टिन्यूस आ रहे हैं, आप तीन कलर भी रख सकते हैं, बजाय इसके कि एक ही को लाइट की तरफ डार्क की तरफ लेके जाएं। यहाँ पे आप दो रख सकते हैं, यानी कि फिफ्टी मिड पॉइंट है, फिफ्टी से ऊपर वाला होगा रेड, नीचे वाला होगा ब्लू, समथिंग लाइक दिस। यहाँ पे भी आप तीन कलर या दो कलर रख सकते हैं। मैं कहता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास इस तरीके से इसकी शेड आए और यहाँ पे हमारे पास इस तरीके से इसकी शेड आए। सेंटर जो हो वो बिल्कुल वाइट हो, यानी कि ये जो सेंटर है ये बिल्कुल वाइट हो। सो आप तीन शेड्स भी दे सकते हैं, यानी कि मीडियम कलर जहाँ पे जीरो वैल्यू है वो लाइट हो जाएगा, अगर येलोइश जा रहा है वो नेगेटिव वैल्यू है, और अगर ब्लूइश जा रहा है वो पॉजिटिव वैल्यू है। यूजुअली कोरिलेशन के अंदर ये होता है। अब इसको हम कैसे शो करते हैं? मैंने आपको बताया था कि आग लगाई है लेकिन दीवार के साथ लगाई है, समझ आई बात की? दीवार पे होती हैं टाइल्स, टाइल्स होती है ना दीवार पे। हर डेटा पॉइंट जहां पे एक्स और वाई की कैटेगरी मिल रही है, तीसरा एक्सिस यहां पे या तीसरा वेरिएबल जो होगा वो न्यूमेरिक होगा। वो न्यूमेरिक डेटा की वैल्यू जो जीरो से हंड्रेड तक है उसकी बेस पे जहां पे वाई की वैल्यू ये होगी, एक्स की ये होगी, इन दोनों के कॉम्बिनेशन पे एक टाइल बन जाएगी।
उस टाइल का कलर वो होगा जो वैल्यू होगी। समझ आई बात की? अब मैं आपको इसकी एग्जांपल और देता हूँ एक। यहाँ पे मेरे पास एक टाइल बन रही है ये, this tile is last point of X and first point of this. इसको मैं बोल देता हूँ एक्स है जनाब मैन, और ये है मेरे पास से for example I can say it कि ये है मेरे पास, इसको कह देते हैं first class. I am just giving you an example. Man की फर्स्ट क्लास में किराया कितना था, तो अगर मैं इसको हंड्रेड तक ले जाऊं, यहाँ पे डार्क मेरे पास ऑरेंज कलर आ जाएगा, यानी कि इसने किराया कोई सौ या सौ से ऊपर दिया। ऑफकोर्स ये एक्सिस का स्केल पाँच सौ तक जा सकता है, हज़ार तक, जितना भी आप रखना चाहें। तो इसका मतलब है मेरे पास डार्केस्ट कलर आएगा। सो फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि जिसने सबसे ज़्यादा किराया दिया वो ज़्यादा ब्लू हो जाएगा, something like this. For example यहाँ से इस साइड पे हम ब्लूइश कलर दे रहे हैं। So this is how you can actually show different tiles, और हर डेटा पॉइंट की टाइल होगी। अब आपने याद रखना है दो कैटेगोरिकल हैं साइडों पे और बीच में हमारे पास न्यूमेरिक है। ये वो एनाटॉमी है जो साल हा साल लोग पढ़ते रहते हैं, नहीं पता लगता। इसी वजह से मैं अब यहाँ पे थोड़ी सी शेमलेस एडवर्टीजमेंट कर देता हूँ। Python ka chilla इसी वजह से Python ka chilla है, नॉट लाइक ट्रेडिशनल कोर्सेज के सिर्फ प्लॉट बनाया बात खत्म। सो, ये जो बातें हैं ये आपने याद रखनी है। आप किसी भी सॉफ्टवेयर को यूज़ कर लें, ये बातें आपको याद रहेंगी ना, बिलीव मी आपके प्लॉट्स अच्छे बनेंगे। ओके जी, आगे चलते हैं। अब हमारे पास हीट मैप के अंदर दो डायमेंशंस हमने प्रेजेंट की थी, तीसरे को हमने रख दिया था। और ये यूजुअली क्या होता है, हीट मैप जो है ये यूजुअली आपके पास कोरिलेशन का भी बन जाता है। और जब हम कोरिलेशन को फाइंड आउट करते हैं, correlation can only be done for numeric variables, numeric versus numeric का, ठीक है। कोरिलेशन सिर्फ इन दोनों का आप बना सकते हैं, दोनों न्यूमेरिक कॉन्टिन्यूस वेरिएबल्स होने चाहिए, यानी कि एज और फेयर हो गया, इसी तरीके से बाकी। और आज मैं आपको एक डेटा सेट पे इसकी एग्जांपल भी दिखाने वाला हूँ। अच्छा जी, फिर हमारे पास बॉक्स प्लॉट है जो मैंने आपको पहले भी दिखाया। बॉक्स प्लॉट के अंदर आपके पास डेटा की सारी डिस्ट्रीब्यूशन आ जाती है। This is called box plot. This is also a kind of nice plot I would say, जिसके ऊपर लोग काफ़ी काम करते हैं। इसमें क्वार्टाइल्स और बाकी चीज़ें आ जाती हैं। एंड इसको बॉक्स प्लॉट के हम विस्कर्स, विस्कर प्लॉट भी कहते हैं। Whisker, W H I, whisker plot, ठीक हो गया। बॉक्स प्लॉट या विस्कर प्लॉट, कभी कभार इसको बॉक्स विस्कर, विस्कर प्लॉट भी कह देते हैं। और ये डेटा के डिस्ट्रीब्यूशन को प्ले करता है यहाँ पे, ठीक है। इसके अंदर भी लीजेंड्स आ सकते हैं ऑफ कोर्स, और आपके पास एक्स और वाई एक्सिस जो है वो दोनों आ सकते हैं। अब होता क्या है, एक्स एक्सिस पे अगर मैंने एज रखी है ना, तो यहाँ पे इसकी डिस्ट्रीब्यूशन होगी, कोई और नहीं आ सकती बात। इसी की फ्रीक्वेंसी होगी या डिस्ट्रीब्यूशन होगी। क्यों? अगर कुछ और रखेंगे तो बॉक्स नहीं बन सकता।
आई समझ? फिर आप लीजेंड्स को डिवाइड करेंगे तो यही एज मेल और फीमेल की सेपरेट हो जाएगी। अब इसमें अगर आप वाई एक्सिस डालेंगे तो एरर्स ही आएंगी ना भाई, समझ आई बात की? ओके, अब एक और एनोलॉजी होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमें याद रखने की। आपने देखा मैं डिफरेंट कलर्स यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। ये जो मेरे पास आ रही है this is called colour palette, यानी कि कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट कलर्स। मैं कभी यहाँ से ऑरेंज उठा लेता हूँ, कभी कोई, कभी कोई। मैं यहाँ से इस पर क्लिक करके कलर्स भी ऐड कर देता हूँ। And actually this is called colour palette जो ये आपके सामने आ रही है, ठीक है। अब मैं यहाँ से कोई भी कलर चूज कर सकता हूँ। Python ने क्या किया है, हर कलर का एक नाम रखा है। जैसे for example this colour is blue, ठीक है, और अगर मैं इसकी बात करूँ of course this is red, और अगर मैं इसकी बात करूँ दिस इज ग्रीन, ठीक है, तीन कलर हो गए आपके पास। अब इसको बी आर जी या आर जी बी भी बोला जाता है, रेड ग्रीन एंड ब्लू, ठीक है। अब ये तीन कलर मिल के मल्टीपल कलर्स बना देते हैं, और इसी वजह से आपको दो कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। ऑफ कोर्स अगर आर्टिस्ट हैं तो आपको पता होगा, अगर नहीं भी आर्टिस्ट तो आपको पता होना चाहिए प्राइमरी कलर्स कौन से हैं एंड सेकेंडरी कलर्स कौन से हैं। प्राइमरी कलर्स वो वाले कलर्स होते हैं जिनसे मिलके बाकी कलर्स बनते हैं, यानी कि combination of, uh, these colours will make secondary colours. और आपने देखा होगा अगर आप, uh, अपने, um, कज़न्स को या छोटे बच्चों को आप देखते हैं, वो वाटर कलर्स लेके आते हैं, वो मिक्स करके डिफरेंट बनाते रहते हैं, या पेंट के डिफरेंट कलर्स भी मिक्स करके डिफरेंट कलर्स बनते हैं। अगर आपको ये समझ आ जाए ना, then you will understand few things called contrast, hue and saturation. ये तीन चीज़ें जो हैं, ये अगर आपको पता चल जाए ना, आपका प्लॉट बाकी प्लॉट से कमाल बनेगा। यानी कि choice of right colour palette, choice of right colour palette. Of course आपने मिक्स नहीं करने कलर्स, लेकिन ये आपको एक सेंस देगा कि रेड के साथ ब्लू आना है, रेड के साथ पिंक नहीं हमने डालना। क्यों? स्ट्रॉन्ग के साथ स्ट्रॉन्ग, लाइट के साथ लाइट। अब ये देखिएगा, ये मैं हाईलाइटर ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखिएगा एक किस्म के हाईलाइटर्स आ रहे हैं मेरे पास सेम लाइट टोन के अंदर। जैसे मैंने इसको ओपन किया आप देखेंगे डिफरेंट कंट्रास्टिंग कलर्स हैं। क्यों? क्योंकि जब भी हमने यूज़ करना है different markers, we need to differentiate between two. अगर मैं ब्लू और लाइट ब्लू कर लूँगा, it, it won't make any sense. So ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। Python के अंदर देयर आर कलर पैलेट्स जो ऑलरेडी मौजूद हैं हर लाइब्रेरी की। Seaborn यानी कि एस एन एस के अंदर ज़बरदस्त कलर लाइब्रेरी है, पैलेट्स मौजूद है। फिर Matplotlib की है, इसके बाद आपके पास और भी कलर पैलेट्स जो हैं मौजूद हैं जो ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिकली बिल्ट इन है। आपने जिन बातों का ख्याल रखना है कि जब भी आप कलर पैलेट को चूज़ करें, this colour palette should be colour blind friendly.
अब आपको पता है कलर ब्लाइंडनेस जिनको होती है उनको दो डिफरेंट कलर्स में फ़र्क नहीं फील होता। So there are some websites which give you colour blind friendly palettes, खास तौर पे Python के अंदर भी और बाकी जगहों पे भी। So you need to use colour blind friendly pilots, palettes not pilots. ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर होगी जी बात, प्लॉट्स भी क्लियर हो गए आपको, अब आपको एनाटॉमी भी क्लियर हो गई होगी। अब जब भी आप प्लॉट बनाएंगे ना, वो सारी की सारी चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। एक चीज़ जो मैं पहले भी बताता हूँ कि size of the plot matters. आपने साइज़ जो प्लॉट का रखना है वो कितना रखना है। से फॉर एग्जांपल अगर आपका ए फोर पेज का साइज़ ये है जो मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, तो आपने पता होना चाहिए आपको कि ये कितना साइज़ है इसका। फॉर एग्जांपल ये एट पॉइंट समथिंग इंचेज है और ये आप नहीं, ये ग्यारह इंचेज है, ये इलेवन इंचेज है और ये आपके पास एट पॉइंट समथिंग इंचेज है। ठीक है, अब आपने करना क्या है, ये जो पेज का साइज़ है आपने चूज़ करना है कि मेरा प्लॉट इसके अंदर कितना नज़र आना चाहिए। And usually that is this size और दिस साइज और दिस काइंड ऑफ साइज। ठीक है, जिस साइड पे करना है, एक साइड पे, दो साइडों पे, जैसे भी आपने करना है, वो साइज आपने पहले सेट करना है। And usually Matplotlib gives you that opportunity. Matplotlib ये आपको फिगर साइज पहले सेट करने का हेल्प करती है, फिगर साइज। और इसके अलावा Plotly भी यही हेल्प देती है आपको, and some other libraries as well. तो आपको पहले पता होना चाहिए मैंने स्लाइड बनानी है, स्लाइड का साइज़ कुछ इस तरीके से होता है और आपको पता होना चाहिए कि मेरी स्लाइड पे कितनी फिगर आनी, पहले मेजर करके आपने रखना है। क्यों, मैं उसकी वजह बताता हूँ। अगर ये वाला प्लॉट मेरा, मैंने ये प्लॉट बनाना था लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं ये इस साइज़ में प्लॉट बना बैठा हूँ। अब इन दोनों में कितना फ़र्क है, अच्छा खासा है ना। जैसे ही मैं इसको यहाँ से खींच के नीचे लेके जाऊँगा सारा फॉन्ट ख़राब हो जाना है, लंबे मुंह वाले मेरे पास सारे के सारे आ जाने हैं वर्ड्स। वो अक्सर औकात होता है ना कि आप ऐसे खींचते जाएं उनका मुंह खुलता जाएगा और वो वर्ड्स इस तरीके से डिफरेंट स्टाइल के अंदर हो जाएंगे। सो साइज़ आपको पता होना चाहिए। देन प्लॉट बना के ऑलवेज आपने प्लॉट को सेव करना है। और यहाँ पे मैं एक टिप देने लगा हूँ आपको, ऑलवेज सेव प्लॉट्स किस एक चीज़ के अंदर, लेट मी सी, सेव आपने करना है प्लॉट को पीएनजी के अंदर ज़रूर करना है, डॉट पीएनजी, ठीक है, डॉट पीएनजी इसके अंदर ज़रूर करना है प्लॉट को सेव। सेकंड आपने क्या करना है, इसी प्लॉट को अपने पास एसवीजी में भी सेव करना है।
ये वेक्टर फॉइल होती है। अगर आपका प्लॉट एक दफ़ा बन गया, कोड आपका इधर उधर हो सकता है, प्लॉट नहीं इधर उधर होगा, क्योंकि जो प्लॉट है वो किसी और यूज़ आना ही नहीं है, कोड को रिसाइकिल करेंगे, बाकी चीज़ें होंगी। So S V G can be edited with Inkscape software या अडोबी इलस्ट्रेटर और बाकी सॉफ्टवेयर जो होते हैं या कोरल ड्रा है उनके साथ। तो इससे क्या होगा, जो आपकी इसमें कमियां कोताहियाँ रह गई हैं ना प्लॉट के अंदर, यानी कि टेक्स्ट नहीं आपने सही लिखा या आपने बोल्ड करना है किसी चीज़ को, इटैलिसाइज करना है या उसको रोटेट करना है या कुछ भी करना है, you can do it here, ठीक है। ख़ास तौर पे जैसे मैं आपको ऊपर प्लॉट की, अ, लेबल्स बता रहा था, अगर आपको याद हो तो यहाँ पे अगर ये मैन, वुमेन एंड चाइल्ड, इनको मैं चाहता हूँ कि ये ऐसे लिखे हैं टेढ़े से, वीमेन, ये 45 एंगल पे मैंने इन्हें रोटेट किया 45 डिग्री पे। So you can even do that in Python. This is called rotating X labels, यानी कि एक्स टिक लेबल्स। आप इन्हें रोटेट भी कर सकते हैं, इवन 90 पे भी कर सकते हैं। अक्सर औक़ात जब बड़े वर्ड्स आते हैं आप 90 पे भी इसे कर देते हैं, सही है। सो, इस तरह की जो चीज़ें हैं ये बहुत मैटर करती हैं। आपने ये दोनों में सेव कर लेना है and give your plots understandable names. वो नेमिंग कन्वेंशन याद है जो मैंने स्टार्ट में आपको बताई थी, वो यहाँ पे भी मैटर करती है। अगर आपके प्लॉट का आप नेम दे रहे हैं और आपको पता ही नहीं है कि किस तरीके से क्या प्लॉट का नेम था, तो वो क्या होना है, प्लॉट 1, प्लॉट 2, फिर दोबारा से आपने जब कभी बनाना है वो पहले से पड़े होने प्लॉट 1 2, आपको पता ही नहीं ये किस चीज़ का क्यों बनाया था। So you should actually make those plots in a way कि वो, um, सही तरीके से आपके सामने नजर आए। सो अंडरस्टैंडेबल नेम्स बनाने हैं, उनको सेव करना है। सेव करने के बाद आपने कोशिश करनी है कि स्क्रिप्ट जो है उसका उसके साथ लिंक हो, यानी कि फॉर एग्जांपल मैंने जीरो वन अंडरस्कोर स्क्रिप्ट कोई लिखा था dot I P Y N B, तो प्लॉट का नाम भी उसी के साथ मैं सीक्वेंसिंग में रख के करता हूँ, यानी कि जीरो वन प्लॉट्स या उसका फोल्डर ही सेपरेट बना लेता हूँ उस नोटबुक का। कभी कभार ऐसा होता है कि आपने एक बड़ा प्रोजेक्ट करना है तो बड़ी वो फिर ना हलचल सी मच जाती है अगर आप सही तरीके से उनको सेव ना करें। So it's up to you कैसे करना है, लेकिन इनकी इसकी टिप्स मैं आज वाले लेक्चर में भी आपको दूंगा, राइट। ये हो गया जी हमारे पास सेविंग। अच्छा, सेविंग के अलावा सेविंग के दौरान एक प्लॉट की सेविंग के दौरान आपको साइज़ को भी पता होना चाहिए, क्योंकि आपने यहाँ पे दोबारा से साइज़ देना होता है और वो साइज़ होता है विड्थ एंड हाइट, ठीक है, विड्थ एंड हाइट आपने देनी होती है। And usually you should give the unit as well, और इंचेस में मैं यूनिट को ज़्यादातर देता हूँ, पिक्सल में भी लोग देते हैं पी एक्स करके। सो ये आप पे डिपेंड करता है आपने कैसा साइज़ देना है। इंचेस का ठीक है, एंड आपको पता होना चाहिए कि क्या प्लॉट है, प्लॉट साइज़ है सेवन बाई फोर समथिंग या कुछ भी आप दे सकते हैं यहाँ पे साइज़।
और जो रेजोल्यूशन है that is called DPI, dots per inch, this should start from 300। ये कभी कभार रेजोल्यूशन के तौर पे आती है Python के अंदर, कभी कभार इसको हम डीपीआई बोलते हैं, ठीक है। 300 होनी चाहिए मिनिमम। मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी इस वक्त दुनिया इतनी फास्ट हो गई, 150 वाले को कोई पूछता नहीं है प्लॉट को। कहने का मकसद यह है कि इसकी क्वालिटी ख़राब नहीं होगी जब भी कभी आप इसे यूज़ करेंगे। एंड कभी भी ऐसा ना करें कि अगर सिस्टम अच्छा है मैं छः सौ एम बी इसको छः सौ डी पी आई कर दूँ, इससे साइज़ बढ़ेगा प्लॉट का। और ख़ास तौर पे जब आप नेक्स्ट प्लॉट्स बनाएंगे देन यू विल सी कि दैट विल चेंज। अच्छा जी, यहाँ तक आपको समझ आ गई जनाब। अब हमें पता चल गया कि क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब ये तो थी सिंगल प्लॉट की बात। रुकें ज़रा, सब्र करें, there is a lot of things we need to understand. फिर हमारे पास एक टर्मिनोलॉजी है जिसको हम बोलते हैं सब प्लॉट्स, ठीक है। सब प्लॉट्स, सब प्लॉट क्या होते हैं? सारे के सारे प्लॉट्स को सब प्लॉट नहीं कहा जाता, this is different thing. Sub plots होते हैं जब आप कोई एक प्लॉट बना रहे हैं, ये आपका पूरा एक प्लॉट है, ठीक है। इसके अंदर मैं दो प्लॉट्स के अंदर सेपरेट इसे डिवाइड कर देता हूँ, यानी कि एक ये प्लॉट है मेरा और एक ये वाला प्लॉट है, ठीक है। एक मेरे पास है इस तरीके से लाइन प्लॉट और दूसरा मेरे पास बॉक्स प्लॉट है। So I can divide two plots, I can actually merge two plots into one, this is called sub plotting, ठीक है। और ये हर सॉफ्टवेयर जो है आपको देता है ये फैसिलिटी कि आप एक ही प्लॉट में दो प्लॉट्स को मर्ज करें। इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होता है अक्सर औक़ात ये दोनों प्लॉटों के एक्सिस सेम होते हैं, या अक्सर औक़ात ये एक्सिस सेम नहीं है लेकिन इन दोनों की एनोलॉजी सेम है, and those should be merge. Say for example ये टाइप ए के प्लॉट हैं, ये टाइप बी के प्लॉट हैं, and then you should merge these. So usually instead of doing that in Inkscape या पावर पॉइंट या बाकी लेटर सॉफ्टवेयर्स के अंदर आप कोडिंग के थ्रू इसे करना सीखें, ठीक है। इसको बोला जाता है सब प्लॉट। अक्सर औक़ात इन्हीं सब प्लॉट्स को हम फेसेट्स भी कहते हैं, फेसेट्स, ठीक है। और इसमें सब प्लॉट्स आपके कनेक्टेड होते हैं, ऊपर कनेक्टेड नहीं है, इसमें कनेक्टेड हैं। जैसे ये वाला एक प्लॉट है, एक ही प्लॉट है ये, लेकिन इस एक प्लॉट के अंदर मैंने फैसेट्स बना दिए हैं, ये देखिएगा लाइक दिस। यहां पे मेरा एक प्लॉट हो जाएगा, यहां पे मेरा दूसरा प्लॉट हो जाएगा। और यूजुअली ये जैसे मेल और फीमेल का हम एक प्लॉट बनाते हैं ना, ये यानी कि ये एक प्लॉट है हमारे पास, मैं इसकी एग्जांपल आपको भी दिखा देता हूँ। ये हमारे पास मेल का डेटा है, ये हमारे पास फीमेल का डेटा है, ये एक प्लॉट बना है, ठीक है। वही चीज़ हम यहाँ पे कर रहे हैं, ये हमारे पास मेल का डेटा है, ये फीमेल का डेटा है, और यहाँ पे हम लिख देंगे मेल और यहाँ पे हम लिख देंगे फीमेल। समझ आई बात की? वही चीज़ आप इस तरीके से भी शो कर सकते हैं फेसेट्स के साथ। और अगर आपने मेल फीमेल एक ही जगह पे रख ली है तो आप उसको सेपरेट और चीज़ों के साथ फेसेट्स कर सकते हैं, यानी कि who, man women child, class, first second third, तो आप उनको फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं, फेसेट डिफरेंट का भी दे सकते हैं। This is how you can play with that. अब हमारे पास जो हैं, इसके अलावा जब हम प्लॉट बना रहे होते हैं, अगर मैं यहाँ पे ये डेटा पॉइंट्स हैं और इन डेटा पॉइंट्स के मैं कोऑर्डिनेट्स बताना चाहूँ, यानी कि एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स, और मैं इनको प्लॉट के अंदर ही बताना चाहूँ, वो किसी भी प्लॉट के अंदर हो सकते हैं, that is called annotation. Annotation in plot, यानी कि एनोटेटिंग डिफरेंट पॉइंट्स जो प्लॉट के अंदर हैं, एनोटेशन, ठीक है। अगर आपको ये टर्म पता हो एनोटेशन कैसे करनी है, तो किसी भी लाइब्रेरी का आप आंसर चैट जीपीटी से ले सकते हैं कि एनोटेशन करनी है मैंने। एंड यूजुअली ये एनोटेशन इंपॉर्टेंट होती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये मेरे पास वैल्यूज़ हैं लाइन प्लॉट के अंदर, and I need to know the exact point मुझे क्या वैल्यू दे रहा है, उस वजह से एनोटेशन ज़रूरी है, एग्जैक्ट वैल्यू, ठीक है। अब अक्सर औकात जब आपके पास इंटरैक्टिव प्लॉट्स आते हैं, इंटरैक्टिव प्लॉट्स यानी कि ऐसे आपने प्लॉट बनाया, यहाँ पे आप अपना माउस ले गए, वो ऑटोमेटिकली ऐसे करके आपको एक टेबल सा दे देता है वहीं पे होवर करने पे। This is called tool tip in interactive plot, tool tip. जब आप माउस लेके जाएं, वो क्या आपको वो शो करवा रहा है माउस की बेस पे, वो टूल टिप है, यानी कि annotation in digital form, this is called tool tip. और अगर आपको पता है किसे टूल टिप कहते हैं, then it would be easier for you to understand कि टूल टिप, अ, किस तरीके से बनाते हैं। यहाँ तक समझ आ गई आपको? अब चलते हैं एक और टर्मिनोलॉजी पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है प्लॉट्स के लिए, that is called statistical comparison, statistics. आपने देखा होगा स्टैटिस्टिक्स की सीरीज़ के अंदर, जो इस कोर्स का पार्ट भी है, या आप यूट्यूब पे जाके codanics पे भी देख सकते हैं एबीसी ऑफ स्टैटिस्टिक्स के साथ, वहाँ पे हमने क्या किया हुआ है, हमने दो चीज़ों को अगर कंपेयर करना है तो मैंने आपको बताया कि टी टेस्ट लग जाता है, जी टेस्ट भी लग जाता है, ठीक है, क्रुक्सुल वालिस भी है, सम अदर टेस्ट भी। ये क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल मेरे पास एज है और मेरे पास दो ग्रुप्स हैं, male and female, female versus male, ठीक है। इन दोनों ग्रुप्स की एज का फ़र्क चेक करना है। ऑफ कोर्स मैं प्लॉट बनाऊंगा ना तो मुझे सामने से नज़र आ जाएगा, ये है प्लॉट, ये है जी मेल की एज, ये है फीमेल की एज, ठीक है। अब आप पूछ रहे होंगे फीमेल की एज क्यों कम है, आपको पता है। सो, यहाँ पे हमारे पास इसकी स्टैंडर्ड डेविएशन होती है या स्टैंडर्ड एरर होती है। अब मुझे एक बात बताएं, आपको क्या लगता है कि मेल की एज फीमेल की एज से ज़्यादा है या कम है? ये मेल की एज है, ये फीमेल की है।
मेल की एज फीमेल की एज से ज़्यादा है, ठीक है। अगर आप सिर्फ बार्स को देखें ना यहाँ पे, यू विल अंडरस्टैंड। सिर्फ बार्स को देखें, यहाँ पे देखें, ये बार्स है ना। अब आपको क्या लग रहा है, मेल की एज ज़्यादा है फीमेल की एज से, क्योंकि ये यहाँ से ये इन दोनों का फ़र्क है, ऐसे ही है। मज़े की बात बताऊं, ये सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, एवरेज एज, मीन एज बता रहे हैं, ये एवरेज एज है। And average does not represent any data, याद है ना आपको, सिर्फ एवरेज डेटा को रिप्रेजेंट नहीं करती। So what we need to do is to actually plot the variability, dispersion of data. आपको याद होगा एवरेज एंड वेरिएशन या वेरिएशन, वेरियन, वेरिएंस। तो मैं इसको वेरिएशन बोलता हूँ या डिस्पर्शन बोलता हूँ, ये दोनों मैटर करती हैं, ठीक है। इसकी मिसाल मैंने आपको दी थी, शायद आपको स्टैटिस्टिक्स के लेक्चर्स याद हों। तो इस तरीके से हमने एक प्लॉट बनाया था एंड ये था हमारे पास प्लॉट। इसका जो सेंटर है दिस इज कॉल्ड एवरेज, ठीक है। अब देखिएगा हो क्या रहा है यहाँ पे, मेरे पास इस तरीके से मेल और फीमेल की एज मैं ड्रॉ कर पा रहा हूँ। टेस्ट क्या कहता है मैं अब आपको समझाने लगा हूँ, समझ आई बात की। ये मेल एंड फीमेल यानी कि रेड एंड ब्लू, इसको मैं ड्रॉ कर पा रहा हूँ। बल्कि मैं ऐसे करता हूँ, इसको ज़रा उठा के नीचे लेके जाता हूँ, ये मैं इसे यहाँ पे ड्रॉ कर पा रहा हूँ, ठीक है, दोनों के डेटा को। अब क्या होता है, अगर आप देखें तो यहाँ पे most of the male age का जो पार्ट है वो फीमेल की एज के साथ कोइंसाइड कर रहा है यहाँ पे, and that's a big part. अगर वो बड़ा पार्ट है तो इसको हम बोलते हैं कि दोनों में फ़र्क नहीं है, इसको बोला जाता है नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस, ठीक है। तो मतलब इन दोनों की एज में कोई फ़र्क नहीं, यानी कि मेल की एज ज़्यादा नहीं है फीमेल की एज से, दोनों चीज़ों को कंसीडर करते हुए। लेकिन अगर आप सिर्फ इन लाइनों को देखें तो मेल की एज की लाइन आगे है फीमेल की एज की लाइन से, सो दैट शोज मीन, लेकिन डिस्पर्शन भी साथ। So mean plus dispersion of data both decides कि क्या है क्या नहीं है। अब इसी सिनेरियो को अगर मैं थोड़ा सा और बनाऊं यहाँ पे, ये वही सिनेरियो है, ठीक है, यहाँ पे फीमेल की एज है एंड ये मेल की एज है। अब आप मुझे बताएं कि मेल की एज ज़्यादा है फीमेल की एज से या नहीं।
अब सिग्निफिकेंटली ज़्यादा है। रीज़न क्या है कि whenever you do statistics you say कि 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल की बेस पे, यानी कि 5% अगर ये एक दूसरे के साथ कोइंसाइड कर भी जाते हैं दैट्स फाइन, एंड 5% का मतलब है ढाई यहाँ से ढाई यहाँ से, सही है। सो इस वजह से जब ये ढाई से इधर आ रहा है तो इसका मतलब है इन दोनों में फ़र्क है, ढाई के इधर वाली साइड पे आ रहा है इस पर, इसका मतलब है इस दोनों में फ़र्क नहीं है, ठीक है। अब यही जो चीज़ है इसको पी वैल्यू के अंदर हम कंसिडर करते हैं, पी की वैल्यू कितनी आ रही है, ठीक है। अल्फा जो होता है आप पहले बताते हैं वो क्या होता है, 0.05। इसका मतलब क्या है कि ये जो 95% है इसके अलावा हमारे पास अगर 0.05 को मैं 100 से मल्टीप्लाई करूं तो ये 0.5% होगा। सो अल्फा का मतलब ये है कि ये हमारे पास एक ऐसी वैल्यू है, ये डिसाइड करेगी कि सिग्निफिकेंट है कि नहीं। अल्फा की बेस पे आपके पास पी की वैल्यू आती है। अगर पी की वैल्यू इज लेस देन 0.05 तो इसका मतलब है कि ये डिफरेंस है स्टैटिस्टिकली, और अगर ये पी की value is greater than and equal to 0.05, usually ये दोनों साइडों पे हो सकता है, सो इसको बोला जाता है नॉट सिग्निफिकेंट, नो डिफरेंस, सही है। ये चीज़ें आपको स्टैटिस्टिक्स में मैंने बड़ी डिटेल में पढ़ाई हैं। सिर्फ बताने का मकसद क्या है कि आप सिर्फ प्लॉट बना के प्लॉट की जान नहीं छोड़ देते कि ये बना जी प्लॉट, लो फड़ो, मेल की एज ज़्यादा है फीमेल की ऐसे नहीं। You need to do some statistical test and then you need to print out those statistical value here, समझ आई? और इसकी कैप्शन में आपको लिखना होता है कि कौन सा टेस्ट किया है, और ये बहुत एडवांस डेटा साइंटिस्ट ये काम करते हैं। बिगिनर डेटा साइंटिस्ट को पता ही नहीं होता कि मैंने कैसे स्टैट को शो करना है, सही है। सो इस वजह से यू शुड नो कि अगर इन दोनों में फ़र्क है, बेस्ड ऑन व्हाट फ़र्क, किस चीज़ की वजह से फ़र्क है, स्टेटिस्टिकली कैलकुलेट करके आपने बताना है। स्टेटिस्टिक्स की सीरीज को दोबारा देखें, एंड ये जो हम स्टेटिस्टिकल कंपैरिजन किसी भी एक प्लॉट पे ड्रॉ करते हैं, स्टेटिस्टिक्स जब हम प्लॉट के ऊपर ड्रॉ करते हैं, so this makes plots more understandable. और ये चीज़ आपने फिगर कैप्शन के अंदर भी लिखनी होती है कि आपने किस तरीके से कौन सा टेस्ट यूज़ किया, कितने नंबर ऑफ रेप्लिकेट से सैंपल साइज क्या था, क्यों ये यूज़ किया, क्या फ़र्क आ रहा है, ठीक हो गया। And this is actually called statistical estimation जो आप ड्रॉ करते हैं प्लॉट पे, statistical एस्टिमेशन, ठीक है। आपने देखा होगा वो लोग जो रिसर्च के अंदर हैं, <laughs> this is a must thing for them, इसके अलावा वो कुछ कर ही नहीं सकते, प्लॉट ही नहीं शो कर सकते, अलाउ ही नहीं है प्लॉट को बना के ऐसे ही दे देना पेपर्स के अंदर, रिसर्च पेपर्स के अंदर। So they know advance level पे ये क्या होता है। यहाँ तक आपको क्लियर होगी जी टर्मिनोलॉजीज। अब <coughs> स्टैटिस्टिक्स की जो सीरीज़ है मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। अगर आप गूगल पे जाएंगे, गूगल पे जाने के बाद गूगल पहले जाते हैं जी, और यहाँ पे लिखते हैं codanics यूट्यूब। सभी को पता है, लेकिन मैं फिर एक दफ़ा इस वजह से बता रहा हूँ, जो लोग बिल्कुल नए हैं उनको ये पता होना चाहिए। फिर आप प्लेलिस्ट में चले जाएं। प्लेलिस्ट में जाने के बाद हमारे पास जो आ, कई यहाँ पे कोर्सेज़ हैं, आप देख सकते हैं कि मल्टीपल कोर्सेज़ हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल हैं। एक हमारी प्लेलिस्ट है यहाँ पे complete courses on data science, ठीक है। यहाँ पे आपने जाना है complete courses of data science पे, एंड यू विल सी यहाँ पे data science की सारे के सारी कोर्सेज हैं। Statistics for data science complete crash course, 14 hours का ये कोर्स है। अगर आप ये कर लेते हैं, बिलीव मी, जो लास्ट पार्ट मैंने आपको बताया वो भी प्लस जितना डेटा है उसकी अंडरस्टैंडिंग आपको यहीं से मिल जानी है, ठीक है। ऑन टॉप ऑफ दैट अगर आप मशीन लर्निंग सॉरी मैथमेटिक्स का कोर्स कर लेते हैं then you can understand as well. ये जो पहला कोर्स है इसको बोलते हैं टैबल्यू फॉर बिगिनर्स। आप ये डेढ़ घंटे का अगर कोर्स कर लेते हैं, बिलीव मी, आपके लिए तो अब चुटकियों का काम है जो इस कोर्स में इनरोल है। टैबल्यू के थ्रू ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप आपने करना है, फ्री में है, सॉफ्टवेयर भी फ्री में मैंने सिखाया हुआ है टैबल्यू पब्लिक, और आप वहाँ पे जाके इसको सीख के इजीली इसको कर सकते हैं। And this is how you will understand the power of statistics, mathematics, machine learning plus several other factors, और ख़ासतौर पे data visualization आपको समझ आ जाएगी। यहाँ तक पॉइंट्स क्लियर हुए हैं, data visualization समझ आ गई, दैट्स ग्रेट। यही मेरा मकसद था, और मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि इन चीज़ों को भूलिएगा नहीं। मैं ये सारे के सारे नोट्स जो हैं ये पीडीएफ में बना के आपको गिटहब के अंदर ही दे देता हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं कहाँ पे इन्हें सेव करने वाला हूँ, ताकि आप अभी से देख के साथ साथ ये जो सॉफ्टवेयर है इसकी बेस पे जो है हम काम कर सकें। Let's see, export, export all as PDF, documents के अंदर नहीं, मैंने जाना यहाँ पे python ka chilla, data visualization, ये रही data visualization. यहाँ पे मैं बनाने लगा हूँ ज़ीरो ज़ीरो अंडरस्कोर नोट्स, ठीक है। और इसके अंदर इसको सेव करूँगा। पहला नाम है जी ज़ीरो ज़ीरो नोट्स, यहाँ पे हो गया, सिलेक्ट फोल्डर, एक्सपोर्ट करते हैं, एंड ये data visualization के नोट्स जो हैं आपके सामने इंशाल्लाह पीडीएफ में कहाँ पे आ जाएंगे, जैसे मैंने पहले भी बताया, दिस फोल्डर के अंदर, जो गिटहब के अंदर हमारे पास ये मैंने नोट्स वाला फोल्डर बनाया, यहाँ पे आपके पास data visualization की पीडीएफ आ जाएगी, ठीक है। ओके।
राइट जी, अब आपका कोई भी क्वेश्चन है अभी तक के लिए please write down in the chat और comment section, then I will answer. अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको जो चीज़ पढ़ाने वाला हूँ वो बहुत ही नायाब है। Seaborn और Matplotlib, ये दो लाइब्रेरीज को हम मास्टर करने वाले हैं अराउंड 50 कमांड्स के अंदर अंदर। मैं आपको सिर्फ प्लॉट बनाना नहीं, उसको इंटरप्रेट करना, प्लस आपको प्लॉट बनाते वक्त किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है वो, और एंड पे मैं आपको ये बताऊंगा कि फाइनल प्लॉट किसे बोला जाता है। जब आपने कहना कि लवी मेरी बस हो गई, अब ये प्लॉट सेव करना है, ठीक है। तो ये चारी सारी चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। सारे का सारा कोड अवेलेबल होगा गिटहब की रेपोजिटरी के अंदर, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मौजूद है। और Python ka chilla अगर आप गिटहब पे जाएंगे तो वहाँ पे जाके आपके पास ये सारे की सारी नोटबुक्स अवेलेबल होंगी। So you don't need to worry about anything, let's jump into it. ये मेरे पास जनाब जहाँ पे फोल्डर पड़ा है that is data visualization 09 करके, एंड यहाँ पे आपके पास नोट्स हैं पिछले लेक्चर के पड़े हुए, और ये आपके पास अब दूसरी जो हमारे पास नोटबुक है, मैं इस पे जा रहा हूँ, and this is called data visualization guide, ठीक है। मैं कोड आपको समझाऊंगा and you will understand this codes इंशाल्लाह, और इन कोड्स पे आप अमल करते हुए इन चीज़ों को और भी डिटेल में समझेंगे। अब data visualization क्या होती है, जब भी मैं नोटबुक बना रहा हूँ, अब आपने देखा होगा मैं पहले नोटबुक को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ऐसे ही है, अपनी सोशल हैंडल्स दे रहा हूँ। So you need to do the same thing, title, social handles, author name and then the names. For example यहाँ पे मैंने बताया कि what is data visualization. Of course किसी भी डेटा को रिप्रेजेंटेशनेबल, रिप्रेजेंटेबल फॉर्म के अंदर एक लेमैन के लिए या अपने स्टेक होल्डर्स के लिए बनाना, चार्ट्स के अंदर, ग्राफ्स के अंदर, मैप्स के अंदर या data visualization के थ्रू डिफरेंट चीज़ों के अंदर, this is called data visualization. और data visualization नथिंग बट आपने डेटा को कन्वर्ट करना है फिगर्स के अंदर या प्लॉट्स के अंदर। इंपॉर्टेंट libraries जो हैं Python के अंदर वो है Matplotlib, Seaborn, Plotly, Bokeh, Altair, ggplot, Pygal, Geoplotlib, Gleam, missing no, missing number इसे बोला जाता है बेसिकली, मिसिंगनो इसे बोला जाता है, Leather, word cloud, Venn and a lot of others. हर पाँचवें छठे दिन नई लाइब्रेरी आ रही होती है मार्केट के अंदर, क्योंकि AI आ गई या चैट जीपीटी आ गया, लोग लाइब्रेरी बनाने पे तुले हुए हैं। अच्छा जी, आपने जिन चीज़ों का ख्याल रखना है कभी भी प्लॉटिंग करते हुए, that is called grammar of graphics. जब आप इंग्लिश लैंग्वेज सीखते हैं आप ग्रामर को सीखते हैं, कोई भी लैंग्वेज सीखते हैं ग्रामर को सीखते हैं। Data visualization is it in itself it's a language. You need to know some terminologies, you need to know lot of other things. खासतौर पे जो इससे पिछला लेक्चर था उसके अंदर मैंने बड़ी डिटेल में आपको नोट्स के थ्रू बताया, बताया है कि कौन कौन सी चीज़ें जो आपको मद्देनज़र रखनी है, और वो नोट्स यहाँ पे रेंडर हो चुके हैं। इस पीडीएफ को मैं ओपन करता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये पीडीएफ आपके पास ऑलरेडी मौजूद है। कहाँ पे मौजूद है? इसी फोल्डर के अंदर, नोट्स के अंदर, ठीक है। और इस पीडीएफ के अंदर आपके पास ये सारे के सारे नोट्स मौजूद हैं, और you can learn from here कि कौन से पार्ट्स ऑफ plots हैं और बाकी चीज़ें किस तरीके से मैटर करती हैं। Coming to the next point, हमारे पास ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स के कुछ पॉइंट्स हैं। सबसे पहले डेटा होगा तो प्लॉट करोगे ना।
समझ आई बात की? डेटा नहीं है तो प्लॉट क्या करोगे आप? इसकी मिसाल दूं, मुझे स्कैटर प्लॉट समझाने के लिए एक एग्जांपल, मेरी ट्रेडिशनल एग्जांपल है और मैंने बड़ी देर से इस एग्जांपल को फॉलो किया हुआ है। डेटा प्लॉटिंग क्या है, data visualization क्या है और क्यों ज़रूरी है, मैं आपको अभी समझाता हूँ। आपने कभी देखा जो अक्सर औकात पाकिस्तान के अंदर एक कैनवस होता है, उसके ऊपर गुब्बारे लगे होते हैं और पीछे एक बंदूक से आप उसको ऐसे मारते हैं, फोड़ते हैं गुब्बारों को, कभी देखा है आपने? आप कैनवस को समझें कि आपका प्लॉट का कैनवस है, जो आपने गुब्बारे लगाए हुए हैं, those are called data points जो आपके पास मौजूद हैं। जो वो एक शर्रा डालते हैं वो बंदूक के अंदर, बंदूक के अंदर, और उसको जब वो मारा जाता है वो बेसिकली आप उसे प्लॉट कर रहे हैं एक एग्जैक्ट पॉइंट के ऊपर, एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स को देखते हुए, ठीक है। सो वो जो एक एनालॉजी आपके माइंड में आ जाएगी ना, then it will be understandable. और आपने देखा अक्सर औकात वो एक लाइन के अंदर अगर आप सारे गुब्बारे फोड़ देते थे ना, उससे नीचे एक्सिस पे उन्होंने कोई चीज़ रखी होती थी, एक इनाम वो आपको मिलता था, that is called axis label. और लेफ्ट साइड पे जाएंगे वही चीज़ आपके वहाँ पे पड़ी होती थी, that is Y label. So इन दोनों को मिला के आपका सारा प्लॉट तो आपके सामने रहा है सारी ज़िंदगी, बचपन के अंदर ख़ास तौर पे मैंने बड़े वो मारे हैं। अक्सर औकात वो जो भाईजान होते थे वो सिर्फ दिखाते सी कि शर्रा पै गया, लेकिन वो हवा ही होंगे सी। तो जब वो उकता जाते थे ना कि आप जब तक गुब्बारे फोड़ते जाएं कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं, जैसे वो हो गए तीन बारियाँ तक मिक्स किया, मिस किया तो आपके पैसे ख़त्म। तो अक्सर औकात वो ऐसे बस शर्रा अपनी तरफ से डालते थे लेकिन होता नहीं था, हवा ही होती थी। Anyhow so this happens, आपके पास अगर शर्रा नहीं होगा आप प्लॉट नहीं कर पाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि डेटा जो है होना ज़रूरी है और डेटा का कंप्लीट होना ज़रूरी है, क्लीन होना ज़रूरी है, then it will be easy to understand किस तरीके से प्लॉटिंग होती है। दूसरी चीज़ होती है एस्थेटिक। एस्थेटिक क्या है, ज़रा गौर से देखिएगा। Aesthetic basically, sorry I have to go down, aesthetic ये है कि visual properties of data point, कि आपने डेटा पॉइंट को कैसे प्रिंट करना है, सच एज उसकी पोजीशन कहाँ पे, उसका साइज। अक्सर औकात अगर आप साइज बड़ा छोटा कर लें ना स्कैटर पॉइंट का या किसी भी प्लॉट का, that also can depend on a variable. जैसे मैं एज की बेस पे अगर प्लॉट के पॉइंट्स का साइज़ बड़ा छोटा करूं तो वो मेरे पास एक साइज़ की बेस पे जितनी एज ज़्यादा होगी उतना पॉइंट बड़ा होगा, जितनी एज कम होगी उतना पॉइंट छोटा। साइज़ हो गया। शेप, मैं गोल पॉइंट भी लगा सकता हूँ, मैं चौरस भी लगा सकता हूँ, स्क्वायर भी और बाकी भी, this is called shape. Colour मैंने आपको बता दिया, कलर क्या होता है उसके बेस पे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। And transparency as well. Transparency को किस तरीके से शो करते हैं अल्फा के साथ। अल्फा की वैल्यू किसी के अंदर भी लगा देते। क्वेश्चन मैंने पूछना था, मेरे से खुद ही बोला गया उसका आंसर, uh, मैंने आपसे पूछना था कैसे शो करते हैं, उसका आंसर था अल्फा के साथ। खैर अल्फा एक ट्रांसपेरेंसी की वैल्यू होती है।
ये हो गया एस्थेटिक। दूसरा पॉइंट होता है ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स का, तीसरा बल्कि डेटा एस्थेटिक के बाद geometry. The geometric shapes used to represent the data points such as bars, lines and points. समझ आ गई बात की? डेटा का होना ज़रूरी है, कैसे प्रेजेंट करना है वो पता होना ज़रूरी है, और जियोमेट्री क्या होनी चाहिए वो पता होना ज़रूरी है, ठीक है। फिर होते हैं फेसेट्स, जो मैंने आपको बताया था, ग्रुप्स ऑफ डिफरेंट प्लॉट्स, यानी कि आप उसके सबसेट्स या सब प्लॉट्स कैसे बना सकते हैं। स्टेटिस्टिक्स अगर आपने शो करनी है वो आप दिखा सकते हैं। स्केल्स, यानी कि एक्स और वाई एक्सिस के ऊपर आपने स्केल्स कौन से रखने हैं या कलर के स्केल कौन से रखने हैं, टिक मार्क्स के स्केल कौन से रखने हैं, विजुअल प्रॉपर्टीज वगैरह। थीम्स आपने कौन सी रखनी है, यानी कि पूरे का पूरा प्लॉट आप खुद ना चेंज करें, ऑटोमेटिकली बिल्ट इन थीम्स बनी है उनकी बेस पे करवा लें Python के अंदर। Those are called themes. फिर गाइड्स होती हैं, guides are also called grids, grid line जो मैंने आपको बताई पिछले लेक्चर में। इंटरएक्टिविटी, अगर आपने प्लॉट को इंटरएक्टिव बनाना है यानी कि होवर करें प्लॉट के ऊपर आपके पास डेटा पॉइंट्स आ जाएं। एनोटेशन मैंने आपको बताया कि प्लॉट के ऊपर जाके अगर आप किसी चीज़ को एनोटेट करते हैं that is called annotation. And extension क्या होती है, additional features and plugins to enhance the plot such as animation, sliders, widgets. ये डैशबोर्ड के अंदर आएंगे। data visualization की एडवांस टाइप dashboards होती हैं जिसके ऊपर आप किसी चीज़ पे क्लिक करें तो प्लॉट ये वाला आ जाएगा, क्लिक नहीं करते तो दूसरा आ जाएगा, this kind of things, and that's a part of this course as well इंशाल्लाह, ठीक है। पार्ट्स ऑफ प्लॉट्स मैंने आपको पहले भी बताए हैं, title, axis labels, tick marks, grid lines, legends, data points, data labels, annotation and background as well, ठीक है। बैकग्राउंड होगा तो बाकी चीज़ें होंगी ना। सो ये सारे पॉइंट्स हमने पिछले लेक्चर में पढ़े हैं। सो मैंने यहाँ पे भी दे दिया, अगर आपने रिवाइज करने हो you can go for it. अच्छा जी, अब ये जो गाइड है ये बेसिकली Seaborn और Matplotlib सिर्फ इन दोनों के इर्द गिर्द घूमेगी, एंड इस गाइड को बनाने में अच्छा खासा टाइम मेरा लगा है। सो प्लीज़ बड़ी गौर से सुनिएगा, जिनको नींद आ रही है ऐसे ऐसे एक दफ़ा मुंह को कर लें एंड आपकी नींद जो है वो उड़ जाएगी, शर्तिया इलाज है। सबसे पहले आपने क्या करना होता है, लाइब्रेरी को लोड करना होता है। तो मैंने पांडास की लाइब्रेरी को क्यों लोड किया, एक आप लोगों की खुशखबरी ये है कि मैंने डेटा सेट्स के अंदर मल्टीपल डेटा सेट्स और ऐड कर दिए हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। मैंने data set I would say ये सारे के सारे डेटा सेट्स यहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है। सो ये ऑलरेडी मैंने ऐड कर दिए हैं, सी एस वी फाइल के अंदर है, आप किसी भी डेटा को उठा के उसके ऊपर काम कर सकते हैं। जो मैंने काम किया है इस एक नोटबुक के अंदर, दैट इज डायमंड्स का डेटा। डायमंड्स का डेटा कितना बड़ा डेटा है और इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं पहले उसको देखते हैं। जब भी आपने data visualization करनी होती है आप पहले डेटा को लोड करते हैं और लाइब्रेरी को इंपोर्ट करते हैं। मैं यहाँ से इसे रन करता हूँ, डेटा आ गया मेरे पास like this, and I have these columns. तो मेरे पास कैरेट है, जैसे सोने के कैरेट्स होते हैं इसी तरह डायमंड्स के भी होते हैं। कट होता है यानी कि कितना क्लीनली कट किया गया है डायमंड को, अगर आइडियल है, प्रीमियम है, गुड है, और इस तरीके से बाकी वैल्यूज़ होंगी। कलर है E J and some other colours हैं। क्लैरिटी है हमारे पास, उसके डिफरेंट किस्म के पैरामीटर्स हैं क्लैरिटी के। डेप्थ है डायमंड की, टेबल है उसका, उसकी प्राइस है डायमंड की, एक्स वाई जी यानी कि डिफरेंट अदर पैरामीटर्स हैं। अब आपको इस डेटा को देखते हुए समझ नहीं ना आ रही कि ये कौन से पैरामीटर है, एक्स क्या है, वाई क्या है, जी क्या है। इसी वजह से जब भी डेटा आप लोड करें फ़ौरन से उसको एक्सप्लेन ज़रूर करें अपनी नोटबुक में।
समझ आई? हर कॉलम को जैसे मैंने यहाँ पे किया, a data frame with 53,940 rows and 10 variables। 53,000। वो लोग जो कहते थे ना छोटे डेटा सेट पे आप काम करवा रहे हैं, बड़े पे आ जाए, आ गए हैं। Bear with me now. So यहाँ पे कैरेट है, वेट्स ऑफ द डायमंड, इसको बोला जाता है बेसिकली डायमंड का वेट कितना है विद इन द होल, जो भी आप चीज़ जो है परचेज कर रहे हैं। पॉइंट टू से फाइव पॉइंट जीरो वन, ये जो भी लिमिट है इसकी, इसके अंदर है। कट का मतलब है क्वालिटी ऑफ कट, कितनी अच्छे तरीके से कट किया गया। आपको पता है ना डायमंड की डिफरेंट किस्म की शेप्स होती हैं, अगर आपने देखा हो वो बेसिकली कोहिनूर ऐसी देखा है फिल्म तो उसके अंदर क्या होता है कि डायमंड वो गोल सा होता है और नीचे से उसके कट लगे होते हैं। इवन के शेप, एक डायमंड शेप के नाम से डायमंड शेप भी आ गई है, ठीक है। शेप इंग्लिश में एक वर्ड है, उसी की अगर उसे डायमंड शेप बोलें तो वो बेसिकली वो डायमंड के कट की शेप ही होती है। सो कलर, इसका डायमंड का कलर जो है वो डी बेस्ट होगा टू जे वर्स्ट, यानी कि कितना क्लीन कलर है। कोई भी कलर जो होगा डायमंड का वो वर्स्ट से बेस्ट की तरफ है। क्लैरिटी है measurement, how clear the diamond is, यानी कि आप उसके थ्रू देख सकते हैं या नहीं देख सकते। कलर का मतलब है कलर कितना क्लियर है। डेप्थ होगी टोटल डेप्थ परसेंटेज, ये क्या है, जी और डिफरेंट किस्म की इक्वेशन को मिला के ये डेप्थ बनाई गई है। डेप्थ का मतलब ये होता है कि डायमंड कितना डीपली इसके अंदर डिफरेंट माइक्रोस्कोपिकली देखा जा सकता है, यानी कि एक्स है इसकी लेंथ, विड्थ एंड डेप्थ, ये तीन चीज़ें हैं। तो ये जो डेप्थ है ये बेसिकली जी के कैलकुलेशन के बाद आई है। ऑफ कोर्स ये डेप्थ जो है डिफरेंट है as compare to this depth. Then you have table, width of top of diamond, यानी कि नीचे से वो होता है ना दूसरे तरीके से और ऊपर से टॉप होता है, उसको बोला जाता है टेबल। नीचे वाला कोना होता है उसके ऊपर उसको टेबल बोला जाता है। So width of top of diamond relative to widest point, यानी कि वाइडेस्ट पॉइंट कौन सा है उसका डायमंड का, उसको बोला जाता है टेबल। एंड देन उसकी प्राइस है, प्राइस इन यूएस डॉलर्स कितनी है, और ये हमारे पास डिफरेंट उसकी लेंथ, विड्थ एंड डेप्थ, ये तीन चीज़ें हैं। यानी कि एक डायमंड का पूरा हमारे पास डेटा है। क्लियर होगी जी बात? अब आगे चलते हैं। अब मैं आपको डायमंड यहाँ पे बना के क्या दिखाना, यहीं पे हम लिख लेते हैं डायमंड, ये है डायमंड, ठीक है। सो यहाँ पे इस तरीके से इसको डायमंड शेप बोला जाता है, ऊपर वाला हिस्सा जो वाइडेस्ट है उसे टेबल बोला जाता है। सो ये मैं दिखाने के लिए आपको इस वजह यहाँ पे ले आऊँ। ये डिफरेंट कलर्स के डायमंड्स हैं, तो जो जितना क्लियर कलर है इम्प्योरिटी के बगैर वो कलर था। ओके जी, पता आप सबको है कि डायमंड ऐसे गूगल किया जाता है, लेकिन just to have an idea in the back of your head कि हम क्या पढ़ रहे हैं। सबसे पहला बेसिक प्लॉट Plotly के थ्रू कैसे बनाया जाता है। हर डेटा फ्रेम को लोड करने के बाद उसकी सीरीज आपके पास होती है पांडास के थ्रू, ठीक है, जिसको हम कॉलम्स कहते हैं। कैरेट एंड प्राइस का अगर कॉलम हम इन दोनों को प्लॉट करें, सो इस तरीके से हमारे पास एक लाइन प्लॉट आ जाता है। और आप मुझे बताएं कि प्लॉट करने के बाद ये जब मेरे पास लाइन प्लॉट आया, डज इट मेक सेंस?
नहीं ना, तो यहाँ पे लाइन प्लॉट नहीं ना बनता। यही बात मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। Sometimes you need to know कि लाइन प्लॉट कब बनना है, क्यों बनना है, कैसे बनना है, ठीक है। लेकिन मैंने बनाया इसको जानबूझ के दिखाने के लिए, क्यों? क्योंकि पिछले लेक्चर के साथ इसका कनेक्शन है। नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे title, X labels and Y labels हमने दे दिया। मैं इसको रन करता हूँ and here we go, title आ गया, वाई लेबल्स आ गए एंड एक्स लेबल्स आ गए, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई, बेसिक प्लॉट है। इसके लिए आपने सिर्फ P L T dot plot और उसके अंदर आपने एक्स वाई सीरीज दे दी, ठीक हो गया। आगे चलते हैं। अब इसके लिए जो प्लॉट बनता था दैट वाज स्कैटर प्लॉट, क्योंकि दोनों न्यूमेरिक हैं, कैरेट एंड प्राइस, सही है। अब देखें this plot, plot makes more sense, कहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है, कहाँ से गैप आ रहा है, यहाँ पे गैप आ रहा है, और ये आपके पास कुछ ही डेटा पॉइंट है। अगर आप चेक करें कि अगर पाँच कैरेट है तो उसकी प्राइस ज़्यादा है। एक यहाँ से एक सेंस मिल रही है इंटरप्रिटेशन अगर मैं करना चाहूँ इस प्लॉट की, मुझे कोई बता सकता है कि आपको इस प्लॉट में क्या नज़र आ रहा है? अब लोग कहेंगे नीला कलर नज़र आ रहा है, आई नो दैट। उसके अलावा इसकी सेंस क्या बन रही है? लेफ्ट साइड पे प्राइस है, राइट साइड पे, डाउन साइड पे हमारे पास एक्स एक्सिस पे कैरेट है। Higher the carat higher the price, exactly. जैसे सोना, अ, पाकिस्तान के अंदर सत्रह अठारह कैरेट का और हमें सस्ता मिल जाता है, हमें पता ही नहीं होता कि कैरेट कैसे हैं, नंबर्स कैसे हैं, और हमें ये चीज़ें, अ, पता करने की ज़रूरत पड़ती है। So on the international level you have different kind of numbers engraved on सोना या डिफरेंट अदर चीज़ों के ऊपर, ठीक है। वो कैरेट को शो करते हैं कि कितने कैरेट की चीज़ है। जितने ज़्यादा कैरेट्स होते हैं उतनी ज़्यादा प्राइस ज़्यादा होती है, उतनी ही प्राइस ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे देखें कि ये एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे तीन कैरेट की भी वही प्राइस है और एक कैरेट की भी वही है। इसका मतलब है सिर्फ कैरेट डिसाइड नहीं करता प्राइस को, बात जो मैं समझाने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन अक्सर औकात सिर्फ कैरेट की बेस पे भी प्राइस होती है। जब कैरेट बढ़ जाता है ऑटोमेटिकली प्योरिटी भी बढ़ जानी है, डेप्थ भी बढ़ जानी है, क्लैरिटी भी बढ़ जानी है, सारी चीज़ें बढ़ जानी है। लेकिन ये एक ऐसा पॉइंट है तीन के ऊपर कि यहाँ पे नहीं बढ़ना, इवन चार के ऊपर नहीं बढ़ रहा, साढ़े चार के ऊपर भी, यहाँ पे जाके आपके पास बाकी चीज़ों की प्राइस भी बढ़ रही है। सो, ये प्लॉट ये इंटरप्रेट करता है कि with increase in carat you will have increase in price, but at some point the carat doesn't matter, क्योंकि density of plot is here. यानी कि यहाँ पे अगर देखा जाए एक कैरेट की भी वही प्राइस है, तीन की भी, और यहाँ पे देखा जाए चार की भी वही है, लेकिन अब क्वांटिटी ऑफ अदर कैरेट्स कम हो गई है। लेकिन पाँच पे जाएं तो few other things are also involve, लेकिन कुछ डायमंड ऐसे हैं जिनकी पाँच कैरेट की क्लैरिटी भी अच्छी, बाकी चीज़ें भी अच्छी हैं, जिसकी बेस पे प्राइस अच्छी आ गई। But we we are talking only about the carat here. आगे चलते हैं, अब बनाते हैं बार प्लॉट। बार प्लॉट हमने कट का बनाना है और उसकी यूनिक वैल्यूज लेके हमने उसको ग्रुप बाय करना है प्राइस के साथ, ठीक है। यहाँ पे चेक करें हमने क्या किया है, यहाँ पे पी एल टी डॉट बार बनाया है, ठीक है, कट का बनाया है, यूनिक वैल्यूज उसकी निकाली कट की, और हर यूनिक वैल्यू की कट की प्राइस का एवरेज ले लिया। समझ आई बात की?
Average price of unique values in cut, ठीक है। यहाँ पे देखें, अब ये प्लॉट हमें क्या बताता है, एवरेज प्राइस आपकी लेफ्ट साइड पे है, एवरेज प्राइस यानी कि जितने डेटा पॉइंट्स हैं उनकी प्राइस। अब मुझे बताएं सबसे ज़्यादा प्राइस किसकी होनी चाहिए यहाँ पे? आइडियल की होनी चाहिए ना, लेकिन यहाँ पे वेरी गुड ऊपर से ऊपर जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि only cut can not decide the price. लेकिन यहाँ पे हम क्या कहेंगे, based on the cut we have highest price, highest average price of very good cut, the second highest is ideal, then third and fourth are premium and fair, at the end you have good cut price. सही है, ये एवरेज प्राइस है, समझ आ गई। सो इस तरीके से आप प्लॉट को प्रेजेंट करते हैं, राइट। प्लॉट सिर्फ बनाना मकसद नहीं है, उसको इंटरप्रेट करना भी मकसद है। अब ये पांच ग्रुप्स हैं हमारे पास, इसके लिए कौन सा टेस्ट लगेगा if I want to compare these five means? पांच ग्रुप्स की एवरेज प्राइस, आइडियल को प्रीमियम से, आइडियल को गुड से, आइडियल को वेरी गुड से, आइडियल को फेयर से। आप अगर दो दो का कॉम्बिनेशन बनाएं तो टी टेस्ट हर किसी के साथ लगा सकते हैं, जी टेस्ट लगा सकते हैं दो दो के कॉम्बिनेशन के साथ, ठीक है। और अक्सर औकात आपके पास लाइब्रेरीज होती हैं जैसे स्टैट्स मॉडल्स है, साईपाई है, वो दो दो का कॉम्बिनेशन बना के दे देती हैं। लेकिन अक्सर औकात दो दो का नहीं लगता, आपको तीन का या चार का या पाँच का लगता है। सो अनोवा टेबल जो है वो यहाँ पे बन सकता है, मैनोवा भी आप बना सकते हैं अगर डिफरेंट वेरिएबल्स को अंदर लेके आना है, ठीक है, बट इट डिपेंड्स। अच्छा जी, आगे चलते हैं। फिर आते हैं इंटरमीडिएट प्लॉट की तरफ। हिस्टोग्राम आप बनाते हैं, साथ में बिन्स डिफाइन कर देते हैं और एज कलर भी डिफाइन कर देते हैं। थोड़ा सा एडवांसमेंट आ गई प्लॉट के अंदर। हिस्टोग्राम बनाया प्राइस के ऊपर और उसकी बिन्स डिफाइन करके हमने ये वाला प्लॉट बना लिया, ठीक है। अब आपके सामने प्राइस का जो कॉलम है इसकी फ्रीक्वेंसी हमारे पास है, इसकी डिस्ट्रीब्यूशन कौन सी है कोई बता सकता है बेस्ड ऑन दिस डेटा? किस साइड से पिच की हुई है? राइट साइड से। This is this is right skewed, ठीक है। अब अगर मैं इसको दो सौ बिन्स कर दूं, दो हज़ार नहीं करता, टाइम ज़्यादा लेगा प्लॉट। अब चेक करें तो सेम वही है। इसका मतलब है डजेंट मैटर कि मैं साइज़ कम करूं ज़्यादा करूं, प्लॉट की डिस्ट्रीब्यूशन वही है। यहाँ पे आगे थोड़ी सी इंक्रीज करती है लेकिन फिर आगे सही तरीके से आ जाती है। अब आपको लग नहीं रहा कि किसी एक बड़े सिटी की दुबई की तस्वीर ली हुई है, ये बुर्ज खलीफा है, बाकी सारी बिल्डिंग्स हैं और यहाँ पे रियल स्टेट वाले बैठे हैं कि साडा प्लॉट ले लो। क्यों? क्योंकि बुर्ज खलीफा का नज़ारा नज़र आता है। तो भाई हर जगह से नज़र आना है, वो इतना ऊंचा है माशाल्लाह से। Anyhow this was just joke apart. आपको पता होना चाहिए कि प्लॉटिंग के दौरान हमने किन चीज़ों को यहाँ पे देखना है। So this plot gives us क्या बता रहा है कि डेटा के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन कैसी है। अब अगर आप यहाँ पे गौर करें, यहाँ से हमारे पास एक पॉइंट ऐसा है जहाँ पे सबसे ज़्यादा डेटा मौजूद है, That is in between 2500, 0 से लेके 2500। जीरो प्राइस नहीं है, अगर आप देखें जीरो से हट के स्टार्ट हो रहा है, कोई भी फ्री में डायमंड नहीं देता, सही है। So you, you can interpret that, ठीक है। आगे चलते हैं बॉक्स प्लॉट की तरफ। कैरेट का हमने बॉक्स प्लॉट बनाया और इसको आप वर्टिकली भी कर सकते हैं और डिफरेंट तरीके से आप इसको शो कर सकते हैं। वर्ट मैंने फॉल्स किया हुआ है और अगर यहाँ पे हॉरिजॉन्टल बॉक्स प्लॉट बनाना है तो इस तरीके से आप कर देंगे, अदरवाइज आप वर्टिकल भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे आपको सिर्फ कैरेट के अंदर यहाँ पे नज़र आ रहा होगा कि किस तरीके से हमारा डेटा जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, समझ आई बात की। लेकिन अगर आप गौर करें, ये डेटा डिस्ट्रीब्यूशन हमें ये एक और चीज़ बता रही है कि डेटा हमारे पास 1 2 3 4 5 तक है, यानी कि ये हमारा डेटा जो है वो डिस्क्रीट डेटा है, लेकिन इस पर बॉक्स प्लॉट बन गया। वजह क्या है? डेटा बहुत बड़ा है। ये भी हमें फ्रीक्वेंसी बता रहा है बेसिकली कि ज़्यादा डेटा कहाँ पे है। सबसे ज़्यादा डेटा यहाँ से लेके यहाँ तक है, समझ आई बात की। So sometimes you need to create a plot based on your assumption कि भाई कौन सा डेटा सेट सबसे ज़्यादा है। तो ऑफ कोर्स 0 से 1 तक, यानी कि ये जो 1 कैरेट के इर्द गिर्द डेटा है ये सबसे ज़्यादा है। अब आपको ये भी अंदाज़ा हो गया कि इसके अंदर जो करेक्शन है हमारे पास ज़्यादा आएगी डेटा की, क्योंकि क्रेडिबिलिटी ज़्यादा है, ठीक है। 5 कैरेट का पॉइंट ही है, इसमें मैं क्या कर लूँगा, मुझे क्या पता 5 कैरेट के, अ, डायमंड की प्राइस अच्छी होगी कि नहीं, because we have only 1 point. समझ आ रही है इंटरप्रिटेशन? सही है। अब एक और काम करते हैं, ये जो फॉल्स किया था वर्ड, इसको मैं रिमूव करके यहाँ पे प्लॉट करता हूँ, समझ आ गई। सो ये Matplotlib का फंक्शन है बेसिकली। वर्ट का मतलब वर्टिकल बनाना या हॉरिजॉन्टल बनाना। ओके जी, नेक्स्ट हमारे पास आता है पाई चार्ट। ये पाई चार्ट जो है मैंने बना के इस वजह से नहीं दिखाया वहाँ पे, because I want to show you something here. Pie chart तब बनता है जब आपके पास वैल्यू काउंट्स हों हर चीज़ की। काउंट प्लॉट भी आप बना सकते हैं, काउंट प्लॉट से आगे फर्दर पाई चार्ट की तरफ जा सकते हैं। पाई चार्ट क्या है? ये एक 100 पूरी किसी चीज़ को आप तसव्वुर कर लें, पूरे 100%, ठीक है, और उसके अंदर डिफरेंट कैटेगरी कितनी ज़्यादा है, समझ आई। जो काम हमने यहाँ पे किया है कि डेटा हमारा कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, you can do the same thing here as well. समझ आई बात की? यानी कि एग्जैक्ट कैटेगरी के आपके पास पॉइंट्स आ जाएंगे। अब मुझे आप में से कोई बताएगा सबसे ज़्यादा डेटा किस चीज़ का है हमारे पास, किस डायमंड की क्लैरिटी का है, कट का है, सॉरी आइडियल का 40%। सेकंड कौन सा है जी हमारे पास? Premium, third very good, good and then fair. अब आप खुद सोचें फेयर का डेटा ही 3% है, तो हम उससे क्या ही अंदाज़ा लगा सकते हैं चौ-, 54,000 में डेटा पॉइंट्स में से। सो इसका मतलब है हमारा डेटा किस साइड पे उनका रुझान है, इन तीन चीज़ों की तरफ।
समझ आई बात की? इसी वजह इसको कहते हैं अनबैलेंस्ड क्लास। अनबैलेंस्ड है ये, दिस डेटा इज अनबैलेंस्ड या इम्बैलेंस भी आप इसे कह सकते हैं। अब ये क्यों है ऐसा? और हमारे पास अगर हम फ्यूचर में मशीन लर्निंग मॉडल ट्रेन करेंगे, अगर हम बाकी सारे कॉलम्स की बेस पे कट की क्वालिटी को प्रेडिक्ट करना चाहेंगे ना, तो हमारे पास ज़्यादातर आंसर इन तीनों जगहों पे आएंगे, क्योंकि डेटा यहाँ का ज़्यादा है, इसका बहुत कम आंसर आएंगे। ठीक है, so this is one of the things. Second, अब आपने कट का काउंट निकाल के उसको यहाँ पे रखा है as a data, and labels आपने दे दिए डॉट इंडेक्स। क्यों? क्योंकि जब आप वैल्यू काउंट किसी चीज़ का लेते हैं ना, जैसे कट काउंट है यहाँ पे, तो आपके पास, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, अगर मैं कॉपी करके इसको यहाँ पे पेस्ट करूँ तो आपके पास इस तरीके से एक डेटा फ्रेम बन जाता है। सो ये is, this is called index, यानी कि पहला column, and this is called उसकी वैल्यूज। ठीक है, अब आप अगर गौर करें यहाँ पे हमने क्या किया, लेबल्स दिए हैं इसको इंडेक्स के साथ, यानी कि इंडेक्स यानी कि पहला कॉलम जो है, और यहाँ पे ऑटो पीसीटी हमने लिखा है, इसका मतलब है कि परसेंटेज को कितनी डेसिमल वैल्यूज तक आपने प्रिंट करना है। मैंने इसको 1.1 बोला है, इसका मतलब है कि 1.1 की तरफ आएगी, यानी कि किस तरीके से आपने इसको प्रिंट करना है। Then you can put strangle 90 degree, इसका मतलब ये हुआ कि आप अपने डेटा को 90 डिग्री के ऊपर इस तरीके से रोटेट भी कर सकते हैं और शो भी कर सकते हैं कि हमारे पास जो परसेंटेज है वो किस तरीके से आनी है। So there are many other parameters जिनको हम देखेंगे। पाई चार्ट के लिए ये फॉर्मूला है, आप इससे पाई चार्ट बना सकते हैं और इसको आप टाइटल भी दे सकते हैं, लेबल्स भी दे सकते हैं। इसका एक्स एक्सिस वाई एक्सिस नहीं है, ये याद रखना है। This is 1 pi 2 pi, ये इसी तरीके से चलता है। इसके सिर्फ लेबल्स हैं और परसेंटेज है। और इस प्लॉट को पार्ट्स ऑफ होल प्लॉट भी कहते हैं, यानी कि जब आपने पार्ट्स ऑफ होल को प्रिंट करना है या शो करवाना है, then you will show this. ठीक है, और इसमें ऐसा नहीं करना कि आपके पास 15 कैटेगरीज हैं और उनका पाई चार्ट बनाने बैठ गए, तो इतना इतना भी नहीं आना। मिसाल दूं आपको, 4 दोस्तों के लिए एक पिज़्ज़ा इनफ होता है, 15 लोग होंगे ना बस बस फिर बाइट ही आनी है एक एक, वो भी जिसका थोड़ा सा जो शरारती बच्चे होते हैं उनकी बाइट भी बड़ी हो जाती है, सो पूरा हिस्सा बराबर नहीं होगा। So you need to know कि एक पाई में कितना डेटा आप समा सकते हैं, विजुअली अपीलिंग हो, अदरवाइज बार प्लॉट की तरफ चले जाएं। एडवांस के अंदर हम क्या करते हैं, कोरिलेशन प्लॉट हम बनाने लगे हैं, हीट मैप। अब आपको हीट मैप ऐसे समझ आना है ना, बिलीव मी, जैसे हलवा आता है, क्योंकि मैंने बता दिया कैसे बनता है। मैंने क्या किया है, कोरिलेशन यहाँ पे बनाया, सिर्फ न्यूमेरिक वेरिएबल्स मैंने सेलेक्ट किए हैं, डेटा को स्लाइस करके या डेटा को सिलेक्ट करके डी एफ डॉट कोर का फंक्शन जो पांडास के अंदर बिल्ट इन है वो लगाया, सो मेरे पास कोरिलेशन मैट्रिक्स बन गया, सही है। And this is something like this, देखिएगा ये है इस तरीके से, ये कोरिलेशन मैट्रिक्स है। आपको याद होगा इसके डायगोनल पे वन आता है और मैंने आपको बताया था अगर वैल्यू जीरो से ज़्यादा है तो पॉजिटिव कोरिलेशन है, वरना नेगेटिव है, और न्यूमेरिक का न्यूमेरिक के साथ आता है। अब ये जो मैट्रिक्स है इसको समझना थोड़ा मुश्किल है ना, जिड्डे मर्जी बड़े साइंटिस्ट हम बन जाएं, still we have to use some kind of analogy, colours या विजुअलाइजेशन। मुझे यहाँ पे देख के समझ आ रहा है कि कितना कोरिलेशन है, but for stakeholders we can create a heat map like this. समझ आई बात की? और ये हीट मैप जीरो से लेके वन तक है और नीचे इसकी जो लिमिट्स है मैंने कम रखी है, रीज़न क्या है, उससे ज़्यादा वैल्यूज ही नहीं है, ठीक है, बहुत नेगेटिवली कोरिलेटेड कोई चीज़ नहीं है। अब मुझे यहाँ पे बताएं, रेड और ब्लू कलर में थोड़ा सा फर्क नजर आया आपको? पॉजिटिव कोरिलेशन किन का है जी? रेड कलर वालों का, और ख़ास तौर पे जो हाईली रेड है इन दोनों चीज़ों का पॉजिटिव कोरिलेशन है, यानी कि एक के करीब या एक वैल्यू है। और डायगोनल देखें सारी की सारी रेड ही है ना, यानी कि हाईएस्ट पॉजिटिव कोरिलेशन अपने के साथ अपना ही होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं कैरेट को प्राइस के साथ अगर देखूं, सो कैरेट के साथ प्राइस बढ़ रही थी, याद है आपको? वही चीज़ कोरिलेशन प्लॉट दिखा रहा है हमें, कैरेट से price. This is how you interpret correlation plot को। आप कहते हैं कि इसकी वजह से ये चीज़ बढ़ रही है, सही है। कितनी बढ़ रही है प्राइस और कैरेट का अगर मैं कोरिलेशन देख लूँ, यहाँ पे ये प्राइस है और ऊपर से अगर मैं कैरेट देखूं तो ये है पॉइंट नाइन टू, हाईली कोरिलेटेड है, हाईली कोरिलेटेड। वो जो पॉइंट एट परसेंट, जो हमारे पास एट परसेंट जो है ना चांसेस थे, वो उसी वजह से जो दो जो मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पे वो डेटा पॉइंट भी और दूसरा भी है, लेकिन यूजुअली इट इंक्रीजेज। अच्छा, अब लोएस्ट कोरिलेशन कितना है? डेप्थ एंड टेबल, समझ आई बात की? डेप्थ एंड टेबल का लोएस्ट कोरिलेशन है। ऑफ कोर्स जितना डीप जाता जाएगा ना, जितना लंबा होता जाएगा डायमंड, उसको ऊपर से सरफेस एरिया कम नहीं हो जाएगा। अगर ऊपर से सरफेस एरिया भी ज्यादा हो तो डायमंड का वेट बढ़ जाना है, फैलाव बढ़ जाना है, समझ रहे हैं बात को? सो, इस वजह से डेप्थ एंड वेट का हमारे पास कोरिलेशन ऐसा। मैं आपको ये एग्जांपल ना देख यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाता हूँ, देन आपके लिए आसान हो जाएगा। ये है जी हमारे पास डायमंड, ठीक है, ये छोटा सा डायमंड है हमारे पास। दिस इज कॉल्ड डेप्थ, ये जो आपके पास नीचे को आ रही है। अब आप खुद देखें कि अगर मैं डेप्थ को बढ़ा दूंगा तो सेम वेट के अंदर इस तरीके से बनेगा ना, कौन सी बन जाएगी। सो टेबल जो है वो डेप्थ की वजह से कम हो रहा है, यानी कि अगर डेप्थ आपकी इंक्रीज हो, टेबल आपका डिक्रीज हो जाएगा।
That's what we are showing here, ठीक है। ये देखें डेप्थ और टेबल, और ये डेप्थ और टेबल, अच्छा आपका कोरिलेशन दो दफ़ा शो होता है, जैसे ये डेप्थ और टेबल है या डेप्थ और टेबल ऐसे भी। सो आप एक ही दफ़ा देखते हैं, दोनों सेम ही होते हैं, सही है। अच्छा, फिर एक और चीज़ जो यहाँ पे है जिसका कोई कोरिलेशन नहीं है, जैसे टेबल हो गया और आपकी प्राइस का कोई कोरिलेशन नहीं है, ना नेगेटिव ना पॉजिटिव, ये सेंटर में यहाँ पे कही है। आपको पता है ना पॉइंट फाइव से ऊपर हो या माइनस पॉइंट फाइव से नीचे हो तब हम कहते हैं कि सिग्निफिकेंट है, अदरवाइज नहीं। So this is how you can create a correlation matrix और उसको प्लॉट बना सकते हैं। And this is how you can say कि ये हमारे पास कोरिलेशन मैट्रिक्स है, P L T dot I M show, इसके अंदर आप कोरिलेशन और यहाँ पे आप डिफरेंट किस्म की जो है वो टर्मिनोलॉजीज लिख देते हैं, और आपके पास बाद में आप एक्स टिक्स और वाई टिक्स इस तरीके से दे देते हैं, जो लेंथ है उसकी कोरिलेशन की, और पी टाइटल्स ये दे देते हैं। ये उससे भी आसान है अगर आप Seaborn के साथ इसको बनाएंगे सेम कोरिलेशन को, ठीक है, और आप उससे हीट मैप बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे S N S dot heat map correlation annotation true cool warm check करें, वही प्लॉट है, उसमें इतनी लाइनें लिखी हैं, यहाँ पे एक लाइन में वैसा ही बन गया, बल्कि ऊपर से उसमें वैल्यूज भी आ गई जब मैंने annotation is equal to true बोला। यहाँ पे एनोटेशन क्या है, इस पॉइंट की value, cool warm is the colour ramp का कलर कूल वार्म है, यानी कि नेगेटिव कूल है, पॉजिटिव वार्म है। गौर करें, अब प्राइमरी कलर्स की समझ आ रही है। कूल कलर कौन से होते हैं, ब्लू कलर कूल कलर है। वार्म कौन सा है, ऑफकोर्स आग वाला कलर जिसको देख के आपको गर्मी लगे, तपिश लगे, these kind of colours. So cool and warm, समझ आई। इवन दो जब आपकी एलसीडीज आप देखते हैं उसको कलर सेटिंग करते हैं, जैसे आप उसको कूल इन्वायरमेंट या कूल कलर करते हैं ब्लूइश ज़्यादा होता जाता है, वार्म करते हैं तो आपके पास येलो या रेड ज़्यादा होता है, ठीक है। सो इस तरीके से आपके पास आ गया। देखें दोनों लाइब्रेरीज की समझ आ गई। Seaborn इस वजह से मेरी फेवरेट है। आगे चलते हैं, ये रहे जी हिस्टोग्राम और सब प्लॉट। सब प्लॉट्स मैंने आपको बताए, हमने फिगर कॉमा एक्सिस दे देने हैं, P L T dot sub plot कितने बनाने हैं, एक रो होगी दो कॉलम, तो टोटल प्लॉट कितने हैं, दो, one by two is equal to two. समझ आई बात की। अब दो प्लॉट बनने हैं एक ही रो के अंदर। अगर आप देखें ये प्लॉट है, एक कॉलम दूसरा कॉलम, और एक्स के ऊपर एक ही है हमारे पास, ठीक है, यानी कि ऐसे सिर्फ एक ही रो है। आप देखें इसके बाद रो नहीं है, प्लॉट्स की बात कर रहा हूं। यहां पे हमारे पास दो कॉलम है, एक ये कॉलम और एक ये कॉलम, अगर आप इनको सेंटर से काटें। So this is how you can say इसका फिगर साइज बारह बाई पाँच का है। अब एक्सिस का जो जीरो एक्सिस है, आपके दो एक्सिस है ना, एक्सिस जीरो एंड एक्सिस वन, समझ आई बात की? X zero and x is one, क्योंकि दो प्लॉट हैं, x is zero one two three four five six, जितने भी होंगे उस हिसाब से आप कर लेंगे। सो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स इस तरीके से जाते हैं, ठीक है। अब आपके पास इसका हिस्ट बनाना है, किस चीज़ का बनाना है, एक्सिस जीरो डॉट हिस्ट। वही चीज़ है, पी एल टी डॉट हिस्ट की बजाय आप एक्सिस लिख रहे हैं अब। क्यों? क्योंकि सब प्लॉट के ऊपर हमने पी एल टी ऑलरेडी लगा दिया यहाँ पे, सही है। हिस्ट लगाया, कैरेट आ गई, बिन्स आ गए, एज कलर मैंने ब्लैक रख लिया, तो ये मेरे पास एक प्लॉट हो गया, ये दूसरा प्लॉट हो गया। और जब भी आपने P L T dot set labels करते थे उसकी बजाय अब एक्सिस का इंडेक्स दे के करना है वही काम, समझ आ गई? And this is how your plot will look like, सही है। अब इसका मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ, कॉपी, इसी को सब प्लॉट को थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं। अगर मैं इसको टू बाई टू करूँ, फिगर साइज मैं इसका वही रहने देता हूँ बारह बाई, बल्कि इसको बारह बाई दस कर लेते हैं। ये ज़ीरो हो गया, ये हमारे पास वन हो गया। इसके अलावा भी हम किसी का प्लॉट बना सकते हैं, जैसे वन ज़ीरो स्कैटर हमारे पास कैरेट वर्सेस प्राइस आ गया, एंड वन ज़ीरो हमारे पास सेट टाइटल आ गया। इसके बाद हम कर सकते हैं एक्स लेवल हो गए, बाकी हो गए, बार हो गई हमारे पास। लेट्स सी, मैं सिर्फ और सिर्फ चेक करता हूँ कि हमारे पास क्या होता है। ऑफकोर्स आई न्यू के एरर आनी है, लेकिन प्लॉट की चार टाइप्स हमारे पास आ गई हैं, ठीक है। अब ये देखें, ये हमारे पास प्लॉट क्या है, चार प्लॉट आ गए क्योंकि टू बाई टू का हमने बनाया है, ठीक है। अब इस एरर को देखते हैं हमारे पास क्या एरर है। Object has no attribute hist. कौन से ऑब्जेक्ट की बात हो रही है? टू बाई टू, आई सी। यहाँ पे भी हमें अब, अच्छा ओके, यहाँ पे अब आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है। हमने जब वन बाय यानी कि एक डायमेंशन में काम किया था तो हमें सिर्फ इंडेक्स ज़ीरो एंड वन आ रहा था। अब मुझे बताएं इसका इंडेक्स क्या है? ज़ीरो एंड ज़ीरो, ऐसे ही है। लेट्स सी, देखते हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ये था वन बाय टू, इसमें ज़ीरो एंड वन आ गया। ये है टू बाय टू, तो इसको हम कैसे करेंगे? ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, ठीक है, कॉमा ज़ीरो। ये क्या है जी हमारे पास? अब दूसरा जो वन था वो हमारे पास क्या है? Zero comma one. Let's see, zero comma one and this is also zero comma one. आपको क्या लगता है ये प्लॉट बनेगा? आप लेट्स ट्राई, बूम। समझ आ गई बात की? इंडेक्सिंग इज इंपॉर्टेंट।
यहाँ पे देखें, ये चार प्लॉट मैंने एक में बनाए, कितना ज़बरदस्त प्लॉट लग रहा है। सिर्फ इतनी सी कोडिंग समझनी है आपने। एंड बिलीव मी, मैं आपको एक अभी बात बताऊं, मेरे इतने स्टूडेंट्स हैं जो प्लॉटिंग करते हैं और अच्छी खासी नोटबुक्स बना रहे हैं। ये स्ट्रेटजीज सिर्फ कोई पाँच परसेंट यूज़ करते हैं। क्यों? जब प्लॉटिंग में पढ़ा रहा होता हूँ उनको ये होता है कि बस जल्दी जल्दी में प्लॉटिंग सीख लो, बात ख़त्म। वो सब प्लॉटिंग के ऊपर फोकस नहीं करते। एंड यूजुअली यहाँ पे जो सब प्लॉटिंग हुई है ना, अगर आप खुद से भी इन चारों प्लॉट्स को अलाइन करने बैठे ना किसी सॉफ्टवेयर में, अच्छा खासा टाइम लगना है और एट द एंड वो अलाइन भी नहीं होने सही तरीके से। यहाँ पे अगर आप स्केल रख के भी देखेंगे ना, ये बिल्कुल एग्जैक्टली अलाइन है दोनों प्लॉट, साइज भी अलाइन है, फॉन्ट भी अलाइन है, एवरीथिंग इज अलाइंड। समझ आ गई बात की? So this is why I always say कि प्लीज़ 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 थोड़ा सा फोकस करके प्लॉट्स बनाएं, you will actually enjoy this. आगे चलते हैं, फिर Seaborn के अंदर आ गए हम। ये स्कैटर प्लॉट वही बना है और आप चेक करें ज़रा, S N S dot scatter लिखा है, एक्स और वाई दे दिया और डेटा दे दिया, बात खत्म। Seaborn के अंदर इतनी सी एक लाइन, और यहाँ पे हमारे पास प्लॉट शो हो गया। एंड दिस प्लॉट अगर मैं इसको दोबारा से बनाऊं, you will see point three seconds लगे हैं। यहीं पे थोड़ा सा एडवांस आपको बता दूं, यहीं पे, यहीं पे इसको मैं ह्यू करके अगर कट की बेस पे करूंगा ना, अब टाइम लगेगा। हियर यू गो, कमाल नहीं प्लॉट। आपको यहीं से समझ आ गया कि ये जो एंड पे था इसका कट कौन सा था। पांच कैरेट का फेयर कट वाला है और अच्छी प्राइस ले गया, किसी ने धोखा होया है। समझ रहे हैं बात को? नहीं समझे? यहां पे चेक कर ले, यहां पे चेक कर ले, प्रीमियम क्वालिटी का यहां पे है। चलें आइडियल को देखते हैं। ये है जी आइडियल कट 3.5 का और कम प्राइस में। सो अगर किसी ने डायमंड लेना हो तो this data set can help कि आपने किस तरीके से प्राइसेस को चेक करना है। एंड बिलीव मी, अगर आप सिर्फ प्लॉटिंग की थोड़ी सी जिस्ट समझ लें, डेटा इतना खूबसूरत लगता है ना उसके अंदर कि आप सोच नहीं सकते। सो मैं इन दोनों प्लॉट्स को ऊपर नीचे बना देता हूँ। सो यहाँ पे हमने ह्यू ऐड कर दिया, ह्यू की समझ आ गई। और इनको क्या बोला जाता है जो यहाँ पे है जी? लीजेंड्स या लीजेंड, फिगर का लीजेंड। ओके, आगे चलते हैं। अब मुझे बताएं, यहाँ पे मैंने लाइन प्लॉट बनाना है, मुझे बनाना चाहिए कि नहीं? Will it make sense? It will make a bit of sense according to my perception. कैसे? देखिएगा, लाइन प्लॉट मैं बना रहा हूं कैरेट का एंड प्राइस का, ठीक है। दोनों क्या है, एक कैटेगोरिकल एक न्यूमेरिकल। कैरेट जो है ये 0 1 2 3 4 5, मतलब 1 से 5 तक है, 0 से 5 तक है, ठीक है। अगर आप गौर करें यहां से मुझे बेसिक एक ट्रेंड पता चल रहा है कि कैरेट पे प्राइस कैसे इंक्रीज कर रही है। जो पीछे वाला प्लॉट था ये ट्रेंड नहीं बता रहा।
समझ आई? मेरे पास क्या हो रहा है, लाइन प्लॉट हर एक पॉइंट पे मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन खुद ब खुद कैलकुलेट कर रही है। मैं आपको इसको जूम इन करके दिखाता हूँ। ये जो शेडेड एरिया है, this is actually standard deviation. आई समझ? ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्रिंट हो रहा है। So that is why this plot make sense in a way. और ऑफ कोर्स यहाँ पे डिपेंड करता है आप इसे, मैं इसे पब्लिकेशन या किसी रिपोर्ट में यूज़ नहीं करूँगा, just just to make sense के कैसे हो रहा है। वरना मुझे क्या करना था, यहाँ पे मुझे ट्रेंड लाइन ऐड करनी पड़नी थी, जिससे थोड़ा सा मसला आता है। कोरिलेशन मुझे पता है इनका हाई है, ट्रेंड लाइन हमें ऐड करनी पड़नी है इसमें, और उसके लिए हम लाइन प्लॉट भी प्लॉट भी बना सकते हैं। और यहाँ पे जो मज़े की बात है, अगर मैं इसको थोड़ा सा मज़ेदार करूँ, कॉमा लगा के ह्यू मैं कट की बेस पे दूँ, लेट्स सी हमारे पास क्या आता है। या तो खिचड़ी बनेगी या खूबसूरत सी हमारे पास रंगोली टाइप बन जाएगी। And it will take time. क्यों? उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पे एक चीज़ कैलकुलेट होने पे हमें आठ इशारिया पाँच सेकंड लगे हैं, और जो नीचे वाले हैं वो कट है तकरीबन छः, तो आठ को पाँच के साथ या छः के साथ मल्टीप्लाई करें तो हमें तकरीबन एक मिनट के करीब लगेगा, एंड सत्ताईस सेकंड में काम हो गया। लुक, कोई सेंस बनी है? लाइन ज़रूर आ रही है, सब कुछ आ रहा है, एवरीथिंग इज देयर, सेंस नहीं है। ठीक है, इसको आप आप क्या कर सकते हैं, एडवांस प्लॉटिंग के अंदर जाके हर कट को सेपरेटली आप प्रिंट आउट कर सकते हैं। ठीक है, एडवांस प्लॉटिंग के अंदर Seaborn पता नहीं ये वाली फैसिलिटी देता है कि नहीं, जी जी प्लॉट टू के अंदर ये फैसेट्स के अंदर है। मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, मैं इसको कहता हूँ कंट्रोल आई करता हूँ, यहाँ से को पायलट आ जाएगा। यहाँ पे मैं इसे कहता हूँ कि जी make facets in the plot based on cut column. मैंने जी जी प्लॉट टू के अंदर किया हुआ है ये काम, लेट्स सी यहाँ पे होता है कि नहीं होता, और अगर होता हुआ so we will see. And I think सुनी गई है। सो फेसेट ग्रिड हम बनाएंगे एस एन एस के थ्रू एंड उस ग्रिड के ऊपर मैप करेंगे। Maybe a new update for me as well. बहरहाल इस इसको मैं कहता होता हूँ नूडल्स इकट्ठे पका लिए छः किस्म के। सो ये हमने ये काम नहीं करना, हमने लोगों को कंफ्यूज नहीं करना, उनको इन्फॉर्मेटिव चीज़ें बतानी है। अच्छा, यहाँ पे एक काम ये हो सकता है, figure is equal to figure size. इसको अगर आप बड़ा करते हैं ना, ऑफ कोर्स नीचे वाला भी चल रहा है, तो आपके पास ये थोड़ा सा बड़ा होके आएगा प्लॉट। मीन वाइल हम नीचे वाला प्लॉट देखते हैं, एंड हेयर यू गो। लें जनाब, हर एक सेपरेटली आपके पास प्रिंट आउट होके आ गया। Hence we can create different facets. और बहुत आसान है, this is new learning for me as well. हम सिर्फ फेसेट ग्रिड की एक कमांड देंगे और यहाँ पे जिसकी बेस पे इसको सेपरेट करना है वो हम लिख देंगे, और of course colour wrap and height वगैरह इसकी दे देंगे हर किसी की, and then you will see कि फिर उसके ऊपर आप मैप करेंगे प्लॉट को। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि पहले कैनवस ड्रॉ करते हैं आप, कैनवस ड्रॉ करने के बाद फिर मैप करेंगे चीज़ों को। Line plot and caret price का मैंने कर लिया, ठीक है। मेरे ख्याल से यहाँ पे स्कैटर प्लॉट भी हो सकता है, लेकिन ये टाइम लेगा, अब इस वजह से हम पीछे जाते हैं। ये चेक करें, इसका साइज़ अब बड़ा हो गया, थोड़ा सा एक्सपेंड हो गया प्लॉट, समझ रहे हैं बात को। अब इसी को मैं और, और तरीके से सेट कर सकता हूँ। मैं ये छः की बजाय इसको चार करूँगा ना, बल्कि तीन करता हूँ ना, then you will see a big difference. और लाइन प्लॉट्स हमेशा छोटे, यानी कि, अम, मतलब उसकी जो लंबाई होती है वो ज़्यादा होती है, लेकिन जो चौड़ाई होती है उस प्लॉट की वो थोड़ी होती है, क्योंकि ट्रेंड शो करना होता है over the time in years की बेस पे। सो यहाँ पे ये जो हमारे पास, sorry this is not colour wrap, this is column. ये तीन कॉलम हमारे पास है, थैंक यू शोएब भाई, ये तीन कॉलम है हमारे पास, इनको हम रैप करेंगे एंड हाइट जो है वो अपनी बता देते हैं कि कितने हमने हाइट रखनी है। So that was not colour, this is column. ये लें जी, अब देखें प्लॉट की सेंस बन रही है थोड़ी सी। So now it's beautiful. So I mean you can change many things in the plot. ये हमारे पास फेसेट रैप के थ्रू है, हर कट का अलहदा से प्लॉट बन गया। So this is how you do, ठीक है। अच्छा जी, इंटरमीडिएट प्लॉट्स की तरफ हम जाते हैं। कट और प्राइस का हम बॉक्स प्लॉट भी बना सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। कट को एक्स पे और यहाँ पे वाई एक्सिस पे हम प्राइस रख देते हैं। और आपको मैंने जैसे पहले बताया था, आप सिर्फ प्राइस का भी बना सकते हैं, वो एक ही बॉक्स बनेगा। जैसे ही आपने उसको डिवाइड करने हैं, आप कट एक्स एक्सिस पे कर लेंगे, वाई पे प्राइस कर लेंगे, लाइक दिस। सो मैं यहाँ पे S N S dot box plot बनाता हूँ, बॉक्स प्लॉट, एंड यहाँ पे x is equal to price कर देता हूँ, data is equal to D F ये कर देता हूँ। लेट्स सी, ये एक ही बॉक्स प्लॉट बन गया, ठीक है। हमारे पास एक्स एक्सिस पे प्राइस था, अगर मैं इसको वाई पे प्राइस को रखता हूँ, लेट्स सी, तो ये वाई एक्सिस पे आ गया प्राइस। लेकिन मैं अब इसको डिवाइड करता हूँ मल्टीपल डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर, ठीक है। उसके लिए हम एक्स एक्सिस की वैल्यू दे देंगे कोई भी, कट दी तो हमारे पास ये बन गया। इसकी भी एक एडवांस फॉर्म है। अब मैं क्या करता हूँ, इसे कॉपी करता हूँ। अब आप समझ रहे होंगे मैं क्या करने लगा हूँ कि नहीं समझ रहे। Hue is equal to, hue किसकी बेस पे हमने करना है, कलर की बेस पे, एक कैटेगोरिकल कॉलम की बेस पे, एंड लेट्स मेक इट, ये हमारे पास प्लॉट बन गया। ऑफ कोर्स खिचड़ी बनी हुई है, again I can understand that. इसकी वजह यह है we need to define figure size, ठीक है। और अब इसको प्लॉट करते हैं। अब देखें तो स्टिल इट्स अ खिचड़ी, ठीक है। एडवांस के अंदर आप लीजेंड को उठा के बाहर भी लेके जा सकते हैं, लीजेंड पोजीशन को आप सेपरेट भी कर सकते हैं, ठीक है। And there are many other things जो आप करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे इस तरीके से आप एडवांसमेंट की तरफ जाते हैं, वेरिएबल ऐड करते जाएं, ऑटोमेटिकली चीज़ें जो हैं वो अच्छी बनती जाएंगी। फिर आता है हमारे पास वायलन प्लॉट, सिर्फ बॉक्स को चेंज करना है वायलन प्लॉट के अंदर, एंड दैट्स इट। ये वायलन प्लॉट बना के आपके सामने दे देगा। ये लें, कलर्स भी ऐसे ही आ जाएंगे इसके अंदर, वही चेंजेस जो बॉक्स के अंदर आनी है। फिर आता है काउंट प्लॉट। काउंट प्लॉट क्या है कि आपने सिर्फ कैटेगोरिकल कॉलम देना है, कोई काउंट वैल्यूज काउंट करने की जरूरत नहीं है, नथिंग। Seaborn ऑटोमेटिकली काउंट करेगा एंड एट द एंड आपके पास उसकी वैल्यूज आ जाएंगी। कट की मेरे पास कितनी वैल्यू है, वो premium, good, very good, fair, ये सारी वैल्यूज आ गई, सही है। वो जो पिवट टेबल हम बनाते थे ना पांडास के अंदर, यहाँ पे आपको उसका अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरीके से आपने इसको यूज़ करना है। इसकी एक और मिसाल मैं देता हूँ, यहाँ पे काउंट प्लॉट को आप फर्दर एडवांसमेंट की तरफ भी लेके जा सकते हैं। लाइक यहीं पे एक्स हमने दे दिया, ह्यू हम कलर दे देते हैं, लें जनाब, समझ आई बात की। Ideal, premium, good, very good and fair, सभी का सेपरेट कलर की बेस पे यहाँ पे काउंट आ गया, जैसे पिवट चार्ट में आता था। अब आपको कैटेगरिकली पता चल गया होगा कि हम किस तरीके से इसको कर रहे हैं। अगेन प्लॉट जो है आपके पास कुछ धीमा सा आ गया है, इस वजह से इसको मैं फिगर के अंदर कन्वर्ट करके प्लॉट की फिगर साइज जो है बारह बाय तीन अब मेरे पास आ रही है बार बार। ये इस वजह से आ रही है बिकॉज आई नो कि मैं यहाँ पे सिर्फ नोटबुक के अंदर पढ़ा रहा हूँ, मुझे फिगर साइज देखना चाहिए कि कहाँ पे मैंने प्रिंट करनी है इसको। एंड दिस बारह बाई तीन की जो है वो सेम स्लाइड के अंदर भी आ जाती है, so I am I am good with that, I know. Okay जी। फिर वही हीट मैप है, आपने सिर्फ कॉलम के नाम देने हैं, डॉट कोर देना है, एनोटेशन ट्रू देनी है, ये हीट मैप आपके सामने बन जाएगा जो हमने पहले भी बनाया था, ठीक है, Seaborn के थ्रू। ये है जी pair plot. It will take a lot of time. जब मैंने बनाया था इसको डेढ़ मिनट से दो मिनट लगे, सो मैंने इसी वजह से पहले बना के रखा है। ये क्या करता है, हर एक कॉलम को दूसरे कॉलम के साथ चेक करता है उसका कौन सा प्लॉट बेहतरीन बन रहा है। एंड यूजुअली ये डेंसिटी प्लॉट बना देता है या ये बना देता है या स्कैटर प्लॉट बना देता है। और आपने देखा जितने भी हमने प्लॉट बनाए हैं उनमें से कुछ यहाँ पे मौजूद हैं, जैसा कि कैरेट यहाँ पे है, ठीक है, और मैं यहाँ से प्राइस देखता हूँ, ये है प्राइस और ये है कैरेट। आपके सामने यही प्लॉट हमने पहले बनाया था ना, कैरेट और प्राइस का, जैसे ये प्राइस है और ये कैरेट है, ये वाला, ठीक है। फिर हमारे पास यहाँ पे आता है जनाब एक और टेबल और हमारे पास डेप्थ। आप देख रहे हैं सारा एक ही जगह जमा हो गया, सो इसका मतलब कोई कोरिलेशन नहीं है। कोरिलेशन क्या होता है, जब आपके पास एक डेटा एक लाइन में जाए, जैसे ये जा रहा है एक्स, ठीक है, या ये वाला इंक्रीज कर रहा है यहाँ पे। सो इस तरीके से आप इन चीज़ों को देखते हैं, राइट। थोड़ा सा एडवांस जाते हैं। ये था जी आपके पास पेयर प्लॉट। इसको बनाने के लिए ना आप पहले इसको लगा दें और साथ में फिर पीछे से चाय वाय रख दें, क्योंकि ये थोड़ा टाइम लेता है। Then we have facet grids जो मैंने आपको पहले समझाए। ऑफ कोर्स ये जो है ये मैंने ऐड किया है यहाँ पे, लेकिन I was actually it was forgotten. तो तीन कॉलम्स के अंदर बिन्स हमने बना के डिफरेंट किस्म के फेसेट्स जो हैं यहाँ पे ऐड कर दिए। अगेन वही चीज़ जो ऊपर हमने किया। सो यहाँ पे हमारे पास आता है जनाब वाइट ग्रिड और ये थीम एंड स्टाइलिंग आ गया। हम Seaborn के प्लॉट को रिपोर्ट रेडी कैसे बना सकते हैं, ठीक है, वो अब आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपने थीम डिसाइड कर लेनी है, जिस थीम में आपको प्लॉट चाहिए। जैसे ये वाइट ग्रिड है ना, पीछे आपके पास ग्रिड लाइंस आ रही हैं, ऊपर प्लॉट है और आपके पास डिफरेंट किस्म के सिनेरियोज यहाँ पे चल रहे हैं, ठीक है। फिर आप उसका कॉन्टेक्स्ट भी सेट कर देते हैं, पेपर, नोटबुक, टॉक या पोस्टर यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं ऐड करूँ तो वाइट ग्रिड की बजाय आपके पास डार्क, डार्क ग्रिड, टिक्स, ये सारा कुछ आ जाएगा। अगर मैं इसको डार्क लिखूँ, ग्रिड चेक करें, चेंज हो गया डार्क के अंदर। सो इट डिपेंड्स कि आप किस तरीके से इसे यूज़ करते हैं। मैं अगर इसको डार्क ग्रिड लिखता हूँ, लेट्स सी, ये मेरे पास प्लॉट आ गया। अब एक और चीज़ देखिएगा, मैं यहाँ पे लेट्स सी टिक्स आएगा कि नहीं, मेरा नहीं ख्याल टिक्स आता है। हम्म, दैट्स गुड, सही, कोई भी ग्रिड नहीं है, सारा कुछ रिमूव हो गया, but I would keep white grid for now. So ये वैल्यूज़ आपने चेंज करी जानी है S N S dot set style के अंदर। ओके, यहाँ पे नोटबुक मैंने किया तो बहुत ही, अ, डिफरेंट किस्म का प्लॉट है। जैसे मैं इसको पेपर करता हूँ, ये प्लॉट डिफरेंट हो जाएगा। और यूजुअली ये आपका ऑटोमेटिकली जो आपने जहाँ पे इसे प्रेजेंट करना होता है उस हिसाब से सेट कर देता है।
चेक करें, समझ आई बात की कि नहीं? जब आपने प्रिंट करना है तो और है, जैसे मैंने टॉक लिखा उसका फॉन्ट साइज बड़ा हो गया। मैं यहाँ पे पोस्टर लिखता हूँ, दे नो के फॉन्ट कैसे सेट करना है। ये देखें पोस्टर का और बड़ा हो गया। लेकिन जैसे मैं यहाँ पे पेपर लिखता हूँ, इसका मतलब है कि मैंने पेपर में इसे प्रेजेंट करना है। Here we go, ठीक है। सो दे नो कि पेपर में फॉन्ट साइज मिनिमम कितना होना चाहिए। और आप इसमें मल्टीपल डिक्शनरी भी दे सकते हैं डिफरेंट पैरामीटर्स की, बाय द वे। और यहाँ पे आपका प्लॉट है, कोई भी प्लॉट है, सिर्फ ऊपर वाली चेंजिंग हम कर रहे हैं, ठीक है। मैं प्लॉट नहीं बताऊंगा आपको, आप चेंजिंग पढ़ेंगे। फिर हमारे पास यहाँ पे जनाबे वाला ये स्टाइल के अंदर डार्क हमने कर दिया using a dark background style, जो मैंने पहले आपको चेंज करके दिखाया था वाइट ग्रिड की बजाय, अगेन डार्क आ गया। और नीचे जाते हैं, यहाँ पे हमारे पास अगर कॉन्टेक्स्ट हम चेंज करते हैं और साथ में फॉन्ट स्केल भी बता देते हैं, you can actually scale the font. जैसे टॉक का मैंने ऊपर किया था, यहाँ पे मैं 2.5 के बजाय, अ, 1.5 के बजाय 3.5 अगर करूँ, और बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे 0.5 अगर करता हूँ फॉन्ट स्टाइल, अ, फॉन्ट स्केल, तो ये कम हो गया। So you can play with it कि कितना रखना है, ठीक है। सो यूजुअली टॉक के लिए 1.5 होता है, and then you can change that according to your needs. Then we have different किस्म की पैलेट्स। यहाँ पे हम कस्टमाइज कलर पैलेट करते हैं, जैसे ये पेस्टल है, इसके अलावा आप इसको चेंज करते जाएंगे तो कलर पैलेट्स आ जाएंगे, deep, muted, bright, pastel, dark, colour blind. तो यहाँ पे कलर ब्लाइंड भी है। ये मैंने कलर पैलेट की तो मेरे पास ऑटोमेटिकली ये कलर की पैलेट आ गई, प्राइस आ गई, ठीक है। और हम जो है एक्स एंड वाई यहाँ पे दे रहे हैं और पेस्टल की बेस पे हमारे पास ऑटोमेटिकली कलर आ गया। मैं जैसे कलर ब्लाइंड को चेंज करता हूँ, कोई बहुत ही सटल सी चेंज आएगी, ज़्यादा नहीं आएगी, गौर कीजिएगा। यहाँ पे देखा, ये अब थोड़ा सा डार्क हो गया। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे ह्यू देता हूँ साथ में कट की बेस पे, now you can see colours properly. And then of course हमारे पास जो कॉन्टेक्स्ट है वो हमने चेंज करना है, S N S dot set underscore context notebook. So इस तरीके से हमारे पास ये प्लॉट बनेगा। ऑफ कोर्स इसका फिगर साइज भी हम दे सकते हैं, फिगर इज इक्वल टू बारह बाई तीन अगेन हमारे पास इस तरीके से आ गया। एंड यहाँ पे अब आपको कलर चेंज सही तरीके से नजर आएगी। जैसे मैं यहाँ पे पेस्टल देता हूँ, लेट्स सी, चेक किया आपने, सटल चेंज आई है, म्यूटेड है, फिर डीप कलर्स भी हैं। ये ऑटोमेटिकली कलर पैलेट्स इसके अंदर बिल्ट इन है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि आप मल्टीपल कलर्स पैलेट्स भी खुद से बना सकते हैं। Okay, then we have custom colour palette. आप खुद से अपनी कलर पैलेट डिफाइन कर सकते हैं यूजिंग हेक्स कोड्स।
ठीक है। S N S dot set colour palette, यहाँ पे ये वाली कलर पैलेट है जी मेरे पास, इसके अंदर ये वाला कलर है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, एंड ऑफ कोर्स एक्स के ऊपर एक ही कलर आएगा। जैसे मैं यहाँ पे ह्यू देता हूँ किसी भी चीज़ का, लेट्स सी, अब चेक करें, ये वो कलर्स हैं जो हमने यहाँ से दिए, ठीक है। आप इन कलर्स को चेंज भी कर सकते हैं, रेड ग्रीन ब्लू अपनी मर्जी से रख के अपनी कलर पैलेट बना सकते हैं। एक बात का ख्याल रखना है, जितने कॉलम्स के अंदर यूनिक वैल्यूज़ हैं या वेरिएबल्स हैं उतने कलर्स होने चाहिए, कम ज़्यादा हुए तो काम ख़राब, ठीक है। ये गलतियाँ होती हैं हमसे तो, but that's why I am telling you. Again आपके पास यहाँ पे क्या हो सकता है जनाब, ग्रिड लाइंस ऐड भी कर सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं। ऑफकोर्स इसकी बेस पे भी आप ग्रिड लाइंस ऐड करते कर सकते हैं, और ये खुद से भी P L T dot grid करके ग्रिड लाइंस ऐड कर सकते हैं। लाइन स्टाइल भी आप बता सकते हैं, अल्फा की वैल्यू भी दे सकते हैं, ये पीछे जो ग्रिड लाइंस आ रही हैं। Sometimes it's needed, sometimes it's not needed, so it's totally up to you कि आप ऐड करना चाहते हैं या नहीं। फिर हमारे पास यहाँ पे removing spines from the plot for a cleaner look, ये डी स्पाइन कर दिया हमने प्लॉट को। स्पाइन का मतलब होता है कि जो अननेसेसरी कॉलम्स के लाइनें हैं उनको हम निकाल दें। एक छोटी सी कमांड रिमूव डी स्पाइन कर देती है, ठीक है। S N S dot D spine, spine क्या है, ये जो राइट साइड पे चीज़ें आ रही हैं, पीछे इसके जो चीज़ें आ रही हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि इस प्लॉट की पीछे रीढ़ की हड्डी को रिमूव कर रहे हैं, सिंपल सी लफ्ज़, de spining. Then you can annotate, add annotation. इसने इतना खासा टाइम लिया ना, क्योंकि चौवन हज़ार पॉइंट्स को मैंने एनोटेट किया था रात जब इस पे काम कर रहा था, so I will not recreate it, otherwise अगला लेक्चर जो है यहीं पे रुक जाएगा। हमने क्या करना है, आप एनोटेशन की कमांड यूज़ करते हैं P L T dot annotate. इसे फॉर लूप में भी यूज़ कर सकते हैं या अपनी मर्जी से भी एनोटेट कर सकते हैं किसी चीज़ को। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कि किसी भी जगह पे ये पॉइंट है मेरे पास प्राइस का, इसी एग्जैक्ट पॉइंट पे मेरे पास इसका कट भी आ जाए या कोई और चीज़ भी आ जाए या न्यूमेरिक वैल्यू की प्रॉपर वैल्यू आ जाए। जैसे यहाँ पे आ रही है प्राइस, यहाँ पे डॉलर साइन के साथ आ रही है, so I can exactly mention कि कितनी प्राइस है इस एक पॉइंट की। सो यूजुअली आजकल के दौर में तो ये आपके पास डी इस तरीके से प्राइस को एनोटेट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको ईजिली क्या कर सकते हैं, आप इंटरेक्टिव प्लॉट बना के इसे सेव कर सकते हैं एच टी एम एल के अंदर। सो ये आ, वैसे भी एनोटेशन लोग लाइक नहीं करते, ये तब भी होती है जब बहुत छोटे से पॉइंट्स हो, यानी कि पाँच दस पॉइंट है, then at that point you can annotate. लेकिन this is one of the things. फिर हमारे पास यहाँ पे बॉक्स प्लॉट अगेन आ रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप लेजेंड्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। सो यहाँ पे P L T dot legend लिखेंगे और उसका टाइटल ऐसे मेंशन कर सकते हैं, जैसे ये कट टाइप्स आ गया, यहाँ पे लेबल्स आ सकते हैं कट डॉट यूनिक, वो वाले लेबल्स आ गए, यानी कि जो यूनिक वैल्यूज़ हैं कट की। और आप यहाँ पे लोकेशन दे सकते हैं by using upper right, left, upper left, bottom right, ये सारी चीज़ें। एंड फ्रेम ऑन ट्रू कर सकते हैं, यानी कि जो फ्रेम होता है ना लीजेंड के इर्द गिर्द वो भी। यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा और भी साफ सुथरा करने की कोशिश करता हूँ। फिगर इज इक्वल टू बारह बाई तीन की, यहाँ पे चेक करें। सो अब आपको समझ आ रही है टॉप राइट अपर राइट पे है, मैं यहाँ पे इसको लोअर राइट पे कर लेता हूँ, ठीक है। आप इसको लेफ्ट साइड पे भी लेके जा सकते हैं। एंड मैं इसी को कॉपी करता हूँ and let's select this, control I करता हूँ, position the legends outside the plot. Let's see हमें क्या कहता है जी को पायलट। सोची जाना है इसने कुछ लिखा भी गया है कि नहीं। सो ये बेस्ट वे होता है, otherwise we can also check outside. Let's see क्या चेंज हुई है, we will see that. Accept करके चला के देखते हैं, देन इट्स आउटसाइड। ओके जी, बॉक्स टू एंकर 1.1 की बेस पे ये हमारे पास एक जो है एक ऐड चीज़ ऐड करनी है, बी बॉक्स टू एंकर। तो इससे क्या होता है बेसिकली आपका एंकर पॉइंट जो है वो आप बता देते हैं कि किस जगह पे आपने एंकर करना है प्लॉट को। अगर मैं इसको 0 1 करता हूँ, लेट्स सी क्या होता है मेरे पास। समझ नहीं बात की, 0 से 1 पॉइंट पे आ गया। इसको अगर मैं 1 1 करता हूँ, लेट्स सी 1 0 करता हूँ तो क्या होता है, ओके 1 एंड 0, देन ऊपर। This is some kind of positional argument, but anyhow we can do it like this. Legends को आउटसाइड पे कर सकते हैं और यूजुअली मैं इसको अगर 0 1 करता हूँ तो ये स्टार्ट में आके नीचे आ रहा है। इसका मतलब है कि ये हमारे पास 0 पोजीशन है, 0 इंडेक्स्ड, और 1 हमारे पास ये पोजीशन है। अगर मैं इसको 0 0 करता हूँ then it will be around here. Yes, I knew it. Okay, so 0 1 and then आपके पास 1 0 ये होगी पोजीशन एंड देन 1 1 ये होगी, ठीक है। चार पोजीशन आपके पास, 0 0 ये है, देन 0 1 ये हो जाएगी, 0 1 ये ऊपर वाली हो जाएगी, एंड देन 1 1 ऊपर, हाँ एग्जैक्टली 1 1 ऊपर वाली हो जाएगी एंड 1 0 नीचे वाली हो जाएगी, ठीक हो गया, 1 0 ये वाली होगी।
ओके, सो चार पोजीशंस हमारे पास मौजूद हैं। And then you have facet grid with multiple panel plot. आप मल्टीपल पैनल प्लॉट भी बना सकते हैं, यानी कि मल्टीपल हिस्टोग्राम्स अगर आपने बनाने हैं एस एन एस के साथ। और अगेन वही चीज़ है जो हमने पहले फेसेट ग्रिड का किया था, लेकिन यहाँ पे आप अपने नेम्स जो हैं वो डिफरेंट इस तरीके से भी टाइटल को दे सकते हैं, यानी कि यहाँ से आप कॉलम नेम और कट का कॉलम नेम यहाँ पे दे देंगे, then each cut column will be there. So ये जी सेट टाइटल्स को आप इस तरीके से सेट कर सकते हैं। अगेन फेसेट ग्रिड या with for multiple, uh, multi panel plot जो हमने ऊपर के देखा था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमने नेम्स चेंज करने हैं। बहरहाल ये आपको नोटबुक मिल जाएगी, you can actually look into it. ये है जी मज़ेदार प्लॉट। अगेन हमारे पास वही प्लॉट है और हम डी एफ के ऊपर फेसेट ग्रिड बना के ह्यू कलर दे रहे हैं, हाइट फाइव दे रहे हैं, and then you can see कि सिर्फ सिर्फ हमारे पास एक ही चीज़ है जिसको हम यहाँ पे प्लॉट कर रहे हैं। अगर आपने कोई चीज़ ऐड करनी है so usually you can add multiple plots here as well, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ एक कलर की बेस पे इस प्लॉट को बना रहे हैं। सो ये फेसेट ग्रिड क्या होता है, किस तरीके से बनता है, ये इस तरीके से भी आप इसे बना सकते हैं, like this, like separate plot, और आप एक ही जगह पे, यानी कि आप, आप समझाता हूँ मैं, डिफरेंट कलर्स हैं उनको एक ही जगह पे प्लॉट कर दिया। अगर सेपरेट करना है you can also make it separate, so it's totally up to you. लेकिन ऑन द अदर साइड हम इसको सिंपल एस एन एस प्लॉट के साथ भी बना सकते हैं। फिर एक्सेस लेबल की फाइन ट्यूनिंग कैसे करते हैं, यहाँ पे हमारे पास जो है जनाब बेसिकली पी एल टी वही टाइटल है, लेकिन P L T dot X ticks, X ticks याद है ना, उनके जो रोटेशन है हमने ये कर दी है, यानी कि टिक्स बजाते खुद चेंज नहीं होने, उनके लेबल्स रोटेट हो गए हैं। फोर्टी फाइव डिग्री मैंने आपको बताया था, यहाँ पे नाइन्टी डिग्री करेंगे तो इसका क्या होना है आपको पता है, ये हो गया नाइन्टी डिग्री, ठीक है। So this is how you rotate them, forty five and ninety, forty five is usually considerable. Then we have यहाँ पे हमारे पास वाई एक्सिस का स्केल हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और फॉर एग्जांपल ये वाला हमारे पास स्केल है वाई एक्सिस का, हम इसका लॉग लेना चाहते हैं तो वाई स्केल का लॉग भी हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जब बहुत बड़ी वैल्यू होती है आपको पता है कि उसका लॉग लेके वो फिर कंसिडरेबल वैल्यू के अंदर आ जाएगी, यानी कि बाकी चीज़ों का डिफरेंस हमें पता चल जाएगा, ठीक है। इसकी एक मिसाल मैं आपको अभी देता हूँ। यही प्लॉट है, कॉपी करके मैं यहाँ पे बनाता हूँ और इसके अंदर मैं ये वाला स्केल जो है ना इसको मैं इस तरीके से कर देता हूँ, एंड लेट्स सी, ये प्लॉट है हमारे पास और ये वाला प्लॉट है, कुछ फ़र्क नज़र आया? ये जो हाइट्स है ना छोटे पॉइंट्स की ये बढ़ गई हैं, ऊपर वाले की कम होगी, यानी कि एक स्केल पे आ गया है, लॉगरिथमिक चेंज आ रही है। अगर मैथमेटिक्स आपने सुनी है तो आपको पता होगा ये जो इतना डिफरेंस था ना ये कम हो गया दोनों का, यानी कि सिमिलर स्केल पे आसपास आ गए। That is why we take logs. And of course you can also change the type of plot here, but I will keep it like this.
Let's run this. Yes, here. So you can now see differently. ये हमारे पास ये यहाँ तक थी और यहाँ से ये ऊपर को हो गया। ओके, आप थीम्स भी सेट कर सकते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया था। आप थीम के अंदर स्टाइल जो है वो भी ऐड कर सकते हैं, पैलेट्स भी ऐड कर सकते हैं, and then multiple arguments add कर सकते हैं S N S dot set theme के अंदर डायरेक्टली, और वो थीम जो है वो फिर फॉलो करते हुए ऑटोमेटिकली आपके पूरे के पूरा प्लॉट बनता जाएगा। बजाय इसके कि S N S dot set style करें, S N S dot set context करें, आप थीम के अंदर सारे का सारा यहाँ पे लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट ऐड करता हूँ, नोटबुक, फॉन्ट स्टाइल ऐड करता हूँ, तो ये ऑटोमेटिकली सारा कुछ अप्लाई हो जाना है पूरे प्लॉट पे। And again it's a line plot, it will take a lot of time. Despanning भी हमने कर दी है। So this is how you can actually combine all of the things in one. ठीक है, फॉन्ट साइज बढ़ाने के लिए सिर्फ आपने क्या करना है, यहाँ से स्केलिंग कर देनी। सही हो गया। अब इसका फिगर साइज भी हम ऐड कर सकते हैं। अगेन ये बारहा दफ़ा करने वाली चीज़ें हैं of course, so you should know कि आपके पास ये सारे के सारा मटेरियल कैसा चलता है। बस दो तीन कोड्स और हैं, देन इंशाल्लाह यू विल अंडरस्टैंड कि कैसे काम करता है। Now this plots plot look nicer कि नहीं, जो स्टार्ट में बनाया था उससे कहीं अच्छा लग रहा है ना अब। उसकी रीज़न क्या है, रिफाइनमेंट्स आ गई हैं। मुझे फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, मैं इसको वन कर देता हूँ। नाउ इट लुक्स फाइन. ठीक है, अच्छा जी, यहाँ पे वही चीज़ है, हम डार्क ग्रिड भी कर सकते हैं, लाइट ग्रिड भी कर सकते हैं, डिफरेंट चीज़ें सेम प्लॉट्स की डिफरेंट प्लॉट्स की चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे वाइट ग्रिड आ गई थीम, और यहाँ से प्लॉट सेव करने का तरीका मैंने आपको बताया था, P L T dot save fig, और उसको आप एक ऐसे प्लॉट में सेव करते हैं which is actually telling you कि कहाँ पे कौन सा प्लॉट है। जैसे मैंने यहाँ पे जीरो टू प्लॉट्स के नाम से एक फोल्डर बनाया और उसके अंदर स्कैटर पॉइंट रिपोर्ट को मैंने सेव कर दिया। ठीक है, समथिंग लाइक दिस। और इसमें सिर्फ एक चीज़ की कमी है, दैट इज कलर या hue, hue, hue is cut, and now this plot will shine. It will take time, आठ से नौ सेकंड या सत्ताईस सेकंड तक। तो ये हमारे पास इस तरीके से आ गया। ठीक है, ऑटोमेटिकली लीजेंड पोजीशन ठीक है, अगर ख़राब करती तो हम चेंज करते, अदरवाइज हमें करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये प्लॉट हमारे पास सेव हो चुका है, मैं आपको भी दिखाता हूँ। दिस इज़ द प्लॉट, और not this one here, two के अंदर ये है स्कैटर प्लॉट। कितना कमाल लग रहा है ये देखें ज़रा, स्क्रीन पे वो शानदार किस्म का लग रहा है। अब इसको और अच्छा करना है तो मैंने जैसे आपको पहले बताया, यहाँ पे P L T dot save fig, और यहाँ पे हम सेम पी डी एफ में भी कर सकते हैं और इसी को हम सेम एस वी जी में भी कर सकते हैं।
समथिंग लाइक दिस, ठीक है। तो सेम प्लॉट है, मैंने पीडीएफ में भी कर दिया, एसवीजी में भी कर दिया। सो यहाँ पे इसको मैं साथ में पीडीएफ लिख देता हूँ, क्योंकि अक्सर औकात विंडोज़ के अंदर ना आपके पास एक्सटेंशंस अक्सर औकात शो नहीं होती। So that is why I am doing it. मैं इसको रन करता हूँ तीनों को। अच्छा, यहाँ पे बी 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 बॉक्स जो इंचेस हमने टाइट किया हुआ है, इसका मतलब ये है कि साइडों से जो हमारे पास मार्जिन होता है ना, वो बिल्कुल क्लोज क्लोज आ जाए, ठीक है। And then you will see कि ये वाले प्लॉट जो हैं वो सेव हो रहे हैं हमारे साथ साथ। कभी कभार ना आपकी रिपोर्ट वाले पीडीएफ प्लॉट भी मांग लेते हैं, जब अगर फॉर एग्जांपल आपके स्टेक होल्डर हैं, उन्हें सिर्फ पीडीएफ ओपन करने का पता है, so they will ask you for these plots, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे यहाँ पे हमने प्लॉट बनाया, ये हमारा पीडीएफ होगा, इसके अंदर it will open bit. So आपको एक बात और बता देता हूँ, क्या याद रखेंगे कि data visualization के अंदर जब हमने प्लॉट बनाए ना, तीनों के साइज चेक करें, एक सौ अठहत्तर के बी पी डी एफ, सात सौ तरतालीस के बी पी एन जी, एस वी जी कितने नौ एम बी के करीब। सो जब उसको मैंने डी पी आई दिया है ना, वो साइज़ बड़ा होगा उसका। सो डी पी आई के बगैर वो साइज़ छोटा होगा। सेकेंडली पी डी एफ को मैं ओपन करता हूँ, देखिएगा बेशक साइज़ छोटा है पीडीएफ का, लेकिन it will take ages to open. क्यों? डेटा बहुत ज़्यादा है, चेक करें आ रहा है, एनिमेशन ही बन गई ये तो, ठीक है। सो कभी कभार आपको पता ये ये पता नहीं होता कि हमने जो प्लॉट बनाया उसको जल्दी जल्दी व्यू करना है या लेटर। तो पीडीएफ उठा के ना तो पावर पॉइंट में यूज़ होनी है, पीएनजी आप कहीं पे भी उठा के ले जाएं, सही है। इसको उठा के पावर पॉइंट में ले जाएं, इसको यूज़ करें। Look how nice the plot looks here, सही है। Okay, then we have another thing, and ये आपको समझना ज़रूरी है। Colour palettes, colour palettes, colour palettes हम कर रहे हैं। अब आपको कलर पैलेट्स का पता होना चाहिए, उनके नेम्स कैसे आते हैं। Seaborn की लाइब्रेरी को बुला के ना आपने सिर्फ ये कलर पैलेट्स की कमांड लगानी है, आपके सामने ये सारी कलर पैलेट्स आ जानी है। डीप के अंदर कौन कौन से कलर्स हैं, डीप सिक्स के अंदर क्या है, बाकी क्या है, बाकी क्या है, ये सारी एक आपके पास लिस्ट आ जानी है, ठीक है। एक तो सॉरी डिक्शनरी, ये तो एक हो गया। सेकंड, आप क्या कर सकते हैं, प्रॉपर सभी कलर पैलेट्स को ऐसे प्रिंट भी कर सकते हैं। ये कोड मैंने दिया हुआ है, तो ये आपके पास कलर प्रिंट हो गए, पैलेट्स आपके सामने हैं, कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से वन स्टॉप शॉप पे आपको पैलेट्स मिल जाएंगे, ठीक है। यही नहीं, जो अगला लेक्चर है जो अभी मैं नहीं पढ़ा रहा, उसके अंदर मैंने ऑटोमेटिकली ये सारी कलर पैलेट्स ऐसे ने Seaborn की डाली हुई हैं, ये देखें।
ये सारी कलर पैलेट्स हैं, चेक करें, ठीक है। सो ये इंशाल्लाह हम देखेंगे अगले लेक्चर में। अभी के लिए Seaborn और Matplotlib से आपने प्लॉट बनाने भी सीखे हैं, आपने इस लेक्चर के अंदर ये भी सीखा है कि प्लॉट को इंटरप्रेट कैसे करना है, आपने ये भी सीखा है कस्टमाइज़ कैसे करना है, एंड आपने ये भी सीखा है कि प्लॉट को सेव कैसे करना है इन हाई क्वालिटी। आपने ये भी सीखा है कौन सा प्लॉट किस मकसद के लिए है, साइज़ प्लॉट का क्या होना चाहिए, कलर्स कौन से यूज़ करने हैं, and multiple kinds of plot. And this was actually a master class for data visualization. उसकी रीज़न ये है कि अगर आप एक दिन में इतना कुछ सीख रहे हैं ना, ऑफकोर्स आपको Python की कोडिंग आना ज़रूरी है, जिसके लिए आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। इसके अलावा बिलीव मी, अगर आप अभी भी बच्चों वाले प्लॉट्स बनाएंगे ना तो फिर तो मतलब फिर मज़ा नहीं है, वो वाला फ़ायदा नहीं है। जो सिंपल एक कमांड के साथ प्लॉट आता है ना उसका मज़ा नहीं आता। Use colour palettes, use other things, and इंशाल्लाह it will be easier. If you have any question write down in the chat और comment section, then I will answer. And, uh, ये वाला लेक्चर मैं यहीं पे रोकता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको फर्दर customization बताने वाला हूँ, विच इज़ वेरी क्रूशियल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर के अंदर हम जिस चीज़ पे काम करने वाले हैं वो है Seaborn and Matplotlib की customization. ये दो libraries जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर बड़ी कमाल तरीके से देखी हैं, आज इनकी customization को हम सीखेंगे। स्क्रीन मैं आपके सामने शेयर करता हूँ और इस स्क्रीन के ऊपर हम इनको बड़ी डिटेल के अंदर देखने वाले हैं। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास Matplotlib का customization की ये वाली एक लाइब्रेरी जो है, इसको हमने एक नोटबुक के अंदर बनाया हुआ है। Three customization plots, customizing plot Seaborn Matplotlib dot I P Y N B. ये आपको कोड पूरे का पूरा मिल जाएगा, so you don't need to worry about the code. Screen clear नज़र आ रही है? Everything is okay? Okay. So यहाँ पे जो मेन चीज़ है हमने सीखनी वो ये है कि जनाब सबसे पहले तो जब भी आप लाइब्रेरी पे काम करते हैं आप अपना लाइब्रेरीज़ को लोड करते हैं, तो पांडास, Matplotlib एंड Seaborn ये तीनों इकट्ठी चलेंगी। यहाँ तक क्लियर हो गया। एंड then मैंने क्या किया, यहाँ से डायमंड का डेटा सेट लिया, ठीक है, और मैंने डायमंड के डेटा सेट की rows and columns before sampling and after sampling, वो मैंने उसकी शेप को प्रिंट किया है। जो रोज वर्सेस कॉलम होते हैं ना पांडास की जो बेसिक कमांड है उसकी शेप्स को प्रिंट किया है, और मैंने 5000 डेटा सेट का सैंपल ले लिया, यानी कि टोटल जो है तिरपन हज़ार समथिंग है, लेकिन मैंने 5000 का सैंपल ले लिया यहाँ से। ये अब इसको डेटा एनालिसिस का जो मेरा Python का एनवायरनमेंट है, मैंने उसके अंदर कोंडा का एनवायरनमेंट है उसी के अंदर इसको इंपोर्ट करूँगा और इसको रन करूँगा। फर्स्ट टाइम ऐसा होता है कि जब भी आप इस, इन चीज़ों को रन करते हैं, आपके पास जो, अ, यहाँ पे first time seven to eight seconds ये लेते हैं। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ एंड इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। स्क्रीन कास्टिंग मोड जो है उसको मैं ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो before sampling these were 53,940 rows, लेकिन जैसे ही मैंने इसको सैंपल डाउन किया मेरे पास आ गया 5000 सैंपल, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई। एक तो ये तरीका होता है कि डी एफ डॉट सैंपल के थ्रू आप सैंपल ले लें। एक तरीका Plotly के, अ, जो जब मैं आपको बताऊंगा, अ, डेटा सेट को कैसे देखना है तो मैं फ्रैक्शन वाइज भी आपको सैंपल लेने का तरीका बताऊंगा कि इस पूरे डेटा का 0.5% ले लो, 0.10% ले लो, सो, अ, या 10% ले लो या 2% ले लो, तो वो ऑटोमेटिकली रेंडमाइज करके डेटा का सैंपल ले लेता है। But this is like defining the points के कितना डेटा आपने लेना है। ये डेटा है और हमारे पास ये कॉलम्स हैं जो हमने पीछे भी यूज़ किए थे, तो इन्हीं कॉलम्स के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहली customization ये होती है कि टाइटल कैसे सेट करना है। ऑफ कोर्स आप कोई भी प्लॉट बनाते हैं तो वो इस चीज़ से प्लॉट बन जाता है। मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करके इसे रन करता हूँ, ये मेरे पास प्लॉट बन गया, ठीक है। और इस प्लॉट को अगर आप गौर से देखें तो ये हमारे पास प्राइस एंड कैरेट का एक प्लॉट है, जो सिंपल एक प्लॉट है हमारे पास। लेकिन अगर आप गौर करें इस प्लॉट का ना तो हमारे पास टाइटल है ना कोई और चीज़ है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एक्स लेबल्स और वाई लेबल्स हैं। और ये भी तब है क्योंकि हमने एस एन एस को यूज़ किया है। अगर पी एल टी को करें ये दोनों चीज़ें भी अक्सर औकात नहीं शो होती, depends on the data set. और ये जो नाम है वेरिएबल के एज इट इज़ प्रिंट होते हैं एक्स और वाई एक्सिस पे, ठीक है, एक्स लेबल जो है एज इट इज़ प्रिंट होते हैं। सो हमने क्या करना है, सबसे पहले देखना है टाइटल कैसे लगता है, तो उसके लिए कमांड है पी एल टी डॉट टाइटल, ये हमने पहले भी देखी थी। इससे क्या होता है आपका टाइटल जो है कुछ इस तरीके से ऊपर आ जाता है प्लॉट के, ठीक है। और फिर हमारे पास क्या होता है, टाइटल के बाद एक्सिस लेबल्स हम सेट करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे छोटे सी के साथ कैरेट स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे छोटे पी के साथ स्टार्ट हो रहा है, और हमारे पास ना तो यूनिट है प्राइस का और ना ही बाकी चीज़ें। But we can do is हम यहाँ पे इनको लेबल करते हैं। तो P L T dot X label, ये हमारे पास है कैरेट का वेट, ठीक है, कैरेट वेट जिसे हम बोले जाते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि कैरेट जो है ये बेसिकली वेट होता है किसी भी एक चीज़ का, कि कितने परसेंट जो है पूरे टोटल वेट में हमारे पास जो सोना है। सो वो इम्प्योरिटी को भी शो करता है अगर आपको कैरेट का पता हो। अगर आप वेट नहीं लिखना चाहते so you can just remove it. यहाँ पे प्राइस इन यूएस डॉलर ये हम लिखेंगे तो now this plot is more clear, carat है और यहाँ पे प्राइस इन यूएस डॉलर, वरना हमें प्राइस का पता ही नहीं था कि किसमें थी। सो यूजुअली जब आपका प्लॉट फाइनल होता है you have to mention the unit as well, और यूजुअली आप ऐसे भी लिख सकते हैं डॉलर साइन, ठीक है। So this is all also fine. लेकिन यहाँ पे कैरेट ऑफ डायमंड लिखना ज़रूरी है अगर आप इसका टाइटल नहीं दे रहे। अगर टाइटल दे रहे हैं तो इट्स फाइन, अगर रिपोर्ट बना रहे हैं देन इट्स फाइन, लेकिन ले मैन के लिए अगर आप सिर्फ नोटबुक दिखा रहे हैं so that person should know कि कैरेट कितना है डायमंड का, ठीक है। अब आगे चलते हैं, लीजेंड को भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं, जो साइड पे लीजेंड आते हैं। लीजेंड कैसे आते हैं, जब भी आप कोई भी ह्यू की कमांड देते हैं समथिंग लाइक दिस, तो आपके पास ये प्लॉट बना, ये लीजेंड है, ठीक है, ये वाला लीजेंड आ गया हमारे पास। अब इस लीजेंड को हम कैसे सेट करते हैं, वही प्लॉट उसी कोड में बना के P L T dot legend, अब आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गई होगी कि कोडर्स को पता है कि ये लीजेंड जो होता है वो ये चीज़ होती है, फिगर के नीचे जो लिखा जाता है दैट इज़ फिगर कैप्शन, ठीक है। सो लीजेंड, हम इसका टाइटल लिखेंगे तो टाइटल आ जाएगा, इसकी लोकेशन यानी कि एल ओ सी बताएंगे तो ये लोकेशन आ जाएगी। ये याद है ना लोकेशन Python के अंदर, पांडास के अंदर भी हमने यूज़ किया आई लॉक और सिंपल लॉक का फंक्शन, सो वो ये वही चीज़ है। एंड इस तरीके से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जैसे आप चेक करें कि यहाँ पे लीजेंड आ गया हमारे पास और ये हमारे पास इसी डेटा के अंदर है। मैं इसको लोअर राइट भी कर सकता हूँ, यहाँ पे लोअर राइट कर सकता हूँ and then it will be like this, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो आप पोजीशन सेट कर सकते हैं। और पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया भी था अगर इसको आउट ऑफ द प्लॉट लेके जाना है, लेकिन यूजुअली इट्स बेटर अगर आपके प्लॉट के अंदर स्पेस है वहीं पे इसे रख लें। देन आप टिक्स को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जैसे ये टिक्स हैं हमारे पास, ये वाले, ये स्ट्रेट थे, मैंने इसको अब रोटेट करना है तो सिंपली मैं क्या करूँगा, P L T dot X ticks, rotation इनकी मैंने दे दी 45 और फॉन्ट साइज हमने दिया वाई टिक्स का सेट करके 10। सो आप रोटेशन के साथ यहाँ पे भी कॉमा लगा के फॉन्ट साइज भी दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ font and size is equal to, let's see, मैं इसको 12 कह देता हूँ। आई विल जस्ट सी कि मेरे पास क्या होता है यहाँ पे, एंड हेयर यू गो। इसका साइज बड़ा है, इसका छोटा हो गया। So it depends on your choice कि आपने बराबर साइज रखना है इन दोनों का या सेम करना। तो मैं 12 कर देता हूँ। अब आपके पास दोनों हो गए। अब जो लेबल्स हैं वो छोटे हो गए, ठीक है, एक्स लेबल्स, आप उनका साइज भी इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया था S N S dot set theme के थ्रू पिछले लेक्चर के अंदर हमने देखा था। सो यहाँ पे हम लेबल्स को सेट कर सकते हैं। अगर आप इसको भी रोटेट करना चाहें यू कैन डू, लेकिन it's not actually recommended to rotate this. So मैं यहाँ पे इसको 10 कर देता हूँ, 10 इज़ यूजुअली फाइन, और यहाँ पे इसको मैं इस तरीके से प्रिंट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आप एक और चीज़ देखें, यहाँ पे आप एज कलर भी दे सकते हैं। ये जो हिस्टोग्राम की बार्स हैं इनका एज ये किस कलर का होना चाहिए। सो, जैसे मैंने ये एज दिया यहाँ पे आप देख लें ब्लैक, तो यहाँ पे ब्लैक आ गया, ठीक है। सो हम प्राइस का हिस्टोग्राम देख रहे हैं, एज कलर ब्लैक दे दिया, इसको मैं रेड भी कर सकता हूँ, it will be red like this, लेकिन ब्लैक ब्लू के साथ ब्लैक ही सज रहा था, ठीक है। या आप डार्क ब्लू कर दें, या इसको मैं ब्लू कर देता हूँ, यू विल सी नाउ ये ब्लू हो गया। So it depends on your choice कि आपने कैसा इसको कलर देना है, ठीक है। आपको कलर पैलेट्स का पता होगा। Then you can add a grid, again white grid इसके अंदर सेट स्टाइल के अंदर ऐड करेंगे, इसी प्लॉट के अंदर ग्रिड आ जाएगा, ठीक है। अब ग्रिड की लाइन स्टाइल भी आप चेंज कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। आप वाइट ग्रिड देंगे तो ये होगा, फिर उसी ग्रिड को कस्टमाइज कर सकते हैं यूजिंग दीज कमांड्स। ये थीम में ग्रिड है, हम फिर इसको ट्रू करके यहां से कस्टमाइज कर रहे हैं। अगर मैं इसको रिमूव कर दूं, कमेंट आउट कर दूं, still you will see the grid, लेकिन जब मैं स्टाइल को ऑन करता हूं, यू विल सी नाउ, अब हमारे पास टोटल बैकग्राउंड वाइट ग्रिड का है, even including the border lines, क्योंकि थीम ऐसी है। अब मैं अगर इसको कमेंट आउट करता हूं, now you have only the grids, समझ आई, वाइट ग्रिड वाली जो थीम हमारे पास है। अब मैं इसको ऑन करता हूं एंड Here we have the same thing, and if we remove this, here we have this plot. अगर मैं इसको भी रिमूव करता हूँ then we have this plot, क्योंकि सेट हमने थीम पहले की हुई है, वो ऑटोमेटिकली उसके अंदर चल रही है। मैं अगर इसको दोबारा से सब वाली ऊपर वाली आउटपुट को दोबारा से चलाता हूँ सारे के सारे, तो यहाँ पे ये बटन होता है, ऊपर वाले सारे कोड चल जाते हैं इससे। Here we have this plot. अब इसके अंदर हम ट्रू करके इसको चलाते हैं, सो हमारे पास ये आ गया, एंड अगर मैं इसको चलाता हूँ then we have this. So white grid जो है ऑटोमेटिकली सेट स्टाइल के अंदर आ गया। इसको डार्क ग्रिड भी हम कर सकते हैं। लेट्स सी डार्क ग्रिड चलता है या नहीं चलता। Dark grid, and now the background is dark. So it's up to you आप किस तरीके से इसे सेट करते हैं। अल्फा की वैल्यू का मतलब है कि कितना आपने इसको डार्क रखना है या वाइट रखना है। So it depends on you. आप देख रहे हैं एक दफ़ा थीम सेट हो जाए तो थीम वही रह रही है until unless you restart the kernel और आप सेट स्टाइल को दोबारा से सेट करें। अब ये वाला स्टाइल जो है अक्सर औकात सेम प्लॉट्स के अंदर आगे भी जाता रहता है। यहाँ पे हमारे पास बॉक्स प्लॉट है, इसको डी स्पाइन करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे चेक करें ये डी स्पाइन हो गया और हमारे पास थीम वही चल रही है जो हमने पहले सेट की थी। इस थीम को यहाँ पे हम चेंज भी कर सकते हैं, set dot S N S dot set underscore theme कर लेता हूँ मैं यहाँ पे। सो यहाँ पे हम वाइट ग्रिड की बजाय कुछ और भी कर सकते हैं, लेकिन अगर वाइट ग्रिड आपने रखना है so now you will see de spine से वो ये वाली चीज़ें जो हैं वो जाती रही हैं, ठीक है। This is a kind of revision जो हमने पहले भी की थी, लेकिन यूजुअली ये प्लॉट्स ऐसे सही लगते हैं। अगर आप डी स्पाइन को यहाँ से रिमूव करते हैं और इसको मैं दोबारा से रन करता हूँ, देन यू विल सी कि आपके पास वो डी स्पाइन नहीं हुआ, डायरेक्टली वैसे ही आ रहा है। तो it's totally up to you आप कैसे इसको ऐड करते हैं। और अक्सर औकात एक ही प्लॉट के अंदर इट्स बेटर कि आप कलर पैलेट जो है वो भी अपनी सेट कर दें या आप डिफरेंट किस्म के कलर्स उसके अंदर दे दें, ठीक है, something like this. So it's it's nicer. लेकिन इसको भी मैं और अच्छे तरीके से अगर बोलूँ तो पैलेट की बजाय ना मैं यहाँ पे ह्यू देना ज़्यादा पसंद करता हूँ, क्योंकि हमारे पास एक और वेरिएबल सेम जगह पे आ जाता है, something like this. But it it shouldn't be a lot, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होना चाहिए आपका प्लॉट, लेकिन नॉर्मली वो आ, सही तरीके से चलता रहे। खैर इस तरीके से डिस्पाइन होता है। फिगर साइज़ पहले मैंने आपको समझा दिया था, आप इस तरीके से फिगर साइज़ को डिज़ाइन कर लेते हैं P L T dot figure के थ्रू। और अगर आप figure is equal to figure size कर लें तब भी ये सेट हो जाता है figure size. Without that you can also set in this way. So इस पूरे के पूरे के अंदर आपका फिगर साइज जो है वो टेन बाई सिक्स का है। अगर मैं इसको यहाँ से फिफ्टीन बाई सिक्स करूँगा then this figure go like this, ठीक है। सो यूजुअली जब आपका लाइन प्लॉट आता है आप फिफ्टीन बाई टू या टेन बाई टू इस तरीके से उन फिगर्स को लेके चलते हैं।
So I will keep it like ten by six. Now you know कि साइज़ किस तरीके से सेट करना है और हमारे पास जो है वो टाइटल और डिफरेंट किस्म के जो प्लॉट हैं वो हम यहाँ पे बना रहे हैं। अच्छा, सब प्लॉट के लिए मैंने आपको बताया था कि आप फिगर एंड एक्सिस बता देते हैं, P L T dot sub plot को यूज़ करते हैं, वन कोमा टू यानी कि एक कोमा टू आपके कॉलम्स हैं, एक आपके पास रो है, और इस तरीके से हम प्लॉट बना लेते हैं। और फिर आप यहाँ से अब जो आपने प्लॉट बनाया है, यहाँ पे प्लॉट बनाने के बाद आप उसका प्रॉपर जो है वो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास प्लॉट आ गया और यहाँ पे आप एक्सिस बता देते हैं कि किस एक्सिस पोजीशन पे आपने जाना है। लास्ट टाइम हमने टू बाई टू का भी बनाया था, आपको याद होगा, और हमने मल्टीपल भी बनाए थे। सो इस तरीके से सब प्लॉट बन जाता है। And this is most important customization, क्योंकि आप अक्सर औकात जब सब प्लॉटिंग करते हैं तो आपके पास डिफरेंट किस्म की दो वैल्यूज़ इकट्ठी आनी चाहिए। For example carat and price, ये हमारे पास दो वैल्यूज़ हैं और अगर आप चेक करें इन दोनों का ये काउंट प्लॉट हमारे पास बना है, ठीक है, बिनिंग के बाद। Then we have adding annotations, जो मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था कि आप एनोटेशन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये रश डाल देती है। आप यही समझ लें जैसे पाकिस्तान में लाहौर, फैसलाबाद, डिफरेंट सिटीज़ के अंदर स्मोक हुई है, ये प्लॉट के ऊपर स्मोक आ गई है और आपको प्लॉट नज़र नहीं आ रहा। So this is something like that. अगर आपके पास पॉइंट बहुत ज़्यादा है, डू नॉट डू इट, लेकिन अगर पॉइंट कम है और स्पेसिफिक पॉइंट पे आपने एनोटेशन करनी है, you can do it. Then we have colour palettes. This is the most important point of any customization. जब आप कलर पैलेट को स्टार्ट में ही डिफाइन कर दें कि ये वाली हमारी कलर पैलेट है, तो ऑटोमेटिकली पूरे प्लॉट में आती जाएगी। सो हम यहाँ पे muted comma, we can use different other deep and others. You will see now, मैं इस प्लॉट को बनाता हूँ, ये हमारे पास कलर पैलेट है। मैं यहाँ पे अब डीप को सेट करता हूँ, डीप, ये हमारे पास सेम कलर आ रहा है। इसकी रीज़न क्या है, कोई बता सकता है मुझे? Because we need a colour argument. Colour means column जो है एक, यहाँ पे क्लैरिटी कर देता हूँ मैं बजाय इसके कलर के, क्योंकि then you can actually see के क्या डिफरेंस चल रहा है हमारा। ये हमारे पास एक आ गया, ठीक है। अब ऑफ कोर्स इसके अंदर फिगर साइज भी हमें देना ज़रूरी है। Figure is equal to P L T dot figure size ten by six, ये इसको मैं ऐसे कर लेता हूँ। ये हमारे पास इस तरीके से फिगर है, टेन नहीं, इसको मैं फिफ्टीन कर लेता हूँ और इसको मैं फोर कर लेता हूँ, just to expand it about. अब ये जो मुझे खुद से साइज एडजस्ट करना पड़ रहा है ना, Plotly एक ऐसी है लाइब्रेरी जिसके थ्रू आप सिर्फ विंडो अपनी सेट करते हैं नोटबुक में, वो ऑटोमेटिकली वैसे एडजस्ट हो जाता है automatically. So I will show you that one as well. लेकिन यहाँ पे आपने देखा हमने यहाँ पे डीप रखी तो ये वाली आ गई, म्यूटेड करेंगे तो हमारे पास कलर पैलेट जो है वो टोटली चेंज हो जाएगी। And it's a subtle difference क्योंकि सेम उसी जगह पे आ रही है। एंड देन कलर पैलेट्स आपके पास डिफरेंट है, कलर ब्लाइंड ये है, डीप ये है, म्यूटेड ये है, ब्राइट ये है, पेस्टल ये है, डार्क ये है। सो ये आपके पास मैंने नीचे इसको प्रिंट करके भी दिया हुआ है, ठीक है।
और ये बेसिकली मैंने कैसे किया है, एच टी एम एल का कोड लेके मार्कडाउन के अंदर इसको मैंने प्रिंट किया, and somebody on his और हर वेबसाइट उन्होंने इसको अपलोड किया, मैंने वहाँ से एस वी जी लेके इसको यहाँ पे प्रिंट किया। So the beauty of markdown is you can also use some kind of H T M L और, uh, C S S codes as well, ठीक है। तो आप इसी स्टाइल को कॉपी करके डिफरेंट किस्म की ऑनलाइन फिगर्स को प्रिंट कर सकते हैं इन योर नोटबुक। सो ये कोड आपके पास सेव रहेगा, आपने सिर्फ पी एन जी हो, एस वी जी हो, कोई भी इमेज हो, यहाँ से ये चेंज करना है उसका लिंक, ठीक है, वो इमेज प्रिंट हो जाएगी। इसकी एग्जाम्पल ये है, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं डायमंड लिखता हूँ, जैसे ये लिखा हुआ है, और इसको मैं से फॉर एग्जांपल मैं इमेजेस में जाता हूँ, इमेजेस में जाने के बाद मुझे यहाँ से कोई एक डायमंड की इमेज अच्छी लग जाती है, लाइक दिस, मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे कॉपी इमेज एड्रेस आता है, ठीक है। अगर ये डॉट पी एन जी के साथ एंड हो रहा हो या किसी इमेज के साथ एंड हो रहा हो, then I can actually add that. So say for example ये जो इमेज है डॉट जे पी जी से एंड हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपने देखा डॉट जे पी जी से हो रहा है, मैं इसी को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, और ये वाला जो कोड है मैंने उठाया यहाँ से, इस जगह पे आने के बाद ये जो एच टी एम एल के अंदर सोर्स था ना, उसको मैंने चेंज कर दिया, इसको यहाँ से मैं चेंज कर देता हूँ, ये वाला पेस्ट, लेट्स सी, मैं इसको रन करता हूँ अब, नहीं, this is a Python code, I need to make is markdown. ये लें, इमेज से इमेज आ गई डायरेक्टली। यही नहीं, इसके अंदर आप एक और चेंजेस कर सकते हैं, मैं इसको छोटा बड़ा भी कर सकता हूँ। यहाँ से मैं 200 पिक्सल इसकी विड्थ करना चाहता हूँ, एंड यहाँ से मैं इसको चेक करता हूँ, छोटा हो गया, 800 पिक्सल ज़्यादा। So this argument can help you a lot, ठीक है। सो ये आपके लिए फ्यूचर में एक फ्यूचर प्रूफ चीज़ है। अच्छा जी, then you have more than 150 colour palettes are available in Seaborn. ये मैंने सारी की सारी दी हैं। आप हीट मैप के लिए ये वाली यूज़ कर सकते हैं, चेक करें, आप पे डिपेंड करता है कि आपको कैसे कलर्स पसंद हैं और कैसे यूज़ होंगे। Of course these kind of colours are really professional, these kind of colours, क्योंकि ये हीट मैप है, बट इट डिपेंड्स कि आप कैसे चूज़ करते हैं। This is a kind of rainbow colour, and if you like more colourish things you can, uh, print out this thing. अच्छा, एक और चीज़ है, आपके ब्रांड पे भी डिपेंड करता है जिनकी आप रिपोर्ट बना रहे हैं कि उनकी कलर पैलेट क्या है। तो आपने प्लॉट्स हमेशा अपने ब्रांड के कलर्स के बनाने हैं। अब ये वो चीज़ है जो अक्सर औकात लोग इग्नोर कर जाते हैं, ख़ासतौर पे वो लोग जो प्रोफेशनल data analyst नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हैं, they don't take care about their brand या उस ब्रांड जिसका उनके पास काम आया। से फॉर एग्जांपल आप प्लॉट बना रहे हैं बीबीसी के लिए, सो बीबीसी की एक कलर पैलेट है जो उनकी वेबसाइट पे भी है, जो उनके डिफरेंट लोगोज पे भी है, जो उनकी अक्सर औकात टी शर्ट्स या उनके बैकड्रॉप्स के ऊपर होती है, आपने वही कलर पैलेट यूज़ करनी होती है जो उसके साथ मैच करे, बिल्कुल ऑड नहीं ले लेनी। सो, इसी वजह से कलर्स जिनको आते हैं, जिनको पता है यूज़र इंटरफेस कैसे डिज़ाइन करते हैं, वो फिर data analyst के साथ मिलकर उनको बताते हैं कि ये हमारी कलर पैलेट है, इसको यूज़ करो, आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, एंड एट द एंड वो जो कलर पैलेट होगी that will help that brand to grow up, ठीक है। सो इस वजह से मैंने ये सारी की सारी कलर पैलेट्स यहाँ पे दी हैं।
अब आपने अखबार के लिए कोई बनाना है ना प्लॉट, तो ग्रे स्केल में बनाएं, कभी भी कलर में ना बनाएं, क्योंकि वो हो सकता है कलर अखबार ना हो, समथिंग डिफरेंट हो, या जो रिपोर्ट प्रिंट होनी है। सो यू शुड नो कि आपका जो प्लान है वो कैसे है। और ये मल्टीपल कलर कलर पैलेट्स मैंने आपको दी हैं, ये मैं स्क्रॉल डाउन करता जा रहा हूँ, यू कैन सी ये यहाँ तक आ गई है। And then you have these kind of colour palettes, आप इस तरीके से इन्हें सेट कर सकते हैं अपने डेटा में। स्टार्ट में ही आप सेट कर दें, वो ऑटोमेटिकली फिर पूरे के पूरे प्लॉट के अंदर चलती जाएंगी, ठीक है। एंड ये मोस्ट पॉपुलर कलर पैलेट्स हैं बोथ फॉरवर्ड एंड रिवर्स, ठीक है। अगर आप एक्सेंट यूज़ करेंगे तो फॉरवर्ड ऐसे चलेगा, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां कलर। अगर आप रिवर्स एक्सेंट आर को यूज़ करेंगे इट विल गो रिवर्स, समझ आई, फॉरवर्ड एंड रिवर्स। तो ये कलर पैलेट्स आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ये पूरे का पूरा डेटाबेस आपके सामने हाजिर है इस, इस नोटबुक के अंदर, which will help you a lot to customize your plot. इसके अलावा कस्टमाइजेशन के अंदर आपके पास मल्टीपल चीज़ें आती हैं। फिगर साइज हो गया, एक्सिस लेबल्स हो गए, जितने भी कंपोनेंट्स मैंने आपको प्लॉट के पढ़ाए थे आपको याद होगा, वो सारे के सारे आप खुद से कस्टमाइज करें तो प्लॉट कस्टमाइज हो जाएगा, सिंपल। अब दूसरी चीज़ होती है कि एक प्लॉट हो गया, दूसरा भी करना है, दोनों को इकट्ठा करना, that is called sub plot और फेस्टिंग, फेसेटिंग। तो हमने दोनों काम भी किए। इसका मतलब कस्टमाइजेशन जो है, अगर आपको कंपोनेंट का पता है then you can also ask ChatGPT कि ये कंपोनेंट मैंने ये इसको ये इस तरीके से मैंने सेट करना है। अगर आपको यही नहीं पता कि एक्स टिक को एक्स टिक बोला जाता है तो आप कैसे सेट करेंगे प्लॉट का वो वाला पार्ट? फिर तो वही है, चैट जीपीटी को ये कहेंगे वो, वो जो प्लॉट के नीचे वाला नहीं होता जहाँ पे नंबर लिखे होते हैं वो सेट कर दो। चैट जीपीटी ने फिर हलूसिनेट करना स्टार्ट कर देना, ठीक है। सो इस वजह से आपको पता होना चाहिए। वो जैसे वो अक्सर औकात आप एक इंडियन कॉमेडी शो है, उसके अंदर एक बंदा आया, उससे पूछा कि आपका नाम क्या है, उसने अपना नाम बता दिया। थोड़ी देर बाद होस्ट भूल गया कि इसका नाम क्या था, कहता वैसे आपका नाम क्या कहता, वही वाला जो पहले बताया था। सो, <laughs> कहने का बात यह है कि कस्टमाइजेशन एक ऐसी चीज़ है, अगर आपके दिमाग में कंपोनेंट्स ऑफ चार्ट्स पड़े हैं ना, then you can actually play with it और आपके प्लॉट्स बहुत ही कमाल हो जाएंगे। ठीक हो गया, क्लियर हो गया यहाँ तक? If you have any question write down in the chat और in the comment section. Then we will we are actually moving to Plotly, which is one of my favourite libraries to do plotting. और मेरी ही नहीं, काफ़ी लोगों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर जो हम काम करने वाले हैं ना, वो Plotly से रिलेटेड है। Plotly एक ऐसी लाइब्रेरी है जो आपको सिर्फ प्लॉट नहीं बना के देती, प्लॉट्स को बहुत एक कमाल बना के देती है। फिर सिर्फ प्लॉट आप देख नहीं सकते, आप उससे इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। फिर सिर्फ इंटरेक्शन ही नहीं, ये आप इससे थ्री डी प्लॉट भी बना सकते हैं, which you can actually hover around. जैसे वो गेम के अंदर नहीं करते, पबजी वाले करैक्टर को कभी इधर ले जाते, कभी इधर ले जाते हैं, या वो थ्री डी गेम्स जो होती हैं, वैसा ही आप काम कर सकते हैं। फिर यही अकेला नहीं, आप उसकी वीडियो भी बना सकते हैं अपने प्लॉट की। ये सारा कुछ Plotly आपको देती है। अब आपने सोचा होगा बस इतना ही, नहीं, आप Plotly से प्रॉपर डैशबोर्ड बना सकते हैं कोडिंग के थ्रू।
Dashboards ही नहीं, आप अपनी वेबसाइट्स तक डिज़ाइन कर सकते हैं जिस पे प्लॉट्स होंगे। अब आप कहेंगे ये क्या है? इसके अलावा आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, अगर आप Plotly को अच्छे से यूज़ करना जानते हैं ना, you can develop apps using Plotly plus Dash, जो ये हमारे पास डिफरेंट फ्रेमवर्क है। कैसे ये सारी की सारी चीज़ें हम कैसे करेंगे, मैं भी आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। एंड बिलीव मी, अगर आप ये लेक्चर को थोड़ा सा गौर से सुन लेंगे ना, आपको ये जब तक आप data analyst या डेटा साइंटिस्ट रहेंगे ना, तब तक ये लेक्चर आपको याद रहेगा। और ये मेरा दावा है, अगर आप सही तरीके से गौर से सुन लेंगे, क्योंकि ये लेक्चर जो है ये बेसिकली मेरे ख्याल से सबसे कमाल लेक्चर होने वाला है। तैयार हैं जी आप? ओके, यहाँ पे प्लॉट्स के अंदर ही मैं एक data visualization के अंदर ही, बल्कि मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पे एक नया फोल्डर बनाता हूँ Plotly का सेपरेट ही, क्या ख्याल है? या data visualization, data visualization है, ठीक है। इसके अंदर हम Plotly देखेंगे एंड यहाँ पे मैं एक फाइल बनाता हूँ zero four Plotly master class dot I P Y N P, ठीक है, ये मैंने बना लिया। अब सबसे पहला काम यह है कि आपको पता होना चाहिए Plotly जो है library, this is a heavy one, बहुत हैवी लाइब्रेरी है और इसके अंदर आपका सिस्टम जो है वो थोड़ा सा अच्छा होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपका जो सिस्टम है वो थोड़ा ख़राब कर सकता है चीज़ों को और आपके पास अक्सर औकात प्रिंट आउट नहीं आते। सो Plotly Python की अगर बात की जाए तो ये हमारे पास इसकी वेबसाइट है। अगर आप गौर करें आपके पास प्लॉट्स कैसे बन सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, ये आपके पास सारे के सारे ऐसे प्लॉट्स बन सकते हैं। एंड बिलीव मी, एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये प्लॉट जो है ना, इस तरह का प्लॉट अगर आपके सिस्टम में बनाना है, आप इसके साथ ऐसे इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। So these kind of interaction, so these kind of plots are really easy. मैं आपको बिल्कुल बेसिक से सिखाने वाला हूँ, सिर्फ यही नहीं, आप कोई भी प्लॉट है आपके पास समथिंग लाइक दिस, ये एक प्लॉट है, आप यहाँ से इस प्लॉट को इंटरेक्ट कर सकते हैं, ईच पॉइंट को आप जाके देख सकते हैं एंड देन आप यहाँ से इसको टर्न ऑन भी कर सकते हैं, टर्न ऑफ भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, जूम भी कर सकते हैं और बाकी चीज़ें भी। अब इसके ऊपर हम काम करते हैं। मैं इसको नाम दे देता हूँ जनाब Plotly। और हम सबसे पहले तो जब भी Plotly पे काम करते हैं, कर्नल साहब को सिलेक्ट करके हमने पहला काम करना होता है इसे इंस्टॉल करना होता है, और इंस्टॉलेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है और इसमें अगर एरर्स और वार्निंग्स आएंगी देन वी विल सी उन्हें कैसे रिजॉल्व करना है। मैं डेटा एनालिसिस के अंदर ही इसको इंस्टॉल करूंगा because I know it doesn't have any conflict with other things. Conda activate data underscore analysis, ये हमारा एक Python का कॉन्डा इन्वायरमेंट है, तो हमारे पास ये इस तरीके से अब हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे पिप इंस्टॉल Plotly, ठीक है, और मैं इसको एंटर करता हूँ। ये Plotly की लाइब्रेरी जो है एंड यहाँ पे हमारे पास रिकॉर्ड Plotly, ओके मेरे स्पेलिंग ही गलत है, Plotly हो गया था अगेन।
अब ठीक है। सो, मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है Plotly, और इसी वजह से मैं यहाँ से इसको बंद करता हूँ और मेरे पास इंस्टॉल है तो मैं डायरेक्टली इसे इंपोर्ट करूँगा। लेकिन इंपोर्ट करने से पहले आपने क्या करना है, इंपोर्ट करना है पांडाज एज पी डी, क्योंकि Plotly जो है वो डेटा फ्रेम पे काम कर सकती है। एंड नमपाई भी हम इंपोर्ट करेंगे, Matplotlib भी, Seaborn भी। उसकी रीज़न ये है कि sometimes we need to compare these things, ठीक है। और ये अपना एक पैटर्न रख लेंगे, ये चार की चार लाइब्रेरीज इकट्ठी आएंगी आपसे onward. Then we have from Plotly dot, या नहीं फ्रॉम नहीं करेंगे हम, इसको इंपोर्ट कर लेते हैं, import Plotly dot express as P X, ठीक है। ये हमारे पास एक आ, आप कह सकते हैं Plotly के अंदर डॉट एक्सप्रेस एक मॉड्यूल आप कह सकते हैं, एट्रीब्यूट कह सकते हैं, जिसके थ्रू हम लाइब्रेरी के फंक्शंस वो वाले लेके आएंगे जो प्लॉटिंग के लिए हैं। So Plotly dot express as P X, P X से हमारे फिगर स्टार्ट होंगी। एक और है हमारे पास जिसको हम बोलते हैं import Plotly dot graph objects as go. So ये दो मेथड होते हैं Plotly से प्लॉट बनाने के लिए, एक होता है एक्सप्रेस के थ्रू, एक होता है गो के थ्रू। गो क्या है, ये बेसिकली ग्राफ ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। ग्राफ के जितने कंपोनेंट्स हैं आप मल्टीपल किस्म के प्लस एक एक करके उन्हें प्रिंट करते जाएंगे, वो प्लॉट बनता जाएगा। जैसे वो मैंने एग्जांपल नहीं दी थी, वो अक्सर औकात आपके पास कैनवस होता है, उसके ऊपर गुब्बारे लगे हैं, गुब्बारों के ऊपर फिर एक्सिस बना लें आप, फिर वो शर्रे मार दें, वो स्टेप बाय स्टेप जो जाना है वो इसके थ्रू होगा। लेकिन ये वाला जो काम है ये सेम Seaborn की तरह ही काम करेगा, सेम वही तरीका है। So just few things, same plot लेकिन इंटरेक्टिव। मैं इसको रन करता हूँ। अब आपने बड़ी गौर से ये चीज़ें देखनी है because I don't want you guys to actually miss anything from this lecture, otherwise आपको बाद में इशू हो सकता है और वो इशू जो है वो देर पाओगा फिर। <laughs> अच्छा, यहाँ पे एक काम आपने करना है, Plotly कुछ वार्निंग्स देती हैं और अक्सर औकात वो वार्निंग्स जो है अनोइंग होती हैं और आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो नोटबुक के अंदर आ जाती है। किसी भी जगह पे जब भी Python के अंदर कोई वार्निंग्स आए कि काम चल रहा है लेकिन वो कह देता है कि अब चल रहा है लेकिन दस दिन बाद नहीं चलेगा, समथिंग लाइक दिस, कोई ऐसी वार्निंग जो नुकसानदेह नहीं है, उसको हम रिमूव कर देते हैं रिमूव वार्निंग्स के नाम से। सो हम सबसे पहले Python की बिल्ट इन वार्निंग्स की लाइब्रेरी को लेके आएंगे and then warnings dot filter warnings को हम इग्नोर करेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, Plotly के अंदर जितनी वार्निंग्स आती है ना वो इग्नोर हो जाएंगी, ठीक है। वार्निंग्स कैसी हैं मैं अभी आपको दिखाता हूँ, देन यू विल सी कि किस तरीके से हम चलते हैं। हमने क्या करना है, जैसे हमने Matplotlib की customization के अंदर स्टार्ट में एक सैंपल लिया था डेटा का, हमने वही काम करना है। मैं यहाँ से डेटा सेट को रीड करता हूँ, कॉपी, ये मैं वही कोड यहाँ पे ले आता हूँ। मैं वार्निंग वाले को अभी नहीं चला रहा, मैं आपको दिखाऊंगा कि क्यों ये वार्निंग ज़रूरी है, ठीक है। मैं इसको रन नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ डेटा को एंड यहीं पे हम डेटा का सैंपल ले लेंगे और उस डेटा के सैंपल के लिए हम क्या करते हैं, df is equal to df dot sample and इसके अंदर हम फ्रैक्शन सेट कर देंगे, ठीक है। फ्रैक्शन आप कितनी भी रख सकते हैं, डिपेंड्स ऑन यू। अगर आपने जो है वो डेटा फ्रेम को शफल करना है आप वो भी कर सकते हैं and you can do also many other things. तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं फ्रैक्शन बताता हूँ वन।
इसका मतलब है जितना डेटा है उसका वन पार्ट आ जाएगा, यानी कि वन परसेंट डेटा आ जाएगा, ठीक है। 0.1 अगर लिखता हूँ तो इसके साथ मैं रैंडम स्टेट दे देता हूँ टेन। रैंडम स्टेट अब आपके सामने आने वाली है, तो इसको ज़रा गौर से देखिएगा। रैंडम स्टेट का मतलब है कि अगर मैंने अब डेटा को सैंपल किया और उसको टेन रैंडम स्टेट पे सैंपल किया, ठीक है, जब आप इस नोटबुक को यूज़ करेंगे and you will write ten random state, तो सेम डेटा आपके पास भी आएगा सैम्पलिंग में। Random state is a state जो आप डिफाइन कर देते हैं। ये रैंडमाइजेशन होती है ना फ्रैक्शन की, ये जो फ्रैक्शन लेनी है इसने ऑटोमेटिकली रैंडम लेनी है ना। टेन का मतलब है जो एक दफ़ा रैंडमाइजेशन सेट होगी वो ही जाए हर दफ़ा, ठीक है, ये दोबारा चेंज ना हो। इसकी मिसाल मैं ऐसे दे देता हूँ। अब मैंने इसको रन किया एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा। अगर मैं फ्रैक्शन ज़ीरो पॉइंट वन रखता ना, ये ना रखता रैंडम स्टेट, तो हमेशा ये डिफरेंट आना था सैंपल। जैसे मैंने रैंडम स्टेट टेन रखी, अब ये हमेशा सेम सैंपल आएगा, ठीक है। और ये सैंपल जो हमारे पास आ रहा है, अगर आप गौर करें, this is ten percent of the data almost, ठीक है। अब हम चेक करते हैं कि किस तरीके से आता है, ये टेन परसेंट है भी कि नहीं भी, उसको भी हम चेक करते हैं। तो यहाँ पे हम वही काम करते हैं, print D F dot shape, इसकी शेप को हम प्रिंट कर देते हैं, एंड यहाँ पे भी प्रिंट डी एफ डॉट शेप कर देते हैं। सो पहली शेप जो आएगी हमारे पास वो पहले डेटा की है, that is this one, and दूसरे की ये वाली शेप है। इसका मतलब है कि हमारे पास से एक जीरो गया, यानी कि टेन परसेंट वही है ना, डिवाइडेड बाय टेन कर दो इसको, ठीक है, तो वो सैंपल हमारे पास आ गया। अब ये हमारे पास सैंपल आ गया, एंड यूजुअली क्या होता है, हमें इनके जो इंडेक्स है उसे री करना, आ, क्या उसे री इंडेक्स करना होता है हमने डेटा को, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। री इंडेक्स द डेटा, इसकी वजह ये होती है रीसेट इंडेक्स करने की आ, आ, कि हमारे पास जो डेटा पहले आया है ना, इसको अगर मैं आपके पास शो करवाऊँ यहाँ पे डी एफ डॉट हेड, गौर कीजिएगा, ये डेटा के इंडेक्स आप देख रहे हैं कैसे चल रहे हैं, जो सैंपल नंबर आया वही इंडेक्स चल रहे हैं। हम जब इसको दोबारा से इंडेक्सिंग करेंगे ना, स्लाइसिंग, तो हमें मसला होगा। इस वजह से हम इसको री इंडेक्स कर लेते हैं, रीसेट कर लेते हैं इंडेक्स को, ठीक है। अब मैं इसको डी एफ डॉट हेड करता हूँ एंड होपफुली ये इंडेक्स रीसेट हो चुके हैं। सी, समझ आ गई बात की? ये पॉइंट याद रखने हैं क्योंकि ये वरना मसला करते हैं विजुअलाइजेशन के अंदर जब आप सैम्पलिंग करते हैं डेटा की। यहाँ तक क्लियर होगी जी बात। अब आगे चलते हैं। अब हमारे पास जो अगला काम है, पहला प्लॉट हम बनाने वाले हैं। इसको मैं बोलता हूँ वन, बल्कि इसको स्कैटर प्लॉट वैसे ही मैं कह देता हूँ, और स्कैटर प्लॉट, ये हमारे पास स्कैटर प्लॉट होगा। फिगर हमने बनानी है इक्वल टू, जब भी आप कोई प्लॉट बनाते हैं आप फिगर से स्टार्ट करते हैं, fig is equal to Plotly के अंदर, ये ज़रूरी है, ठीक है। आप एक ग्राफ को एक ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर करते हैं, क्योंकि हमने पी एक्स के थ्रू बनाना है तो पी एक्स डॉट, जैसे मैंने डॉट लिखा यू विल सी कि आपके पास यहाँ पे मल्टीपल प्लॉट्स आ गए। जैसे Seaborn के नहीं थे, S N S dot, S N S dot, फलां डॉट, फलां डॉट, सेम वही चीज़, नथिंग इज चेंज्ड, कोई भी चीज़ चेंज नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे स्कैटर लिखता हूँ, ये आ गया स्कैटर। सबसे पहले आपने डेटा फ्रेम देना है कि किस डेटा पे प्लॉट बनाए, देन आपने एक्स एक्सिस देने हैं, देन आपने वाई एक्सिस देना है और बाद में बाकी चीज़ें। मैं यहाँ तक इसको स्कैटर प्लॉट को सेट कर लेता हूँ। ये हमारा सिंपल प्लॉट है, scatter plot, X axis, Y axis and data. अब समझ आई है, वेरिएबल का समझना ज़रूरी है, डेटा की समझ होना ज़रूरी है, फिर प्लॉट बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा। अगर आप गौर करें कैरेट एंड प्राइस, ये दोनों हमारे पास कौन से डेटा सेट है? न्यूमेरिक, कैरेट एंड प्राइस। तो इन दोनों का क्या बनेगा, पॉइंट प्लॉट या स्कैटर प्लॉट, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको अगर मैं रन करता हूँ ना, it will take some time, लेकिन कुछ सामने नहीं आया। रीजन, जैसे पी एल टी डॉट शो था ना Matplotlib के अंदर, यहाँ पे है fig dot show, simple, and error आ गई है। लेट्स सी क्या एरर कहती है। वो कहता है कि जी आपके पास ये वाला रेंडरर मौजूद नहीं है, एन बी फॉर्मेट वर्जन दिस, ठीक है, और इसको हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये क्या करता है, ये बेसिकली इन नोटबुक आपके पास चीज़ों को प्रिंट करता है। मैं यहीं से इसे कॉपी करता हूँ, इस चीज़ को N B format greater than equal to this one, copy, नीचे जाता हूँ, यहाँ पे पिप इंस्टॉल, लेट्स सी हमारे पास इंस्टॉल होता है कि नहीं होता, एंड होपफुली हो चुका है। लेकिन मैंने गलती क्या की है, की है या नहीं की, नहीं, डेटा एनालिसिस, data analysis के अंदर ही है। सो अगर मैं इसको दोबारा से उसी कमांड को चलाऊं एन बी फॉर्मेट के साथ, तो ये ऑलरेडी सेटिस्फाइड है। लेट्स सी नाउ। अब मैंने क्या करना है, गौर कीजिएगा, मैं रीस्टार्ट करूंगा कर्नल को, बल्कि उससे पहले मैं सेव करता हूं notebook, restart kernel and now run all, ऊपर से नीचे तक सारी चीज़ें रन करते हैं। अब भी एरर आती तो मैं देख लेता भी क्या एरर है, लेकिन आपके सामने एरर को हमने रिजॉल्व कर लिया। कुछ लोग घबरा जाते हैं एरर को देखते और वो फ़ौरन से स्क्रीनशॉट लेके डिस्कॉर्ड में डाल देते हैं। सो यूजुअली उसी में सोल्यूशन होता है, वो जो रेड रेड लिखा होता है वही सोल्यूशन होता है, वो बता रहा होता है। और इतनी एडवांसमेंट आ गई है कोडिंग के अंदर, then you can actually see that. यहाँ पे चेक करें, पूरी स्क्रीन पे आ रहा है प्लॉट।
यही ब्यूटी है इसकी। अब हमने सिर्फ एक प्लॉट बनाया, स्कैटर प्लॉट, क्या चीज़ें दी हैं, X Y axis and data, और कुछ दिया नहीं ना दिया। यही चीज़ मैं कॉपी करता हूँ, अब देखिएगा इसी चीज़ का लाइन प्लॉट हम बनाएंगे। स्कैटर का ही लाइन बना देते हैं, लाइन प्लॉट, स्कैटर को ही मैं लाइन कह देता हूँ, लाइन एंड बूम, ये लें, जैसा मर्जी बने वो बाद में देखेंगे क्योंकि सेंस नहीं बनती लाइन प्लॉट की यहाँ पे, but you know the drill now कि एक्स और वाई एक्सिस देने, फलां चीज़ देनी, फलां चीज़ देनी है। अब एक और चीज़ मैं करता हूँ, इसी स्कैटर प्लॉट के अंदर ना थोड़ी सी अमेंडमेंट करते हैं। देखिएगा यहाँ पे ह्यू देते हैं, ठीक है। अब ज़रा गौर करनी है आपने, एरर आई, याद है मेरा लेक्चर मैंने आपको बोला था ह्यू सिर्फ Seaborn में है, Plotly के अंदर इट्स डिफरेंट। क्या है देखिएगा, वो कहता है ह्यू जो है अनएक्सपेक्टेड आर्गुमेंट है। Plotly के अंदर हम किस आर्गुमेंट को लिखते हैं, कोई याद है किसी को लेक्चर? लोग कह रहे हैं fill which is nil, colour का आर्गुमेंट था, एग्जैक्टली सेम वही चीज है, सिर्फ कलर का आर्गुमेंट है। और प्लॉट की शाइन चेक करें, प्लॉट को चेक करें कि क्या कमाल का प्लॉट बना है, ठीक है। अब यही नहीं, ये है इंटरैक्टिव, इंटरैक्टिव प्लॉट। आपने एक चीज देखनी वो देख लो, आप अच्छा प्रेजेंट कर रहे हैं, जस्ट इमेजिन आप कहते हैं कि ये है जी हमारे पास वेरी गुड डेटा जिसका कट वेरी गुड है, कैरेट और प्राइस इस तरीके से इंक्रीज कर रही है, but on top of that premium का कुछ इस तरीके से मैच कर रहा है विच इज सिमिलर, और प्रीमियम में कुछ डेटा यहाँ पे ज़्यादा स्कैटर है। आप कहते हैं गुड की अगर हम चेक करें तो वो यहाँ पे ज़्यादा डेटा यहाँ पे कम है। So this is how you can present as well these kind of plots. समझ आई बात की? ओके, अब दैट्स अनदर क्वेश्चन कि इसे पावर पॉइंट में कैसे लेके जाना। यूजुअली पावर पॉइंट से दुनिया आगे जा चुकी है, डैशबोर्ड्स चलते हैं जब आप कहीं पे प्रेजेंट करते हैं और वो ऑटोमेटिकली ऑनलाइन चीज़ें होती हैं। So you can convert this into H T M L और उसको ओपन करके प्रेजेंट कर सकते हैं, which I will teach you. यहाँ तक समझ आ गई जी किस तरीके से काम करना है स्कैटर प्लॉट का? कोई इशू यहाँ तक? होपफुली नहीं होगा, ऐसा ही है। चलें अब इसी प्लॉट के अंदर मैं कॉपी करता हूँ इसे, यहाँ पे नीचे को ले आता हूँ, यहाँ पे कोमा लगा के ना मैं थोड़ा सा एंटर मारता हूँ। ये जो चीज़ है आपने याद रखनी है क्योंकि एक लाइन के अंदर ज़्यादा कोड लिखने के बजाय कोमा लगाएं, एंटर मारें, ब्रैकेट को थोड़ा सा नीचे ले जाएं, इंडेंटेशन हो गई, इंडेंटेशन हो गई है ऑटोमेटिकली, आइडेंटेशन, इंडेंटेशन जो भी है वो हो गया। यहाँ पे यू कैन अंडरस्टैंड। यहाँ पे टाइटल लिखें इक्वल टू, जो भी टाइटल होगा कोमा लगा दें, फिर उसके आगे अगली कमांड, फिर उसके आगे अगली कमांड, फिर उसके आगे अगली command. So this is how you can play with this, ठीक है। जैसे मैंने टाइटल लिखा है, मैं इसको एंटर करता हूँ, ये आ गया टाइटल। अब मैं चाहता हूँ टाइटल नहीं चाहिए, इसी को आप कमेंट आउट कर दें, आपका पूरा कोड फिर भी चलेगा। That's the beauty of using multiple lines.
एक लाइन पे नहीं जाना कि आपको फिर वो वाइट स्क्रीन वो जो चौवन इंच की लेनी पड़े कि कोड आपका ऐसे चल रहा है, आप ऐसे चलते हुए देख रहे हैं, समझ रहे हैं? तो इस तरीके से नहीं आपने करना। So this is how you should code. यहाँ तक समझ आ गई बात की। अब ये तो था टाइटल कैसे ऐड करना है। इसी चीज़ के अंदर कॉपी करता हूँ मैं इसे, नीचे ले आते हैं। यहाँ पे मैं एंटर करूंगा ना तो मेरे पास लेबल्स का भी एक आर्गूमेंट आ जाएगा। This is how you can add labels. और लेबल्स आपके डिक्शनरी वाइज आते हैं, अगर आप गौर करें। Labels is equal to caret को कैरेट वेट में चेंज कर दो, प्राइस को प्राइस, यहाँ पे मैं डॉलर साइन ऐड कर देता हूँ। This is how you can change labels. और ये लेबल कैसे चेंज हो रहे हैं, दिस इज ऑल्सो नोन कि ये एक्स एक्सिस पे है या वाई एक्सिस पे, you you just need to put the variable name. ये थोड़ी सी और एडवांसमेंट होगी एस एन एस की बजाय। वहाँ पे एक्स लैब्स होता था, वाई लैब्स होता था, यहाँ पे एग्जैक्ट नेम आपने दे देना है, ठीक है, एंड दैट्स इवन बेटर। आप एक्स लैब्स वाई लैब्स भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, but this is even better. So इस तरीके से आप उसको आ, लिख सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक छोटी सी एडवांसमेंट और करते हैं, और मैं यहाँ पे लाइन प्लॉट ही बनाता हूँ, लेकिन एक डिफरेंट तरीके से। मैं यहाँ पे आता हूँ जी, मैं अपना कोड पेस्ट करूँगा, आपको सिर्फ कोड समझाऊंगा। सॉरी, ये है जी कोड मेरा, ठीक है, और इस कोड को हम देखते हैं कि कैसे काम करता है। अच्छा जी, आपको ग्रुप बाय फंक्शन याद है? हर कैरेट का मीन ले लिया, कैरेट की जितनी वैल्यूज हैं उसका मीन ले लिया हमने, ठीक है। और डी एफ मीन हमारे पास कुछ इस तरीके से है, D F mean dot head. अगर मैं आपको दिखाऊं, नीचे वालों को मैं ज़रा अभी के लिए कट कर देता हूं। So this is how it looks like. इस डेटा को हम प्लॉट करने वाले हैं कैरेट और उसका मीन ले लिया, यानी कि हर कैरेट की प्राइस का हमने मीन ले लिया, एवरेज ले लिया। So this is just an idea कि आप किस तरीके से लाइन प्लॉट को ड्रॉ कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैं इसको प्रिंट करता हूँ। अब हमने लाइन प्लॉट ड्रॉ करना है, उसी लाइन प्लॉट को जो हमने पहले देखा था, डी एफ मीन, और उसके आगे फिर हमने एक्स और वाई प्राइस दे दिया। पहले जो लाइन प्लॉट बना था that was like this, caret और प्राइस का, ऐसा ही है। अब देखिएगा, चेक करें, नाउ इट मेक सेंस। समझ आई हुआ क्या है यहाँ पे? हर पॉइंट की एवरेज आ गई है, हर कैरेट के पॉइंट की एवरेज आ गई है, समझ आई? यानी कि एक पॉइंट था ना जहां पे जहां पे पांच सात वैल्यूज थी प्राइस की एक कैरेट पे, उनकी एवरेज आ गई यहाँ पे। So this is how you play with the data. और अगर आप डेटा के साथ प्ले करना जानते हैं देन यू नो कि किस तरीके से डेटा आपका नजर आएगा। ठीक हो गया जी। अब हमने क्या करना है, आपको एक छोटी सी मैं ट्रिक दिखाता हूँ, देखिएगा। मैं इसी कोड को कॉपी करता हूँ, नीचे जाता हूँ, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ स्क्रीन को, ठीक है, जूम आउट किया। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये प्लॉट छोटू सा है, इसी प्लॉट को मैं दोबारा बनाता हूँ, चेक करें, ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो गया विड्थ के साथ। This the beauty, when you zoom into something तो ऑटोमेटिकली वो जो है आपके पास सेट हो जाता है, ठीक है। अब हमारे पास जो अगला प्लॉट है उसको हम देखते हैं। यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा आप जूम इन कर लेता हूँ because it was really zoomed out. यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ and then I will show you कि ये क्या प्लॉट है। सेम वही चीज़ है, क्लैरिटी एंड इसका बार प्लॉट बनाने लगे हैं। अब आप देखिएगा बार प्लॉट एस एन एस के अंदर ऑटोमेटिकली बार प्लॉट का क्या होता था, स्टैंडर्ड डेविएशंस वगैरह आ जाती थी और बाकी चीज़ें आ जाती थी। इसको देखिएगा, ये मैंने बार प्लॉट बनाया, ये क्या हुआ जी, सारी की सारी वैल्यूज सिंगुलरली आ गई हैं। समझ आई बात की कि नहीं? क्योंकि इंटरेक्टिव प्लॉट है ना, उन्होंने तो सारे पॉइंट्स ही दिखाने हैं। अगर हम यही Seaborn में बनाते S N S, S N S dot bar plot, हम एक्स पे क्लैरिटी रखते एंड वाई पे प्राइस रखते, तो हमारा प्लॉट कुछ इस तरीके से ऑटोमेटिकली एवरेज लेके या टोटल लेके उसकी स्टैंडर्ड डेविएशन हमारे पास आ जाती थी। ऐसे ही है, होता था ना ऐसे, अगर आपको याद हो। So this was kind of average, किस क्लैरिटी पे क्या था। क्लैरिटी को भी छोड़ें, कट से आपको और भी आसानी से समझ आ जाएगा। दिस वाज इट, और ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके ये स्टैंडर्ड डेविएशन थी, वेरिएशन, और ये आपके पास एवरेज थी। अब ये काम यहाँ पे क्यों नहीं हो रहा, उसकी रीज़न पता क्या है? क्योंकि ये इंटरेक्टिव प्लॉट है and for this you have to do it by yourself. वो कैसे? अब आपने एक डेटा सेट या डेटा फ्रेम बनाना है जिसके अंदर आपने अगेन जो, अ, स्टैट्स है वो कैलकुलेट करनी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डी एफ अंडरस्कोर स्टैट्स डालता हूँ इज इक्वल टू, हमने करना क्या है, D F dot group by करने के बाद हमने कट की प्राइस का mean, median and standard deviation जो भी आपको चाहिए। मुझे फिलहाल सिर्फ और सिर्फ मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए, सही है। एग्रीगेट का फंक्शन क्या करता है, दो चीज़ें सेम ही चीज़ों पे लगा देता है, सेम कैलकुलेशन पे हो रही है। अगर सिर्फ मीन होता तो मीन आ जाना था, जैसे हमने पिछले में किया, अगर आपको याद हो यहाँ पे, ए, यहाँ पे जैसे हमने सिर्फ मीन ले लिया। अब एग्रीगेट फंक्शन क्या कर रहा है, वो बेसिकली पांडास का फंक्शन है which is calculating mean and standard deviation, ठीक है। और अगर मैं ये डेटा सेट्स आप, डेटा सेट आपको दिखाऊं, it will look like this. ये चेक करें, cut, mean and standard deviation, तीन चीजें बन गई। अब हमारा डेटा सेट वो चौवन हजार या पांच हजार या दस हजार वाला नहीं है इस प्लॉट के लिए, ये है हमारा डेटा सेट।
And what you have to plot now, cut, mean and standard deviation, ये प्लॉट करना है। और इसके लिए आप क्या करते हैं, इसको सिंपली मैं क्या करूंगा, बार प्लॉट हम इसका ड्रॉ करते हैं, and here we go, pix P X dot bar D F underscore stat X is equal to cut आ जाएगा, वाई पे मीन आएगा। अब ये वाला प्राइस नहीं आएगी क्योंकि हमने ऑटोमेटिकली प्राइस का मीन देखा है, ठीक है। एंड देन टाइटल एवरेज आ गया, कलर हमारे पास कट आ गया, और इस पर हम फिगर डॉट शो करते हैं। लेट्स सी, ये हमारे पास आ गया जी बार प्लॉट। ऐसे ही है, क्लियर हो गया। अब यहां पे जो आर्गुमेंट मिसिंग है वो है इसकी एरर, ठीक है। और एरर किस चीज की होती है, जो वाई एक्सिस पे वैल्यू होती है, मीन भी उसी का होता है, एरर भी उसी की, ठीक है। इसी वजह से इसका लिटरल नेम है एक कोडिंग के अंदर, इसको बोलते हैं वाई नहीं एरर अंडरस्कोर वाई, ये। और यहाँ पे आप स्टैंडर्ड डेविएशन भी दे सकते हैं जो आपने कैलकुलेट की है, स्टैंडर्ड एरर भी दे सकते हैं अगर आपने देनी हो, और बाकी चीज़ें भी। एंड हियर वी गो, ठीक है। ऑफ कोर्स ये बहुत फैली हुई है, आई कैन अंडरस्टैंड दैट। उसकी रीज़न ये है स्टैंडर्ड डेविएशन और डेटा बहुत बड़ा है, सो जिसकी वजह से इसकी वेरिएशन भी ज़्यादा है। वेरिएशन कम करनी है तो of course you can play with the data, और आप अपनी मर्जी से कट की बजाय इसको आप कलर भी कर सकते हैं या क्लैरिटी भी कर सकते हैं। क्लैरिटी का अगर मैंने करना है तो मैं इसी को क्लैरिटी कर दूंगा and it will be like this. Let's see कहाँ पे गलती है। So we have now color is not the name of column in data frame. Okay, so we have color clarity and here we go. ठीक है, so आपके पास डिफरेंट किस्म की स्टैंडर्ड डेविएशन आती रहेगी। इसी वजह से अक्सर औकात स्टैंडर्ड एरर यूज़ की जाती है, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो अक्सर औकात अगर आपका डेटा बहुत ज़्यादा डाइवर्स है तो पॉजिटिव नेगेटिव की वजह से वो चेंज हो जाएगी। Anyhow this is how you can add the error. अगर आपने एरर ऐड करनी है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। आगे चलते हैं जी, हमारे पास जो अगला है वो है हिस्टोग्राम। बहुत आसान प्लॉट है। अगेन आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपने बताना है फिगर हिस्टोग्राम लिखना है, पी एक्स डॉट हिस्टोग्राम, अपना न्यूमेरिक कॉलम देना है, नंबर ऑफ बिन्स जैसे हम पहले देते थे वो बिन्स थी, ये एन बिन्स है, इतना सा फर्क है। एस एन एस के अंदर बिन्स थी। और इसी को फिग डॉट शो करता हूँ, कंट्रोल एंटर करता हूँ, and this is your histogram. और आपके पास हर बिन की वैल्यू आ रही है, रेंज आ रही है, अगर गौर करें, ठीक है, जो Seaborn में नहीं थी। यहाँ पे आके आप क्लिक करेंगे आपको पता चल जाएगा, या होवर करेंगे कि प्राइस यहाँ पे जो रेंज है 500 से 999, ये एक रेंज है, और इस रेंज के अंदर 1263 वैल्यूज हैं। समझ आई? मुझे जो ज़्यादा पसंद है ना चीज़ वो इसकी वजह से है, एंड पे सिर्फ दस वैल्यूज़ हैं हमारे पास अठारह, साढ़े अठारह से ज़्यादा की प्राइस के, साढ़े अठारह हज़ार से ज़्यादा सिर्फ दस वैल्यूज़ हैं, लेकिन बड़े डेटा सेट में ज़्यादा होगा। So this is how you can play with this n bins and you can see कि हमारे पास क्या चल रहा है। अब इसी को मैं अगर पाँच सौ बिन्स करूँ, I know it's a big number, it will take some time, लेकिन अगर आप चेक करें यहाँ पे आपको गैप्स नज़र आ जाएंगे। ये है जी गैप यहाँ पे, और आप देख रहे होंगे कि यार ये छोटा छोटा दिखा रहे हैं। Of course you can zoom in, मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, ये इतना सा डेटा, ये गैप है मेरे पास, है ना ब्यूटी। और यहाँ पे गैप क्यों है? क्योंकि वैल्यू है सिर्फ एक दो हैं, वैल्यूज हैं। और आप चाहते हैं इसको मैं और क्लोजली देखूं, इसको और जूम कर लें, ये लें, इसके इर्द गिर्द वाली वैल्यूज भी और वो भी। यहाँ से रीसेट करना है तो फिक्स कर लें, वापस चले जाएं। और जो गैप्स हैं बाकी भी आप देख सकते हैं इसी तरीके से, यहाँ पे वैल्यू कोई नहीं है। So this is how you can play with the data, और आप यहाँ से विजुअलाइजेशन के थ्रू उसको देख सकते हैं। लेकिन यूजुअली फिफ्टी टू हंड्रेड जो बिन्स हैं वो आपकी सेट रहती हैं। ये प्राइस का था हमारे पास, आप डिफरेंट और कॉलम्स जो हैं उनको भी देख सकते हैं। हिस्टोग्राम के अंदर आप एक और काम भी कर सकते हैं कि आप इसी के अंदर जो है वो कलर भी सेट कर सकते हैं। Colour is equal to cut. अब देखिएगा मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ से कलर जो है मैं अगले में दिखाता हूँ आपको। ये थोड़ा सा एडवांस हो जाएगा but it will show you the beauty. देखिएगा हर एक वैल्यू का हिस्टोग्राम आ गया इकट्ठा। समझ आई बात की? सो दैट मीन्स कि जो आपके पास अब प्लॉट है ना, it's taking price based on the cut और उसका हिस्टोग्राम है, एंड देन आपके पास उसका प्रोपोर्शन भी आ रहा है। अब मेरे पास कट की जो आइडियल डील है, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूं ये वाले को, अब देखिएगा जो ब्यूटी है ना इसकी वो ये है, गुड कट की मेरे पास तिरासी वैल्यूज हैं और कट जो फेयर है उसकी चौदह वैल्यूज हैं, यानी कि इस रेंज में वो आता ही नहीं है। सबसे ज़्यादा वैल्यूज हैं सिक्स इलेवन जो आइडियल कट की है, ठीक है। सो अब आप खुद सोचें, जिसको थोड़ी सी बेसिक पता है हिस्टोग्राम कैसे बनना, कोई एक आर्गूमेंट से क्या आपका जाता है, तो ये वाला प्लॉट बना लेना। समझ आई? अब आप आगे भी देखेंगे, आ, आ, सिर्फ यही नहीं है, कुछ और चीज़ें भी जो हम करते हैं। फिर हमारे पास होता है जनाब एक density contour plot. Density contour plot ये भी बहुत आसान है, सेम आपने सिर्फ नाम चेंज करने हैं, बाकी अंदर वाली चीज़ें कोई चेंज नहीं हो रही। अगर आप गौर करें प्लॉट की टाइप चेंज हो जाती है, एंड हियर यू गो। ये क्या दिखा रहा है, कोई आपको पता है इस प्लॉट को हम किस तरीके से देखते हैं? प्राइस का ये डेंसिटी कॉन्टूर प्लॉट है बेस्ड ऑन द कैरेट।
अगर आपको याद हो हमने स्टार्ट में कैरेट की बेस पे ये वाला एक प्लॉट बनाया था, कैरेट एंड प्राइस। डेंसिटी का मतलब है जहां पे ज़्यादा पॉइंट्स इकट्ठे हैं, dense area, densely populated area नहीं होते जहां पे ज़्यादा लोग रहते हैं इकट्ठे, तो इसका मतलब है पर स्क्वायर मीटर में ज़्यादा लोग हैं। यहाँ पे वही चीज़ है, यानी कि एक स्पेसिफिक यूनिट के अंदर आपके पास मल्टीपल काउंट आ रहा है। तो ये अक्सर औकात यूज़ होता है डेंसिटी प्लॉट जब आपके पास डेटा बहुत ही बड़ा हो, बहुत ही बड़ा, ठीक है। So this is how you can make this, और इससे आपको पता चल जाता है कि डेंसिटी कितनी है। फिर हम चलते हैं जी बॉक्स प्लॉट की तरफ। सेम वही चीज़ है, बॉक्स प्लॉट आपने ड्रॉ करना है। देखिए कोई चीज़ चेंज की है मैंने बीच में, सिर्फ बॉक्स चेंज हुआ है। So this is how you can play. लें जनाब, आपका बॉक्स प्लॉट बन गया। मज़े की बात बताऊं, ये रही जी एक्सट्रीम वैल्यूज़, ये रहे आपके क्वार्टाइल्स वगैरह, और बाकायदा दिखा रहा है Q one, Q three, Q, Q two, median हो गया, फिर आपके पास मिनिमम वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू है, अपर फेंस है, लोअर फेंस है, आ रही समझ? ये अपर फेंस है, इससे ऊपर फिर आपके पास आउटलायर्स होने के चांसेस हैं। अगर मैं आपको एक मज़े की बात बताऊं कि जो आउटलायर्स का तरीका मैंने आपको बताया था कि एक लिमिट से बाहर हों तो आउटलायर्स होते हैं, आपको पता है कि आप आउटलायर्स जो हैं वो यहाँ पे डिटेक्ट भी कर सकते हैं using the commands. Let's see, यहाँ पे ये कमांड है पॉइंट्स, और ये सारे पॉइंट्स शो करती है, ठीक है। ज़रा देखिएगा, ये सारे पॉइंट्स आ गए। दिस इज एक्चुअली आपका जो स्ट्रिप प्लॉट है उसे बोलते हैं स्ट्रिप प्लॉट। ये वाला जो स्ट्रिप आ गई है पॉइंट की। लेकिन जो मज़े की बात है ना, अगर आप इस आल की वैल्यू को चेंज करें इन दोनों के साथ, अब देखिएगा मैं इसे आउटलायर्स के साथ चेंज करता हूँ एंड बूम, ये आउटलायर्स आ गए, ठीक है। अब सिर्फ ये वही पॉइंट शो कर रहा है basically which are potential outliers, not really outliers, potential outliers. फिर इसको आप जो ज़्यादा कॉन्फिडेंस वाले हैं, अगर आप सस्पेक्टेड आउटलायर्स लिखेंगे, you will see a change here. Now you can see कि आपके पास कुछ आउटलायर्स हैं वो बेसिकली, अगर मैं इसको जूम इन करके दिखाऊं ना आपको, वो बिल्कुल डार्क हो गए हैं। जो सस्पेक्टेड हैं ये वाले वो डार्क हो गए हैं, बाकी हॉलो हैं, यानी कि ये हो सकता है लेकिन ये फॉर श्योर आउटलायर है, सही है। So this is how you can see using just box plot, suspected outlier, outlier, all points, या आप यहाँ पे फॉल्स कर दें इसे, false, and this should work. Uh, let me see, okay, points all.
एंड फॉल्स नहीं चलेगा। सो गिटहब ने गलत किया है। मैं यहाँ पे इसको बिल्कुल ऑफ करता हूँ, कमेंट आउट करता हूँ, तो ये बनेगा हमारे पास। अब हमारे पास ये दूसरा बन रहा है प्लॉट ऑल का। मैं यहाँ पे अब आउटलायर्स ऐड कर रहा हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ, ये था ग्लोबल आउटलायर, ये वो वाले आउटलायर्स हैं जो ग्लोबल आउटलायर्स हैं, ठीक है। मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आप देखिएगा, मैं यहाँ पे एक आर्गूमेंट ऐड करता हूँ कलर का क्लैरिटी के साथ, ठीक है। अब प्राइस का डेटा है based on cut and clarity, उसमें कितने आउटलायर्स हैं देखिएगा जरा। Now the numbers are totally different. ये ग्रीन वाले में सिर्फ एक है। अब आपका ग्रुप डिवाइड हो गया है छोटे सब ग्रुप्स में। अब उस एक स्पेसिफिक ग्रुप के आउटलायर्स देखे जाएंगे। समझ आई बात की है ना? आप देखें कितना खूबसूरत सा प्लॉट बना है यहाँ पे। And you can also add suspected outlier instead of outliers, which will be like this. देखें ज़रा, अब इसको इंटरप्रेट करना कोई मुश्किल थोड़ी ना है। कट की बेस पे प्राइसेस और तीन सब ग्रुप्स हैं आपके, यानी कि कट और क्लैरिटी दोनों को कंबाइन करके प्राइसेस के आउटलायर्स आप निकाल सकते हैं यहाँ से, यानी कि एक्सट्रीम वैल्यूज कौन सी हैं, आउटलायर्स कौन से, यू कैन सी दैट। तो ये था जी बॉक्स प्लॉट आपके सामने। और बॉक्स प्लॉट जो है ये बहुत ही, अ, कमाल का बनता है अगर आप इसके अंदर डिफरेंट किस्म की जो चीज़ें हैं वो ऐड करते जाएं, पॉइंट सस्पेक्टेड आउटलायर्स वगैरह ऐड करते जाएं, और at the end of course आप इसकी इमेज को भी यहीं से सेव कर सकते हैं अगर आपको पता हो, डाउनलोड प्लॉट एज पी एन जी। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये सेव भी हो जाएगा। So that's another thing, saving मैं बाद में भी दिखाऊंगा आपको, लेकिन this is how you can play. अच्छा, मुझे ना यहाँ पे एक छोटा सा चीज़ ऐड करनी है, लेबल। प्राइस जो है वो प्राइस डॉलर के अंदर है, और ये बेसिकली एक डिक्शनरी है। अगर आपको पता है ना डिक्शनरी क्या है, so this is how you use. अब समझ आई जो पढ़ा था हमने वो कहाँ पे यूज़ हो रहा है। This is dictionary key and values, ठीक है। और यहाँ पे इसको मैं रन करता हूँ and here we have price in dollar cut, ठीक है, cut of diamond, something like this. And clarity यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गया क्योंकि हमने सिर्फ वेरिएबल के लिए। अब यहाँ पे आप मज़े की बात देखें, लेबल्स को आप सिर्फ डिक्शनरी के साथ चेंज कर रहे हैं। You don't need to mention X lab, you don't need to mention Y lab, you don't need to mention legend, you don't need to mention any other thing. सिर्फ जो वेरिएबल है वही चेंज हो जाएगा directly. That's the beauty of Plotly. सही हो गया जी, यहाँ तक क्लियर है? होपफुली क्लियर होगा आपको जी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, वॉयलन प्लॉट बनाते हैं। वॉयलन प्लॉट सेम है, मैं इसी को कोड को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। बॉक्स की बजाय यहाँ पे हम क्या लिखेंगे जी, किसी को याद है? वॉयलन, दैट्स इट। एंड यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ ये लें, वही प्लॉट आपका वॉयलन बन गया। अब आप कह रहे होंगे कि यहाँ पे वॉयलन की तो शेप ही नहीं है because of the density of points. मैं यहाँ से अब क्या करता हूँ, क्लैरिटी जो हमने कलर की डाली थी इसको कट करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे कट करने की बजाय इस वजह से मैंने ये चीज़ें ऐसे कॉमा के थ्रू लिखता हूँ, ठीक है। अब आपको नज़र आ गया होगा, मैं इसको भी एंटर मारता हूँ और यहाँ पे इसके भी एंटर मारता हूँ एंड लेट्स सी, अगर ये चल पड़ा ठीक है, वरना डिक्शनरी के अंदर से हमें रिमूव करना होगा। हियर वी गो, सही है, वायलेंस बन गए। So that's why we need to use like single line commands. आप उसको कमेंट इन कमेंट आउट करके चला सकते हैं इजीली। वायलेंस बनाने के बाद हमारे पास जो अगला काम है वो है डिफरेंट फैसेट्स बनाना। स्कैटर प्लॉट के फैसेट्स बनाते हैं, ठीक है, और फिर हम देखते हैं कि फैसेट्स कैसे काम करते हैं। Facet scatter plot by clarity कर लेते हैं। सेम वही चीज़ है, हमने क्या किया है, अगर आप गौर करें सिर्फ ये एक आर्गूमेंट ऐड किया है क्लैरिटी वाला। ये देखें हमारे पास कैरेट कट है और फेसेट बाय क्लैरिटी, कितने वेरिएबल्स हमारे पास आ गए एक ही प्लॉट के अंदर? चार। एक प्राइस है न्यूमेरिक है, बाकी तीन हमारे पास दूसरे हैं। मैं इसको रन करता हूँ, हियर वी गो, चेक करें प्लॉट। आहिस्ता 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 आप देख रहे हैं कि प्लॉट की कमाल किसमें आ रही है हमारे पास। बेसिक्स पता होनी चाहिए। अगर आप ये प्लॉट अपनी कंपनी या अपने सुपरवाइजर, अगर आप रिसर्चर हैं या आप खुद से कहीं पे अगर प्रेजेंटेशन देते हैं, प्रेजेंटेशन देते हैं, इस तरह के प्लॉट शो करेंगे ना, अवाम के एक दफ़ा होश उड़ने वाले हैं, क्योंकि लोग अभी तक एक्सेल यूज़ कर रहे हैं। आप Python के अंदर Seaborn से भी अगले स्टेप पे Plotly पे चले गए हैं। अब इसका मुकाबला एक्सेल कैसे कर सकता है बताएं आप? चार लाइनों, एक लाइन, दो लाइनें तकरीबन मैक्सिमम, और जिसको कोडिंग आती है उनके लिए ये बहुत बड़ा एक, मैं मैं तो नेमत ही बोलूँगा इसको। अगर आप चेक करें now you have cut here और ऊपर क्लैरिटी है, हर क्लैरिटी का सेपरेट फैसेट आ गया है ना, मजे की बात, क्या ख्याल है? चलें यहां तक आपको समझ आ गई कि किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं। अब अगर मैं थोड़ा सा आपको यहीं पे एक चीज़ दिखा दूं, थोड़ी सी आपकी क्यूरोसिटी बरकरार रखने के लिए, अगर मैं यहाँ पे एनिमेट इसे करूं बाय, इसको कर लेते कट की बेस पे, सिर्फ आपने ये एनिमेशन फ्रेम देना है कट। अब देखिएगा मज़ा, तैयार हैं आप लोग? एनिमेशन फ्रेम, फ्रेम का पता है क्या होता है? वीडियो की एक सीक्वेंस होती है, फ्रेम्स पर सेकंड उसके अंदर होते हैं। एक वीडियो के 30 फ्रेम पर सेकंड का मतलब है कि एक सेकंड में 30 फिगर्स जा रही हैं आपके सामने से, सही है? फ्रेम्स वो होते हैं। अब देखिएगा ये आपके पास वही प्लॉट है, क्या मजा है जी। यहां पे फ्रेम है, पहले प्रीमियम शो होगा वेरी गुड, दूसरा फ्रेम आइडियल, तीसरा फेयर, चौथा गुड, पांचवा। इसकी एक वीडियो बन जाएगी। लुक, तैयार है?
आई समझ? कोई मुश्किल काम है ये बनाना यार? क्या है, मैंने एक छोटी सी कमांड दी है एनिमेशन फ्रेम, दैट्स इट, है ये ले प्लॉट आपका। तो क्यों नहीं किसी के होश उड़ेंगे इन प्लॉट्स को देख के, ठीक है। ये है जी ब्यूटी किस चीज़ की, प्लॉटिंग की। अब मैंने यहाँ पे ये कलर्स भी डिफरेंट इसके किए हुए हैं, जिसकी वजह से आपको ओरिजिनली एक कलर फ्रेम नज़र आ रहा है, ठीक है, animation frame, and this is how you can actually play the animation. और ये ऊपर जो है आपके पास सिंपल एक चीज़ आ रही है। अब मैं अगर यहाँ पे साइज़ का एक आर्गूमेंट दे दूँ ना यहाँ पे, let me see if I can do that, size is equal to depth comma, let's see ये चलता है कि नहीं चलता, I don't know but I will try. अब चेक कीजिएगा, जिसका जितना साइज़ है उसकी डेप्थ उतनी हो गई है, ठीक है। चलें इसको मैं और करता हूँ, इसका मज़ा नहीं आ रहा, यहाँ पे डेप्थ की बजाय प्राइस लिख देता हूँ। अब चेक करें, अब सही वो बना है, आ, क्या उसे बोलते हैं, अलादीन का चिराग। चेक करें, ठीक है। सो ऑफ कोर्स अक्सर औकात फ्रेम रेट जो है वो प्लस माइनस होता जाएगा। उसकी रीज़न ये है कि मैं जिस सिस्टम पे इसे चला रहा हूँ उसको मैंने रैम वगैरह थोड़ी दी है। आपके पास अगर जीपीयू है और आपका ग्राफिक अच्छा है, अ, सिस्टम का, then it will be even much better. अच्छा, वो लोग ट्राई ना करें जिनका सिस्टम थोड़ा सा हल्का है। अगर ये थोड़ा सा मसला करे फ़ौरन से वी एस कोड को बंद कर दें, अ, वरना इशू हो सकता है। ओके जी, यहाँ तक क्लियर होगी बात। अब आगे चलते हैं। इसके बाद जो हमारा अगला काम है that is density heat map. और डेंसिटी हीट मैप जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे बनता है। एक छोटा सा कोड आपने लिखना है, वो क्या है, वही चीज़, मैं कोई कुछ नहीं चेंज कर रहा, सिर्फ डेंसिटी हीट मैप लिखा है कैरेट और प्राइस का। लेट्स सी, ये हमारे पास डेंसिटी हीट मैप बन गया। मैंने आपको डेंसिटी मैप दिखाया था, यहाँ पे आपके पास सर्कल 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 से जैसे दरख्तों के ऊपर लगे होते हैं रिंग्स, जहाँ पे ज़्यादा रिंग है इसका मतलब ज़्यादा लोग हैं, कम रिंग है तो कम है, नहीं है तो कुछ नहीं है। तो आपका ज़्यादा डेटा यहाँ पे है, आगे जाता जाता कम होता जा रहा है, डेटा है लेकिन कम है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा डेटा है आपका, डेंस डेटा है। This is how you can show your data. ठीक है जी, क्लियर होगी बात। अब चलें सब प्लॉट्स की तरफ। सब प्लॉट्स कोई इंजॉय कर रहे हैं Plotly को कि बस ऐवें बातें ही हैं? जो लोग कैमरे बंद करके बैठे तुसी पता नहीं सौं गए हो, सानू की अगले जेह्ड़े जाग रहे हो सिक्खी जा रहे, हमें क्या, हमें तो कोई नहीं। अच्छा, यहाँ पे अब आपको एक बारीक बीनी और बताने वाला हूँ। मैं कोड पहले पेस्ट करूंगा, स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा and then you will see.
ये है एक, अच्छा, जब भी आप Plotly के अंदर कोई चीज़ नहीं करने वाले होते हैं ना, उसके लिए उसका मॉड्यूल लाना या उसके फंक्शंस का सेट लाना ज़रूरी है, ठीक है। सब प्लॉट्स बनाने हैं, you need to import from Plotly dot sub plots. यहाँ से फंक्शंस का सेट मंगवाना है विच इज मेक सब प्लॉट, ठीक है। सो ये हमने सब प्लॉट का पहले बुलाया फंक्शन। अब दूसरा काम है सब प्लॉट बनाना। Figure is equal to make sub plot. जैसे पीएलटी के अंदर ए एक्स और फिगर नहीं हम करते थे सब प्लॉट्स के लिए, यहाँ पे हम ये कमांड यूज करेंगे figure is equal to make sub plot. Row इतनी है, कॉलम इतने, कितनी खूबसूरत बात है। वहां पे इंडेक्स देने पड़ते थे, यहाँ पे बाकायदा रो एंड कॉलम आप बता सकते हैं, और आसान हो गया। Then you have sub plot title. क्या टाइटल देना है? पहले का कैरेट वर्सेस प्राइस है, दूसरे का density heat map of carat versus price है। दो प्लॉट्स हैं हमारे पास, ठीक है, दोनों के टाइटल आ गए। कितनी मजे की बात है, यहीं पे आप टाइटल दे रहे हैं। Then you will create sub plots. पहला प्लॉट है जी स्कैटर प्लॉट, उसको आप ऑब्जेक्ट में सेव करेंगे पी एक्स डॉट स्कैटर। इस दफा हम फिग नहीं कह रहे इसे, इस दफा हम स्कैटर कह रहे हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट बना लें, हमने स्कैटर बोला है। आप ए भी बोल सकते हैं, बी भी बोल सकते हैं, लेकिन नाम ओरिजिनली वो ही देना चाहिए जो काम करता है। डेटा दिया, एक्स और वाई दिया, और ये डेटा का जीरो इंडेक्स पे हमने इसको प्रिंट कर दिया, data index zero. And then figure dot add traces, scatter हमने ऐड किया रो वन पे एंड कॉलम वन पे, ठीक है। आप यही समझ लें कि पहले हमने कैनवस बनाया ये वाला, एक रो दो कॉलम्स, उस पे पहला ये वाला डेटा हमने प्रिंट किया स्कैटर के ऑब्जेक्ट के अंदर, फिर वो स्कैटर को हमने मैप कर दिया इस एक इंडेक्स में रो वन कॉलम वन, और ऑफ कोर्स डेटा का जीरो हमने लिया, ठीक है। डेटा का जीरो का मतलब ये है कि ये वाला जो पॉइंट है स्कैटर प्लॉट, ये स्कैटर प्लॉट ऑटोमेटिकली जीरो से स्टार्ट होगा, यानी कि ओरिजिन पॉइंट से स्टार्ट होगा। And then we will see ये किस तरीके से काम करता है। Then the second plot is heat map, P X dot density heat map बनाया हमने, डेंसिटी हीट मैप जो पहला हमने बनाया अभी, फिर वही सारी चीज़ें, इसको भी डेटा जीरो हमने बोला। अब हम, मैं आपको बताता हूँ ये कैसे काम करता है। फिर हमने यहाँ पे रो वन एंड कॉलम टू पे इसका डेटा जीरो बोला, ठीक है। एंड देन वी से कि यहाँ तक आपका एक प्लॉट बन गया, यहाँ तक दूसरा बन गया, ये एक पहला, ये दूसरा, ये दो प्लॉट आपके बन गए। ये आपका कैनवस है जो आपने पीछे रखा है, ठीक है। आप ये समझ लें कि ये दो प्लेटें हैं, एक ये प्लेट है, एक ये दूसरी प्लेट है, ये आपकी ट्रे है जिसके अंदर दोनों प्लेटें रखी हैं। इतनी बात समझ आ गई। अब ट्रे की जो वन वन इंडेक्स है, यानी कि लेफ्ट साइड है, उस पर ये वाला प्लॉट आएगा, वन टू पे राइट पे ये आएगा, तो लेफ्ट एंड राइट भी आपके पास क्लियर हो गया। उस प्लेटों के अंदर, उन प्लेटों के अंदर अगर आपने सिर्फ दाल के पॉइंट्स रखे हैं, स्कैटर प्लॉट जैसे बोला जाता है, तो बेसिकली स्कैटर प्लॉट हो गया। अगर आप उसके अंदर हीट मैप यानी कि कोई तस्वीर रखी हुई है तो that would be heat map. अब इसको हम क्या करेंगे, ये जो फिगर थी ना, जो खाली कैनवस था, ट्रे थी हमारे पास, प्लेटें हमने सेपरेट सजा ली थी, अब हमने दोनों को इकट्ठा करना है यूजिंग फिगर, और फिगर के अंदर अपडेट लेआउट करनी है, यानी कि इसकी लेआउट को अपडेट करना है हमने, एंड इसके अंदर टाइटल दे देना है क्योंकि हम यहाँ पे ऐड कर गए थे सारा कुछ। अब हमने टाइटल दे दिया ऊपर, एंड लेट्स शो दिस। हमारे पास ये कुछ इस तरीके से प्लॉट बन जाएगा, ठीक है। ये सब प्लॉट हो गया। अब इसको दोबारा से हम देखते हैं कैसे बन रहा है। पहले तो हमने मॉड्यूल को लेके आए, सेकंड हमने क्या किया, यहाँ से सब प्लॉट का एक कैनवस तैयार कर लिया, ट्रे तैयार कर ली। फिर हमने ये प्लॉट प्रिपेयर किया, प्लॉट प्रिपेयर करने के बाद उसको उस फिगर के अंदर ऐड कर दिया, ये जो फिगर हमने पहले बनाई थी। फिर हमने क्या किया, दूसरा प्लॉट प्रिपेयर किया और उसको उस फिगर के अंदर ऐड कर दिया जो पहले बनाई थी। देन वी डू दिस कि हम अब क्या कर रहे हैं, उसको अपडेट कर रहे हैं। अब इसका जितनी भी फिगर्स बनी हैं अब उसको आप टाइटल देंगे यहाँ से। सब टाइटल जो थे हमने यहीं पे दे दिए थे, सब प्लॉट के टाइटल, ठीक है। और आप इसमें मल्टीपल और भी चेंजेस कर सकते हैं, टाइटल टेक्स्ट के ब-, अ, अलावा आप इसको zoom in, zoom out, font size, multiple चीज़ें कर सकते हैं। एट द एंड आपने फिगर शो करवा दी। अब जो डेटा का जीरो इंडेक्स है, इसका मतलब ये है कि ये जो हमने स्कैटर प्लॉट बनाया है ना, इसको अपने प्लॉट में जीरो से स्टार्ट करना है, यानी कि ओरिजिन पॉइंट से अपने प्लॉट में। यहां पे चेक करें, जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से जा रहा है, और ये इधर से जीरो से जा रहा है। सो अपने प्लॉट के अंदर हमने एट द एंड ये बना लिया। सो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से एक प्लॉट बनता है। अब अगर आप गौर करें, ये डबल प्लॉट है, लेकिन दोनों में सेम सेम किस्म की इंटरेक्टिविटी भी है, सब कुछ चल रहा है। मज़ा तब आता है, ऑफ कोर्स आई नो आप सोच रहे होंगे कि ये क्या क्या करवाई जा रहा है। यहाँ पे देखिएगा, मैं आप स्कैटर प्लॉट के अंदर ना थोड़ी सी चेंजिंग करने वाला हूँ। दैट चेंजिंग इज, मैं यहाँ पे कलर देता हूँ is equal to cut, and then, uh, इसको मैं ये भी कर देता हूँ जो हमने पीछे फ्रेम दिया था ना, एनिमेशन फ्रेम कट के थ्रू कलर हमने दिया था clarity, let's see, I am just trying something. Animation frame cut के थ्रू हम ये वाला दे देते हैं। मैं इसको रन करता हूँ, लेट मी सी क्या है जी। और अच्छा जी, scatter, animation frame, colour, animation frame को भी काटते हैं, कट को कलर को देखते हैं। This should be working, no it's not working, hmm, that's strange. Scatter, मसला एनिमेशन का नहीं है, सब प्लॉट में ये काम नहीं करा। Anyhow we will see later on. I was just एक पंगा ले रहा था मैं कि अगर यहाँ पे एनिमेशन चले तो हम मल्टीपल एनिमेशंस को क्या एक ही फ्रेम के थ्रू देख सकते हैं या नहीं, कि कहाँ से डेंसिटी चेंज हो रही है कहाँ से नहीं। So I will work on that and, uh, इसके बाद हम इसको फिर देखेंगे। ऑफ कोर्स कैनवस के अंदर भी हमें इसको देखना पड़ेगा। I will, I will make sure later on. Anyhow हम आगे चलते हैं। अभी अभी हमारे पास जो है वो हम हीट मैप इसका बनाते हैं एक सिंपल सा, और यहाँ पे इसको मैं प्रिंट करता हूँ and this is how the heat map will work. Simply क्या है, वही चीज़ है, कोरिलेशन मैट्रिक्स बनाएंगे आप सिर्फ न्यूमेरिक वेरिएबल्स का। बनाने के बाद आप फिगर बनाएंगे एंड गो फिगर ऑब्जेक्ट को आप हीट मैप में लेके जाएंगे। इस, इस दफ़ा हमने पी एक्स डॉट वो नहीं किया, ठीक है। आप पी एक्स के साथ भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। देखिएगा P X dot density heat map figure dot show, ये पी एक्स के साथ भी आप कर सकते हैं एंड आप गो फिगर्स के साथ भी कर सकते हैं। गो को बाद में देखते हैं जो हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं, अभी के लिए हम यही देखते हैं। एंड टेक्स्ट, अगर टेक्स्ट ऑटो करके इज इक्वल टू ट्रू कर देंगे, नाउ यू विल सी कि इसके अंदर टेक्स्ट भी आ जाएगा, कितना कोरिलेशन है किस चीज़ का, राइट। सो इस तरीके से आप डेंसिटी की, अ, मैप भी बना सकते हैं वन बाय वन का, और आप ये भी देख सकते हैं कि कैरेट का और बाकी चीज़ों का किस तरीके से जो है वो कोरिलेशन चल रहा है। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे कोरिलेशन आपका जा रहा है ऊपर वाली साइड पे, ठीक है। सो यू कैन सी कि कोरिलेशन जो है वो किस तरीके से आपने फाइंड आउट करना है। बट ऑफ कोर्स ये कोरिलेशन मैट्रिक्स जो है ये डेंसिटी हीट मैप से डिफरेंट होता है। लेट मी सी कि अगर मेरा यहाँ पे हीट मैप डायरेक्टली चले, which is not the case, जो हमारे पास गो के साथ था that is bit different. Yes, this is more accurate, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जो है वो लेफ्ट एंड डाउन साइड पे दोनों पे कोरिलेशन आ रहा है और यहाँ पे मैट्रिक्स आ रहे हैं। सो यहाँ पे गो फिगर कैसे चलता है, जी ओ यानी कि आपके जो ग्राफ ऑब्जेक्ट्स हैं डॉट फिगर आप करेंगे, डेटा देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हमने हीट मैप बनाना है, geo heat map, graph object dot heat map हमने बनाना है, ठीक है। यहाँ पे पहले आप फिगर पूरी डिफाइन करते हैं, फिर उसके अंदर data is equal to go dot heat map of correlation की इंडेक्स वैल्यू जो यहाँ पे आपने ली है कोरिलेशन, एंड वाई पे उसकी जो कॉलम्स की वैल्यूज है दोनों को, and then at the end Z पे आप उसकी कोरिलेशन की वैल्यूज जो होती हैं आपकी जी एक्सिस पे वो आप ऐड कर देंगे, एंड एट द एंड आप कलर स्केल को ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जानबूझ के ऐसा रखा हुआ है, so you can change these colour scales और यहाँ पे आपके पास कलर्स भी जो है चेंज हो जाएंगे।
ठीक है, ये थोड़े से कूल कलर हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे स्टेप बाय स्टेप काम करता है। सबसे पहले मैं इस एक ऑब्जेक्ट को लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, and this is your correlation matrix. अगर आपको याद हो, कॉर है ये, और इसको मैं रन करता हूँ। This is how the correlation matrix work. ठीक है, समझ आ गई बात की। अब एक बात याद रखें, यहाँ पे हमारे पास इंडेक्स है एंड दीज आर कॉलम्स। ठीक है, ये बात याद रखनी है। ये जो वैल्यूज हैं हमारे पास, ये बेसिकली जी, जी एक्सिस पे हमने लेके जानी है। कैसे, अब देखिएगा, हमने कोरिलेशन लिया, यहां तक आपको क्लियर हो गया, कोरिलेशन मैट्रिक्स आ गया। Then we have to start, मैं इसको थोड़ा सा ना तोड़ लेता हूं चीज़ों में ताकि आपको चीज़ें याद हो जाए। अच्छा जी, not like this, okay. So पहले हमने ग्राफिंग ऑब्जेक्ट की फिगर बनानी है, ग्राफिक ऑब्जेक्ट से। फिगर के अंदर हमने डेटा जो प्रिंट करना है ना, डेटा से मुराद के ग्राफ ऑब्जेक्ट्स का डेटा, नॉट डेटा फ्रेम, यानी कि फिगर के अंदर जो डेटा होता है वो कौन सा है। ग्राफ ऑब्जेक्ट से फिर हीट मैप हमने लिया कि हमने हीट मैप बनाना है। ठीक है, जैसे एक पी एक्स था ना, दूसरा ग्राफ ऑब्जेक्ट था। अगर आपको मैं सबसे ऊपर लेके जाऊं, यहाँ पे ये वाला Plotly का जो फंक्शन है, इसको हमने लिया। लेने के बाद अगर आप गौर करें, फिर हमने क्या किया, X Y and Z values दी। एक्स एक्सिस होता है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस होता है जो लेफ्ट साइड पे होता है, और जी एक्सिस आपकी वैल्यूज होती हैं, ये जो कलर्स आ रहे हैं, ये आपको मैंने बताया था। अब core dot index dot values, यानी कि जो इंडेक्स वैल्यूज हैं वो एक्स एक्सिस पे हैं, यानी कि ये वाली वैल्यूज, ये कौन सी हैं जी वैल्यूज, अगर आप गौर करें दीज वंस, ये इंडेक्स। फिर आपके पास कोरिलेशन का डॉट कॉलम्स डॉट वैल्यूज, ये जो कॉलम्स की वैल्यूज हैं ऊपर वाली हैं तो वही, लेकिन we should take this explicitly, वो आ गई। एंड कोरिलेशन की वैल्यूज, यानी कि ये जो मैट्रिक्स के अंदर वैल्यूज हैं, ये आ गई वो कलर्स में। सो इस तरीके से आपके पास एक पूरा हीट मैप बन गया। ऑरेंजेस के बजाय, ऑरेंजेस के बजाय आप ब्लूज कर दें तो ये ब्लू कलर के अंदर चेंज हो जाएगा। ठीक है, आप सी वेर्डिस कर दें, वेर्डिस कर दें, so it will change colours based on the palette. So ये थोड़ा सा एडवांस आपके लिए हो जाएगा, जैसे आपने कोई कलर पैलेट लानी है वो ऑटोमेटिकली हीट मैप के अंदर आ जाएगी, then it will be like this. ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया जी आपको। अब हमने इतने प्लॉट्स देखे हैं यहाँ पे, आपको अब समझ आ गई होगी कि Plotly के अंदर मल्टीपल प्लॉट्स आप बना सकते हैं और वही आर्गूमेंट है जो Seaborn के अंदर चलते हैं, सेम आर्गूमेंट्स, सिर्फ और सिर्फ लाइब्रेरी डिफरेंट है, थोड़ा सा वो सही मैं अगर बात करूँ उन्नीस बीस का फ़र्क है, लेकिन आउटपुट ज़्यादा अच्छी है। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब मैं आपको एक और एडवांस चीज़ बताता हूँ, लेकिन पहले अगर आपका कोई क्वेश्चन है write down in the comment and और the chat, then I will answer and then we will move forward. लें जी, Plotly का दौर चल रहा है हमारा। अब हम जिस काम पे आगे चलने वाले हैं वो है three D plots in Plotly, three D plots, और इसमें मैं एनिमेशन करने की भी कोशिश करूंगा। So let's jump into it. Screen में आपको भी दिखाता हूँ, और स्क्रीन पे हमने जितने पहले प्लॉट बनाए इससे थोड़ा सा हम आगे चल रहे हैं। यहाँ पे मैं एक हेडिंग दे देता हूँ थ्री डी plots.
ठीक है। थ्री डी प्लॉट में जो सबसे मशहूर ज़माना प्लॉट है वो है थ्री डी स्कैटर प्लॉट। हमारे पास जो डेटा है ऑलरेडी वो हमने सैंपल किया हुआ है इसी नोटबुक के अंदर। नोटबुक का नाम है ज़ीरो फोर Plotly masterclass. और इसके अंदर अगर आप देखें, हमने सिर्फ स्कैटर के साथ थ्री डी लिखना है। मैं आपको शुरू से दिखाता हूँ। स्कैटर प्लॉट तो यहाँ तक आपने बनाया था ना, ये स्कैटर था, स्कैटर प्लॉट बन जाता, सिर्फ थ्री डी साथ लिखते हैं, अंडरस्कोर थ्री डी। ये फंक्शन है, इसको हमने लिया। अब आपने एक्स वैल्यूज देनी है, डेटा देना है, वाई देनी है, and now another axis came, third axis, Z axis. ठीक हो गया। जी एक्सिस के ऊपर अब हम काम करेंगे और जी एक्सिस देखेंगे कि किस तरीके से चेंज होता है। And you can also colour, कैसी मज़े की बात है। ये है जी थ्री डी प्लॉट, और इसको बनाते हुए अपने सिस्टम के पंखे ज़रा ऑन कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि अक्सर औकात ये ज़्यादा टाइम लेता है। और यहाँ पे ये है जी थ्री डी प्लॉट। मैं इसको जूम कर सकता हूँ, चेक करें जी, डेटा के अंदर घुस गए हम, ये जो आ रही है, ठीक है। सो जब मैंने पहला प्लॉट बनाया था ना, मुझे रात को सही तरीके से नींद नहीं थी आई कि यार इतना कुछ हो सकता है प्लॉटिंग की दुनिया में। अब आपका पता नहीं कि आप कैसे इन चीज़ों को देखते हैं। अच्छा, इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं यूजिंग दीज ऑर्बिटल रोटेशन। ये ऑर्बिटर, ऑर्बिट, ऑर्बिट के ऊपर रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं पसंद आया तो आप जी एक्सिस के ऊपर इसको ले जाते हैं, ये जी एक्सिस ऊपर हो गया। और जी एक्सिस का मतलब है कि आपके पास एक है एक्स एक्सिस, एक है वाई एक्सिस और एक है जी एक्सिस। अगर आप गौर करें, कैरेट, डेप्थ एंड प्राइस, तीन एक्सिस हैं हमारे पास, और मैं आपको अभी दिखाता हूँ। कैरेट है हमारे पास एक्स एक्सिस, वाई पे है डेप्थ। एक्स और वाई को अगर हम गौर से देखें, कैरेट हमारे पास एक्स एक्सिस, वाई पे डेप्थ है, ठीक है, और जी हमारे पास क्या है, प्राइस, यानी कि इनसे उठ के वैल्यूज जो है दूसरी डायरेक्शन में भी जा रही हैं। That is why it's making a Z axis. अच्छा, अब इसको अगर आपको लगे कि डिफ़ॉल्ट पोजीशन पे लेके जाना है तो ये होम बटन आप प्रेस करेंगे, अगर आपसे हिल उल जाए प्लॉट यहाँ पे। सो, दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप इसको सिलेक्ट करके ऊपर नीचे करेंगे तो ये पैन होगा। अगर आप पॉइंट पे जाके इसको इस तरीके से करेंगे ये स्टिल पैन होगा, because I am clicking here on pan button. जैसे मैं इसको ऑर्बिटल रोटेशन पे लेके जाऊंगा then I can rotate this, ठीक है, ये देखें, और आपके स्कैटर पॉइंट जो है वो इजीली आपको नज़र आ रहे हैं। एक और चीज़, मैंने जूम करना है ना तो मैं जितना चाहूँ जूम कर सकता हूँ। स्क्रोल अप करूँगा व्हील को, ये जूम हो जाएगा, and I can literally see कि कौन सा प्लॉट, कौन सा पॉइंट पास है, कौन सा दूर है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं गौर करूँ, ये चेक करें डेंसिटी कहाँ पे आ रही है, इस जगह पे, और आप अब देख सकते हैं डेंसिटी को रियलिटी के अंदर कितने ओवरलैप कर रहे हैं, कितने नहीं कर रहे, और डेटा पॉइंट किस साइड पे जा रहे हैं। एंड यहाँ से मैं दोबारा से आ जाऊँगा, एंड अगर आप यहाँ पे करें आप अपना कैमरा भी सेव कर सकते हैं जहाँ पे आपने सेव करना है, यहाँ से सिलेक्ट अनसेलेक्ट भी कर सकते हैं। सो ये मेरे पास गुड डेटा है, ठीक है। इसके साथ मैं फेयर को कंपेयर करता हूँ, that's it, I just need to see, और ये मेरे पास आ गया डेटा, ठीक है। यूजुअली ये प्रैक्टिकल नहीं होते three D plot for printing purposes, but for, uh, image या आपके पास जो रेंडर इंजन होते हैं, जैसे मैं भी नोटबुक यूज़ कर रहा हूँ, these plots are really nice अगर आपको प्रेजेंट करने आते हैं। ख़ास तौर पे प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के लिए ये बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप दोनों डायमेंशंस चेक कर रहे होते हैं, and then there are many other things. तो ये है जी थ्री डी प्लॉट। आपने एक थ्री डी प्लॉट बना लिया, अब अगला थ्री डी प्लॉट बनाते हैं, दैट इज़ लाइन का थ्री डी प्लॉट, और उस पर देखते हैं कि ये वो कैसे काम करता है। मैं यहाँ पे थ्री डी लाइन प्लॉट बनाता हूँ, सेम वही काम है, लाइन थ्री डी लिखना है, एक्स कैरेट है, वाई डेप्थ है, और आप, अ, X caret Y depth Z price colour cut देते हैं, एंड यहीं पे वही चीज़ है सेम, और इसको मैं शो करता हूँ। अब आप चेक करें, ऐसे नहीं है कोई झाड़ू पड़ा हुआ है पुट्ठा, या स्पेगेटी जो आप, या स्पेगेटी आपने स्टार्ट की है बनानी, वो खोलते ही वो इस तरीके से बाहर आ जाती है। तो मुझे तो ये झाड़ू लग रहा है, but on the other side you can see different kind of things in this data. खास तौर पे अगर आप ऊपर से देखें आपको पता चल जाएगा डेटा किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। So of course you can not make really exact sense, लेकिन आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके पास जो प्लॉट है वो किस तरीके से बन रहा है। समझ आ गई कि थ्री डी plots की। इसके अलावा मल्टीपल और थ्री डी plots भी हैं जो आप, अ, देख सकते हैं, Plotly के अंदर ऑब्जर्व कर सकते हैं और उनको बना सकते हैं। क्या चेंज क्या हुई है, सिर्फ जी एक्सिस, कुछ और चेंज हुआ। And the z axis if you are making some plot should be numeric most of the times, क्योंकि z axis continuously इधर को जा रहा होता है। अगर ये कैटेगोरिकल हो तो क्या होता है, let's, let me show you that. Screen आपके सामने, मैं यहीं से इस जो प्लॉट ऊपर वाले को मैंने बनाया था ये वाला, इसे मैं कॉपी करता हूँ, नीचे ले आता हूँ, यहाँ पे मैं इस कोड को पेस्ट करता हूँ। z axis प्राइस था, ठीक है, मैं यहाँ पे करता हूँ कट, ठीक है, कलर मैं कर देता हूँ प्राइस। अब आप चेक करें, ये प्राइस है, चेक करें, आपको समझ आ रही है प्राइस किस साइड पे बढ़ रही है इजीली। अब इसको मैं थोड़ा सा ऐसे करता हूँ, आया कुछ समझ? गुड की प्राइस इस तरीके से बढ़ रही है, फेयर की ये है, कट की ये है, वेरी गुड की ये, प्रीमियम की ये है। चलें एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ, ये मैं इसको जूम करता हूँ, ये चेक करें, अब आपको और क्लियरली नज़र आ रही होंगी चीज़ें।
कि किस तरीके से डेप्थ जो है वो प्राइस को इफेक्ट कर रही है। And you can see colour ऊपर से भी जाके देख सकते हैं, नीचे से भी जाके उसको कह सकते हैं यहाँ से देखना है, साइडों से भी, सो यू कैन सी, ठीक है। आप ये समझ लें कि वो हमारे कुछ कज़न्स हैं, वो काफ़ी लंबे लंबे उनके ना हाइट है, तो वो उनको हम अक्सर औकात कहते होते हैं, तो ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਕੀ ਪੱਕਾ ਆਇਆ, हाँ जी भाजी ਕੀ ਪਕਾਇਆ ਅੱਜ। सो ये वही चीज़ है, आप थ्री डी प्लॉट बनाते हुए ना चेक कर रहे हैं कि किस तरीके से आपका प्लॉट नज़र आ रहा है हर डायरेक्शन से, ठीक है। So this is how you can play with the three D plot. Clear होगी बात जी? थ्री डी प्लॉट भी समझ आ गया। आपने सिर्फ चीज़ों को चेक करना है और प्लॉट का आर्किटेक्चर आपको नज़र आ जाएगा, प्लॉट की सेंस नज़र आ जाएगी आपको, और डिफरेंट किस्म की आप एनिमेशन अगर बना सकते हैं then it would be nice. अब आप खुद सोचें, एक ऐसा डेटा है, मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ, जो पाकिस्तान का डेटा है, पॉपुलेशन का डेटा है, और वो किसी दो तीन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है, ईयर पे डिपेंड कर रहा है। आप सिर्फ ऐसा प्लॉट बनाएं, स्क्रीन को रिकॉर्डिंग पे लगा दें, जूम इन करते हुए उसकी एनिमेशन बना लें स्मूथली, एक अच्छा खासा कंटेंट बन जाएगा। और अगर कोई बंदा रील्स पे रेगुलरली ऐसे काम करने लग जाए, अच्छे खासे यूट्यूब से और बाकी चीज़ों से वो पैसे कमा सकता है। And this idea is unique, अभी तक नहीं हो रहा। आइडियाज़ आपको मिलते जाएंगे। अब आपने कैसे इसको सेल करना है, it's, it depends on you. Of course it will take some time, लेकिन अगर आप ऐसी नीश के अंदर अभी जंप इन करते हैं ना, नेक्स्ट टू दो से तीन सालों तक आपके पास, क्योंकि दुनिया में डेटा इतना ज़्यादा आम होने वाला है कि लोग दंग रह जाएंगे, data analyst कम पड़ जाएंगे, डेटा बहुत होगा। जो आज डेटा है ना वो कुछ सालों तक डबल नहीं बल्कि दस गुना ज़्यादा होने वाला है। एंड ये मैं नहीं कह रहा, आप खुद चेक कर लेना। हर गाड़ी में सेंसर लग रहे हैं जी। आप इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज़ करें, क्यों? उसमें मैपिंग नज़र आ रही है। वो मैपिंग कैसे हो रही है? आपके कैमरे लगे हैं गाड़ियों के अंदर। टेस्ला के अंदर पता कितने कैमरे और कितना डेटा वो रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसके अलावा इंटरनेट आप यूज़ करें, देयर आर मेनी थिंग्स। तो data is going to be a hell lot of, I would say from now on. तो अगर आप इस पर प्रैक्टिस अभी से करें then you can actually do something out of it. Okay ji, now let's jump into some other charts with Plotly, क्योंकि Masterclass है तो Plotly आज मैंने आपको सिखा के छोड़नी है और इंशाल्लाह यू विल सी दैट। अभी हम इसको स्टार्ट करते हैं जी। हमारे पास मल्टीपल और कौन-कौन से प्लॉट्स हैं। बोर तो नहीं हो रहे ना आप? अगर आज भी बोर होना ना, ਛੱਡ ਦਿਓ, फिर data analyst तुसी नहीं बन सकते, ये data scientist. I am just kidding, ਐਵੇਂ नहीं छोड़ देना। सो अदर प्लॉट्स, हाँ वही बात ना, उस्ताद की वो वाली बातें नहीं माननी जो अच्छी वाली है। एक उन्हें बुरी कहते हो फौरन भੱਜ ਕੇ ਮੰਨਨੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ।
ओके जी, सबसे पहले तो बबल चार्ट बनाते हैं। मेरा फेवरेट चार्ट है ये। क्यों? इसकी खूबसूरती जो है ना वो दूर से झलकती है इस चार्ट की। बबल चार्ट है, सेम वही चीज़ है, स्कैटर चार्ट होगा, सिर्फ इसमें एक आर्गूमेंट ऐड करना है हमने, और वो आर्गूमेंट है साइज का। ठीक है, अब आपको मैं एक बना के दिखाऊंगा साइज के बगैर चार्ट। देखिएगा, ये एक चार्ट बन गया। कोई मज़ा आया? नहीं। इसी चार्ट को ट्रांसफॉर्म करते हैं डेप्थ के साथ, and here we go. Now we have another variable inside this which is depth. ठीक है, this is how you can play with it. So bubble chart क्या है, सिर्फ साइज का आर्गूमेंट देना है आपने, वो छोटे छोटे पॉइंट देना, साइज बड़ा हो गया बेस्ड ऑन सम आर्गूमेंट, तो आपके पास बबल चार्ट आ जाएगा। एक और चीज़ आप कर सकते हैं, प्राइस का दे दें, ये लें, प्राइस की बेस पे आपको बबल्स नजर आएंगे। So it's more sensible I would say. ठीक है, सो इट डिपेंड्स कि आप किस तरीके से बनाते हैं। फिर अगला जो मेरा फेवरेट चार्ट टाइप है दैट इज एरिया चार्ट। ये अब मेरे फेवरेट वाले चलने लगे हैं, and you will see area chart के अंदर, बल्कि मैं यहाँ से जो मैंने बना के प्रैक्टिस के दौरान देखा था वो आपको दिखाता हूँ। ये वाला एरिया चार्ट है। आप सबसे पहले क्या करते हैं, वैल्यूज़ को सॉर्ट करते हैं किसी एक, एक चीज़ की बेस पे। ठीक है, फिर आप उस पर चार्ट बनाते हैं। P X dot area, D F sorted पे हमने बनाना है। सॉर्ट क्यों करते हैं मैं अभी आपको बताता हूँ। एक्स पे कैरेट है, वाई पे आपके पास प्राइस है, एंड दैट्स इट। ये देखें, सॉर्ट करने का मकसद ये है कि छोटे से बड़े की तरफ जाए, वरना क्या होना था, रैंडमाइजेशन। ठीक है, सो इस वजह से ये एरिया चार्ट है। अब इसी चार्ट को और खूबसूरत कैसे बनाया जा सकता है, अब आपके सामने फ़ौरन चीज़ आ जाएगी। ब्लैक एंड वाइट चीज़ को खूबसूरत बनाने के लिए क्या किया जाता है, कलर दे दिए जाते हैं। मैं इसको कॉपी करता हूँ, नीचे पेस्ट करता हूँ ताकि आपके पास स्टेप बाय स्टेप चीज़ें जो हैं वो नज़र आएँ। Look, so of course some कहीं जगहों पे ये नीचे को होगा एरिया, कहीं पे ऊपर होगा, कहीं पे किसी तरीके से होगा, but you should, you should be the one making sense out of it. ठीक है, फिर एक और चार्ट है। अच्छा, पाई चार्ट बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता था, पाई चार्ट के लिए हमें काउंट, वैल्यू काउंट देखने पड़ते थे। ठीक है, और इसके लिए हमें यहाँ पे सिर्फ फिगर बनानी पड़नी है, दैट्स इट। आपने नेम्स बताने हैं किसके लेने हैं, एंड ऑटोमेटिकली आपके पास पाई चार्ट बन जाएगा लाइक दिस। ले जी, सिर्फ एक कॉलम का नेम, ऑटोमेटिकली वैल्यू काउंट चल रहा है, ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें चल रही हैं। मैं यहाँ पे क्लैरिटी ले आता हूँ and here we go, clarity का बन गया। ठीक है, खुद ही परसेंटेज चल रही है, everything is automatically done. And simplest way of creating any kind of plot is this one. इसके अलावा अगर आप चाहें you can also use palette, colour palette, let me see, Yes, this is the way. So हमारे पास जो कलर डिस्क्रीट सीक्वेंस है ना, डिस्क्रीट सीक्वेंस का मतलब होता है कि हमारे पास बेसिकली एक एक यूनिक वैल्यू का डिफरेंट कलर है, ठीक है। डिस्क्रीट सीक्वेंस 1 2 3 4 5। अब यहाँ पे डिस्क्रीट सीक्वेंस क्यों चाहिए, कोई मुझे बता सकता है? ताकि हम पाई चार्ट को देख के अंदाज़ा लगा सकें सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी है, सबसे कम किसकी है। रंग बिरंगे कलर नहीं चाहिए हमें, we need a pattern. That is why Plotly यहाँ पे जीतता है। और आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कलर पैलेट का नेम रखेंगे, ये ऑटोमेटिकली वहाँ से कलर्स ले लेगा और आपको खुद पता चल जाएगा डार्कर, मोर, लाइटर, फिर इस तरीके से फिर ऑटोमेटिकली ये कॉन्टिन्यूस मैनर के अंदर आ जाएगी, ठीक है। सो ये ब्यूटी है Plotly की। I know there are many other things जो आप सीख सकते हैं, बट चलें एक और चार्ट दिखाऊं आपको। आपने नाम ही नहीं सुना होगा इसका, सुना है किसी ने? ट्री मैप। ट्री मैप, इसके अंदर आपने एक पाथ देना होता है, ठीक है, ट्री मैप के अंदर, फिर वैल्यूज बतानी होती हैं, फिर आपके पास एक फिगर आती है। मैं बना के दिखाता हूँ, then it will be easier for you. ये प्लॉट है, हमने पाथ दिया है। पाथ क्या है? ट्री का एक पाथ होता है ना, कट हमने दिया path, ideal, premium, very good, good and fair. समझ आई? पोर्शन वाइज ये डेटा को डिवाइड कर देता है। अब ट्री के अंदर क्लैरिटी का ट्री है, समझ आ रही बात की? Tree within a tree. अगर मैं इसको क्लैरिटी को, पाथ को बंद करता हूं, I don't know if it will work और not in Plotly, and it's working. ये है पहला सिंगल ट्री। डेटा के डिस्ट्रीब्यूशन को दिखाने के लिए होता है। डिस्ट्रीब्यूशन मींस के डेटा कितना कितना है। ये टोटल आपके पास एक बॉक्स जो है, जो मैंने अभी हाईलाइट किया है, दिस इज 100। उसमें आइडियल कितना है, प्रीमियम कितना है, वेरी गुड कितना है, गुड कितना है एंड फेयर कितना है, बेस्ड ऑन द प्राइस। वो आपके सामने इस तरीके से वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है। अब अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो इसकी वैल्यूज भी आ रही हैं, राइट। अगर मैं यहाँ पे पाथ के अंदर एक और चीज़ ऐड कर दूं, विच इज से फॉर एग्जांपल क्लैरिटी, तो ये अब क्लैरिटी जो है कट के अंदर आ जाएगी। पहले बड़े वाला पाथ, फिर छोटे वाला path, and here we go, clarity cut के अंदर आ गई। मैं इसको एक और फर्दर ले जाता हूँ, कलर भी देता हूँ, and now you will see कि कल क्लैरिटी आई है, फिर उसके अंदर कलर आ गया। सो ये तीन कैटेगरीज बन गई हैं, ब्रॉडर, शॉर्टर एंड शॉर्टर, ठीक है। ट्री का मतलब है प्रोपोर्शन प्लॉट। एंड ये प्लॉट चेक करके आपको एक चीज़ की तो समझ आ गई होगी, सबसे कम वैल्यूज किस चीज़ की हैं। आप फ़ौरन से ढूंढेंगे सबसे जो नुक-, कम एरिया ले रही है ये चीज़, जैसे फेयर का डेटा सबसे कम है या प्राइस सबसे कम है, क्योंकि हम वैल्यूज़ की बेस पे कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ से वैल्यूज़ को निकालता हूँ, लेट्स सी हमारे पास क्या बचता है फिर।
सिर्फ और सिर्फ हमारे पास क्या बच रहा है, काउंट। सो ये काउंट है। अगर मैं वैल्यूज ऐड कर देता हूँ, now you have count plus values, ये चेक करें, ठीक है। So this is called tree map. Tree map के बाद अब ये मेरे फेवरेट प्लॉट हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया। इसी सिनेरियो को देखते हुए एक मेरा बहुत ही फेवरेट प्लॉट है, that is called parallel coordinate plot. और ये प्लॉट क्या करता है, अगर आप गौर करें यू विल सी कि हमारे पास डेटा है और उसके अंदर हम एक पैरेलल कोऑर्डिनेट प्लॉट बनाएंगे, and this is actually used in in clustering as well, जो मशीन लर्निंग एल्गोरिथम है विच वी विल लर्न इंशाल्लाह। ये चेक करें प्लॉट, क्या मैंने कुछ किया है, डेटा ही दिया है, साथ में एक कलर दे दिया, दैट्स इट। प्राइस की बेस पे कलर है, बाकी डेटा है सारे का सारा, सारे डेटा का प्लॉट है ये बेसिकली। अब आप मुझे बताएं कि अगर मैं कैरेट की बात करूं तो ज़्यादा प्राइस कैरेट के बढ़ने से बढ़ रही है ना, कम होने से कम हो रही है, यानी कि यहाँ पे बहुत कम प्राइस है, यहाँ पे ज़्यादा है। डेप्थ की वजह से प्राइस जो है ज़्यादा वो सेंटर में है, यानी कि जितनी डेप्थ ज़्यादा होगी प्राइस कम होगी, जो मैंने कल भी आपको बताया था, टेबल उसका कम हो जाता है ना। Then you have table, then you have price again for sure, price price के साथ इक्वल ही है, देन एक्स वाई एंड जी। और अगर आप गौर करेंगे ये सारे के सारे कौन से कॉलम्स हैं, numeric, because we have different values, ठीक है। Of course we can also have different other kind of data set as well. अगर बाकियों को भी हम इनकोड कर लें, यानी कि उनको न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट कर लें, we can also plot them here, जो हम मशीन लर्निंग में करेंगे, अभी के लिए नहीं। ये है पैरेलल कोऑर्डिनेट प्लॉट, और इसी वजह से ये मेरा फेवरेट प्लॉट है, because you can actually mention that. यहाँ पे अगर मैं डायमेंशंस ऐड करूँ, so now you can see कि हमारे पास डिफरेंट uh, किस्म की डायमेंशंस भी आ चुकी हैं, बेस्ड ऑन ख़ास तौर पे जो प्लॉट है उसके अंदर caret, depth, table and price जो हमने पहले रखी हैं। अगर आप चाहते हैं डीएफ के बजाय पूरे के पूरे डेटा सेट के बजाय सिर्फ कुछ कुछ आए तो आप वो भी रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे प्राइस कैरेट की बेस पे देखना चाहता हूँ, तो ये सिर्फ price and price and carat आ गया, ठीक है, क्योंकि दो हैं हमारे पास, इट विल नॉट चेंज। अगर मैं यहाँ पे साथ में डेप्थ भी रख लेता हूँ, it will be like this, ठीक है। सो ये आप कॉलम्स भी चूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ चूज कॉलम्स, ठीक है, और ओरिजिनली कुछ इस तरीके से प्लॉट है। ये प्लॉट आपको बहुत मज़ा देने वाला है लेटर ऑन जब आप कोई बड़े डेटा पे काम करेंगे। And then we have scatter matrix.
Now you can see कि यहाँ पे हमने डेटा दिया, कलर दिया, स्कैटर मैट्रिक्स बनाया। अब ये मैट्रिक्स है ऑफ स्कैटर प्लॉट। जैसे आपको याद है पेयर प्लॉट हम बनाए थे, बनाते थे स्टार्ट में, ये it's bit of same thing, लेकिन यहाँ पे डायमेंशन हमने चार दिए हैं तो ये चारों का स्कैटर मैट्रिक्स बना है, क्योंकि सारी की सारी न्यूमेरिक है, हर किसी का एक दूसरे के साथ कोरिलेशन है। ये बेसिकली कोरिलेशन का विजुअल पार्ट है, जैसे कोरिलेशन हम शो करवाते हैं ये उसकी विजुअलाइजेशन है। अब इसमें मज़े की बात ये है, अगर मैं इसको मैं ऑफ करता हूँ ना, now you have pair plot, लेकिन it it doesn't make sense. अगर आप बनाना चाहें it's totally up to you, but it doesn't make sense, ठीक है। सो इस वजह से मैंने यहाँ पे चार कॉलम्स जो हैं वो सिलेक्ट किए हैं। स्कैटर मैट्रिक्स यानी कि कोरिलेशन मैट्रिक्स वाला प्लॉट इन विजुअलाइजेशन। अच्छा जी, गैंट चार्ट अब कभी किसी ने बनाया? Python के अंदर Plotly को यूज़ करके आप गैंट चार्ट भी बना सकते हैं। Let me just take my data जो मैंने प्रैक्टिस के दौरान रखा हुआ है यहाँ पे। ये मैंने groceries, shopping, school, travel and Lahore पे शादी है जी, मैंने एक एम ही बना लिया टास्क, उनकी डेट लिख ली कि किस डेट को है, स्टार्ट कब करना है और फिनिश कब करना है वो काम। तो उस हवाले से मैंने ये एक डेटा सेट बनाया डी एफ गैंट। एक कॉलम है टास्क, दूसरा स्टार्ट फिनिश, तीसरा हमारे पास आ, तीसरा फिनिश, पहला दूसरा स्टार्ट। अगर मैं इस डेटा को आपको शो करवाऊं गैंट डॉट हेड, ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। मैं इसको कट कर लेता हूँ अभी के लिए, just to show you. This is the data, task start and finish date, ये तीन हमारे पास चीज़ें आ गई। अगर आपके पास ये वाला डेटा सेट हो then you can create a Gantt chart something like this. आपने px dot timeline बताना है इसे। Gantt chart is actually a timeline. Data, x का स्टार्ट क्या है, x का एंड क्या है एंड y क्या है, वैल्यूज। ये आ जाएंगी आपकी बेसिकली टास्क यहाँ पे, और ये है स्टार्ट एंड एंड। तो आपके पास एक प्लॉट बनेगा समथिंग लाइक दिस। ये है स्टार्ट, ये है एंड, और इसका अगर होवर करेंगे तो आपके पास बेसिकली इसका टास्क आ जाएगा। तो this is really nice Gantt chart, ठीक है। और अगर आप इस तरह का गैंट चार्ट बना के अपने दिखाते हैं प्रोफेसर्स को, या अगर आप कंपनी में काम कर रहे हैं या किसी को टास्क दे रहे हैं, तो कोई मुश्किल है, सिर्फ आपने एक्सेल की शीट ही बनानी है ना, जो मैंने पहले आपको दिखाई थी। मैं यहाँ पे बल्कि उसको प्रिंट भी कर देता हूँ। सो अगर आप इसी के टेम्पलेट में एक्सेल की शीट बना लें और यही कोड यूज़ कर लें, it will be working fine. ये आपकी डेटा इस तरीके से, और ये आपके पास गैंट चार्ट बन जाएगा। यहाँ तक समझ आ गई जी आपको?
ओके, स्ट्रिप प्लॉट बनाते हैं हम यहाँ पे। स्ट्रिप प्लॉट, एक मेरा जो फेवरेट प्लॉट है ना, और वो मैंने एंड पे रखा है, वो भी नहीं बताना, सो ज़रा जाग के रहें। स्ट्रिप प्लॉट, स्ट्रिप प्लॉट क्या होता है, जैसे मैंने पहले भी आपको दिखाया था, प्लॉट वही है जो हम पहले बनाते हैं, लेकिन ये स्ट्रिप के शक्ल में होता है, यानी कि point plot based on the strip. Strip होती है ना, जैसे अक्सर औकात आपने देखा होगा, जैसे अक्सर औकात इसकी एग्जांपल ऐसी होती है, फीता आप समझ लें, फीता नहीं होता, लेसें होती हैं लड़कियों के सूटों को लगाने वाली, या फीता होता है, या ऐसी पट्टी होती है, इसको स्ट्रिप प्लॉट बोला जाता है। अब स्ट्रिप प्लॉट के अंदर आप मल्टीपल चेंजेस एंड customization भी कर सकते हैं। जैसा कि फॉर एग्जांपल ये मैंने एक प्लॉट बनाया, मैं इसको कॉपी करता हूँ, देखिएगा यहाँ पे आने के बाद मैंने जो फिगर बनाई है ना, इसको मैं फिग डॉट यहाँ पे अपडेट करता हूँ। अपडेट करके मैंने जो चीज़ यहाँ पे अपडेट करनी है दैट इज ट्रेसेस, और मैं जिटर की वैल्यू दूंगा। जिटर का मतलब है इनको कितना दूर दूर करना है पॉइंट्स को, अभी इकट्ठे हैं, कितना दूर दूर करना है, ठीक है। वन का मतलब है मैक्सिमम, जीरो पॉइंट फाइव का मतलब है उसका आधा, एक से ऊपर नहीं आप जा सकते। सो मार्कर आपने दे देना है साइज डिक्शनरी के अंदर, एंड here you go. ये वही प्लॉट है, अब थोड़ा सा फैला हुआ है, इसको ज़ीरो पॉइंट नाइन में करता हूँ, ये वही प्लॉट है और फैल गया, ठीक है। अगर मैं मार्कर साइज चार करता हूँ, यू विल सी नाउ वो उससे छोटे हो गए हैं पॉइंट्स। अगर मैं इसको एक करता हूँ, ये बिल्कुल छोटे पॉइंट्स हो जाने, नज़र ही नहीं आ रहे, ठीक है, स्मोक दे अंदर है। तो ये फाइव करता हूँ, यहाँ पे चेक करें, ये जिटर आ गया। अच्छा, मैंने ये ट्राई किया है, वन पॉइंट फाइव क्यों नहीं होता? उसकी रीज़न ये है कि जिटर हंड्रेड परसेंट दूर हो जाएगा, उससे ज़्यादा क्या दूर होगा। जिटर का मतलब है कि जितना दूर हो कि आखिरी टच से अगला पॉइंट हो, आखिरी टच से अगला point, that is actually saying jitter, right जी। सो मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू इतनी रख देता हूँ। ओके, हम्म, अब हम क्या करते हैं, अच्छा एक काम आप और कर सकते हैं, अपना जो प्लॉट है ना उसको होवर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे होवर करता हूँ ना, मेरे पास दो चीज़ें आ रही हैं, कट और प्राइस, सिर्फ ये दो आ रही हैं। आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं कि जैसे आप होवर करें आपकी वैल्यूज ज़्यादा वाली प्रिंट हो उस डेटा पॉइंट को लेके। इसीलिए मैंने ये स्ट्रिप प्लॉट बनाया यहाँ पे, ठीक है, और सॉरी यहाँ पे ये स्ट्रिप प्लॉट बनाया, ठीक है, और मैं इसमें कलर भी दे देता हूँ, colour is equal to clarity. इसको मैं दोबारा से रन करता हूँ, ये हमारे पास स्ट्रिप प्लॉट एक बन जाएगा, समथिंग लाइक दिस। स्ट्रिप्स काफ़ी डिफरेंट किस्म की बन गई हैं, डोंट वरी अबाउट दैट। मैं होवर करता हूँ तो मेरे पास तीन चीज़ें आ रही हैं जो मैंने मेंशन की हैं। इसके अलावा अगर मैं चाहूँ तो मैं यहाँ पे होवर डेटा भी दे सकता हूँ। मुझे कैरेट भी चाहिए इसके, जो डेटा में प्रिंटेड नहीं है, इन एडिशन टू दैट। तो मैं रन करूँगा, अब देखें कैरेट भी आ रहा है एंड पे, चार वैल्यूज आ रही हैं, फॉर एग्जांपल मुझे क्लैरिटी नहीं चाहिए, सो मैं क्लैरिटी को बंद करके सिर्फ हॉवर के अंदर भी, इसकी टूल टिप बोलते हैं बेसिकली इसे, टूल टिप के अंदर भी डेटा लेके आ सकता हूँ। सो ये देखें सारी चीज़ों के टूल टिप के अंदर डेटा आ रहा है। So this is how you can actually customize even in detail. And then आप सेम चीज़ को यहीं पे देखिएगा, आप ले, लेआउट को अपडेट कर सकते हैं और सॉरी इस तरीके से भी आप एक्सेस टाइटल ऐड कर सकते हैं। Figure dot update layout, title का font size 20 and X axis का टाइटल ये है, वाई एक्सिस का ये है, and then you can mention that जैसे एक्स लैब और वाई लैब्स होता था डिक्शनरी के बगैर भी। एंड आपके पास कुछ इस तरीके से प्लॉट जो है वो आ जाएगा और इसका फॉन्ट साइज भी आपने सेट कर दिया और आपने टाइटल्स भी सेट कर दिए। फिर एक और प्लॉट है जिसका नाम है पोलर प्लॉट। अब आप कह रहे होंगे प्लॉट प्लॉट प्लॉट, आज ख्वाबां च भी प्लॉट ही आएंगे। So it should happen, I would say must happen, वरना फिर मज़ा नहीं आता चीज़ों का। सो ये है हमारे पास लाइन पोलर डी एफ आर, इसमें क्या मसला आया, let's see. Okay, theta is equal to cut, R की वैल्यू भी मैंने सही दी है, थीटा की भी सही दी है, देन व्हाट्स रॉन्ग? पोलर यहाँ पे फिग डॉट शो के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, गो डॉट फिगर, अच्छा एनी हाउ इसको मैं देखता हूँ। हम अपने फाइनल प्लॉट की तरफ चलते हैं, which is actually this one. This is the last plot जिसके ऊपर हम काम करेंगे। This is called sunburst plot. मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ।
यहाँ पे जी सन बर्स्ट चार्ट या प्लॉट, पोलर कोऑर्डिनेट को मैं बाद में आपको दिखाता हूँ, जो हमारा काम है इसको फिनिश करते हैं यहाँ से। सो सनबर्स्ट चार्ट क्या है, ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। मैं आपको पहले बना के दिखा देता हूँ and then we will talk about it. ये चार्ट है और ये इतना ज़बरदस्त इंटरेक्टिव चार्ट है कि आपके पास ये वैल्यूज़ हैं, मैं किसी पे क्लिक करता हूँ वो सामने आ जाएंगी। मुझे ये वाली वैल्यूज़ की आगे वैल्यूज़ चाहिए, मैं इस पर क्लिक करता हूँ सिर्फ वो सामने आ जाएंगी। मैं इस पर क्लिक करके वापस जा सकता हूँ, इस पर क्लिक करके वापस जा सकता हूँ। प्रीमियम को मैंने स्टडी करना है तो मैं प्रीमियम पे आ जाऊँगा। यहाँ पे मुझे हर साइज़ एक पोर्शन बता रहा है कि कितना परसेंट डेटा है। एस ट्वेल्व सबसे ज़्यादा, ये दो वैल्यूज़ कम है, मैं इस पर क्लिक करके इसमें इंटरेस्टेड हूँ, यहाँ पे आ जाऊँगा। इसमें भी सबसे कम ये है, मैं इसमें भी देख सकता हूँ, तो वहाँ पे प्राइस एंड बाकी चीज़ें आ जाएंगी। This is sunburst chart and this is my favourite one. मैंने एक दफ़ा अपनी लैब के अंदर प्रेजेंटेशन में दिखाया था, पता नहीं लोगों ने पहली दफ़ा देखा था, तो काफ़ी अप्रिसिएशन मिली थी। कुछ नहीं है इसके अंदर, सेम वही चीज़ है जो पाथ हमने डिसाइड करना है एंड वैल्यूज़ हमने डिसाइड करनी है एंड दैट्स इट। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप टू पाथ्स का इसको रखते हैं, something like this, cut and clarity, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ ये कट है। पहले कट की जितनी वैल्यूज़ हैं और जितना उसमें क्लैरिटी का पार्ट है वो आपके सामने आ जाएगा। अगर मैं सिर्फ सिर्फ कट रखता हूँ देन यू विल सी के पाथ में एक ही वैल्यू है और आपके पास सन बर्स्ट चार्ट तो होगा, लेकिन ये पाई चार्ट की तरह है। So actually this is second level pie chart, फिर थर्ड लेवल पाई चार्ट, मतलब जितने पाइज हैं उनको आप जोड़ते जा रहे हैं। अनियन रिंग्स की तरह ये काम करते हैं, जैसे अनियन के रिंग्स होते हैं ना, वैसे ये काम करते हैं। जैसे मैं आइडियल पे क्लिक करूँ कुछ नहीं होगा क्योंकि आगे कुछ खुलना ही नहीं है। और वैल्यूज़ जो हैं वो अगर मैं इस पर क्लिक करके रखूँ, आपके पास प्राइस की वैल्यू प्रिंट हो रही है होवर के अंदर, टिप के अंदर, टूल टिप के अंदर। अब यहाँ पे मैं कैटेगोरिकल वेरिएबल देता हूँ, पहले कट के, दूसरा क्लैरिटी, तीसरा कलर, ठीक है। यहाँ पे चेक कीजिएगा आप, ये लें जी, और मैं आइडियल के कट में जाता हूँ, एस वन में जाता हूँ and here we have this thing, ठीक है। आपको पता है आप इवन दो एच के ऊपर आके ना इसको लिंक भी दे सकते हैं, हाइपर लिंक, आप इस पर क्लिक करें वो लिंक ओपन हो जाए। सो, यहाँ पे सिर्फ आपको थोड़ा सा सोचना है कि मैं क्या करना चाहता हूँ इस प्लॉट के साथ, और आप अच्छा खासा काम कर सकते हैं। एंड अगर मैं प्राइस के अलावा कुछ और वैल्यू भी देना चाहूँ, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे प्राइस कॉमा कैरेट देना चाहूँ, मैं इसको रन करता हूँ, एरर, लेट्स सी क्या एरर है, should have the same length, okay. यहाँ पे कैरेट की जो वैल्यूज़ हैं उसकी लेंथ डिफरेंट है, इस वजह से ये काम नहीं करेगा, वरना इशू होगा। सो, हो क्या रहा है हमारे पास, वैल्यू सिर्फ एक ही आएंगी हमारे पास अभी फ़िलहाल के लिए, और इसके थ्रू हम अगर इसको चला के देखें तो हमारे पास एट द एंड काम चल रहा है। पाथ से हमारे पास वैल्यूज़ भी हैं। Let me try another thing, values no, length ख़राब हो जाएगी। यस, मैं बताता हूँ ये क्यों हो रहा है, अभी ज़रा गौर कीजिएगा। यहाँ पे मैं क्लिक करके वापस गया, यहाँ पे मैं क्लिक करके वापस गया, ये मेरे पास चार चीज़ें हैं। प्रीमियम में जो प्राइस की वैल्यूज़ कैटेगरीज वाइज डिवाइडेड हैं उनका साइज़ बता रही हैं। अगर आप गौर करें तो ये वो चीज़ें हमारे पास आ रही हैं। अगर आप गौर करें, मैं प्रीमियम पे क्लिक करता हूँ, इसकी टोटल प्राइस का साइज़ आ रहा है मेरे पास। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँ ना, you will see it in a nice way. ये प्लॉट है, यहाँ पे चेक कीजिएगा, ये प्रीमियम है, प्राइस इसकी टोटल होके आ रही है, यानी कि पूरे का पूरा सन का जो ये वाला पार्ट है it's based on the price. So अगर दो होंगी तो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, इस वजह से नहीं चल रहा। फेयर की टोटल प्राइस कितनी है, सात सौ तिरानवे हज़ार। प्रीमियम की सबसे ज़्यादा प्राइस है विच इज़ छः मिलियन। आइडियल की उससे ज़्यादा हो सकती है ऑफ कोर्स सेवन मिलियन, फिर वेरी गुड है, यानी कि ideal, premium, very good, good and fair. Ideal में जाके मुझे अगर पता करना हो कि किस एक स्पेसिफिक पॉइंट की ज़्यादा वैल्यू है, so I can see this thing, जिसका साइज बड़ा है या जिसकी प्राइस ज़्यादा आ रही है, ठीक है। So this is how the sunburst chart work. और इसके मज़े की बात आपको मैंने जैसे पहले बताया कि अगर आप इस सनबर्स्ट चार्ट को बनाते हैं और इसको अच्छे तरीके से शो करवाते हैं, believe me you can do a lot of things. अब यहाँ पे मैं काम करने वाला हूँ, मैं इस प्लॉट को कॉपी करता हूँ, थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, यहाँ पे इसी प्लॉट को मैं इस तरीके से रन करता हूँ, एंटर करता हूँ, एंड यहाँ से save plot as H T M L. देखिएगा एच टी एम एल में इसे सेव करता हूँ, figure dot write H T M L, और आपने सिर्फ इतनी सी बात करनी है, सनबर्स्ट चार्ट को राइट कर दो, ठीक है। क्योंकि मैं इसको एक सेपरेट फोल्डर के अंदर सेव करूंगा बिकॉज ऑफ द हायरार्की जो हमने मेंटेन की हुई है। न्यू फोल्डर बनाता हूँ जीरो थ्री प्लॉट ली, ठीक है, जीरो थ्री अंडरस्कोर प्लॉटली के अंदर इसको मैं सेव करूंगा। So I will give a path zero three underscore Plotly forward slash sunburst H T M L, मैं इसे रन करता हूँ and this is saved as H T M L. और अगर आप वेबसाइट चलाते हैं ना तो ये एच टी एम एल की फाइल सिर्फ अपलोड कर दें, वो ऑटोमेटिकली आपकी वेबसाइट पे प्रिंट होगा। और ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये है ना प्लॉट, ये ले एच टी एम एल आ गई and even faster than the one जो हमने बनाई थी।
ठीक है, यानी कि ये वो वाली फाइल है जो गूगल क्रोम में ओपन हो जाएगी। और ये एच टी एम एल का कोड जो है, अगर आपको नहीं पता तो ये कोड होता है basically, and that is viewable here. ये है जी एच टी एम एल का कोड जो इससे बना है, ये सारे का सारा। आप इसको कॉपी पेस्ट करके अपनी वेबसाइट पे भी डाल सकते हैं या एच टी एम एल की फाइल को भी डाल सकते हैं, then it will show off there, show up there. ये था ये पी एल टी को, सॉरी Plotly को एच टी एम एल में सेव करना। फिर आप इसी को save as P N G with high D P I. आप इसको P fig dot write image, उसी के अंदर हम सनबर्स्ट चार्ट को सेव करते हैं। स्केल वन टू थ्री होते हैं, सो वन टू थ्री की बेस पे आप स्केल करते हैं। इसके तीन स्केल होते हैं, अगर आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन में जाएंगे तो उसकी बेस पे इसकी डी पी आई डिसाइडेड होती है। मैं इसको रन करता हूँ, usually it will, it will not work. उसकी रीज़न क्या है, आपको इंजन्स चाहिए होती हैं फिगर्स को राइट करने के लिए। Let's see and here we go. यहाँ पे हमारे पास एरर आ गई, क्यों? You need to import this PO library from Plotly, import plotly dot I O as P O, P I O. So मैं इसको सेव करता हूँ यहाँ से ऐसे, इंपोर्ट ऐसे, इसको रन करता हूँ। Again something errors, something is coming as yes I knew it. इस वजह से मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आपको क्लाइडो इंजन इंस्टॉल करना पड़ेगा, pip install minus u clido, ठीक है। इसको आप यहाँ पे भी कर सकते हैं और इधर मैं इसी एक, अगर पहले से तो ये अपडेट हो जाएगा, क्लाइडो इंजन है। ये क्लाइडो इंजन क्या है बेसिकली, ये आपकी इमेजेस को सेव करने में हेल्प करता है, ठीक है। जो आपके सामने प्रिंट हो रहा है उसको हाई क्वालिटी में सेव करेगा। लेट्स सी, हमारे पास ये इंस्टॉल हो गया, लेकिन क्लाइडो इंजन नहीं आया। क्या रीज़न हो सकती है, कोई बता सकता है? Restart the kernel. अब सभी को रन करना पड़ेगा, it will take some time, bear with me. और आप जब रन कर रहे हो, गो टू पे क्लिक करें, या ये छोटा सा कर्सर यहाँ पे घूम रहा होता है नीचे को, चेक करें, ये जहाँ जहाँ से रन हो रहा है ना वहाँ वहाँ से आगे आ रहा है। लें जनाब, आपकी फिगर भी सेव हो गई है। एंड हियर वी गो, ठीक हो गया जी। पीएनजी भी सेव करने आ गई आपको, आपको ये भी सेव करने आ गया कि इंजन्स कैसे काम करते हैं। इंजन्स का मतलब होता है वो इसी चीज़ को रीड करेगा, राइट करेगा पीएनजी में। अब एक और काम करते हैं, सेव एज एसवीजी।
सेम वही चीज़ है, इसको राइट इमेज एस वी जी करते हैं, एरर आएगा तो देखते हैं, नहीं आता तो दैट्स गुड, नहीं आया एंड here we go, ठीक है, एस वी जी भी आ गई। पी डी एफ करना तो सेम वही चीज़ है, again save as P D F and here we go. Kalido engine जो है ये मेरे ख्याल से सभी के लिए बेस्ट है। अब जिसको एरर आई और वो परेशान हो गया भाई, उसका मैं कुछ नहीं कर सकता। सो यू शुड नो कि किस तरीके से एरर्स को हैंडल किया जाता है। अभी Plotly से आपको वो वाली फिगर्स मैंने सिर्फ बना के दिखाई हैं which are kind of important, and believe me there are many people जो Plotly को सही तरीके से यूज़ नहीं करते इसके पोटेंशियल पे। मैं तो आपको Seaborn से कायल करवा के बैठा हुआ था कि इसको अच्छे से यूज़ करें। जस्ट इमेजिन नाउ Plotly आ गई है, Plotly से आप इसको और भी अच्छे से अपनी फिगर्स को बना के सेव कर सकते हैं, एच टी एम एल में सेव कर सकते हैं। एच टी एम एल को आप अपनी वेबसाइट्स या किसी एक स्टैटिक पेजेस होते हैं, गिटहब पे अगर आप जाएँ ना आपको मिलता है एक स्टैटिक पेज, आप वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। अगले लेक्चर्स में मैं आपको ये दिखाऊंगा विच वाज टुडेज़ प्लान, लेकिन मैंने कोशिश की कि चलें नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊं। वो ये है कि आप एक डैशबोर्ड कैसे प्रिपेयर करते हैं यूजिंग Plotly डैशबोर्ड, ठीक है। And there are many other plots जो एक वीडियो के अंदर आएंगे, and then you will see कि Plotly के अंदर अभी और प्लॉट्स बाकी हैं। यहाँ तक के लिए इतना ही। अगर आपको अभी समझ आ गया तो दैट्स ग्रेट। अगर आपका कोई क्वेश्चन है write down in the chat और कमेंट सेक्शन, एंड इस सारी चीज़ों को पहले प्रैक्टिस करें, फिर आप आगे मूव कीजिएगा अगले लेक्चर्स की तरफ। अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि मार्जिनल प्लॉट्स कैसे बनाए जाते हैं यूजिंग Plotly। स्क्रीन आपके सामने मैं शेयर करता हूँ। यहाँ पे हमने जो हमारे पास फोर Plotly Masterclass के अंदर जो नोटबुक है, इसी के अंदर मैंने ये सबसे पहले कर्नल साहब सेलेक्ट करने के बाद ये मैंने कोड रन किया, जिससे मेरी सारी की सारी लाइब्रेरीज जो पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको बताई हैं वो यहाँ पे पहले हम इंपोर्ट करेंगे। जैसे इंपोर्ट होंगी हम वार्निंग्स को स्टॉप करेंगे यूजिंग दिस कमांड, और यहाँ से हम अपना डेटा जो है उसका सैम्पल ले लेंगे डी एफ का। अब मैं सबसे नीचे जाता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद हम देखेंगे मार्जिनल प्लॉट्स कैसे बनते हैं, ठीक है। और बाकी प्लॉट्स जो हमने पहले देख लिए थे, यहाँ पे हम बनाएंगे मार्जिनल प्लॉट्स यूजिंग Plotly। और इन प्लॉट्स के अंदर जो है हमारे पास जो काम है वो बहुत ही ईजी रहेगा, क्योंकि हमने पिछले प्लॉट्स जो हैं वो बना के देख लिए। तो मैं यहाँ पे इसको कोड सेल का नाम देता हूँ और यहाँ पे हम मार्जिनल प्लॉट बनाते हैं। सो मैं यहाँ पे बनाऊँगा scatter plot with marginal histograms, ठीक है। हम स्कैटर प्लॉट बनाएंगे, figure is equal to P X dot scatter रख लेंगे, एक्स और वाई एक्सिस हमने दे दिया यहाँ पे। देने के बाद मार्जिनल अंडरस्कोर एक्स की कमांड देंगे, वो हिस्टोग्राम बन जाएगा इन दोनों का ही, ठीक है। और वाई देंगे तो वाई पे वाई का हिस्टोग्राम बन जाएगा, ये जैसे एक्स पे एक्स का, वाई पे वाई का, और हमारे पास कुछ इस तरीके से एक फिगर बन जाएगी, समथिंग लाइक दिस। और ये फिगर जो है ये मार्जिनल है, ये जैसे एक प्लॉट है हमारे पास स्कैटर प्लॉट, और यहाँ पे अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास कैरेट का मार्जिनल प्लॉट है क्योंकि कैरेट एक्स एक्सिस पे है तो इसकी दूसरी साइड पे एक्स एक्सिस का मार्जिन है और प्राइस का यहाँ पे हमारे पास वाई एक्सिस पे है, तो इस वजह से यहाँ पे इसका मार्जिन आ गया हमारे पास। अगर मार्जिन ना हो तो हम क्या कर सकते हैं, इसको अगर मैं कमेंट आउट करूँ, यहाँ पे मैं इसको रन करता हूँ, यू विल सी नाउ कि हमारे पास अब मार्जिन के बगैर ये प्लॉट है। अब जैसे ही मैं मार्जिन एक्स का दूंगा तो एक्स एक्सिस के ऊपर सेम उसके ऊपर यहाँ पे मार्जिनल प्लॉट बन जाएगा और वाई एक्सिस का दूंगा तो हमारे पास मार्जिनल वाई बन जाएगा। And this is very important with scatter plot. ये मार्जिनल प्लॉट जो हैं ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करते हैं when you are making, uh, some kind of efficient plotting. अब यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, हम और भी किस्म के मार्जिनल प्लॉट्स जो हैं वो बना के देखते हैं। यहाँ पे मैं इनको ऐसे ही पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद हमने अब क्या करना है, यहाँ पे हिस्टोग्राम के बजाय बॉक्स प्लॉट लिख देना है, सिंपल। ये यहाँ पे देखिएगा बॉक्स प्लॉट, जैसे मैंने ये लिखा, मैं इसको रन करता हूँ, यू विल सी कि हमारे पास यहाँ पे बॉक्स प्लॉट बनना चाहिए था, बट हमारे पास आ गई है एरर। उसकी रीज़न क्या है, क्योंकि जब भी हम कोई प्लॉट बनाते हैं, बॉक्स प्लॉट ख़ास तौर पे, तो उसके लिए हमें जैसे हिस्टोग्राम लिखा था, यहाँ पे कमांड का पता होना चाहिए। तो मार्जिनल एक्स ये बोलता है कि सिर्फ आप बॉक्स लिखते हैं, दैट्स इनफ, अब आपके पास एरर नहीं आएगी, ठीक है। यानी कि मार्जिन पे एक बॉक्स बनेगा, प्लॉट नहीं है ये, this is just a box, ठीक है। बॉक्स प्लॉट क्या होता है, जिसके एक्स एक्सिस भी हो वाई एक्सिस भी हो। हमने क्योंकि कैरेट के अगेंस्ट इसकी जो पूरी की पूरी डिस्ट्रीब्यूशन ड्रॉ की है, यहाँ पे इसके अगेंस्ट की है, तो इस वजह से इसका मार्जिन जो है हमारे पास सिर्फ बॉक्स होगा। इसी तरीके से आप इसी मार्जिन को और भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसी को सिलेक्ट करता हूँ, कॉपी करता हूँ, नीचे आते हैं, यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ, बॉक्स की बजाय वॉयलिन मैं यहाँ पे लिखता हूँ और यहाँ पे भी वॉयलिन लिखता हूँ, तो ये हमारे पास इसका वॉयलिन बन जाएगा साइडों पे, ठीक है। अब एक और चीज़ देखिएगा, हम दो डिफरेंट किस्म के भी मार्जिन्स बना सकते हैं। एक को मैं बॉक्स बोल देता हूँ, दूसरे को हिस्टोग्राम बोल देता हूँ। अब देखिएगा हमारे पास जो मार्जिन है, एक हिस्टोग्राम है, एक बॉक्स है। और अगर आप चाहते हैं इसको मल्टीपल और तरीक़ों से भी देखना तो एक को बॉक्स रख लेते हैं और दूसरे को हम वॉयलिन कह देते हैं, ठीक है। सो वॉयलिन प्लॉट जो होता है वो मार्जिन पे आ गया और यहाँ पे हमारे पास बॉक्स आ गया। जिस बात का आपने ख्याल रखना है वो ये कि ये दोनों न्यूमेरिक हैं और न्यूमेरिक पे वो प्लॉट बनना ज़रूरी है। अगर न्यूमेरिक डेटा पे वो प्लॉट नहीं बनता then it will be hard for us. अब आप इसमें एक और खूबसूरती देखिएगा, इसी मार्जिन प्लॉट को हम थोड़ा सा एडवांस करते हैं। यहाँ पे देखिएगा मैंने सिर्फ और सिर्फ इस प्लॉट में कलर का आर्गूमेंट ऐड करना है and that's it, here you go. अब देखिएगा आपका प्लॉट कितना ज़बरदस्त बना है। यहाँ पे भी सारे के सारे यहाँ पे जितने भी हमारे पास ऑप्शंस हैं वो ऑन है। जैसे मैं एक को ऑफ करूँगा पूरे के पूरे प्लॉट में से वो चीज़ ऑफ हो जाएगी। So you can literally see कि हमारे पास जो डेटा है वो किस तरीके से आ रहा है and how we can show the data like this. तो ये हमारे पास मल्टीपल कलर्स का जो है वो मार्जिनल प्लॉट एक बन गया, which is a nice thing. और इसके अलावा आप और भी काम एक कर सकते हैं। मार्जिन के अलावा आप यहाँ पे ये मैंने मार्जिन लगाया और मार्जिन के अंदर चीज़ें ऐड की हैं। आप देखिएगा मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। करने के बाद मैं यहाँ पे फेसेट कॉल क्लैरिटी दे देता हूँ। अब हमारे पास carat price and cut and clarity चार कॉलम आ गए। अब देखिएगा यहाँ पे अब क्लैरिटी जो है वो कॉलम में आ गई, यानी कि क्लैरिटी की वन पहली value V S one, S, S twelve, V S two, V V S two, ये सारी क्लैरिटी की जो ऑप्शन थी वो हमारे पास ऐसे आ गई। तो हमारे पास मार्जिन अब सिर्फ और सिर्फ एक्स एक्सिस के अगेंस्ट है। वाई पे क्यों नहीं आ रहा? Because we just gave the value for facet column, ठीक है। जैसे मैं इसको फेसेट रो दूंगा, something like this, facet row, हमारे पास कलर आ गया, तो हमारे पास colour, clarity, carat, price and cut, पांच वेरिएबल एक ही प्लॉट के अंदर है, and the plot will look like this. अब आप चेक करें, आपके पास यहाँ पे एक्स एक्सिस में भी स्पेस है, वाई एक्सिस के अंदर भी है, लेकिन एक इशू है यहाँ पे हमारे पास जो फिगर का साइज़ है वो बहुत ही डिफरेंट किस्म का है, इस वजह से फिगर का साइज़ चेंज करते हैं, फिगर साइज़, और उसके लिए हम फिगर की अपडेट करेंगे लेआउट, और हमें इसकी हाइट को बारह सौ कर देता हूँ ताकि इसकी हाइट ज़्यादा हो जाए। मैं इसको रन करता हूँ, यहाँ पे देखिएगा अब प्लॉट की हाइट जो है वो ज़्यादा होगी, जिससे हर एक चीज़ क्लियरली हमें नज़र आ रही है। यहाँ पे हमारे पास ऊपर से नीचे तक क्लैरिटी है, लेफ्ट लेफ्ट से राइट हमारे पास प्राइस है, और यहाँ पे हर एक कॉलम जो है हमारा ई, डी, एच और बाकी चीज़ें हमारे पास जो डिफरेंट अदर रो की बेस पे हमने, अ, अ, जो इंडेक्सिंग की है वो आ गई। कट हमारे पास कलर है, ठीक है। So this is how you can view multiple dimensions, carat, price, और यहाँ पे हमने कट, क्लैरिटी, कलर, ये सारे के सारे कॉलम्स यहाँ पे रखे हैं। एंड ऑफ कोर्स अगर आप प्राइस को देखें तो डी की प्राइस का यहाँ पे हमारे पास क्यों नहीं मार्जिन प्लॉट आ रहा है, उसकी रीज़न ये है कि हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है, कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं, तो ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन हमारे पास बन जाएगी। So this is how you can facet colour different things margin के साथ। पीछे देखेंगे तो आपके पास यहाँ पे ये मार्जिन आ रहा है, जैसे मैंने इसको फेसेट किया, मैं एक फेसेट को रोकता हूँ तो आप देखिएगा कि हमारे पास जो मार्जिन है एक साइड पे आ रहे हैं, अगर आप गौर करें, सही है, सबसे ऊपर मार्जिन आ रहे हैं, and then we have data like this, ठीक है। So this is how you can play with the data. अब मैं यहाँ से मार्जिन जो है वो रिमूव हो जाएंगे दोनों, जैसे मैं इसको डबल फेसेट के अंदर लेके जाऊँगा, ठीक है। सो, ये था जी हमारे पास मार्जिनल प्लॉट। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं समझने, क्यों? क्योंकि आपके पास जब डेटा मल्टीपल डायमेंशन का होता है तो उसमें से जब आउटलायर्स आपने रिमूव करने होते हैं, देन आपको मार्जिनल प्लॉट्स हेल्प करते हैं to find the outliers on a specific column base. Video पसंद आई है लाइक करें, सब्सक्राइब कर दें यूट्यूब चैनल को, and share with your friends. See you in the next one. Animated plot आपने देखे होंगे कि कभी कभार जब आप प्लॉट बनाते हैं तो वो एनिमेशन के अंदर भी चले जाते हैं। उस एनिमेशन को जिफ के अंदर, यानी कि वीडियो या जिफ जो एक एनिमेटेड ग्राफ के थ्रू एक तीन से चार सेकंड की वीडियो होती है, फ्रेम्स चलते हैं, वैसे सेव करना, प्लस एनिमेटेड प्लॉट यानी कि वीडियो प्लॉट कैसे बनाए जाते हैं, इस लेक्चर में हम यही देखने वाले हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे हमारी जो अगली हेडिंग है दैट इज़ वीडियो प्लॉट्स, या मैं इसको एनिमेटेड प्लॉट्स भी कह देता हूँ। इस, इसके अंदर हम ये वाली चीज़ देखने वाले हैं। यहाँ पे मैं इसको वाई कर देता हूँ। सेम कोई भी प्लॉट लेके आप उसको एनिमेशन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बनाता हूँ स्कैटर प्लॉट।
और इस स्कैटर प्लॉट को जैसे मैं बनाऊंगा तो ये मेरे पास Plotly के थ्रू ये सारा डेटा आ जाएगा। And of course you should know कि जब भी आपने कोई भी प्लॉट बनाना है आपके पास डेटा होना ज़रूरी है और बाकी काम होना ज़रूरी है। उसके लिए मैंने सबसे पहले इसको रन करता हूँ। ये हमारी सारी की सारी लाइब्रेरीज हैं जो हमें चाहिए Python के अंदर। इससे मैं वार्निंग्स को रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से मैं डेटा जो है हमारे पास डायमंड्स का मौजूद है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप डेटा देख सकते हैं। उस डेटा के ऊपर हम काम करने वाले हैं। डेटा को मैंने सैंपल करके स्मॉल कर लिया, यानी कि तिरपन सौ चौरानवे, पाँच हज़ार तीन सौ चौरानवे रोज़ हमने ली हैं तिरपन हज़ार नौ सौ चालीस में से सैंपल करने के बाद। जैसे हमारे पास डेटा आ गया, मैं सबसे नीचे जाता हूँ। जाने के बाद अब हमारे पास डेटा जो है वो यहाँ पे हमने दिया, एक्स एक्सिस पे कैरेट दे दिया, वाई पे हमने प्राइस दे दी एंड कलर हमने दे दिया कट। ठीक है, कैरेट प्राइस एंड हमारे पास कट। यहाँ पे इसको मैं रन करता हूँ, ये हमारे पास प्लॉट एक बन गया कैरेट प्राइस एंड कट का। लेकिन अगर आप देखें यहाँ पे एक और कॉलम अगर मैं दूँ जिसका नाम है साइज़, और साइज़ की बेस पे प्राइस कर दूँ, यू विल सी कि ये वाला प्लॉट जो है अब कुछ इस तरीके से साइज़ उसका डिफरेंट हो गया, समथिंग लाइक दिस। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, then you can easily, uh, see that. इसको मैं थोड़ा सा जूम अप करता हूँ। अब देखें आपके पास ये प्लॉट है और साइज़ है। What if we can animate this thing? ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, इसको एनिमेट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं इसको कलर की बजाय यहीं पे इसको मैं कह देता हूँ एनिमेशन फ्रेम, कट की बेस पे। ठीक है, animation frame is equal to cut, cut की बेस पे इसको एनिमेट करो। अब देखिएगा यहाँ पे हमारे पास जो कलर था वो मैंने रिमूव कर दिया, और अदरवाइज अगर आप चाहते हैं कि कलर हमारे पास रहे, you can also keep that. यहाँ पे आप लिखें animation frame is equal to cut, तो ये इस तरीके से बन जाएगा। जैसे आपने इस प्लॉट को बनाया, आपके सामने प्ले हेड आ गया और इस प्ले हेड पे ये पांच फ्रेम चलेंगे, एक प्रीमियम का, दूसरा वेरी गुड, तीसरा आइडियल, चौथा फेयर, पांचवा गुड। मैं इसको रन करता हूँ, it will look like this. ये चेक करें, हर एक का डिफरेंट कलर है। ठीक है, ये सही है। सो ये Plotly के अंदर आप एनिमेटेड प्लॉट्स बना सकते हैं। सो ये हमारे पास पांच डिफरेंट कलर्स के अंदर कौन सी चेंजेस आ रही हैं, हमने इसको एनिमेटेड प्लॉट के अंदर यहाँ पे बना लिया। लेकिन एनिमेटेड प्लॉट के अंदर आप एक और काम भी कर सकते हैं, वो क्या है, यहाँ पे हमारे पास कैरेट, प्राइस, कट, प्राइस, ये चार, दो ही कॉलम आ रहे हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसको, आ, हम क्या कर सकते हैं, फेसेट कॉलम भी दे सकते हैं क्लैरिटी की बेस पे। ठीक है, फेसेट कॉलम मैंने क्लैरिटी की बेस पे दिया। अब देखिएगा क्या होगा, हमारे पास ये पांच डिफरेंट डेटा, छः दो चार छः आठ, दो चार छः आठ, आठ डिफरेंट डेटा सेट्स हैं और ये सारे के सारे ऐसे मूव करेंगे फ्रेम की बेस पे, जैसे अलादीन के चिराग से नहीं वो जिन निकलता था, सेम वही चीज़। तो अगर आप चेक करें यहाँ पे डेटा मौजूद नहीं है, so it will be, uh, empty, लेकिन अदर साइड पे हमारे पास डेटा मौजूद है। इसी को आप फेसेट कॉलम को अगर कलर की बेस पे, जो डेटा का कॉलम है कलर, उसकी बेस पे करना चाहें तो ये आपके पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा जिसमें सभी के पास डेटा है। तो हम इसको रन करते हैं and it will look like this. तो ये हमारे पास एनिमेशन इस तरीके से सेट हो जाती है। अब हम और क्या कर सकते हैं, इसी एनिमेशन के अंदर हम डिफरेंट किस्म का जो है, अ, हम डेटा भी दे सकते हैं और फेसेट कॉलम्स को और भी अच्छे तरीके से हम देख सकते हैं कि कैसे हमने उसे चेंज करना है। से फॉर एग्जांपल समबडी वांट्स के, अ, यहाँ पे फेसेट कॉलम हमने दे दिया, फेसेट रो भी दो भाई, तो हम एक पूरा मैट्रिक्स बनाते हैं। मैंने इसमें क्लैरिटी का जो है वो रो भी दे दिया, तो हमारे पास cut, clarity, colour, carat and price, ये सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं। अब ये थोड़ा सा कंजस्टेड है, इसका साइज़ हम चेंज करेंगे जैसे पिछले लेक्चर में हमने किया था। साइज़ को हम चेंज करेंगे, इसको ट्रेसेस को, बल्कि साइज़ ऑफ फिगर ये हम चेंज करेंगे और फिगर डॉट अपडेट लेआउट के अंदर हाइट जो है हमने बारह सौ कर देनी है क्योंकि इसको थोड़ा सा, अ, हमने फैला के दिखाना है, और इसको मैं कर देता हूँ थाउजेंड। मैं रन करता हूँ, नाउ यू विल सी कि थोड़ा सा लंबूतरा प्लॉट आएगा and you can actually see कि किस किस जगह पे क्या चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे चेक करें। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ और यहाँ पे ये प्लॉट आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। इसकी हाइट थोड़ी सी मैं कम कर देता हूँ, बारह सौ की बजाय मैं इसको हज़ार कर देता हूँ और इसको भी हज़ार करता हूँ। लेट्स सी, ये प्लॉट हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया। अब इसको आप जब प्ले करेंगे ना तो सारे के सारे फ्रेम्स प्ले होंगे, सारे के सारे फ्रेम्स। ठीक है, इट डिपेंड्स कि आपके पास कितना जो ग्राफिक कार्ड है या आपका सिस्टम कितना सपोर्ट करता है, अदरवाइज ये अक्सर औकात रुक भी जाता है, समथिंग लाइक दिस। और इसका हल ये है इस एनिमेशन प्लॉट का कि या तो आप इसे सेव कर लें एज एच टी एम एल, तो मैं यहीं पे लिखता हूँ सेव एज एच टी एम एल। जैसे मैं इसे सेव करूँगा तो ये मेरे पास डायमंड प्राइस कैरेट, इसको मैं बोलता हूँ एनिमेटेड, और ये एच टी एम एल के अंदर सेव हो जाएगा Plotly के तीन नंबर फोल्डर के अंदर। तो मैं इसे रन करता हूँ एंड जब ये टिक का निशान आएगा इट्स सेव। मैं वापस जाता हूँ, हमारे पास ये डेटा विजुअलाइजेशन में तीन Plotly के अंदर ये हमारे पास डायमंड प्राइस कैरेट एनिमेटेड आ गया। इसको मैं ओपन करता हूँ तो ये मेरे पास ऑटोमेटिकली, ये देखें ये एनिमेशन चल रही है क्योंकि ये एच टी एम एल फाइल है। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो डेटा है डिफरेंट डेटा पॉइंट्स का वो इस तरीके से चल रहा है। अगर आपको ये नहीं पसंद, आप इसमें से जो फेसेट रो है इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ। अब प्लॉट की शक्ल देखिएगा, it will be totally different. मैं यहाँ पे जाके डायमंड प्राइस कैरेट को दोबारा से एच टी एम एल को रन करता हूँ। नाउ इट्स लाइक दिस। थोड़ा सा ज़्यादा लंबा प्लॉट है तो इसको मैं और छोटा करता हूँ। यहाँ से थाउजेंड बाई थाउजेंड की बजाय इसको एट हंड्रेड एंड बाय विड्थ जो है इसकी रख लेते हैं सिक्स हंड्रेड, एट हंड्रेड बाई सिक्स हंड्रेड। मैं इसको रन करता हूँ and now this plot is still kind of ज़्यादा वाला छोटा प्लॉट, तो मैं इसको एट हंड्रेड बाई थाउजेंड करता हूँ। Let's see, now it's bit nice, eight hundred is still more, तो मैं इसको फोर हंड्रेड कर लेता हूँ हाइट इसकी।
Now it, it looks better. अब ये देखिएगा यहाँ पे एच टी एम एल जो मैं चलाऊँगा ना, दैट इज़ दिस वन, ये पहली दफ़ा खुद चलेगी, then you do it again, तो ये आपके पास हर किस्म का डेटा आ रहा है, ठीक है। और आप देख रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ पे कलर दिया हुआ है कट को, तो हमारे पास ये कट जो है वो गुड ही रह रहा है। लेकिन हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से लीजेंड की जो पोजीशन है वो सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अगर लिखूँ रिमूव लीजेंड टाइटल और रिमूव लीजेंड पोजीशन, तो आप क्या कर सकते हैं, अपडेट करने के बाद लीजेंड डिक्शनरी जो है वो आप डिफरेंट जगह पे भी लेके जा सकते हैं, वाई और एक्स पे, और इसको रिमूव भी कर सकते हैं using different argument. Let me see, remove legends from the plot, show legend false करना है हमने, फिगर अपडेट है, तो यहीं पे हम इसको भी ऐड कर सकते हैं, show show legend is equal to false. Let's see अगर ये हमारे पास रन करता है, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ या इसको बाद में देखेंगे कि ये इसके बगैर काम करता है कि नहीं। मेन फ्रेम में यहाँ पे नहीं काम किया, सो मैं इसको ऊपर लेके आता हूँ, show legend is equal to false. हाँ, this is not working, so I will just open up this one और इसको उठा के इस जगह पे मैं ले आता हूँ, ठीक है। So I will run this, तो ये हमारे पास एक प्लॉट आ गया एंड होपफुली लीजेंड अब नहीं होगा and legends are remove now. अब सारे का सारा काम कलर्स की बेस पे चल रहा है, ठीक हो गया। ये एक हमारे पास प्लॉट बन गया, लेकिन ये एच टी एम एल के अंदर सेव हुआ है। I need to save this as a video file, और उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस प्लॉट को एक अच्छे तरीके से सेव करना पड़ेगा और उसके लिए कुछ लाइब्रेरीज हमें दरकार है, हम अभी उस पर काम करते हैं। सबसे पहली चीज़, मैं एक कोड यहाँ पे लिखता हूँ, उस कोड को हम यहाँ पे प्रिंट करते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ save animated plot as video file, ठीक है। इसके अंदर हम देखेंगे कि वीडियो के अंदर आप कैसे स्टोर कर सकते हैं या जिफ के अंदर। मैं यहाँ पे इस कोड को पेस्ट करता हूँ, अब आपको कोड में समझाता हूँ, फिर हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहली चीज़, आपको ये वाला एक लाइब्रेरी चाहिए मूवी पाई की। ये क्या करती है, ये बेसिकली इमेजेस को जोड़ के आपकी मूवी बनाती है। तो मैं यहाँ पे conda activate data underscore analysis का जो हमारा कोंडा इन्वायरमेंट है इसे एक्टिवेट करता हूँ। एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पे पिप इंस्टॉल, यहाँ से मूवी पाई को मैंने इंस्टॉल करना है अपने उसी इन्वायरमेंट के अंदर जिसके अंदर ये सब कुछ चल रहा है। तो ये हमारे पास मूवी पाई की जो लाइब्रेरी है वो इंस्टॉल हो गई है and now it's working fine. मैं यहाँ से क्या करता हूँ, अब मेरे पास क्योंकि लाइब्रेरी आ गई है, मैं रीस्टार्ट करूँगा कर्नल साहब को।
कर्नल को मैंने रीस्टार्ट किया एंड इसका एक इमेज सीक्वेंस क्लिप है, इसकी बेस पे ही हम इसको रन करते हैं। मैं ये सारी की सारी लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट करता हूँ यहाँ पे, just to see if everything is working fine. अगर एरर आती हैं then we have to install something again. Everything is working fine, इसका मतलब है ये कोड चलेगा। मैं अब इतना मुझे समझ आ गई। फिर डायमंड का डेटा जो है वो Seaborn से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने पूरे का पूरा डेटा डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले चेक करेंगे कि अगर नल वैल्यूज़ हैं, क्यों अगर उसके अंदर नल वैल्यूज़ हैं तो हमें प्लॉटिंग से पहले ही उसको देखना पड़ेगा, वरना क्या होगा आपकी प्लॉटिंग जो है ख़राब होगी। ठीक है, क्योंकि नल वैल्यूज़ नहीं है तो इसको हम हमें पता चल जाएगा, अगर हैं तो हमारे पास एरर आ जाएगी, अदरवाइज़ इससे कोड आगे मूव कर जाएगा। फिर यहाँ पे create a dictionary to save frames, जितने भी प्लॉट हमारे पास इस एच टी एम एल की फाइल के अंदर बन रहे हैं, यानी कि प्रीमियम पे पहला, दूसरा वेरी गुड पे, तीसरा आइडियल पे, चौथा फेयर पे, पांचवा गुड पे, समथिंग लाइक दिस, 1 2 3 4 5, ये सारे के सारे as a separate file save होंगे और फिर उसकी वीडियो बनेगी। उसके लिए हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, एक फ्रेम की यहाँ पे एक फोल्डर बनेगा फ्रेम्स का। आप देखेंगे यहाँ पे एक फ्रेम्स का फोल्डर आएगा, ये ऑपरेटिंग सिस्टम लाइब्रेरी के थ्रू बनता है, ये जो इंपोर्ट ओ एस है ऑपरेटिंग सिस्टम की लाइब्रेरी है, इसके थ्रू बनेगा, ये बिल्ट इन Python की है। O S dot make directory frame directory exist okay then is true, यानी कि अगर नहीं है तो इस लाइब्रेरी को यूज़ करके फोल्डर बना दो। फोल्डर बन गया। फोल्डर बनाने के बाद extract unique values from cut, ये कट से यूनिक वैल्यूज़ लेगा। ठीक है, कट की यूनिक वैल्यूज़ कौन कौन सी हैं अगर आप गौर करें इस प्लॉट में, सो कट में प्रीमियम है, वेरी गुड है, आइडियल है, फेयर एंड गुड है, ये सारी की सारी यूनिक वैल्यूज़ यहाँ से लेगा। ठीक है, लेने के बाद फिर क्या करेगा, ये एक फॉर लूप चलाएगा, for I cut in enumerate unique cuts. इसका मतलब है कि ये प्लॉट्स बनाएगा कौन से, हर एक कट की वैल्यू पे एक स्कैटर प्लॉट बनेगा। ठीक है, फिर वो सेव हो जाएगा, यानी कि जितनी भी कट की वैल्यू है फॉर लूप के साथ वो सारे का सारा प्लॉट बनेगा। प्लॉट बनने के बाद वो ऑटोमेटिकली ये इसके अंदर सेव हो जाएगा एज फ्रेम। ठीक है, आपका जो फोल्डर बनेगा उसके अंदर ये सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद आप इसको जिफ में लेके जा सकते हैं। वो कैसे, आप सारे फ्रेम्स को ज्वाइन करेंगे और उसकी इमेज फाइल्स को फिर आप क्लिप के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। और उसके लिए ये वाली कमांड है। आप क्या करते हैं, जितने भी फ्रेम्स हैं उनको सॉर्ट करते हैं। सॉर्ट करने के बाद जो पहला फ्रेम था वो ऊपर आएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। फिर इससे आप उसको सेव कर लेते हैं सीक्वेंस को क्लिप के थ्रू, एनिमेटेड जिफ में भी एंड एनिमेटेड एम पी फोर के अंदर भी। यही नहीं, आप उसको एच डी फाइल के अंदर भी सेव कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे का सारा कोड मैंने आपको दिखाया। अब इसको रन करते हैं, अगर एरर आई तो उसको देखेंगे। मैंने इसे रन किया, रन करते साथ ही आप देख रहे हैं यहाँ पे फ्रेम्स का फोल्डर बना। फ्रेम के फोल्डर के अंदर आपकी इमेजेस अब सेव होंगी। सो इट्स वर्किंग. आपके पास थोड़ा सा टाइम लेगा ये, क्योंकि स्टार्ट है, डेटा को लोड कर रहा है, डेटा बहुत बड़ा है। जैसे ही आपके पास वो फोल्डर आया, ये देखें फ़ौरन से उसने बिल्ड की GIF file image dot image I O से, और बाद में आपके पास वीडियो इज़ रेडी एनिमेटेड में, जिफ भी रेडी और बाकी भी। ये है फ्रेम्स का फोल्डर, ये 0 1 2 3 4 5, ये एक प्लॉट हो गया। देखिएगा ये आपका दूसरा प्लॉट है, ये आपका तीसरा प्लॉट है, ये चौथा प्लॉट है, ये पांचवा प्लॉट है, ठीक है। सो हमने जो प्लॉट्स बनाए हैं वो कैसे हैं अभी आपको मैं दिखाता हूँ। ये आपकी जिफ फाइल है, ये देखें यहाँ पे ऊपर आपके पास कट आ रहा है और कलर आपने कलर को दिया है, कट को नहीं कलर दिया। तो इस दफ़ा आपका सिनेरियो थोड़ा सा डिफरेंट है, हर फ्रेम इस तरीके से चल रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ एनिमेटेड प्लॉट की फाइल। ये आपकी एम पी फोर, आप इसको चलाएंगे तो आपका प्लॉट ऐसे दो सेकंड के अंदर चलेगा, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। और ये मल्टीपल प्लॉट्स को इकट्ठा करके बनाया है। ये एच डी फाइल है, इसको आप चलाएंगे तो आपका प्लॉट सेम दो सेकंड के अंदर चलेगा and then you can save. तो ये आपके पास वीडियो के अंदर सेव हो गया। अब आप अगर गौर से देखें तो फ्रेम्स के अंदर, यहाँ पे फ्रेम्स के अंदर आपके पास एक दो तीन चार पाँच फ्रेम्स हैं। आप यही समझ लें कि इन सारी की सारी इमेजेस को आपने वीडियो में कन्वर्ट किया है। सो दीज आर फ्रेम्स, इनको सभी को पहले ये वाली चलाई, फिर उससे अगली, फिर उससे अगली, फिर उससे अगली। तो आपने बेसिकली इसको कुछ टाइम दे के फिर आगे चलाया। और वो टाइम कहाँ पे है, दैट टाइम इज़ हियर. ये फ्रेम्स पर सेकेंड जो है, अगर आप क्लिप के अंदर फ्रेम्स पर सेकंड सेट कर दें, जैसे ये वीडियो की फाइल है, मुझे दो फ्रेम्स पर सेकंड चाहिए, फ्रेम्स पर सेकंड यानी कि दो फ्रेम्स पर सेकंड, तो मेरे पास टोटल हैं पाँच फ्रेम, तो ये तकरीबन दो मिनट, दो सेकंड के अंदर चलेंगे। अगर मैं यहाँ पे एक फ्रेम पर सेकंड करता हूँ और यहाँ पे एच डी का भी एक फ्रेम पर सेकंड करता हूँ, नाउ यू विल सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ, अब आप देखिएगा क्या होता है, ज़रा गौर कीजिएगा। ये मेरे पास टाइम अब ज़्यादा लेगा, मेरे पास मूवीज़ बन गई, बाकी सब कुछ बन गया। अब देखिएगा मैं मूवी को चलाता हूँ, ये प्लॉट है मेरे पास तीन मेरे पास सेकंड के अंदर चल रहा है, ठीक है। अब तीन सेकंड के अंदर चल रहा है, पहले दो के अंदर चल रहा था, क्योंकि अब टाइम जो है वो ज़्यादा लग रहा है हर फ्रेम को आने के लिए, ठीक है। सो एक तो फ्रेम अपना फ्रेम पर सेकंड देखता है और सेकेंडली आपके पास ये कोडेक्स यूज़ होता है एक्स टू सिक्स फोर, जिसके थ्रू आपके पास अल्ट्रा फास्ट बिट रेट के साथ हाईएस्ट क्वालिटी की वीडियो बन जाती है। अच्छा, मैं नहीं चाहता कि ये वीडियोस यहाँ पे बने, एनिमेटेड प्लॉट जिफ वाला भी यहाँ पे बने और मेरी जो बाकी सारे फाइल्स हैं उनको ये ख़राब करें, तो मैं इनको यहाँ से रिमूव करता हूँ। अब यहाँ पे मैं पाथ वो देता हूँ, यहाँ पे फ्रेम्स है ना, सो मैं ज़ीरो थ्री अंडर स्कोर Plotly के अंदर इन्हें सेव करता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ zero three underscore Plotly slash animated, तो ये जितने भी एनिमेटेड हैं ये वहीं पे जाएंगे। सो ये मैंने तीन फाइलें सेव की हैं, मैं इसको दोबारा से रन करूँगा and you will see those being appeared here. तो यहाँ पे वो मेरे पास प्लॉट्स जो हैं वो ऑटोमेटिकली बन के आ जाएंगे, यानी कि वीडियो प्लॉट्स भी और जिफ का प्लॉट भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिफ भी आ गया मेरे पास, ये जो जिफ है, ठीक है, इसको मैं अगर ओपन करूँ, मेरे पास कोई ऐसा टूल होना ज़रूरी है जिसके अंदर ये रन करेगा, अदरवाइज़ अगर जिफ आप स्टैटिक के अंदर रन करेंगे it will not work. So इस वजह से मैंने यहाँ पे क्या किया है, एच डी प्लॉट भी बनाया, एनिमेटेड प्लॉट भी बनाया। मैं इसको ओपन करता हूँ, लेट्स सी अगर ये विंडोज़ के इस प्लेयर के अंदर ओपन होता है it will be like this, ठीक है। सो अक्सर औक़ात आप देखते हैं जो एनिमेटेड प्लॉट्स होते हैं those are made like this, and usually आपके एक्स एक्सिस पे टाइम होता है, तो टाइम सीरीज़ के डेटा के ऊपर ये बहुत ही कमाल के बनते हैं। And then you can save this code, और इस कोड के थ्रू आप एनिमेटेड प्लॉट्स जो हैं वो बना सकते हैं। ये कोड मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, and you can also see on my GitHub repo, जिसके ऊपर python ka chilla 2024 आपके सामने होगा। एंड aammar tufail जो है वो मेरी गिटहब रेपोजिटरी का नाम है। अगर आप यहाँ पे जाएँ गिटहब पे, गिटहब पे जाने के बाद ये मेरी प्रोफाइल है। अगर आप सॉरी योर प्रोफाइल पे, मेरी प्रोफाइल पे जाएंगे, रेपोजिटरीज, ये Python ka chilla है। यहाँ पे आपको कोड्स मिलेंगे सारे के सारे। आ, ये data visualization का कोड है और इस कोर्स के सारे के सारे कोड्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। एनिमेटेड प्लॉट्स बहुत ही कमाल बनते हैं और इससे आप मल्टीपल किस्म की रील्स भी बना सकते हैं, वीडियोस भी बना सकते हैं और आप डेटा को एक्सप्लेन करके अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पे। Believe me, people will love that. See you in the next one. Like share subscribe ज़रूर कर दें। इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि मल्टीपल और किस्म के Plotly के प्लॉट्स आप कैसे बना सकते हैं। And believe me, it's super easy to create these kind of plots. Let's jump into it. Screen आपके सामने हाजिर है। सबसे पहले मैंने क्या किया, ये सारी की सारी libraries Python के अंदर इंपोर्ट की हैं, वार्निंग्स को मैंने इग्नोर किया है और यहाँ से डायमंड्स का डेटा सेट जो डिस्क्रिप्शन लिंक लिंक जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है वहाँ पे आपको दिया गया है, वहाँ से आप लोड कर लें। लोड करने के बाद मैं नीचे आ जाता हूँ, मोर प्लॉट्स इन Plotly, और ये पूरे का पूरा कोड भी आपके पास आ जाएगा, आप किस तरीके से इस प्लॉट पे काम कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बना के दिखाता हूँ स्कैटर प्लॉट, और स्कैटर प्लॉट हमने पिछली दफ़ा भी बनाया था, लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा चेंज होगा स्कैटर प्लॉट, और उसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरीके से हमारा स्कैटर प्लॉट बन जाता है। ठीक है, ये हमारे पास स्कैटर प्लॉट है और आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड के ऊपर प्राइस की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा है। इस प्राइस की वैल्यू का अगर हमने लॉग स्केल लेना हो तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे हमारे पास जो लॉग स्केल है, मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ लॉग अंडरस्कोर वाई ट्रू। ठीक है, हम लॉग जो वाई का है उसे ट्रू कर देते हैं। मैं इसे रन करता हूँ तो ये मेरे पास वाई का लॉग आ गया, यानी कि लॉगरिथमिक रेशो आ गई है, जिससे क्या हुआ है हमारे पास मल्टीपल चीज़ों का लॉग आ गया। यहाँ पे जो स्केल है, जहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है, वहाँ पे हमारे पास लॉगरिथमिक रेशो जो है उनकी आ रही है, जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनका लॉग हमारे पास आ गया। दूसरा मैं log x is equal to true करता हूँ और अब आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारे पास स्कैटर प्लॉट के अंदर दोनों का लॉग आ गया, कैरेट का भी और बाकी उनका भी। अगर आप चाहें तो इसको चेंज भी कर सकते हैं, और अगर कलर्स का आर्गूमेंट हम यहाँ से निकाल दें देन यू विल सी कि आपके पास सिंपली ये वाला इस तरीके से प्लॉट रहता है। ठीक है, समथिंग लाइक दिस। तो आपका लॉग आ गया। अगर आप लॉग्स को दोनों को कमेंट आउट करते हैं यहाँ से, तो आप देखिएगा आपका प्लॉट कुछ इस तरीके से था।
जैसे आपने लॉग लिया तो ये दोनों साइडें श्रिंक हो जाती हैं, यानी कि बड़ी वैल्यूज़ और छोटी वैल्यूज़ दोनों का कंपैरिजन ईजी हो जाता है, नॉर्मलाइज हो जाता है data. And this is how you can see कि आपका डेटा जो है वो नॉर्मलाइज हो चुका है। ठीक है, एक तो ये चीज़ होगी। सेकंड आपके पास ये है कि जब भी आपको स्कैटर प्लॉट बनाते हैं यू कैन एक्चुअली डिफाइन कि एक्स और वाई की लिमिट, लिमिट लिमिट्स क्या होनी चाहिए। जैसे कि ये प्लॉट है, प्लॉट के अंदर अपडेट एक्स एक्सिस करेंगे, वाई एक्सिस करेंगे, आप यहाँ पे रेंजेस दे सकते हैं। जैसे कि अगर आप गौर करें यहाँ पे दोनों की रेंज बताई है कि ज़ीरो से पाँच तक एंड ज़ीरो से बीस हज़ार तक। अगर मैं चाहूँ ये बीस की बजाय मैं दस भी कर सकता हूँ, ये देखिएगा अब वाई एक्सिस पे सिर्फ वही डेटा आएगा जो दस हज़ार तक है। अगर मैं चाहूँ तो इसी डेटा को फर्दर अगर मैंने देखना है तो I have to just scroll down and scroll up to see the data, लेकिन जो मेन व्यू के अंदर है वो मेरे पास सिर्फ दस हज़ार तक रहेगा। इसी तरीके से ज़ीरो से फाइव तक है। So this is how you can also define the limits. ठीक है, इसको बोलते हैं एक्स लिमिट्स या वाई लिमिट्स। फिर इसके बाद हमारे पास जो अगला प्लॉट है that is called polar chart, और पोलर चार्ट के लिए आपने सिर्फ लाइन अंडरस्कोर पोलर को यूज़ करना होता है, आर की वैल्यू देनी होती है एंड थीटा की वैल्यू देनी होती है, एंड आपके पास जो प्लॉट है इट शुड बी देयर, क्यों नहीं बन रहा, लेट्स सी इसके अंदर एरर क्या आई है, लेट्स सी। मैं यहाँ पे डी एफ को दोबारा से डिफाइन कर ले तो मेरे ख्याल से डेटा के अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम है। S N S dot load data set diamonds, पूरे का पूरा डेटा लेते हैं। No, there is another error. By the way ये जो एरर आई है इसको मैं कैसे देख के रिमूव कर सकता हूँ? Can you please give me a solution in your assignments? Of course ये आपकी असाइनमेंट है, यहाँ पे रिजॉल्व दिस एरर। ठीक है, और ये पोलर प्लॉट कैसे बनेगा, you have to define that. Okay, then we have and heat map. Heat map जो है वो एनोटेशंस के साथ हम बना सकते हैं, ये मैंने पहले भी बना के दिखाया था। I will just go again. So यहाँ पे हमारे पास P X dot I M show आपने करना है, सेंटर में आपने कोरिलेशन का जो मैट्रिक्स हमारे पास आता था वो बना देना है, समथिंग लाइक दिस। ये इस तरीके से आपका कोरिलेशन मैट्रिक्स है। इसका डेटा दे के सिर्फ और सिर्फ आपने कलर्स दिए हैं, यानी कि ये इमेज Plotly जब शो करवाएगा it will show in a heat map. ठीक है, दैट्स वेरी सिंपल, राइट। तो इस तरीके से आप हीट मैप शो करवा सकते हैं। फिर आपके पास जो अगला प्लॉट है सन बर्स्ट प्लॉट होता है, जो मैंने आपको पिछले लेक्चर्स के अंदर भी दिखाया था, that is also counted as an advance plot, कि आप यहाँ पे ग्रुप्स बता देते हैं, वैल्यू जो प्रिंट करनी वो बता देते हैं, and then you have a plot like this. यहाँ पे मैं आइडियल पे क्लिक करता हूँ तो उसका मेरे पास डेटा आ जाएगा, आइडियल पे क्लिक करके मैं वापस भी जा सकता हूँ, वेरी गुड पे क्लिक करके वेरी गुड का डेटा आ जाएगा, so on and so forth. और इस तरीके से आपके पास सन बर्स्ट प्लॉट जो है वो बन जाता है। फिर आपके पास जो सब प्लॉट है आप वो भी बना सकते हैं यूजिंग Plotly, और उसके लिए ये मैंने सब प्लॉट के लिए बता दिया कि आप यहाँ पे बनाएंगे sub plots and then you will move forward. Error आपके पास क्यों आ रही है? Because you need to import the library जो सब प्लॉट के लिए ज़रूरी है, और उसके लिए हमें चाहिए होगा from plotly dot sub plots make sub plots, इसे इंपोर्ट करना है and now it will make sub plot. एक हमने जो बनाया है वो है जनाब स्कैटर प्लॉट और दूसरा हमारे पास बॉक्स प्लॉट है। ये दोनों प्लॉट्स हमारे पास यहाँ पे कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे। जैसे मैंने डेटा बड़े वाला लिया है ना, now it's making issues for my data set और मेरे पास जो सिस्टम है वो मुझे स्लो होता हुआ नज़र आ रहा है। तो इस वजह से मैं यहाँ पे इसका सैम्पल ले लूँगा। सैम्पल लेने के बाद मैं इसको इस तरीके से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। ये सैम्पल आ गया मेरे पास and now we have this plot, this plot and this sunburst plot and then we can create this plot. So ये हमारे पास कुछ इस तरीके से लास्ट प्लॉट तक प्लॉट्स जो हैं वो आ चुके हैं, ठीक है। Now it's is not a slow one क्योंकि रैम काफ़ी लेता है Plotly का जो लाइब्रेरी है Plotly की, तो इस वजह से हमारे पास कुछ इस तरीके से काम चल रहा है। फिर हमारे पास होते हैं जी डुअल एक्सिस प्लॉट। ये है dual axis plot. Dual axis plot कैसे बनता है? सब प्लॉट ही आपने बनाना है, ठीक है, और दोनों के डुअल एक्सिस देने हैं। डुअल एक्सिस क्या होता है पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे वाई एक्सिस भी है और आपके पास वाई एक्सिस वन है, वाई एक्सिस टू है। एक पे आपने डेप्थ ली है, दूसरे पे आपने प्राइस ली है। यहाँ पे कैरेट है, ठीक है। तो जो रेड पॉइंट है वो शो कर रहे हैं carat versus depth, blue point show कर रहे हैं कैरेट वर्सेस प्राइस। तो ये डबल एक्सिस प्लॉट इसे बोलते हैं। और यहाँ पे आप इसको बनाने के लिए सिंपली यहाँ पे जब आपने कोई भी एक्सिस बनाने है उसके साथ सेकेंडरी वाई दे देते हैं, ठीक है। सेकेंडरी वाई देने के बाद उसको आप यूज़ कर लेते हैं। तो इस कोड को गौर से देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। Then you have another plot which is called waterfall plot. इसको बनाने के लिए आप क्या करते हैं, कोई भी डेटा लेके उसको ग्रुप बाय करते हैं। ग्रुप बाय करने के बाद उसको सॉर्ट करते हैं। सॉर्ट करने के बाद ग्राफ ऑब्जेक्ट्स को यूज़ करते हुए आप नेम देते हैं, एक्स और वाई की कीमत देते हैं। And here we go, we have this kind of nice step by step waterfall plot which shows us के डेटा कितना है, फिर अगले में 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 कितना है। So this is how you can see कि आपका कट वाइज डेटा किस तरीके से सॉर्ट हो रहा है। And you have to take the mean for some kind of group, जिस ग्रुप को फिर आपने यहाँ पे एवरेज प्राइस के अंदर रखना है और यहाँ पे आपने दूसरी जो है वो प्राइस को रखना है, राइट। सो मीन की वैल्यू और बाकी वैल्यू हमारे पास यहाँ पे शो होती हैं। इस कोड को भी आप डिटेल में देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। फिर अगला प्लॉट हमारे पास है फनल प्लॉट।
ये फनल प्लॉट है। सिंपली आपने क्या करना है, आपके पास दो कॉलम्स हैं, यहाँ पे आपके पास क्लैरिटी का वैल्यू काउंट लेके आप क्लैरिटी का काउंट जो है उसे प्लॉट करेंगे, यानी एक्स पे काउंट, वाई पे आपके पास क्लैरिटी, और ये काउंट की बेस पे आपकी फनल बन जाएगी ऊपर से नीचे तक, जिसे कीफ भी बोला जाता है। सो हर क्लैरिटी की बेस पे डेटा जो है ऊपर से नीचे सॉर्ट करके आप प्रिंट कर देते हैं। सबसे ज़्यादा जिसका डेटा है अनटिल अनलेस सबसे कम जिसका डेटा है। और अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये वही चीज़ है जो हम वैल्यू काउंट जो है उसको देखते थे ना। अगर आप डी एफ क्लैरिटी की बेस पे इसका डॉट वैल्यू काउंट चेक करें, value count dot sort values, sort values करके असेंडिंग फॉल्स करें। So this is the data जिसे हमने प्लॉट किया, ये बारह सौ सतहत्तर से नीचे तक, और आप इसकी सिर्फ फनल बना रहे हैं, that's it, something like this. ठीक हो गया। फनल प्लॉट के बाद आपके पास अगला प्लॉट जो आता है वो है बुलेट चार्ट। ये बहुत आसान है, के पी आई मैट्रिक्स के लिए ये यूज़ होता है। अगर आप इसको देखें, ग्राफिक ऑब्जेक्ट है, सिर्फ प्राइस का मीन लिया है और वो बता दिया कि एवरेज प्राइस कितनी है। ठीक है, this is how you can say कि टोटल इतनी है, एवरेज प्राइस इतनी है, right. So this is how you can plot something. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसकी रेंज भी आपने बताई हुई है, गेज कहाँ तक आपने शो करना है, मैक्सिमम डी एफ की प्राइस कितनी है उसके तक, और गेज प्लस नंबर, ये दोनों मोड यहाँ पे शो होंगे ग्राफिक ऑब्जेक्ट में, और आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं। देन आपके पास आता है candle light chart, candle stick basically इसे बोला जाता है, कैंडल स्टिक चार्ट है। और आप इसको कैसे बनाते हैं, ग्राफिंग ऑब्जेक्ट के थ्रू ही। और ये प्लॉट अगर आप गौर से देखें तो आपके पास कुछ इस तरीके से होता है। आप यहाँ से इसकी रेंज सेलेक्ट कर लेते हैं सिंपल, ठीक है। और अगर आप गौर करें, अब आपके पास जो रेंज के अंदर कैंडल्स आ रही हैं, ये कैंडल स्टिक बनी हुई है, यानी कि जितना ज़्यादा डेटा होगा उतनी ज़्यादा कैंडल उसकी बन जाएगी, राइट। अगर आप डेटा को यहाँ से उठा के डेंस एरिया में लेके जाएंगे, यू विल सी कि उसकी कैंडल स्टिक वहाँ पे बन गई है। And then we have ternary, ternary plot, इसको देखते हैं, मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ। सो ये वाला जो प्लॉट है, टर्नरी प्लॉट है, ये आपको बेसिकली बताता है कि आपका डेटा जो है वो किस तरीके से तीन जगहों के दरमियान में समाया हुआ है। जैसे कैरेट, डेप्थ एंड टेबल, तीन कोने हैं ना, तो ट्राई एंगल की बेस पे इसको टर्नरी प्लॉट बोला जाता है। अगर मैं यहाँ पे D F is equal to S N S dot load data set करके सारे के सारे डेटा सेट को दिखाऊं, so it will be a big plot, something like this. और इस प्लॉट के अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से ये डेटा जो है वो शो होता है। ठीक है, यहाँ पे देखें, अब आपका जो डेटा है that will look like this, right. तो आप अपने पूरे डेटा को देख सकते हैं कि ज़्यादा क्लस्टर किस जगह पे बना है। एंड देन हमारे पास जो अगला प्लॉट है that is this stacked plot, stack area plot है। आप किसी चीज़ को ग्रुप बाय कर लें और उसका स्टैक बना दें, and this is how the stack plot will look like. Area chart के ऊपर स्टैकिंग हुई है, ठीक है। And then this is how, uh, you can make different kind of advance plots. ये सारे के सारा कोड आपको अवेलेबल होगा एंड डिस्क्रिप्शन में आप देखें, सिर्फ आपने वेरिएबल्स चेक करने हैं, वेरिएबल्स चेंज करने हैं, then it will be working fine for you. Hopefully आपको समझ आ गई होगी and see you in the next lecture. Like share subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ हम देखने वाले हैं वो है Plotly के साथ जियो मैप्स कैसे बनाए जाते हैं। और जियो मैप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है and within few lines of code आप इसे बना सकते हैं यूजिंग Plotly. कैसे, अभी मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। As you can see here कि इस तरह का प्लॉट हम बनाने वाले हैं और आपको मैं बताने वाला हूँ using the data set from World Bank, जो हमारे पिछले कोडिंग नाइट के अंदर भी हमने यूज़ किया था। So similar kind of data set हम फेच करेंगे और उस डेटा सेट के ऊपर हम Plotly से इस तरह का कोरोपैथ प्लेथ प्लॉट जो है वो बनाएंगे। ये प्लॉट क्या होता है, आपको पॉपुलेशन शो करवाता है डिफरेंट चीज़ों की, या आप मैप कर सकते हैं किसी भी चीज़ को ऑन गूगल मैप, या आप कह सकते हैं कि गूगल का जो अर्थ मैप होता है वैसे वाले मैप पे, या आप कह सकते हैं कि दुनिया का जो मैप है उस मैप के ऊपर कैसे आप इसको शो करवा सकते हैं। तो पहला काम हमने क्या करना होता है, सबसे पहले हमने ये वाली libraries जो है इन्हें इंपोर्ट करना है, pandas, numpy, matplotlib, seaborn, W B data, date and time and Plotly. ये चार में से सिर्फ ऊपर वाली मैं यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन ये तीन मैं इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि जब आप बड़ा प्रोजेक्ट करते हैं तो you need these libraries, ठीक है। सो इस वजह से मैं इसको हर दफ़ा मेरी प्रैक्टिस के अंदर है कि मैं इसको ऐड करता हूँ, जस्ट फॉर द फैक्ट कि जब भी मैं नोटबुक बनाऊँगा I will not only use one library और the other one but several libraries together. इस वजह से आप देखेंगे कि प्रैक्टिस के अंदर मैं इन्हें यूज़ करता हूँ। Of course you can remove these और आपका प्लॉट बन जाएगा, but it's totally up to you. W B data जो है ये वर्ल्ड बैंक के डेटा की एक ए पी आई के थ्रू आप इसे फेच करते हैं। डब्ल्यू बी डेटा एक Python पैकेज है जिसके थ्रू आप डेटा वर्ल्ड बैंक के डेटा सेट से लेके आते हैं। और वर्ल्ड बैंक का डेटा अगर आप देखें तो ये वर्ल्ड बैंक की वेबसाइट है। वर्ल्ड बैंक के अंदर जो डेटा बैंक है ये इस डेटा बैंक से आपको डेटा जो है वो फेच करके देगा, ठीक है। So this is how we are going to do. मैं यहाँ पे डेट एंड टाइम मैंने इस वजह से बुलाया है क्योंकि इसके थ्रू हम चेक करेंगे कि किस डेट का डेटा हमें चाहिए, ठीक है। And then at the end Plotly से हम उसे प्लॉट करेंगे। डेटा फेच करना था तो मैंने यहाँ पे सिर्फ इस वजह से W B data and pandas लिखा because I need only these two libraries to do this line of codes जो यहाँ पे यूज़ होंगी। Of course you can actually delete this but it's totally up to you. अगर आप इसी कोड को कॉपी कर लें then it will be working fine. Indicator जो है हमारे पास S P dot population dot total, यानी कि टोटल पॉपुलेशन का हमने डेटा लेना है फ्रॉम वर्ल्ड बैंक। सिर्फ टोटल पॉपुलेशन मैंने लिखी है यहाँ पे। We can also add multiple factors और उनकी बेस पे भी देख सकते हैं, लेकिन सिर्फ टोटल पॉपुलेशन से स्टार्ट करते हैं। कंट्रीज़ हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर ये पांच डिफाइन किए थे, मैं इनको भी डिफाइन कर सकता हूँ, इनके बगैर भी देख सकता हूँ। So we don't need the countries here. इस वजह से मैं यहाँ से कंट्री का जो ये वाला एक कॉलम है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ ताकि हमारे पास पूरी दुनिया का डेटा है, ठीक है, नॉट ओनली सिर्फ दीज फाइव कंट्रीज़। अगर आप इन फाइव कंट्रीज़ का लेंगे, Afghanistan, Pakistan, India, Bangladesh and Sri Lanka, then we will have five countries, otherwise we will have all the countries like this. Then इनका इंडेक्स जो है वो रीसेट कर देंगे हम, एंड देन पहला कॉलम होगा कंट्री का, दूसरा डेट ईयर का, ठीक है, और तीसरा ऑफ कोर्स हमारे पास टोटल पॉपुलेशन का होगा जो हमने यहाँ पे इंडिकेटर के अंदर टोटल पॉपुलेशन सेट कर दिया। देन हम डेटा को इंश्योर करेंगे कि वो डेटा जो है वो उसका जो ईयर का कॉलम है वो न्यूमेरिक हो, ठीक है। यूजुअली ये होता है कि वो न्यूमेरिक नहीं होता and we need to convert that into numeric. जैसे कल मैंने आपको दिखाया था कि उसके अंदर ब्रैकेट्स और कुछ और चीज़ें लिखी होती हैं, इस वजह से we need that as a numeric. Numeric होगा तो ये फैक्टर की फॉर्म में होगा, इस वजह से इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। देन यहाँ से आप रेंज डिफाइन करते हैं कि किस साल का डेटा चाहिए। मुझे सिर्फ 2023 का डेटा चाहिए अभी के लिए, ठीक है। सो 2023 का डेटा जो है मैं इस तरीके से यहाँ पे प्रिंट कर सकता हूँ। अगर मुझे 2023 का नहीं चाहिए, मुझे एक रेंज चाहिए, so I can do like this as well. मैं इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ से मैं कह देता हूँ कि less than and equal to 2023, और यहाँ पे मैं इसके बाद सिंपली क्या कर सकता हूँ, and and greater than equal to 1960। So 1960 से 2023 का डेटा हमारे पास आ जाएगा। मैं डेटा को डी एफ हेड करता हूँ, मैंने सेव नहीं किया डेटा, मैंने सिर्फ नाम लिखा है, जस्ट कमेंट आउट किया कि सिर्फ आप डेटा को पहले चेक कर लें। मैं इसको रन करता हूँ and the data is here. यहाँ पे मेरे पास डेटा मौजूद है, 2023, 22, 21, 20, 19, मल्टीपल डेटा सेट्स मेरे पास मौजूद हैं। हर साल का डेटा मेरे पास आ गया और ये डी एफ के अंदर यहाँ पे स्टोर हो चुका है, ठीक है। आप डी एफ हेड की बजाय इसको डी एफ सैम्पल भी कर सकते हैं, just to have an idea कि आपका सैम्पल कैसा नज़र आता है। So this will give me multiple things. अब देखिएगा, पहले डेटा और था, अब और है, चेक करें, समझ आ रही है क्यों ऐसा है? क्योंकि हमने सैम्पल यहाँ पे दे दिया। अगर हम यहाँ पे रैंडम स्टेट ज़ीरो करते हैं, लेट्स सी नाउ क्या हो रहा है, बार बार वही डेटा आ रहा है, क्योंकि जो इस रैंडम स्टेट पे डेटा आ गया वही रहना है। अगर मैं इसको टेन करता हूँ, ये टेन पे आ गया, ये यही रहना है, ठीक है। So this is how random state works. So usually मैं क्या करता होता हूँ यहाँ पे, अच्छा साइंटिस्ट जो है ना, डेटा साइंटिस्ट, वो बड़े फ़नी हैं इस मामले में, हमेशा फोर्टी टू लिख देते हैं। आप मशीन लर्निंग के एल्गोरिथम में रैंडम स्टेट फोर्टी टू देखेंगे, ठीक है। और इसके पीछे रीज़न क्या है, you have to find it out. Google पे आप जाके देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा उसको पढ़ने के लिए, क्योंकि जिसने फर्स्ट टाइम यूज़ की थी उसने फोर्टी टू लिखा, सभी अब फोर्टी टू यूज़ करते रहते हैं, रैंडम स्टेट फोर्टी टू या टेन या twenty, whatever the number is, but the meaning जो है वो आपका डेटा एक दफ़ा जो आ गया वही रहेगा। ये डेटा मेरे पास आ गया, ठीक है। अब ये डेटा किस तरीके से है यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ। अब मैं इस डेटा को डी एफ डॉट इन्फो के थ्रू मैं चेक कर लेता हूँ कि डेटा क्या है।
ये मेरा डेटा है country year and total population का, ऑब्जेक्ट, इंटीजर एंड फ्लोट, ठीक है। तो ये मेरे पास डेटा है और आपको पता है कि ईयर मेरे पास मल्टीपल ईयर्स मौजूद है, ठीक है, दो उन्नीस सौ साठ से लेकर दो हज़ार तेईस। अब देखिएगा यहाँ पे फिगर मैंने बनाई है पी एक्स डॉट चोरो या कोलो कोरोप्लेथ इसे बोला जाता है, ठीक है, कोरोप्लेथ इसे आप कह सकते हैं सिंपली। और डी एफ हमने डेटा दिया, लोकेशंस हमने दे दी कंट्री के नाम की, ठीक है, और लोकेशन मोड हमने कंट्री नेम्स दे दिया। अक्सर औकात आपको लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड भी देना पड़ता है, अक्सर औकात आपको डिफरेंट किस्म की आई एस ओ ऑब्जर्वेशंस लिखनी पड़ती हैं, या जैसे आप से फॉर एग्जांपल पी के आई एन इस तरह के कोड भी यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम कंप्लीट कंट्री नेम यूज़ कर रहे हैं, इस वजह से मैं लोकेशन मोड को कंट्री नेम कर रहा हूँ। अगर मैं आई एस ओ यूज़ करता तो मुझे ये वाले कॉलम देने पड़ने थे, I N, P K, B D, L K, ये कोड्स हैं कंट्री के, ठीक है। क्योंकि मैंने आई एस ओ नहीं यूज़ किया तो मैंने क्या किया, कंट्री नेम कंप्लीट यूज़ किया, होवर कंट्री नेम, इसका मतलब जब मैं प्लॉट के ऊपर होवर करूँगा तो वो कंट्री नेम मेरे सामने आ जाएगा। कलर कंटिन्यूस स्केल हमने दे दिया, सिक्वेंशियल प्लाज्मा हमने पैलेट दिया है इसकी, टाइटल इसका है टोटल पॉपुलेशन इन 2023 एंड लेबल्स है टोटल पॉपुलेशन एंड उसका टोटल पॉपुलेशन आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पे बोला है 2023 की population, but can you see any idea here कि कहाँ पे हमारे पास ईयर का कॉलम जो है वो 2023 को मैनेज कर रहा है? नो ना। सो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ईयर लगाना पड़ेगा एंड इसको इस तरीके से करके डी एफ के अंदर D F year equal to equal to 2023। अब समझ आ गई बात की? सिलेक्शन, लेट्स सी अगर काम करता है ठीक है, वरना we will see the errors. Error आ गई हमारे पास, तो वो क्या है, अबव एक्सपेक्शन। ये जो ईयर है ये हमारे पास, मुझे पता है क्या गलती है, एंड फ़ौरन से मेरी जो सुइया पहुंच गई थी वहाँ पे, कैपिटल वाई के साथ है, ठीक है, कैपिटल वाई के साथ है, मैंने स्मॉलर के साथ लिखा। ये रहा जी प्लॉट, ये देखिएगा, India, Pakistan, Algeria, United States, Canada, Greenland. So इस तरीके से आप इसको प्लॉट को बना सकते हैं, जूम इन भी कर सकते हैं, जूम आउट भी कर सकते हैं, और ये इंटरेक्टिव प्लॉट आपके सामने है। मैंने टोटल पॉपुलेशन शो की है and of course you will see कि जहाँ पे इंडिया और चाइना वहाँ पे कलर्स डिफरेंट हैं। And you might be thinking कि प्लाज्मा के बजाय हम और क्या दे सकते हैं। यहाँ पे आप हैशटैग लगाएंगे ना, ये विरिडिस की जो है ये बेसिकली एक अच्छी कलर पैलेट है। लेट्स सी ये हमारे पास कैसे काम करती है। ये हमारे पास कलर पैलेट आ गई है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इनके जो स्केल है ना 2 बिलियन से ऊपर, वो बहुत ज़्यादा है। अब टोटल पॉपुलेशन हमारे पास अगर देखी जाए एक कंट्री की, ये हमारे पास one point four, one, one point four billion है, ये हमारे पास कितनी है इंडिया की 1.42, ठीक है। सो यूजुअली हमारी जो मैक्सिमम लिमिट है that should be around 1.5। Scale हमें क्या दे रहा है, एट बिलियन। समझ आई बात की? So how can we actually scale down the total population limit? ठीक है, सो हमें क्या करना है अब इसी के अंदर स्केल, या मैं इसको कह देता हूँ स्केल डाउन द, हमने कलर कॉन्टिन्यूस दिया वहाँ पे, कलर दे दिया टोटल पॉपुलेशन, स्केल, या मैं इसको कह देता हूँ limit the axis for total population, ये हमें करनी पड़ेगी। और उसके लिए हम क्या करते हैं, फिगर डॉट अपडेट जियोस, यहाँ पे ये बोल रहा है प्रोजेक्शन टाइप इसकी ऑर्थोग्राफिक कर दें। लेट्स सी इससे क्या होता है। ये तो घुमा दिया ना इसने, ऑर्थोग्राफिक तो ये हो गया, क्लोरोपैथ की बजाय हमने ऑर्थोग्राफिक कर दिया। This is not like that. तो हमें इसका एक्सिस चेंज करना है। I would just to limit the scale कर देते हैं। कलर बार है, टोटल पॉपुलेशन है हमारे पास one point ten raised to power eight है, tick one million, ten million, hundred million, one billion and ten billion. हम टेन बिलियन का इससे रिमूव कर देते हैं, यहाँ से इसको भी रिमूव कर देते हैं टेन बिलियन को। लेट्स सी अब क्या होता है। Now we have hundred million, one million. अच्छा, कलर बार पे अभी भी मौजूद है but it didn't update the axis. Colour bar है डिक्शनरी, टोटल वैल्यू ये है, टिक वैल्यूज़ हमारे पास ये हैं, टिक एक्सिस हमारे पास ये हैं। So we need to reduce down. मैं इसको सारे कोड को कॉपी करता हूँ। Easiest solution is to go ChatGPT, यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ code, please scale the limit of total population here. I would like to see only 1.5 billion as maximum scale. Let's see. मैं सिर्फ वो कोड देखना चाहता हूँ ये क्या करते हैं। सो, यहाँ पे हमारे पास टोटल पॉपुलेशन आ गई, वेरिडिस हमारे पास कलर है, डिक्शनरी उसने दी है 1.5 बिलियन हमारे पास यहाँ पे टिक वैल्यू है, टिक टेक्स्ट है, एंड ये है कलर एक्सेस डॉट, ये है जी लिमिट जो हमें ऐड करनी है। So I will just copy this code, बाकी ठीक है। यहाँ पे वापस जाते हैं और इस जगह पे वो कोड मैं ऐड कर देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1.5 हमारा मैक्सिमम है और यहाँ पे भी मैक्सिमम हो गया। आई एम होपफुल कि अब चेंज हो जाएगा। And here we go, now you can see the change.
ठीक है। वो चेंज क्या है, अब आपको यूनाइटेड स्टेट्स की 334, अ, जो मिलियन की पॉपुलेशन वो भी नज़र आ रही है, बाकी भी आ रही है, so on and so forth. अब अगर आप चाहते हैं 1.5 ई की पावर 9 से इसको आप 0.5 भी कर सकते हैं, यानी कि हाफ अ बिलियन जिसकी होती है। सो यहाँ पे भी 0.5 कर सकते हैं, uh, 1.5 into this one. Uh, I, I won't change this text value just to see कि चेंज कहाँ पे आती है। Now you can see different colors, right? So सिर्फ आपने लिमिट डाउन करना है, क्योंकि दो ऐसे आउटलायर्स हैं इंडिया एंड चाइना जिसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन है, जिसकी वजह से बाकियों का कलर इम्पैक्ट हो रहा है। So this is one thing. Second ये होती है कि आप कलर रैंप खुद से डिसाइड कर लें, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक एक कलर डालना है, फिर आगे दूसरा डालना है। अच्छा, ये तो होगी एक चीज़। दूसरी चीज़, इसी पॉपुलेशन के ऊपर अगर मैं यहाँ पे सेम कोड को पेस्ट करता हूँ, सेम कोड को मैंने पेस्ट किया और मैं यहाँ से भी ये जो मेरा कोड है इसे भी मैं पेस्ट करता हूँ ताकि एक कोड हमारा बन जाए शुरू से एंड तक। एंड यहाँ पे मैं तीसरी लाइब्रेरी जो Plotly है उसको भी ऐड कर देता हूँ, import Plotly express, import W B data and import date and time, date time, date time. ये हमारे कुछ लाइब्रेरीज हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं। और यहाँ पे अब मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ, ये मुझे डेटा देगा इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका एंड अफगानिस्तान का। And then I will plot the data only for 2023 यहाँ से यहाँ तक, और इसको मैं यहाँ से कमेंट आउट करता हूँ जस्ट फॉर द सेक, क्योंकि हमारे पास स्केल जो है वो डाउन हो गया। एंड लेट्स सी, ये हमारे पास डेटा आ रहा है। अब अगर आप गौर करें, sorry there is something wrong, हमने ये कंट्री को भी यहाँ से कमेंट आउट करना था, and that is, this is country date here, ये वाला इंडिकेटर के अंदर। सो इस वजह से ये फ़र्क नहीं था पड़ा। And now you can see the change. हमारे पास सिर्फ और सिर्फ उन कंट्रीज़ की पॉपुलेशन आ रही है, ये लें, ठीक है। So this is how you can also play with the population अपने रीजन के अंदर कि कितनी किसकी पॉपुलेशन है, and you can see exact population when you hover over the things, ठीक है। अब ये स्केल डाउन करने की हमें ज़रूरत ही नहीं है because we can see clear differences between different countries, and of course Pakistan की ज़्यादा है, फिर अफगानिस्तान भी है हमारे पास, श्रीलंका भी और बाकी भी है। तो ये सिर्फ टोटल पॉपुलेशन थी। अब यहाँ पे देखिएगा, अगर मैं <clears throat> इस चीज़ को यहाँ से मैं बंद करता हूँ और यहाँ पे भी फिगर डॉट अपडेट लेआउट करने के बाद हम यहाँ पे एक नई चीज़ ऐड कर देते हैं, टाइप ऐड कर देते हैं। क्लोरोपैथ है हमारे पास, क्लोरोपैथ है, सॉरी यहाँ पे, बल्कि इसकी बजाय हम यहीं पे डायरेक्टली चले जाते हैं एंड यहाँ पे है पी एक्स।
this one, इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद मैं थोड़ा सा नीचे आके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ एंड यहाँ पे देखते हैं हमारे पास क्या चेंज आ सकती है। एक तो था हमारे पास जो मैप की टाइप है, दिस इज़ कोरोप्लेथ। अब इसके अलावा और कौन सी हैं? अगर मैं डायरेक्टली जाऊँ Plotly पे, Plotly मैप्स इन Python, तो यहाँ पे मैप्स इन Plotly, यहाँ पे मल्टीपल टाइप्स हैं आपके पास, ठीक है। सो अगर आप गौर करें ये सारे के सारे प्लॉट्स आप इस पे बना सकते हैं। आप स्पेसिफिक बेस भी दे सकते हैं, आप पॉपुलेशन भी दे सकते हैं, डैश के साथ डैशबोर्ड्स भी बना सकते हैं। ये क्लोरोपैथ जो मैप है, कोरोप्लेथ मैप, वो बना रहे हैं आप। इसके अलावा आपके पास गोल जो हमने मैप पहले बनाया था, जो ऑर्थोनोग्राफिक होता है, वो भी आप बना सकते हैं। And there are other maps as well. So you can actually take the sub map here और यहाँ से इस तरीके से डैशबोर्ड भी आप डेवलप कर सकते हैं कि आपका डैशबोर्ड कैसे कलर चेंज करता है। अगर आपके पास जीडीपी है, फिर पॉपुलेशन है और बाकी हैं, उनको आप ऐसे बटन्स भी दे सकते हैं। And then you can do multiple things here. लेकिन जो मेरा फेवरेट है वो यही है, क्योंकि ज़्यादातर मैं इसी को यूज़ करता हूँ और इसी मैप के थ्रू अपना काम जो है वो हम कर लेते हैं। सो अब आप जियो मैपिंग कर सकते हैं ईजिली यूजिंग Plotly. इसके अंदर फर्दर अगर आपने कुछ करना है तो you can also do that. जैसे मैंने यहाँ पे इसको लिखता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ update the plot type to orthographic projection type, sorry yes projection type orthographic हो गई है। यहाँ पे आपके पास पूरा एक गोल ग्लोब आ गया। आप इसको जूम इन भी कर सकते हैं, जूम आउट भी कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको देख सकते हैं कि कहाँ पे आपकी पॉपुलेशन का जो सीन आ रहा है। इसके अलावा प्रोजेक्शन टाइप जो है आप और भी चेंज कर सकते हैं। सो, ये है नेचुरल अर्थ, फिर आपके पास ये सारी की सारी जो है प्रोजेक्शन टाइप है, ठीक है। सो आप कोई भी रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं नेचुरल अर्थ रखता हूँ, कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, लेट्स सी, ये नेचुरल अर्थ है, ठीक है। Of course it's not flat, लेकिन आप देख सकते हैं कि चेंज हो रही है चीज़ें। यहाँ पे मैं सिर्फ प्रोजेक्शन टाइप चेंज कर रहा हूँ। सो आप डेटा को कैसे शो करवाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड प्रोजेक्शन, ये लें, ठीक है। And there are many other types like, so जो जियो स्पेशल मैपिंग करते हैं they have develop these types. Plotly ने सिर्फ इसको इम्प्लीमेंट किया। सो जियो स्पेशल मैपिंग वाले इसको डिफरेंट तरीकों से देखते हैं, राइट जी। तो ये तो हमने सिर्फ पॉपुलेशन को ड्रॉ किया, आप और भी काम कर सकते हैं, आप जीडीपी को ड्रॉ कर सकते हैं। अब आपके पास एक तरीका आ गया ना, कोड आपके पास मौजूद है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर आपने चेंज करना है। ये था टोटल पॉपुलेशन का। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ से for example GDP per capita, ये भी हमारे पास एक इंडिकेटर है, ठीक है। जीडीपी पर कैपिटा को भी देख सकते हैं एंड लेट्स सी हमारा डेटा हमें क्या कहता है। हम जब जीडीपी पर कैपिटा वाला डेटा यहाँ पे लेके आते हैं, मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करके पिछले वाले को अंडू कर देता हूँ ताकि पीछे वाला सीन जो है वो ख़राब ना हो। मैं यहाँ पे नीचे आता हूँ, इसको पेस्ट करता हूँ। ये हमारे पास जीडीपी पर कैपिटा आ गई पाँच कंट्रीज़ की, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं डेटा लेता, मैं इसको रन करता हूँ एंड लेट्स सी, ये देखें जीडीपी पर कैपिटा, सही है, ये कॉलम आ गया हमारे पास। जीडीपी पर कैपिटा भी मैं यहाँ पे लेके आ सकता हूँ। इसके अलावा अगर आप कॉमा लगा के यहाँ पे कुछ भी करना चाहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल नेट माइग्रेशन भी है, या आप यहाँ पे लिख देते हैं नेट माइग्रेशन, तो उसके लिए जो हमारे पास कोड था वो भी आ जाएगा। If Copilot helps us, and here we go, so let's see. ले जनाब, net migration, GDP per capita and बाकी भी आ गया। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसकी फिगर बनाते हैं इसी चीज़ की, और मैं यही कोड कॉपी करूँगा because it's easier to make. Copy, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। ये वही चीज़ है, डीएफ है, ईयर हमने मेंशन कर दिया, कंट्री नेम्स आ गए, टोटल पॉपुलेशन कलर हमने दिया। इसकी बजाय हम क्या कर सकते हैं, दूसरे कॉलम्स के नेम दे देंगे। जो यहाँ पे नेम आ रहे हैं जीडीपी पर कैपिटा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ जीडीपी पर कैपिटा, एंड यहाँ पे लेबल्स जो हैं ये भी हमने चेंज करना है, G D D P per capita, और यहाँ पे मैं इसको जीडीपी पर कैपिटा कह देता हूँ, ठीक है। एंड लेट्स सी हमारे पास प्लॉट कैसा बनता है इसका। एंड here we go, आपके पास जीडीपी पर कैपिटा है। Of course you need to mention the unit as well, क्योंकि जीडीपी पर कैपिटा जब मैंने लिखा है यहाँ पे, if there there is some unit, तो मैं यहीं पे ब्रैकेट लगा के उसका यूनिट लिख दूंगा, ठीक है। So that's what I can do, लेकिन of course it's it's totally up to you आप किस तरीके से इसको मैनेज uh, करते हैं। सो यहाँ से यहाँ पे करंट यूएस डॉलर है, सो मैं इसको लिख देता हूँ। So this is how you can manage the units, ठीक है। सो ये आपके पास चार कंट्रीज़, पांच कंट्रीज़ का जीडीपी पर कैपिटा आ गया। And now the thing is, मैं इसी को कॉपी करता हूँ, पूरे वर्ल्ड का जीडीपी पर कैपिटा 2023 का यहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं। एंड सिंपल इज दैट, मैंने यहाँ से कंट्री को स्टॉप लगाना है, यहाँ से कंट्रीज़ को इंडिकेटर में से निकालना है, and that's it, enter. It will take some time to fetch the data and then show the data, and here we have GDP per capita. And you can actually see कहाँ पे कौन से कंट्रीज़ जो हैं वो अमीर हैं, कौन से ठीक हैं, एंड कहाँ पे कलर्स क्या चल रहे हैं। ऑफ कोर्स यूएसए की जो इकोनॉमी है वो स्ट्रांग है। यहाँ पे जीडीपी पर कैपिटा अगर आप देखें तो यहाँ पे यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज़ जो हैं वो भी ठीक हैं, क्या ख्याल है। और यहाँ पे चेक करें तो बाकी भी ऐसे ही है। और इस जगह पे अगर हम आएँ तो यहाँ पे चाइना भी ठीक जा रहा है, और अगर यहाँ पे आएँ हम तो ऑस्ट्रेलिया भी कुछ ठीक है। ये पर कैपिटा के बेस पे जीडीपी है, तो इसको आप डिफरेंट जो कॉलम्स हैं उनको आप ऐसे ड्रॉ भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ ऑर्थोग्राफिक है, not orthographic, I was using the wrong name, orthographic है, ये वाला प्लॉट बनाता हूँ। यहाँ से आप पूरे का पूरा ग्लोब इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से फ़ायदा क्या है आपको, अगर आपने इसी के अंदर लेट्स सी, मैं इसे कॉपी करता हूँ। I am just giving you an idea, maybe it will worth worth using it. और यहाँ पे ऑर्थोनो ऑर्थोग्राफ की बजाय मैं नेचुरल अर्थ दे देता हूँ, बल्कि इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ फॉर नाउ। तो मेरे पास जो प्लॉट बना है दैट इज़ दिस वन, ठीक है। हम क्या करते हैं, यहाँ पे ये जो ईयर है ना, इसको मैं निकाल देता हूँ। समझ रहे हैं ना मैं क्या करने लगा हूँ। यहाँ पे देते हैं एनिमेशन फ्रेम ईयर का। Big thing is going to be here. Let's see अगर ये चल पड़ा। I am not sure if it will be running. ले जनाब, अब देखिएगा क्या होगा। 2023 से उन्नीस सौ तिहत्तर तिरसठ तक आ रहा है। सो मैं इसको उल्ट करता हूँ, यहाँ से मैंने डेटा को सॉर्ट कर लेना है। सैम्पल के फ़ौरन बाद यहाँ पे sort the data by year. So यहाँ पे आना चाहिए D F dot sort values by year, and यहाँ पे ये अब ईयर 1960 से स्टार्ट होगा hopefully. And here we go, 1960 and 2020 तक। यहाँ पे आपके पास आएगा टोटल पॉपुलेशन। अब आपके पास एक चीज़ का अंदाज़ा आपको होगा कि टोटल पॉपुलेशन कैसे इंक्रीज़ कर रही है थ्रू द ईयर्स। तैयार हैं जी? Let's play this. Here we go. कितनी प्यारी वीडियो बन रही है, समझ रहे हैं बात को? सो ये पॉपुलेशन कैसे चेंज की है, कैसे स्विफ्ट चेंज आई है, कहाँ, सॉरी जीडीपी पर कैपिटा कैसे चेंज किया, नॉट पॉपुलेशन। आप देख सकते हैं कि कब कौन सा कंट्री अच्छा था कब नहीं था। And you can see Europe ने फ़ौरन से तरक्की नहीं ले ली उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, उन्नीस सौ साठ के बाद। They need they had to work very hard, ख़ासतौर पे जर्मनी का अगर आप देखेंगे। सो, अगर मैं इसको जूम इन करूँ, यू कैन एक्चुअली सी कि पाकिस्तान का जीडीपी पर कैपिटा कैसा चल रहा था। ये है पाकिस्तान। अब मैं दोबारा से इसे प्ले करता हूँ, शुरू से ही नीचे रहे हैं, अल्लाह के हुक्म से ऊपर ही नहीं आने दिया। समझ रहे हैं बात को? As compare to other countries है ना, इस वजह से कलर नज़र नहीं आ रहे आपको। So what we can do now, we can also compare the same things for these five countries जो मैं आपको पहले बता रहा था, ठीक है। सो मैं ऐसे करता हूँ, इसको ऐसे कर लेता हूँ, कम अज़ कम हमें पता तो चल जाएगा ना हमारा मुकाबला जो है इर्द गिर्द वालों के साथ, हमसाए ममालिक के साथ हमारा क्या सीन चल रहा है। लेट्स सी, स्केल जो है वो बहुत ऊपर वाला भी है हमारे पास, क्योंकि श्रीलंका जो है उसका जीडीपी पर कैपिटा अच्छा खासा है, इस वजह से स्केल ऊपर है। 1960 की बात हो रही है। यहाँ पे देखिएगा, प्ले ले जनाब, चेक कर रहे हैं इंडिया में चेंज और पाकिस्तान में चेंज। अब।
हाँ जी, कुछ समझ आई चीज़ की? अब ये ऐसी चीज़ें अगर आप यूट्यूब का कंटेंट बनाने में या अपनी प्रेजेंटेशंस में या एक एनिमेशन बनाने में सेव करें तो believe me it can save a lot of time for people to understand कि uh, किस तरीके से ये जीडीपी पर कैपिटा चेंज होता है। अगर आप ऐसे कंपैरिजन दिखाएंगे एक एक तस्वीर का तो कितने साल हैं जी, चौंसठ साल हैं, and people will take a lot of time to grab this knowledge. लेकिन एक एनिमेशन आपको कुछ सेकंड्स के अंदर दिखा देती है। अब आप, अगर आपने पिछला लेक्चर सुना है ना, तो मैंने वीडियो को सेव करने का तरीका भी बताया, अगर आपको याद हो। Plotly मैप्स के अंदर, सॉरी इसके अंदर Plotly Masterclass के एंड पे मैंने एनिमेशन को सेव करने का कल एक लेक्चर भी जो है वो आपको दिया है, अगर आपको याद हो उसकी वीडियो हमने सेव की थी और उसकी जिफ फाइल भी सेव की थी। So if you go there you can also save this as an animation, animation और आप इसको देख सकते हैं। ये जो जितना भी हमने यहाँ पे ड्रॉ किया you can save that as a GIF file. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ save that, save animation as GIF, simply not this one. यहाँ पे मैं वापस जाता हूँ, अपने उसी कोड को लेके आता हूँ because I have added that at the end. ये देखें यहाँ पे मैंने ये पूरा तरीका बताया हुआ है कि किस तरीके से आप सेव कर सकते हैं इसको वीडियो के तौर पे। मैं इसको यहीं से कॉपी करता हूँ इस पूरे कोड को, यहाँ पे ला के इस पे इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ and now you will see कि हमने क्या करना होता है। सिंपली ये एक हमारे पास कोड है, ठीक है। हमने इसके अंदर ये जो हमने फिगर बनाई है ना, ये बेसिकली इस फिगर को एनिमेट करके सेव करना है। तो मैंने यहाँ पे मूवी पाई डॉट एडिटर और ऑपरेटिंग सिस्टम ये वाली कमांड यूज़ की थी और इसको मैंने यूज़ किया था फॉर सेविंग द वीडियो। अब मैं बजाय इसके कि मैं पूरे कोड को खुद से मैनुअली करूँ, मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ और मैं चैट जीपीटी को उसको कहता हूँ कि this is my code, I would like to save the files as M P four video and also GIF file. Here is how I did it recently.
सो मैं दोनों कोड्स यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ and then ChatGPT will help me to refine the code. Please provide me code for the map animation. ले जी। सो यहाँ पे ये मैंने इसको पूरा कॉन्टेक्स्ट दे दिया and now it will give me the code कि किस तरीके से सारे के सारा जो कोड है वो सेव होगा एंड किस तरीके से पांच कंट्रीज़ का जो डेटा है वो फ्रेम्स के अंदर सेव होके बाद में क्लिप राइट हो जाएगा एच डी वीडियो के अंदर। And this is the code. मैं यहाँ से इसे उठाता हूँ, मैं नीचे ले आता हूँ और, और यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ and here we have the code. ठीक है, जो भी काम उसके अंदर है होपफुली इसके अंदर कोई गलती नहीं होगी। एंड द मेन थिंग जो इसने की है वो ये की है कि हर एक साल के एक तस्वीर को सेव किया है in one document call frames map. ठीक है, ये डायरेक्टरी है, इसके अंदर सेव हो गया। सेव होने के बाद जब वो सब कुछ सेव हो गया then it converted that into a film, और वो फिल्म जी एफ, जिफ के अंदर भी और एम पी फोर के अंदर भी सेव हुई है। मैंने एच डी के अंदर भी की है। If you don't want to do it in H D it's up to you, लेकिन this is how you can save. और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक ज़ीरो फाइव के नाम से, ज़ीरो फाइव के नाम से, not this one, right click, new folder, zero five, और यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ मैप, मैप्स एनिमेशन। सो इसको मैं कॉपी करता हूँ, ज़ीरो फाइव मैप्स एनिमेशन, एंड यहाँ पे जब मैंने आउटपुट डालनी है सो इसके अंदर मैं इस तरीके से इसको सेव करूँगा, सो ताकि मेरा जो काम है वो इस एक फोल्डर के अंदर सेव हो। अब मैं इसे रन करता हूँ, let's see, it will take some time. आपको मूवी पाई एडिटर जो है इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, और ये वाला मूवी पाई Python के ये सॉफ्ट, अ, लाइब्रेरी है, बेसिकली फ्रेम्स को जोड़ने के लिए होती है। And now it's is working. अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास ये फ्रेम्स मैप के नाम पे फोल्डर है, ये सारे फ्रेम सेव हो रहे हैं। फ्रेम्स का मतलब हर एक इमेज फोर लूप के साथ सेव हो रही है। अगर आप इसको निकालेंगे तो दिस इज़ द इमेज, समझ रहे बात की? सो हर साल की सेव हो रही है। चेक करें ऊपर ईयर चेंज हो रहे हैं ना, बस इसने उठा के बाद में इमेज में चेंज कर देना। लेट्स सी अब क्या मसला आया जी। हमारे पास ये इशू कर रहा है none type, type error, none type का एरर है। लेट्स सी इंटीजर टाइप जो है वो हमें ख़राब कर रही है। सो मिसिंग वैल्यूज़ हो सकती हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से नन टाइप आती है, अगर आपको पता हो। So it will handle for the missing values and then it will save the code. मैं सारे कोड को दोबारा से कॉपी करके and let's put it here. ये एंड वाली तीन लाइनें नहीं मैं चेंज करता, बाकी चेंज करता हूँ, क्योंकि एंड वाली तीन लाइनें जो हैं वो मेरी इमेज को सेव करने के लिए हैं। लेट्स सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। अब क्या होगा, पिछली तस्वीरें जो हैं वो, अम, रिप्लेस हो जाएंगी।
एंड आपको पता है चौंसठ साल हैं तो कितने फ्रेम्स होने चाहिए टोटल? तिरसठ। इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, राइट? ओके जी, now the problem is video file जो है वो नहीं राइट हुई, लेकिन जिफ फाइल हो गई है and here we have the data, ठीक है। सो ये जिफ फाइल है, आप इस पर जूम इन भी कर सकते हैं और इस तरह से दिखा सकते हैं। अगर आप चाहें तो ये बेस मैप जो बाकी है उसे रिमूव भी कर सकते हैं। बाकी जो वीडियो की फाइल है इसका इशू क्या चल रहा है, अगेन नन टाइप की एरर आ रही है, so we can remove that again. Missing values जो है ना उनका रोल है इसके अंदर, और कुछ नहीं है, बाकी एवरीथिंग इज़ परफेक्टली फाइन। तो मैं इसको दोबारा से सेव करता हूँ कोड को। बस आउटपुट अपनी स्कैटर्ड नहीं करनी वरना आपका काम ख़राब होगा। बाकी तो इमेज की सीक्वेंस ही है जो चेंज हो रही है। सो मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। It will take few seconds and then we will have the video. Hopefully this time it will work fine. Yes, it is working and it stopped again. So missing value का अभी भी चक्कर आ रहा है, must be a real number not a none type. इस कोड में प्रॉब्लम है, जिफ हमारे पास हो रही है। So we will see it afterwards, क्योंकि, um, अभी के लिए we have to move further. यहाँ पे एनिमेशन जो है हमारे पास आ चुकी है GIF, so we can save it. अब एक और चीज़ हम कर सकते हैं, यहीं पे हमने जो काम किया था इसको स्टॉप करते हैं और कंट्री को भी स्टॉप कर देते हैं इंडिकेटर में, ये वाला, and then we will see कि हमारे पास पूरी दुनिया का मैप एनिमेट होके आता है कि नहीं जीडीपी का पर कैपिटा। सो मैं इसको रन करता हूँ, फ्यू सेकंड्स के लिए वेट करेंगे क्योंकि ये अच्छी खासी स्पीड लेता है। इमेजेस मल्टीपल बन रही हैं, कहाँ पे एक दफ़ा Plotly चलनी है, यहाँ पे कई दफ़ा चल रही है। अब ये जो काम हो रहा है ना सेव का क्लाइडो इंजन के थ्रू, आपने देखा है कि यहाँ पे सारी की सारी पीएनजी में सेव हो रही है। अगर इसका मैं स्केल साइज़ बढ़ा दूंगा ना, यहाँ से टू या थ्री कर दूंगा, ये मोस्ट एचडी मतलब जो बहुत हाई क्वालिटी वीडियो है उसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। सो हमारे पास ये चल पड़ा है and here we have animated image for the whole every country, ठीक है। और स्केल भी मूव कर रहा है अगर आप गौर करें बेस्ड ऑन द ईयर।
ठीक हो गया। And this is actually a GIF file. आप इसे उठा के ना इसी तरीके से आप इसे पोस्ट कर सकते हैं अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे, व्हाट्सएप स्टेटस लगा सकते हैं and do multiple things. This is how you should work as a data analyst, क्योंकि आपके पास डेटा है, आपके पास स्किल है, इसको शो करवाएं, लोगों को बताएं कि मुझे ये काम आता है, and try to produce these kind of things and upload on different social media handles ताकि लोगों को पता चले कि you are good in data visualization. Static plot बनाना बहुत बड़ी बात है, प्लॉट को मैप में कन्वर्ट करना उससे बड़ी बात है, मैप पे डेटा को शो कराना वो भी उससे एडवांस लेवल है, एक मैप को पाँच साल के लिए शो करवाना उससे बड़ी बात है। आप चौंसठ सालों का डेटा विद इन फाइव सेकेंड डाल रहे हैं। Just imagine, you just need to write if you want to have a glimpse of GDP per capita around the world from 1960 to 2023, here you go in 5 seconds. Boom. So the thing is there out. I mean, it's up to you आप कैसे काम करते हैं, लेकिन this is how you can create multiple impacts. यहाँ तक समझ आ गई? If you have any question, write down in the chat or comment section, then I will answer. Okay जी, अब देखते हैं एक स्क्रिप्ट जो मैंने Plotly का डिज़ाइन किया है और ये बहुत ही कमाल का स्क्रिप्ट है। विद इन फ्यू सेकेंड्स ये क्या करता है, ये आपको एक रिफाइंड वीडियो फॉर्मेट के अंदर वीडियो प्रोवाइड कर देता है। अगर आप गौर करें, यहाँ पे मैंने कंप्लीट प्रोजेक्ट के नाम से एक चीज़ रखी हुई है, ठीक है। और अगर आप गौर करें, यहाँ पे हमारे पास एक ये वाला एक मैंने स्क्रिप्ट बनाया था जिसके अंदर आप क्या करते हैं, कोई भी एक डेटा देते हैं, ये नाइनटीन बाई टेन एटी, इसको मैंने फोर के के अंदर भी बनाया हुआ है। ये फोर के क्वालिटी के अंदर भी आप सेव कर सकते हैं सेम प्लॉट को, जिफ के अंदर भी, M P four, M P four के अंदर भी और बाकी चीज़ों के अंदर भी। और अगर आप इसी का साइज़ चेंज कर दें प्लॉट का, यहाँ से आई विल शो यू, एक तो यहाँ से बिट रेट चेंज कर दें, जो जिनको वीडियोग्राफी का पता है they know about this, codecs होते हैं, बिट रेट्स वगैरह होता है। फिर आपका साइजेस होते हैं डिफरेंट किस्म की, यहाँ पे H D nineteen twenty by ten eighty की होती है, आप इसको फोर के में भी कर सकते हैं और इससे भी ज़्यादा कर सकते हैं। तो किया क्या मैंने, मैं आपको सिंपली बता देता हूँ। इस पूरी जो ऐप का मेन मकसद था वो क्या था, पहले तो भाई W B data, world bank का डेटा, वहाँ से डेटा लिया, ठीक है, और डेटा को इंपोर्ट किया। कौन सा डेटा लेना है, मैंने migration sorry GDP per capita and total population का डेटा लिया, उसको कंट्री वाइज सेव कर लिया। मैंने कोई भी नहीं लिखा कि किस कंट्री का चाहिए, all countries around the globe मुझे चाहिए, ठीक है। फिर इसमें एक जो इंट्रीकेसी है वो ये है कि आपने मिसिंग वैल्यूज़ नहीं आप प्लॉट कर सकते फ्रेम्स में। ये पहले आपने मिसिंग वैल्यूज़ को डील कर लेना है, या तो उसे ज़ीरो कह दें वरना उसको इम्प्यूट कर लें। Then you have to filter the data, कितने सालों का चाहिए, मुझे 1960 से दो सौ दो हज़ार तेईस सारे का सारा चाहिए था, सो मैंने ये लिख लिया। और ये आर्गूमेंट मैंने क्यों यूज़ किया है, जब मैं प्रैक्टिस कर रहा होता हूँ तो मैं सभी पे नहीं बनाता, सिर्फ दो सालों तीन सालों का डेटा फ्रेम पे बना लेता हूँ ताकि ऐसे रेंडर हो जाए, मुझे वेट ना करना पड़े तीन से चार मिनट। एंड देन यहाँ पे मैंने देखा कि सच में कोई मेरे पास मिसिंग वैल्यूज़ नहीं है, अगर हैं तो उसके अलावा डेटा जो है वो कॉपी हो जाए मिसिंग वैल्यूज़ के अलावा। So just for a kind of you know several steps जहाँ पे आपने इंप्रूव करना है। फिर मैंने क्या किया, मेरे पास जो डेटा था ना जीडीपी पर कैपिटा का, वो India, US, sorry, USA, China का बहुत ज़्यादा था, बाकियों का बहुत कम था, कलर्स नहीं नज़र आ रहे थे। मैंने बिनिंग कर ली उसकी, स्टार्ट में पांडाज में जो हमने पढ़ा था ना बिनिंग का, मैंने वो बिन्स बना ली। यहाँ पे देखें, सिंपली बिन्स बना के मैंने उसको पीडी कट यानी कि पांडा के कमांड से बिन्स में सेव कर लिया। अब मेरे पास एक एक्स्ट्रा कॉलम आ गया कैटेगरी का, GDP per capita less than one K, one K to five K, five K to ten K, ten K to twenty, twenty K to fifty, fifty K से अबव, ठीक है, GDP per capita. And then मैंने क्या किया फिर यहाँ पे जितने ही मेरे पास कैटेगरीज थी ना उतने मैंने उसको क्वालिटेटिव कलर्स दे दिए, यानी कि कलर्स भी उतने ही दे दिए जितनी मेरे पास डिस्क्रीट कैटेगरीज मौजूद थी, ठीक है। सो इससे क्या होता है, लेंथ ऑफ लेबल्स की बेस पे आपके कलर्स आ जाते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिकली मल्टीपल कलर्स। एंड यहाँ पे मैंने क्या किया, फ्रेम्स की एक डायरेक्टरी बनाई, डायरेक्टरी क्या एक फोल्डर बनाया Python के अंदर ही, ठीक है। ये थोड़ी सी हार्ड कोर कोडिंग है बट आपको मैं समझाता हूँ, समझ आ जाएगी। मैंने एक नाम रखा ऑब्जेक्ट में कि ये एक डायरेक्टरी होगी, एक फोल्डर होगा जिसमें मेरे फ्रेम सेव होंगे। अब हो क्या रहा है, animation is nothing but sequence of multiple single plots, उसको आप दिखाते हैं तो वो एनिमेशन हो जाती है। तो उसको मैंने एक फोल्डर में सेव करना है, फोल्डर का नाम ये रखा। यहाँ पे मैंने लिखा कि अगर फोल्डर पहले से एग्जिस्ट है इसे रिमूव करके नया बनाना है फिर, ठीक है। दिस सेज ओएस यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम की पाथ डॉट एग्जिस्ट, यहाँ पे जाओ, फ्रेम डायरेक्टरी अगर बनी है इंपोर्ट करो। ये एक लाइब्रेरी है जिसको एस यूटिल भी बोला जाता है, स्टिल भी बोला जाता है। इससे क्या होता है, ये आप जो डायरेक्टरीज, फाइल्स और उनको हैंडल कर सकते हैं inside your computer by using Python code. तो मैंने क्या किया, अगर मौजूद है तो उसे रिमूव कर दो, सिंपल। और यहाँ पे लाइब्रेरी इंपोर्ट की, आप पीछे भी कर सकते हैं, यहाँ पे भी कर सकते हैं, टोटली अप टू यू। यहाँ पे मैंने फिर नई डायरेक्टरी बनाई, अगर नहीं है तो इस नाम से नई डायरेक्टरी बन गई, एग्जिस्ट ओके ट्रू, ठीक है, समझ आई बात की। अगर पहले से पड़ी है तो एग्जिस्ट ओके मैंने कर दिया, क्योंकि हो सकता है कि वो खाली यहाँ पे मौजूद हो, और अगर आप एग्जिस्ट ओके ट्रू को भी डिलीट कर देते हैं तो इसका मतलब है अगर एग्जिस्ट करती होगी तो नहीं बनाएगी, अगर पहले से बनी हुई है तो उसको रिमूव करके नहीं बनाएगी। एंड देन मैंने क्या किया, फिर यूनिक ईयर्स लिए, ईयर्स जितने भी थे 1960 से 2023 तक वो सारे यूनिक ईयर्स लिए, और हर, अब ये यहाँ पे देखिएगा, ये फॉर लूप के साथ सारे प्लॉट्स बन रहे हैं। For I years in enumerate unique years, जितने भी ईयर्स हैं ना उनको इन्यूमरेट किया एंड देन फिल्टर किया डेटा को बेस्ड ऑन द ईयर।
यानी कि जो ईयर यहाँ पे आ रहा है वही यहाँ पे आएगा। 1960 का अगर काम चल रहा है तो 1960 वाला डेटा यहाँ पे आएगा। आ गया डेटा। देन मैंने क्या किया, ये जितने भी हमारे पास लेबल्स हैं क्रिएट, उनका एक डेटा फ्रेम क्रिएट कर लिया using country years, GDP per capita, GDP category, based on this filtered data, सही है। और इस तरीके से हमारे पास जितनी भी वैल्यूज हैं वो यहाँ पे आ गई। And then I combined this with all D F categories जो हमारे पास फिल्टर डेटा में भी हैं। एंड देन यहाँ पे ये वाला हमारे पास एक प्लॉट बना है, पी एक्स कोरोप्लेथ प्लॉट, जो बेसिकली आपको मैंने बना के मैप दिखाया था वो बना, और ये फ्रेम फिग यानी कि फ्रेम फिग के ऑब्जेक्ट में बना। फिर उसके बाद वही फ्रेम फिग यहाँ पे मैंने इसको कमेंट आउट किया, this is about the margin. उसको मैंने क्या किया, उसको अपडेट किया। अपडेट कैसे किया, कंट्री को ट्रू करो, ग्रे कलर की बाउंड्री कर दो, नेचुरल अर्थ वाला मेरे पास स्टाइल कर दो। एंड यहाँ पे मैंने क्या किया, देन अपडेट लेआउट की, टाइटल का टेक्स्ट चेंज किया, टाइटल की विड्थ हाइट जहाँ पे मैंने प्रिंट करवाना, क्योंकि एक फ्रेम होता है ना, टीवी के अगर स्क्रीन से बाहर ही टाइटल नजर आए तो फिर टाइटल ना ना हुआ, सो वो टीवी की स्क्रीन के हिसाब से साइजिंग करनी पड़ी। ऊपर से 0.95 कर दिया, 1 करता तो टॉप पे वाई पे होता, सबसे ऊपर किनारे पे। उसको मैंने 0.95 क्यों किया, क्योंकि उससे थोड़ा सा नीचे आए। And then 0.1 axis x पे, एक्स का मतलब यह है कि लेफ्ट साइड से 0.1 छोड़ के, ठीक है। जीरो होता है ना, अगर आप ग्राफ को देखें यहाँ पे जीरो होता है, उसके फिर एक्स एक्सिस होता है, फिर ऊपर वाई एक्सिस होता है। देन यहाँ पे मैंने फ्रेम को अपडेट कर दिया, यानी कि जो सेव यहाँ पे फ्रेम होगा उसकी विड्थ एंड हाइट बता दी खुद से। स्केल भी आप दे सकते हैं क्लाइडो इंजन के अंदर, लेकिन this is what I am providing कि ये साइज हो मेरे प्लॉट का, इससे ज़्यादा ना हो। देन मैंने क्या किया, यहाँ पे टाइटल का फॉन्ट चेंज किया, और ये काफ़ी प्रैक्टिस के बाद पता चला कि 50 फॉन्ट बेहतरीन बैठा है, 34 मेरे पास जो है लीजेंड का टाइटल बेहतरीन है, एंड लीजेंड का फॉन्ट 22 ये बेहतरीन है। देन मैंने नीचे अपना टेक्स्ट ऐड किया कि ये प्लॉट किसने बनाया, so this is kind of copywriting, ताकि कोई कॉपी ना कर सके, क्योंकि वीडियो में क्या एडिटिंग हो जाएगी। एंड देन मैंने बताया कि किस जगह पे इसको एनोटेट करना है। So this is like annotating text. याद है मैंने आपको पढ़ाया था Plotly के अंदर कि आप स्पेसिफिक पॉइंट पे एनोटेट कर सकते हैं कुछ भी, उनका साइज भी और बाकी चीज़ें भी। फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, इस जगह पे नेमिंग हो रही है, हर फ्रेम की नेमिंग हो रही है, ठीक है, according to the frame year, सही है। ऑटोमेटिकली एफ स्ट्रिंग लग रही है। और यहाँ पे आई क्या था, अगर आप पीछे जाएं फॉर लूप पे तो यहाँ पे आई हमारे पास था, जो यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ फ्रेम है। पहला ईयर चला तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरीके से यहीं पे इस तरीके से वही चेंज हो रही है और उसकी पीएनजी बन रही है। समथिंग लाइक, मैं आपको दिखाता हूँ, अच्छा इसको बाद में मैंने रिमूव कर दिया था, मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ। सो यहाँ पे इसके बाद मैंने उसको राइट किया, स्केल 2 क्यों किया कि हाई क्वालिटी बन जाए, स्केल में प्रॉब्लम ही ना आए। पीछे भी साइज मैंने दे दिया nineteen eighty by ten, nineteen twenty by ten eighty, और यहाँ पे स्केल 2 कर दिया कि हाईएस्ट पिक्सल्स आए मेरे पास। देन इमेज फाइल को यहाँ पे मैंने कलेक्ट कर लिया बेस्ड ऑन द, uh, जो पी एन जीज हैं सारी की सारी, एंड देन फ्रेम पर सेकंड मैंने दिया, और यहाँ पे क्लिप को basically using different libraries, movie pie editor वाली लाइब्रेरी जो है मैं आपको दिखाता हूँ, दिस लाइब्रेरी मूवी पाई, इसके अंदर से इमेज सीक्वेंस क्लिप मैंने लिया और इसके थ्रू जितने फ्रेम्स थे उनको जोड़ा। तस्वीरें आ गई हैं तो आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ करके ना वीडियो बना सकते हैं, आप वीडियो एडिटिंग के सॉफ्टवेयर भी बाकी भी, लेकिन मैंने यहीं पे फ्रेम पर सेकंड बताया। इमेज सीक्वेंस को क्लिप में यूज़ किया, यानी कि जितनी मेरी इमेज फाइल्स हैं उसको उठाओ दो फ्रेम्स पर सेकंड, यानी कि दो तस्वीरें एक सेकंड में गुजारो, ठीक है। और मैंने आउटपुट डायरेक्टरी उसकी ये वाली रख दी कि इसमें सेव हों videos, that is separate one, ठीक है। और डायरेक्टरी अगर नहीं है, अगर है तो नहीं बना दो, अ-, अगर नहीं है तो नहीं बना दो, वरना है तो उसी के अंदर जाने दो। एंड देन यहाँ पे ये एम पी फोर के अंदर सेव होगी, क्लिप को राइट वीडियो फाइल में किया, एम पी फोर में होगी। ये कोडेक्स होते हैं, एक्स टू सिक्स फोर कोडेक है बेसिकली, अगर आपको वीडियो का नॉलेज है कंप्यूटर विजन का तो। और यहाँ पे हमारे पास जनाब इसी को मैंने एच डी में किया, एफ एफ एम पेग जो है हमारे पास उसके पैराम्स हैं, ये pix format and U four twenty P, इसको मैं एडवांस भी कर सकता हूँ but this was fine. Audio आपने फॉल्स करना वरना ये चलेगा नहीं। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जिफ को मैंने और स्पीडी कर दिया और ये मैंने हाफ कर दिया। वहाँ पे टू फ्रेम्स पर सेकंड में जा रहे थे, ये मैंने वन फ्रेम पर सेकंड भी कर दिया ताकि just to reduce the speed a bit. And at the end मैंने क्या किया, इसको जिफ को यहीं पे Python के नीचे प्रिंट किया, that should look like this, ठीक है। और इसको मोस्टली जो टाइम लगता है वो यहाँ पे अगर आप देखें, अच्छा एक और काम हम कर सकते हैं, जब भी एक कोड आपने रन करना है ना, मैं यहाँ पे एक, एक स्टार्ट में ना एक कमांड लगाता हूँ, ये बड़ी गौर से देखना, अगला हमारा लेक्चर भी है इस पे। ये इसको बोलते हैं मैजिक कमांड्स, जो डबल परसेंटेज के साथ स्टार्ट होती है। ये पूरा कोड जो इसमें चलेगा ना, ये उसका टाइम बताएगा कि इसने कितना टाइम लिया इस कोड ने चलने में, इन आउटपुट। जुपिटर नोटबुक में वैसे भी आता है टाइम, लेकिन this will provide us in output, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा क्या होता है, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँ एंड इसको थोड़ा सा जूम आउट करूँ, अब मैं स्क्रिप्ट चलाऊंगा एंड आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पे क्या सिलसिला कार चल रहा है। लेट्स सी, बिस्मिल्लाह, ये मैंने चलाया, ठीक है। अब ये पहले तो लाइब्रेरीज वगैरह इंपोर्ट होंगी and sometimes it will take time, so of course you should know कि ये प्रोसीजर चल रहा है। ये ब्लू बार जो चल रही होती है ना, this means it's running fine, error जब तक नहीं आ जाती। यहाँ पे चेक करें, ये फ्रेम्स आ रहे हैं, समझ रहे हैं? ये फ्रेम्स जितने भी बनेंगे वो यहाँ पे आएंगे। अब मैं देखता हूँ मैंने अपनी डायरेक्टरी का नाम क्या रखा हुआ है, क्लोरोपैथ कोरोप्लेथ फ्रेम्स मैप ये है मेरे पास, ठीक है। इसके अंदर आपके पास फ्रेम आते जा रहे हैं, ये चेक करें, सही हो गया। ये देखें आ रहे हैं ना फ्रेम्स, ये वन बाय वन करके सारे प्लॉट्स बन रहे हैं। फॉर लूप यहाँ पे यूज़ हो रहा है, सिर्फ पढ़ना मकसद नहीं है, हमें यूज़ भी करना आना चाहिए, तो इस वजह से यहाँ पे फॉर लूप की एग्जांपल आपके सामने आ गई। जैसे ये बन जाएगा, ये सारे फ्रेम्स इसमें आ जाएंगे। फ्रेम्स आने के बाद एनिमेशन वाले फोल्डर के अंदर इसकी तीन फाइल्स बनेंगी, एक जिफ, एक सिंपल एम पी फोर, एक एम पी फोर एच डी। ये देखें टाइम चल रहा है, ये जुपिटर नोटबुक है, इसके बाद आपके पास डिफरेंट नीचे भी आएगा। अच्छा, ये जो वार्निंग्स आ रही है ना मेरे पास, ये बेसिकली डेप्रिकेटेड जो आपका काम, जो कमांड जो है ख़राब हो जानी है, बंद हो जानी है ना पांडास के अंदर, ये उनकी आ रही है, क्योंकि हम फॉर लूप में चला रहे हैं तो हर दफ़ा ही वो आ रही है, हर दफ़ा वार्निंग आ रही है, ठीक है। It will usually take around two to three minutes. और यहाँ पे ये देखें, ये अब मेरे पास मूवी जो है बिल्ड हो गई है, अब दूसरी वीडियो बिल्ड हो रही है, ये चेक करें, यहाँ पे लिखा आ रहा है building video based on the frames. तो आप यहाँ पे भी ये काम कर सकते हैं। जिन लोगों को हाइपर लैप्स बनाने का शौक है ना, अगर आपको कॉन्सेप्ट का पता है हाइपर लैप्स क्या होता है, आप मल्टीपल इमेजेस बनाएं सीक्वेंस के अंदर, Python को यूज़ करके उसको हाइपर लैप्स में कन्वर्ट कर सकते हैं सिंपली मूवी पाई एडिटर के साथ। लें जी, आपका काम डन हो गया, वीडियो रेडी हो गई। अब यहाँ पे आपके पास स्क्रिप्ट अभी भी चल रहा है, उसकी रीज़न ये है because it's now creating GIF file, और जैसे ये वो जिफ बनाएगा वो ऑटोमेटिकली आपके पास जो है वो नीचे, अम, आपके पास प्रिंट भी हो जाएगी because I have written this code. ये कोड आपको मिल जाएगा, ये ऑफ कोर्स ये ओपन सोर्स ही है क्योंकि हम ओपन सोर्स में काम कर रहे हैं। बस आप अपना बना के कहीं पे शो ना कीजिएगा, यूज़ करने के लिए रखें अभी, because I will, uh, later on, uh, write an article on that, तो फिर आप इसको साइट भी कर सकते हैं या बता सकते हैं कि यहाँ से हमने लिया। तो ये एक ऐसा प्रोजेक्ट हो सकता है जो अगर इस पर ऐप डेवलप की जाए ना, जो लोग थोड़े से आगे का सोच रहे हैं उनको मैं आइडिया दे देता हूँ। एक अगर ऐप डेवलप कर देना, लोग सिर्फ डेटा दें, वीडियो लेके जाएं, कितना बड़ा आइडिया है, सोचें। लोग आएँ, डेटा दें, वीडियो लेके जाएं, रील्स भी, एच डी भी, जो भी चाहिए। और अगर आप में से कोई इस पे काम करना चाहता है, do it and send it to me later on, we can improve that further, और इसको डिप्लॉय भी करेंगे। और ये बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं ना तो ये मिलियन डॉलर आइडिया है। और ये मैं बात क्यों कर रहा हूँ मैं आपको बता देता हूँ। कैप्शंस के नाम से एक ऐप है, मोबाइल में डाउनलोड होती है। उन्होंने रिसेंटली 300 मिलियन डॉलर की फंडिंग उठाई थी। उनका काम क्या है, वीडियो में से जो कैप्शंस आती हैं उनको ग्रैब करके डिफरेंट मॉडल्स के थ्रू वापस उसमें प्रिंट करना। वो जो वीडियोस में रील्स के ऊपर नहीं कैप्शंस आ रही हैं, तो सिर्फ इतना सा काम है उसका।
सोचें ज़रा, और उन्होंने कितना बड़ा आइडिया डेवलप किया। Anyhow this is how your GIF file will be printed. और यहाँ पे मैप एनिमेशन के अंदर ये है आपकी जी एम पी फोर, चेक करें ज़रा क्वालिटी, ठीक है। ये है टेक्स्ट जो मैं नीचे आपको बता रहा था, राइट। और ये इसको आप फ्रेम को तेज़ भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, इट्स टोटली अप टू यू। ये वाली है जी आपके पास दूसरी, एक के साथ एच डी लिखा है वो एच डी है, दूसरी सेवन ट्वेंटी पे है, और ये आपके पास जिफ है। अगर आपको याद हो कल मैंने फेसबुक के ऊपर जिफ भी अपलोड की थी, गिफ या जिफ जो भी आप इसे बोलना चाहते हैं, और वो ऑटोमेटिकली लोग क्लिक ना भी करें तो वो चलती रहती है। यही चीज़ आप अपनी वेबसाइट्स और डिफरेंट पोर्टफोलियोज़ के अंदर भी बना सकते हैं कि I created this map and this is how it looks like. और जिफ फाइल का मज़ा ये है, एम पी फोर का मज़ा ये है, आपकी प्रेजेंटेशन के अंदर भी ऐड हो जाती है। सो ओवर द टाइम एक ही स्लाइड के अंदर दिखा दो सारा कुछ कि ये इस तरीके से काम बनता है, इस तरीके से बनता है, इस तरीके से बनता है। सो ये कोड यहाँ पे मौजूद है कंप्लीट प्रोजेक्ट का, and, uh, I will rename it because I will rename this to animation, ठीक है, ताकि आप इसको यहाँ से देख सकें। होपफुली आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया होगा। छोटा सा फन प्रोजेक्ट था मेरे लिए फ़िलहाल के लिए, तो मैंने कहा चलो इसको ऐड करते हैं। और इसमें जो आप ऐड कर सकते हैं मैं आपको आइडियाज़ देता हूँ। पहली चीज़, यूज़र डेटा अपना भी ना दे, आप डब्ल्यू बी डेटा, वर्ल्ड बैंक का डेटा जो होता है, प्लस एफ ए ओ स्टैट्स का डेटा, प्लस यूरोस्टैट का डेटा, सारे के सारे को यहाँ पे फेच कर दें इनसाइड द ऐप। मैं आपको बनाना सिखाऊंगा डैशबोर्ड और सबको ये आइडिया दे रहा हूँ। तीन डेटा सेट्स आ गए, यूज़र से पूछा क्या चाहिए, वो फिर लार्ज लैंग्वेज मॉडल के थ्रू के लिखे कि मुझे टोटल पॉपुलेशन का डेटा चाहिए अराउंड द ग्लोब, किन से कितने साल, वो भी आप बता दें। ऑटोमेटिकली पीछे से कोड चले, डेटा आ जाए, जैसे अभी हमने किया, ठीक है, डेटा आ गया। एंड नाउ यू विल आस्क कि किस तरीके से इसको प्रेजेंट करना है, कौन सा मैप बनाना है। So you can have multiple types of map on the left side and right side पे वो प्रिंट होता जाएगा। जब यूज़र ने एक डिसाइड कर लिया ये वाला मैप, फिर वो कलर्स की उसको ऑप्शन दे के कलर चेंज कर लो, खुद से डाल लो, हेक्स कोड डाल लो, फलां कर लो, फलां कर लो, वो वो करे। एट द एंड आप पूछें हाँ जी सेव करना है, वो कहेगा हाँ जी करना है। तो सेव पे जाके आप उसे पूछें वॉइस ओवर डालना चाहते हो इस पर, तो वहीं से विस्पर मॉडल के थ्रू वॉइस ओवर ऐड करवाओ और उसी को ट्रांसक्राइब करके कैप्शंस भी ऐड हो जाएंगे। विस्पर मॉडल टोटली फ्री में अवेलेबल है, ऑनलाइन पड़ा हुआ है ओपन ai का, वरना ओपन ai की एपीआई लगा दो। एट द एंड क्या होगा, वो जब बोलेगा विस्पर आएगी, विस्पर से मुराद होता है कि उसकी आवाज़ आएगी, आवाज़ को आप, अ, कैप्शंस बनाओ, कैप्शंस को ऐड करो बैक टू द प्लॉट, और उसको बताओ कि वॉइस चेंजर के भी फंक्शन है, ai वॉइसेस भी आप ऐड कर सकते हो, अपनी नहीं करनी आपने, AI voices add, voices add कर लो। सो वो भी ओपन ai की ai की एपीआई से हो जाएगा। दो काम हो गए। नीचे आओ, उससे पूछो हाई क्वालिटी कौन सी करनी है, फोर के, एच डी, एट के, क्योंकि कोडिंग है इससे तो एट के भी हो जाएगी। We don't even, I mean care के कितनी क्वालिटी उसे चाहिए, जो भी उसे चाहिए वी कैन प्रोवाइड। एम पी फोर में देनी है वो भी दे दो, एंड देन जिफ भी दे दो और बाकी भी। एंड सबसे अच्छी चीज़ इससे कंप्रेस्ड वीडियो बनती है, यानी कि साइज़ बहुत छोटा होता है। ऑफकोर्स एक मिनट का प्लॉट होता है, मैक्सिमम एक मिनट का होगा या थर्टी सेकेंड का, तो उसकी कितनी स्पेस हो जाएगी। At the end this app can do wonders. आप अगर कोई लोग यहाँ पे फाइनल ईयर प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं ना, this can provide that base to you and इंशाल्लाह इस पे मिलके आप काम कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसमें और क्या आइडिया ऐड हो सकते हैं, any idea from your side? ये है काम बेसिक data analyst का, सोच के कुछ डेटा ड्रिवन आउटपुट लेके आनी। वो कुछ भी हो सकती है, वो पॉलिसी मेकिंग भी हो सकती है, वो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री भी हो सकती है, वो एजुकेशन इंडस्ट्री भी हो सकती है, whatever the things are going on. Audio add हो गया, इसके अलावा नथिंग। चलें आप फिर कमेंट सेक्शन में बताइएगा मुझे ये चैट में, and then I will add those ideas, ताकि जो बच्चे मुझे क्वेश्चन करके पूछते हैं ना कि हमें ये बताएं फाइनल ईयर प्रोजेक्ट का क्या, क्या करें हम, कौन सा टॉपिक होना चाहिए, so these kind of ideas can help them.